हलो श्टेंट जे अकेड़ी के स्तांदार प्लेटफरम पर एक वार फिर से आप सभी का स्वागत है तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे क्लास को जोईन करेंगे first of all good morning सभी बच्चों को ठीक है तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे class को join करेंगे class का time हो चुका है और इस class के बारे में मुझे बताने की जुरुत है नहीं क्योंकि इस class के बारे में already सभी बच्चों को पता है कि अपन आज क्या करने वाले है तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे जॉइन करेंगे प्रिजेंट लगाएंगे सारे बच्चे जल्दी जल्दी सारे बच्चे प्रिजेंट लगाएंगे और ये खूब सूरत जो सेसन है इसकी अपन सुरुवात करेंगे बहुत ही जल्दी सारे बच्चे जल्दी जल्दी जल् रहा होगा ठीक है महा मेराथन कंप्लीट केमिस्ट्री अपन करने वाले हैं फिजिकल इन और गेनिक और गेनिक क्या करने वाले हैं कैसे करने वाले अब यह मैं डेटेल में आपको बताऊंगा किलास स्टार्ट करने से पहले लेकिन सारे बच्चे उससे पहले जल्दी पुढ़िए दोस्तों को शेयर कर दीजिये क्लास को लाइक कर दीजिये ठीक है तो जल्दी-जल्दी सारे बच्चे प्रिजेट्ट लगाएंगे मैं सभी का नाम लोगा एक वार ुस्पाय यादव जी मायूरी जी अरपना जी सानिका जी पायल जी जल्दी जल्दी- असब से पहले सभी बच्चों को अब स्युक्त आपको दो तो देखो आप बात करते हैं अपना आज करने वाले क्या है और ये किलास को आपको क्यों देखना है सबसे पहली बात ध्यान से सारे वच्चे सुन लेना सबसे पहली बात ध्यान से सारे वच्चे सुन लेना ठीक है न तो यहाँ पर सारे वच्चे ध्यान से सुन लेना अपन क्या करने वाले हैं और ये क्लास को क्यों देखनी है और आपका task क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ पहले बात आप ध्यान से सुने ना ठीके ना इस class में आपको 1000 प्लस like करने हैं और क्यों करने हैं उसका मैं कारण बताता हूँ आपको ध्यान से सारे बच्चे वैसे आपको दिख रहा है Chemistry, महा मेराथन, Complete, Inorganic, Physical और Organic करने वाले हैं यह Class क्यों important है? यह मैं आपको बताता हूँ कि यह आपको Class क्यों important है? यह Class आपको क्यों देखनी है? एक बार मैं सारे बच्चे जहान से सुलेंगे ठीक है ना? आपन क्या करने वाले हैं? कैसे करने वाले हैं? क्या करने वाले हैं? कैसे करने वाले हैं? क्योंकि एक होता है ना? पहले Planning की जाती है करने से पहले तो Planning तो बहुत दिनों से जल रही है आपको मैं बता देता हूँ सबसे पहली बात यहाँ पर अपन Complete Chemistry करेंगे आपको यह Class क्यों देखनी है? क्या सिक्वेंस रहेगा आपका पहले अपन फिजीकल केमिस्ट्री कंप्लीट करेंगे और फिर अपन औरगेनिक करेंगे सबसे पहली बात आपको यह Class क्यों देखनी है? उसका रीजन आप ध्यान से सुन लो सारे बच्चे Second बात, पहले अपन Concept सीखेंगे अपन इस बार यहाँ पर क्या करेंगे? पहले Concept सीखेंगे और फिर अपन Multiple Choice Questions की अपन क्या करेंगे? Practice करेंगे और यह सारे Questions आपके Previous Year Questions से Analysis करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर आने वाले हैं Third Number का Point क्या है? बहुत Important Questions सारे आपके Hindi और English दोनों मीडियम में होंगे तो सभी बच्चों को यहाँ पर आपको देखना है यहाँ पर Fourth Number का Point यहाँ पर जगे नहीं यह दर देख लिए आप बहुत सारी अपन Chemistry में जितनी भी सौर्टरिक होती है, सारी सौर्टरिक अपन कैसे अपन को Questions को Approach करना है वो अपन यहाँ पर सीखेंगे किस तरीके से अपन को Questions को Approach करना है कैसे अपन को Solve करना है यह सारे Point Important है इस वज़े से सभी बच्चों को Class में Last तक रहना है याद रखना इस बात को इस Class में आप सभी को Last तक बने रहना है क्योंकि आपको पता है Complete Chemistry, Physical, Inorganic Organic Concept सीखेंगे Multiple Choice Questions करेंगे और ज्यान से मेरी बात सुले न बहुत ही सांदर Class होने वाली है Nursing के इतिहास में Chemistry की यह पहली Class हो गई जिसमें एक Class के अंदर में आपको Complete Chemistry याद रखना यह कोई यहां पर ऐसा नहीं है आपको सारी चीज़े दिखेगी आज यहां पर इस Class में आपको सारी चीज़े दिखेगी Complete Chemistry Physical, Inorganic, Organic पूरा Complete जो निचोड़े वो मैं आपको देने वाला हूँ याद रखना Complete Chemistry की त्योरी आपकी यहां पर जितनी भी आपको मैं करवाने वाला हूँ Multiple Choice Questions आपको करवाने वाला हूँ किस तरीके से पेपर आपको attempt करना है किस तरीके से questions solve करने है सारी चीज़े आप यहां मेरे साथ आज करने वाले हैं तो यहां पर जल्दी जल्दी लाइक की संग्या बढ़नी चाहिए अभी लाइक बहुत कम है तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे लाइक कर दो और उसके बाद में यह खूबसूरत सा सेशन को स्टार्ट करेंगे ठीक है तो जल्दी जल्दी लाइक का सतक लगा दो अभी लाइक का सतक नहीं लगा है तो like का साथ तक जल्दी से सारे वच्चे लगा दीजिए ठीक है बाई और ये session को start करते हैं complete chemistry मैंने आपको बताया complete chemistry आपन यहाँ पर करने वाले हैं ठीक है ना पहले concept सीखेंगे फिर questions करेंगे फिर concept फिर question फिर concept फिर question हिंदी इंगलिस दोनों में करेंगे तो बहुत मजाए और यह class किन-किन के लिए important है सारे बच्चे ध्यान से सुलेना सबसे बड़ा route होता है आप EMS की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको यह class देखना है कोई से भी state की आप BST nursing की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको देखना है चाहिए आपका कोई सावी state हो ठीक है ना कोई भी state आ अपन करने वाले हैं 133 लाइक हो गए हैं सर अच्छा ऐसा क्या कोई ना मुझे screen पा अभी update नहीं हुआ होगा ठीक है तो बिल्कुल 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 तो लाइक का दोरस तक लगा दीजे जल्दी से फिर लाइक का दोरस तक जल्दी से लगा दीजिए ठीक है ना और उ बिल्कुल खतम नहीं होगी जब तक मेरा टार्गेट पूरा नहीं होगा complete chemistry theory sorter equation आपका target क्या है आपका target भी सुन लीजिए मुझे आपसे कुछ नहीं चीए 1000 प्लस लाइक चीए इस किलास में 1000 प्लस लाइक चीए ठीक है ना और current में आपके subscribe यहां पर दिख रहे होंगे आ यह आपको करने है आज 42 के मैं ज्यादा target नहीं ले रहा हूं 42 के आपको पहुचाने है इस last class तक ठीक है यह आपके target है जितने भी नए बच्चे आए चैनल को subscribe कर दो telegram group join कर लो क्योंकि इस class की PDF आपको telegram group पर मिलने वाली है तो करते हैं खूबसूरत सा session को start time ज्यादा ले करेंगे नहीं क्योंकि आज time की limit रहेगी इतना आसान नहीं होता है complete chemistry लेकिन मैं आपको करके दिखाऊंगा कैसे complete chemistry आपको खतम करनी है ठीक है तो सबसे पहला chapter आपका आएगा mole concept सबसे पहला कौश्चेप्टर आपन इस्टार्ट जो करेंगे बो आज करने वाले हैं इस्टार्टिंग करेंगे mole concept से complete mole concept की पहले आपको यहां पर questions कैसे करने हैं उसके लिए concept में आपको सिखाऊंगा ट्रिक आपको सिखाऊंगा और उसके बाद में उसके बाद में याद रखना अपन यहां पर क्या करेंगे questions प्रैक्टिस करेंगे जो भी आपके पीवाई क्यू previous year questions है ठीक है बिल्कुल बिल्कुल आपको को पूरी कॉसेश करनी है अब सारे बच्चे ध्यान से सुल लेना क्लास में फुल कंसंट्रेट होना है क्लास को डिस्टब कोई भी नहीं करेगा एकदम आराम से एक एक चीज़ को समझनी है कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए प्रत्यक डाउट जब भी अपन मार्केट जाते हैं तो अगर आपने बोला मार्केट में जाकिये को अपको एक दर्जन चेर चाहिए या एक दर्जन आपको बनाना चाहिए तो आपको फिक्स है कितने मिलेंगे जल्दी से कमेंट करके बताओ सारे बच्चेrant UPने एक दर्जन चेर पनाना माग मैंने शिर्फ एक दर्जन का पूछा है एक दर्जन बिल्कुल 12 कितनी मिलेगी आपको 12 मिलेगी थी कहना बिल्कूल हिंदी इंग्लीस दोनों में आपको किरवाने वाला हूं फिर्फ न olmas hem बिल्कुल 12 मिलेगी तो मतलब इसका मतलब सरा यह मांगो गया कि एक दरजन अगर आप कुछ भी मांगोगे तो आपको कितना मिलेगा, आपको 12 नमबर मिलेगा, चाय आप बनाना मांगो, चाय आप यहाँ पर बनाना मांगो, चेयर मांगो, कुछ भी मांगो, आपको fix है, कितना मिलेगा, आपको 12 मिलेगा, तो यही फंडा है, एक जो मोल होता है याद रखना यह बन एवोगेडरो नंबर के बराबर होता है सिंपल सी डेफिनेशन है जिसको अपन एन नोट से डिनोट करते हैं और जिसकी वैल्यू 6.022 x 10 की पावर 23 होती है यह लिजिए आपका मोल का जो फंडा है वो मैंने आपका किलियर कर दिया है मितलब अगर एक मोल है मतलब एक अपन नंबर है एन नोट से डिनोट करते हैं जिसकी वैल्यू आपकी 6.022 x 10 की पावर 23 होती है ठीक है सारे बच्चों को यहाँ पर यह सिंपल सा मोल का फंडा है जो आप सभी को समझ में आ गए होगा अब आपको मोल को कैसे निकालना द्यान से सुन करेंगे मोल बरावर प्यारे बच्चों याद रखना मोल बरावर होता है आपका बेट अपन मोलर मास क्या होता है मोल बरावर बेट अपन मोलर मास यह आपका पहला फॉर्मला होता है ठीक है न एक अगर आपका फॉर्मला कभी भी आपको याद रखना मोल बरावर नंबर of atom molecule या कोई भी अगर आपकी things हो सकती है जैसे आपका electron, proton, neutron कुछ भी हो सकता है अगर number of आपको कुछ भी दे रखा है तो याद रखना mole बराबर होता है number of something जो दे रखा है वो upon में आपको करना है and not ये आपका mole का दूसरा formula है जो कि आप सभी बच्चों को पता होना चाहिए ये पहला formula ये आपका दूसरा formula यहां तक सारे बच्चों को समझ में आया या नहीं आया जल्दी से comment करके बताओ यहां तक सभी बच्चों को समझ में आया या नहीं आया जल्दी से सारे बच्चे comment करके बताइए बहुत ही simple mole बराबर आपको bet upon molar mass bet आपको question में देगा याद रखना bet आपको gram में लेना है ठीक है ना molar mass आपको निकालना कैसे है वो मैं सिखाऊंगा अभी number of atom upon n node n node की value मैंने आपको बता दी है 6.022 into 10 की power 23 यह आपका यहां पर n node का value है आपको यहां यहां तक तक स्ब बच्चो को clear होगा अभिहां पर आपको याद रखना ऋ प्यारे वच्चो बहुत important चीजा आपन कर रहे हैं यह आप का concept number 1 था यहां पर चलेंगे concept number 1 था यह आपका उसके बाद में प्यारे बच्चो यहां पर यह आपका concept number 2 है और यह आपका concept number 3 है, अब बात करेंगे अपन concept number 4 की, concept number 4 की बात करेंगे ध्यान से सुनना, STP, प्यारे वच्चों एक चीज होती है, standard temperature pressure, क्या होता है, बिलकूल एक एक चीज दिमाग में फिट हो जाएगी, मैंने बोला है, nursing के इतियास में यह पहली किलास होगी, और यह कोई बोल नहीं रहूं, मैं आपको करके दिखाऊंगा, complete chemistry आज आपको मैं यहां करके दिखाऊंगा, और आपको बिश्वास मानना, अगर किसने के लास लास तक देख ली है, तो उसका कुछ भी यहां पर questions exam में नहीं चुटेंगे, तो mole बरावर standard temperature pressure कभी भी अगर आपका आगया है, standard temperature pressure, तो याद रखना, जो mole का formula होता है, वो हो आपन लेंगे, mole बरावर, given volume, अपन में 22,400, यह आप लेंगे, अगर कभ जो volume ml में है, तो यह वाला formula apply करेंगे, और अगर volume लीटर में है, तो यह वाला formula apply करेंगे, यह standard temperature pressure है, जब भी अगर आपका standard temperature pressure आएगा, तो इस तरीके से आपन को questions को approach करना है, ठीक है, उसके बाद में प्यारे बच्चों, अपन आगे बढ़ेंगे, उसके बाद में अपन आगे बढ़ेंगे, और अपन बात करेंगे, empirical formula, and molecular formula, यह क्या है, empirical formula, molecular formula क्या है, इसके बारे में अपन चर्चा करेंगे, ठीक है, empirical formula और molecular formula के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है, किस तरीके साँ आपके empirical formula, molecular formula होता है, जैसे प्यारे बच्चों, यहाँ रखना C6H12O6, यह आपका आगया glucose है, आप सभी को पता है, ठीके नहीं, यह क्या है, आपका glucose, तो प्यारे बच्चों, जब complete atom से कोई आपका molecule बना हुआ है, तो यह पूरा आपका क्या कहलाता है, यह आपका molecular formula कहलाता है, यह आपका क्या कहलाता है, molecular formula, 6 carbon, 12 hydrogen और 6 oxygen, और अगर इसका प्यारे बच्चों, अपन यहाँ पर simplest ratio ले लेंगे, क्या लेंगे, simplest ratio अगर अपन ले लेंगे, इसका, तो आपको पता है, 6 carbon है, तो अगर 6 से अगर पूरे में अपन divide कर देंगे, तो एक carbon, आपके यहाँ प 1 ratio, 2 ratio, 1 यह आपका क्या आजाएगा, रेशियो आजाएगा, और यह आपका क्या कहलाता है, empirical formula कहलाता है, empirical formula कहलाता है, तो याद रखना, कभी भी प्यारे बच्चों, आपसे पूछा जा सकता है, empirical formula, molecular formula, empirical formula आपका क्या है, simple सा में आपको बता दिया है, molecular formula क्या है, empirical formula simple सा यहाँ पर, simple सा यहाँ पर क्या है, simple सा आपका simplest ratio है, molecular formula का, जो कि आप सभी बच्चों को समझ में आगया होगा, उसके बाद में अपन बात करेंगे उसके बाद में आगे बात करेंगे एक relation होता है जो कि आपको याद रखना है ठीक है ना बिल्गुल बिल्गुल यहां तक सारे बच्चों को किलिए रह गया जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताईए अब एक relation आपको याद रखना है प्यारे बच्चों याद रखना molecular formula बरावर आपका होता है n गुणा empirical formula empirical formula यह आपका क्या होता है यह आपका प्यारे बच्चों एक relation होता है अगर empirical formula पता है n से multiply कर देंगे molecular formula जाएगा और n क्या है यहाँ पर याद रखना molecular weight of molecular formula upon molecular weight of empirical formula यह आपका क्या होता है यह आपका n होता है यह आपका t nota है यह आपका अन होता है ए यह आपका N होता है और molecular weight of molecular weight of empirical formula और molecular formula क्या है n गुणा empirical गुशन्य, अपको अभी नहीं बनाने नौ्ट्स आपको यहाँ पर PDF मिल जाएगी पर थीके न, तब आप आप आराम से knots बना ली न, तो अब आपन यहां पर questions देखते हैं, अपन यहां पर questions देखते हैं, उस से पहले एक छोटासा जौक आपके सामने है questions देखते हैं, लेकिन थोड़ा सा jokes देख लेते हैं ताकि आपको यहां पर थोड़ा सा mind phrase हो जाए, दोस्तों हम उन्हें मुढ़ मुढ़ कर देखते रहे, और वो हमें मुढ़ मुढ़ कर देखते रहे, वो हमें हम उन्हें, वो हमें हम उन्हें, क्योंकि परिक्षा में ना उन्हें कुछ आता था, और ना हमें कुछ आता था, क्योंकि परिक् neighborhood, frustration, नहीं आए, आपकी एकजाम में ऐसी situation नहीं आए, इसलिए आपको आभी बताताओं पढ़ाई करिए, ठीक है ना, आभी बताताओं आप पढ़ाई करिए, ताकि आप यहाँ कर आप ऐसी situation आपके साथ में नहीं आनी चीहे, आप ओकल पर आपको आपको डेखेंगे आपक ना आपको कुछ आता ठीक है न तो इसलिए अभी पढ़ाई करो ताकि ना तो आपको देखेंगे और नहीं आप उनको देखेंगे और आप सिर्फ पेपर अटेंट करेंगे और आपका सांदर पेपर जाएगा और आपका सेलेक्शन हो जाएगा आपका ड्रीम मेडिकल को भाई दोरा सतक लगाओ लाइक का जल्दी जल्दी सारे बच्चे बन 81 हो चुके हैं जल्दी से दोरा सतक लगा दीजिए ठीक है बिल्कुल बिल्कुल सारे बच्चे जल्दी जल्दी दोरा सतक लगा दीजिए बिल्कुल भाई इसी तरीके से मैं मोटिवेट करता रहूंगा जोक्स आपके सामने लाता रहूंगा फूल एनर्जी के साथ मैं आपको बस पढ़ाई करनी है बिल्कुल भी मैं आपको बोर नहीं होने दूँगा तो चेक करते हैं यहाँ पर कितने बच्चे है 12-83 बच्चे लाइब आ चुके हैं तब तक मैं चाय पी लेता हूँ ठीक है न क्योंकि मॉर्णिंग का टाइम है और फिर आपको भी चाय पी लाऊँगा नहीं किसी को भी नहीं बूले हैं किसी को भी नहीं बूले हैं मनीज जी किसी को भी नहीं बूले हैं बताईए बई simple question है C option आ रहा है क्या, C option नहीं होगा बई, B option आपका right answer है C option आपका नहीं होगा, B option आपका right answer है, ठीक है न, तो इधर देखो सारे बच्चे कैसे गरना है Ratio of mass of oxygen and nitrogen in a particular gas mixture is 1 ratio 4 प्यारे बच्चों, mass दे रखा है, किसका दे रखा है, mass आपको दे रखा है, किसका Oxygen and nitrogen, O2 and nitrogen प्यारे बच्चों, N2, कितना दे रखा है, बन ratio 4 और आपसे पूछा है, Ratio of number of molecule, तो number of molecule आपसे पूचा है तो प्यारे बच्चों आपको पता है ratio of number of molecule आपसे पूछा है, तो आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा आपको पहले mole निकालना पड़ेगा, तो mass पता है, mole निकाल लेंगे तो mole का order क्या जाएगा 1 upon 32 ratio 4 upon nitrogen का mole अनमास आपको पता है 1 nitrogen का 14 तो 2 का 28 1 oxygen का 16 तो 2 का 32 ये mole आ गया है और आपको पता है number of atom mole बराबर number of molecule आपसे पूछे हैं upon में anode तो number of molecule होता है mole into anode तो ये mole है और प्यारे बच्चों node से तो node आपका ratio है तो cancel हो जाएगा तो इन दोनों का आपन ratio लेंगे अगर तो इसको काट लो प्यारे बच्चों ये आपका यहाँ पर 1 upon 7 है और दोनों का अगर आप ratio लोगे तो 1 upon 32 upon में 1 upon 7 7 उपर चला जाएगा 7 upon 32 आजाएगा दोनों का ratio जो कि आपका B option यहाँ पर आंसर है जो कि आपका B option यहाँ पर आंसर है ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल तो बिल्कुल 32 एक oxygen का molar mass 16 तो 2 oxygen का molar mass आपका है 32 एक nitrogen का molar mass सौधा है तो 2 nitrogen का 28 यहाँ आप गलती यह मत करना कि oxygen का O ले ले nitrogen का N ले ले क्योंकि हम molecule के बारे में बात करी है और molecule के बारे में बात करी है तो O2 and N2 लेंगे क्योंकि molecule है O oxygen एक atom है जबकि O2 आपका molecule है और molecule यहाँ पर आपसे पूछा है इसलिए आपन ने on to O2 and N2 लिया है O2 and N2 लिया है लाइक है दोरा सतक लगाओ जल्दी से सारे बच्चे अभी तक दोरा सतक नहीं लगा है तो दोरा सतक लगा दीजिए जल्दी से सारे बच्चे ठीक है कोई बात नहीं कोई बात नहीं लेट होगे तो कोई बात नहीं चलिए यह बताईए आप यह बताइए Bic of the following Bic of the following content the largest number of atom प्यारे बच्चों इन में से आपको बताना है कौन आपका सबसे ज़्यादा largest number of atom रखेगा बाइस आप यह ट्रिक ही बता रहा हूं आपको मैं यह जो अभी कुश्चन्स करवा रहा हूं यह आपको मैं ट्रिक ही बता रहा हूं ठीक है जल्दी से सारे बच्चे इस question का अंसर बताईए क्या बात है वाई सब आपने ये 12 सतक complete हो चुका है यास अब आपको 13 सतक लगाना है ठीक है ना अब आपको 13 सतक लगाना है 12 सतक पूरा हो गया है अपना complete अब 300 का target है जिन्होंने भी like नहीं किया है जल्दी से like कर दो ठीक है भाई सब चलिए बताईए बहुत प्यारा question है simple question है आसान question है क्या बात है भाई सब क्या बात है कुछ बच्चे भी option बता रहे हैं भब्या सोलंकी जी अनुरादा जी प्रिया चोहान जी रिषू यादव जी मदू कुमारी जी कारतिक यादव जी भव्यजी सुमिज जी दीपक जी निसा यादव जी तो बी option is the right answer क्योंकि इतने बच्चे बी option बता रहे हैं तो बी option आपका right answer है बिल्कुल भाई प्यारे बच्चों, 11 ग्राम आपका यहां पर है, तो बेट पता है, मोलर मास पता है, सबसे पहले मोल निकाल लेंगे, तो मोल आपका 11, कारवन डाय ओक्साइड का मोलर मास 40 है, तो बन अपन 4 आजाएगा, यहां पर बेट आपका 4 है, मोलर मास 2 है, तो 2 मोल आजाएगे, ठीक और ऑक्षिन का 32 64 हो जाएगा प्यारे बच्चो तो यह आपका बन अपोन 8 मोल आ जाएगा तो सबसे ज्यादा मोल यहाँ पर है तो आप से पूछाए largest number of atom तो आपको पता है number of atom क्या होता है मोल इंटू एन नोड ठीक है प्यारे बच्चो यह आपको पता है तो सबसे जाएन नोड तो सम्में सेम है यह तो यह constant है तो जहां मोल ज्यादा है वहीं आपको पता लग गया number of atom या molecule ज्यादा है तो सबसे ज्यादा मोल आपके 2 मोल यहाँ पर आपको दे रखें है ठीक है न तो it is the correct answer, B option is the right answer बिल्गुल भाई B option आपका right answer है जिन बच्चों का भी B option आया है एकदम correct answer है ठीक है न एकदम बढ़िया है नामी का जीव एकदम बढ़िया है बताईए बढ़िया सारे बच्चे जल्दी जल्दी सभी बच्चों को के लिए रेक्या फिर एक नया concept समझेंगे सीखेंगे ठीक है न एक नमबर देखो ऐसे देखो यहाँ पर देखो आप जैसे आपका CO2 आया carbon dioxide तो आपको पता है carbon का यहाँ पर atomic number 12 होता है एक oxygen का 8 तो दो का आपका एक oxygen का 16 होता है तो दो का आपका 32 शॉल करेंगे 44 आ जाएगा ठीक है न यह तो एक दम basic चीज है जैसे आपका यह carbon आ गया 6 और 12 hydrogen का बन-बन होता है helium का 2 & 4 होता है ठीक है न बेरिलियम का आपको पता है 3 & 6 होता है इस तरीके से तो यह उपर वाला होता है यह molar mass होता है और यह आपका atomic number होता है यह atomic mass होता है तो उपर वाला आपको लेके चलना है ठीक है न उपर वाला लेके चलना है अगया बताओ यहां तक clear रहे क्या सभी बच्चों को जल्दी जल्दी comment करके बताओ यहां तक clear रहे क्या 200 बच्चे लाइब एर 13 सतक अभी लगाना है आपको ठीक है तो जल्दी से यहां पर like की संक्या भी बढ़नी चीए जिन चलिए यह वाला कुश्चन बताइए एक गेस एकस एस टू हैज मोलर मास 34 ग्राम वाट इस दा मोलर मास ओफ एकस ओ थ्री जिन नियरली बहुत प्यारा कुश्चन है और नीट के एक्जाम में आया वह कुश्चन है प्यारे बच्चों कॉंसेप्ट में आपको समझा चुका हूँ अब आपको करेक्ट आंसर देना है सारे बच्चे यहां पर आंसर देंगे और आज की क्लास में कोई भी क्लास सोड़के नहीं जाएगा क्योंकि यह क्लियास इतिहास रचने वाली है मैंने आपको पहले ही बता दिया है इटिदा हिस्ट्रिकल क्लास इन नर्सिंग एक केमेस्ट्री बिल्कुल मदु कुमारी जी 16 इंटू 2 क्योंकि एक ओक्षिन का मोलर मांस 16 होता है तो 2 का 32 हो जाएगा बताईए वई प्यारा कुष्यन आपके सामने आ गया है जल्दी से सारे बच्चे आंसर बताएंगे और जल्दी जल्दी लाइक करते चलो आपका टारगेट मैंने बता दिया है 1000 लाइक आपको करने है ठीक है न और मेरा टारगेट मैं kumpleat chemistry कर वाऊंगा क्या बात है बाई साथ क्या बात है अरे बेरी गर्ड बेरी गर्ड बेरी गर्ड क्या बात है क्या बात है क्या बात है कुछ बच्चे ए ऑप्सन बता रहे हैं कुछ बच्चे कुछ कभूतर यहां पर नेगटी वर्कत कर रहे हैं तो कभूतरों को मैं बता देता हूं अपना भविष्य आपके हाथ में हैं अपने भविष्य को खराब नहीं करें कम टाइम है अच्छे से पड़ाई करेंगे तो अच्छी बात है कम से कम अपने पैरेंट् कैसे कमया जाता है तो यह कुछ जो कभूतर उड़ रहे हैं फालतों की बाते कर रहे हैं इनसे अनुरोध है कि बिल्कुल भाई एक्स्प्लेन करेंगे आपको यहां पर मोलर मास दे रखा है एक्सेस्टू का और आपसे मोलर मास पूछा है एक्सट्री का तो अभी मैं आपक इधर देखो सारे बच्चे इधर देखो एक गेस एकस टू है मोलर मास आपको कितना गिवन है मोलर मास गिवन है 34 gram X का atomic number molar mass आपको X का तो पता नहीं है 1 hydrogen का 1 2 का 2 is equal to 34 तो यहां से X का molar mass आजाएगा आपका 32 X का molar mass आगया 32 और आपसे पूछाए molar mass XO3 का X का तो आपको पता चल गया 32 है 1 oxygen का 16 होता है 3 oxygen है 16 into 3 कर देंगे 48 14 तो solve करेंगे तो 48 और 32 आपका हो जाएगा 80 तो 80 gram per mole C option is the right answer C option is the right answer आपका correct answer हो जाएगा वाई सब C option is the right answer बहुत प्यारा question था बहुत ही प्यारा question था याद रखना आपसे molar mass XS2 का दिया तो यहां से यह equation बनाई X का molar mass पता नहीं है 1 hydrogen का 1, 2 hydrogen का 2 molar mass पता है 32 equation को solve करेंगे तो X का molar mass आजाएगा 32 और यहां से 32 को आप यहां पर put कर देंगे तो 32 plus 48 solve करेंगे तो आपका 80 gram per mole आजाएगा जो की C option आपको दे रखाए तो जिन बच्चों का भी C option आया है बहुत अच्छी बात है जिनका नहीं आया है उनको मैंने solve करना सिखा दिया है तो आगे से वो बच्चे ध्यान रखेंगे बहुत important class है कोई बच्चा मिस नहीं करेगा क्या कराने बाला हूँ? एक बार मैंने आपको फिर से बता देता हूँ क्या क्या आपका आज की class में होने बाला है सारे बच्चे एक बार देख लीजिएगा ये class क्यों important है complete chemistry करवाँगा physical, फिर inorganic, फिर organic, complete पहले concept सिखाऊँगा और फिर questions करवाँगा Hindi, medium, English, medium दोनों में question होंगे short trick सिखेंगे और questions कैसे approach करना है कैसे solve करना है ये मैं आपको बताने बला हूँ इस बज़े से important class है कोई भी बच्चा miss नहीं करेगा तो चलिए नया question आपके सामने आ गया है 7.5 gram of a gas occupy 5.6 liter at STP तो आपको बताना इन में से कौन सी gas होगी और मैंने आपको अभी बताया है mole बराबर given volume upon 22.4 liter ये आपका STP पर mole होते है तो सबसे पहले आपको volume पता है तो mole निकाल लो और beta आपको पता है mole पता है तो molar mass आ जाएगा और molar mass आ जाएगा तो आपको पता लग जाएगा molar mass कौन सी gas का है वो ही आपका answer हो जाएगा तो मैंने आपको hint दे दिया है मैंने आपको hint दे दिया है अब आपका काम है question को solve करना ठीक है ना ये सागर जी कौन है एक second यार इनके अपने parents का भी परभाय नहीं है इनको बिल्कुल भी कि इनके parents की भी थोड़ा सा होता है ना सोच तो अपने संस्कार यहां दिखा रहे है तो ये कबूतर है थोड़ा उड़ाओ इनको ठीक है ना ये संस्कार दिखा रहे है यहां पर ठीक है इनको काफी देर से प्रैम्ट से मैं समझा रहा हूं मान जाईए मान जाईए लेकिन यह नहीं मानेंगे थोड़ा और उपर सलिए सर्थ और उपर कि सागर नाम से कि तो यह क्या अपने संस्कार दिखाने आते हैं यहां ठीक है ठीक है भाई कभूतर उड़ गय है ठीक न आप भी समझते ओं पढ़ाई करने आते हो ठीक है अब इंहें और क्या मिलता है आपको यह फालतु अरकतों से ठीकिंगे न कुद भी पढ़ाई डिश्टर्ब करते हो दूसरों की पढ़ाई दिस्टरर्ब करते हो तो I think यह सई बात नहीं है, आपको पता है एतनी मेनत आपके लिए कर रहे हैं, इतना आसान होता है कि 12 गंटे non-stop पढ़ाना, आप खुद को पता है, अपन बैठ के पढ़ते हैं 2-3 गंटे उसी में अपनी हालात कैसी हो जाती है, ठीक है न, तो 12 गंटे non-stop पढ़ाना, पूर यह जिन result आएगा, उस दिन इनको लगेगा की 8 उस्टाइम मेनत कर ली होते, ठीक है न, तो उनको उस टाइम लगेगा, 7 उस्टाइम मेनत कर ली होते, ठीक है न, तो आपको मैं बार-बार बोल रहा हूं कि इतनी important class है, बस आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है, लास तक बने रहना है है तो आप भी समझधा रह Examples नहीं करना के अपना focus यह होगो करने要 न क्योंगी क्लास तो आपको भी पता है यहां भीन तो यहां भी होगों हर जगे होते हैं हाने दो कोई पात नहीं थीक है तो आप आजाओ सारे बच्овे लाइन पर और question का answer बताओ, बहुत प्यारा question है, hint मैंने आपको दे दिया है, और like का 13 सतक जल्दी से complete करो, ठीक है न, जल्दी से आपको 13 सतक complete करना है, 2, 3, 4 like हो गए है, जल्दी से आपको 300 like का target करना है, बैसे last class तक 5000 का target है आपका, और मेरा complete chemistry कराने का, ठीक है बाई, तो बिल्कुल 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 जल्दी से सारे बच्चे answer बताओ, hint मैंने आपको दे दिया है, concept मैंने आपको समझा दिया है, जल्दी जल्दी सारे बच्चे answer बताओ, बिल्कुल बहुत प्यारा question है, बहुत ही प्यारा question है, याद रखना मैंने आपको clear बोल दिया है, यहां मैं कोई भी ऐसा question नहीं करवा रहा हूं जो आपके लिए important नहीं है एक एक question आपके लिए important है उस question का concept important है direct question आएंगे आज की class से जो आज की class में complete chemistry देख लेगा याद रखना 50% मैं 100% नहीं बोलूँगा 50% questions और concept as it is एक ही class ये वाली class से आपके exam में गिरेंगे ही गिरेंगे क्योंकि आपको नहीं पता है इस class को तैयार करने में 10 से 15 दिल लगए है ठीक है ना क्योंकि इतना आसा नहीं है सारे questions आपके लिए selected किस तरीके से आपके पास में content पहुचाना है ये सब की planning की गई है और उसके बाद में आपके पास में ये class लेके आए ठीक है ना और इसके ब पहली बार आप आए हो complete class में आप रहिए उसके बाद में chemistry से डर आपका खतम हो जाएगा ये मेरी गारंटी है complete class तक आपको देखिए लास्ट तक देखिए ठीक है ना आपका डर खतम हो जाएगा बिल्कुल बिल्कुल मनीज जी बहुत selected question है आपके लिए और आपको दिख भी रहे होंगे और आप देखो पहले मैंने आपको starting में concept सिखा दिए और आप 5 question कर लिए अपने सब के answer आप दे रहे हो ठीक है फिर मैं concept सिखाऊंगा फिर question कराऊंगा और topic wise चल रहे है सबसे important पह चेप्टर topic wise करेंगे ताके आपको पता रहे कौन सा चेप्टर आपका बीक है उसको आपको ज्यादा focus करना है ना तो पूरा sequence है अपने चल रहे हैं last तक रहना है clear बोल दिया है मैंने आपको बहुत मज़ा आएगा benefit मिलेगा एक दिन आपको बस जैक एडमी को दे देना है उसके बाद में selection आपका 100% अच्छी रहें के साथ होगा ठीक है चलिए वाई solve करते हैं सबसे पहले मैंने आपको बताया मोल निकाल लो तो प्यारे बच्चों आपको पता है मोल बराबर given volume कितना है 5.6 आप उन में कर देंगे 22.4 मोल निकाल लेंगे तो आपका आजाएगा 1 1 by 4 मोल 1 by 4 आगया है मोल बराबर आपको पता है बेट अपॉन मोलर मास होता है मोल कितना है बन अपॉन 4 बेट कुश्चन ने दे रखा है 7.5 अपॉन में मोलर मास यहां से मोलर मास दोनों equation को solve करेंगे इससे multiply हो जाएगा तो मोलर मास आजाएगा 7.5 इंटू 4 तो यह आपक 30 किसका मोलर मास है आपको पता है यहां पर देखिए आप oxygen का solar और nitrogen का चवदा तो मोलर मास कितना आगया 30 तो यह आपका मोलर मास 30 किसका है मोलर मास 30 आपका B option का है तो B option is the right answer B option is the right answer ठीक है ना सर आपका नाम क्या है ठीक है ना मेरे नाम लोकेंद्र है ठीक है तो यहां पर simple सा B option आपका right answer है ठीक है चोकलेट बगेरा बाद में खिलाएंगे पहले एक chapter अपन अच्छे से complete करते हैं ठीक है ना उसके बाद में पक्का आपको चोकलेट भी खिलाएंग ज़्यादा उत्ती है तो मेरा target यह है ठीक है बागी आपकी demand आई है तो ठीक है आपके पास पोचाया जा रहा है कुछ ना कुछ ठीक है तो बिल्कुल simple question था आसान question था आपने देखा सांधार trick के साथ में अपने solve किया अब आपन बात करेंगे important चीज के बारे में सारे बच देखिए सारे बच्चे लेकिन लाइक का 13 सतक अभी हुआ नहीं है और आपको जल्दी से करना है 209 लाइक और करो 13 सतक करो यह चेप्टर खतम होने से पहले मोल कॉंसेट्ट खतम होने से पहले 300 लाइक का टार्गेट है चलो देखते हैं फिर चलिए आप देखो आप अब आपन बात करेंगे प्यारे बच्चो डेंसिटी और बेपर डेंसिटी के बारे में किस तरीके से आपको अप्रोच करना है किस तरीके से solve करना है अब भी आप अपन देखेंगे इधर आदो सारे बच्चे फटा फट देखो प्यारे बच्चो हर चीज़ का derivation अपन करेंगे आपको पता एक equation होती है आइडल गैस equation पीवी बरावर एन आर्टी यह आप सभी को पता है एन आपका क्या है मोल आर आपका क्या है रेड़ वर कॉंस्टेंट प्यारे बच्चो यूनिवर्सल गैस कॉंस्टेंट होता है आप सभी को पता है यूनिवर्सल गैस कॉंस्टेंट जिसकी बैल्यू प्यारे बच्चो यहां पर अपन 8.314 जूल ले सकते हैं ठीक है ना जूल पर मोल केल्विन भी ले सकते हैं ठीक है या फिर एटियम लीटर अगर एटियम में लेंगे तो 0.082 या फिर अपन यहां पर बन अपन ट्विल भी ले सकते हैं यह आपका एटियम लिटर पर मोल केल्विन होगा ठीक है ती आपका टेंपरेचर होता है और पी आपका प्रेसर होता है बहुत इंपोर्टेंट चीज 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 रहे हैं और बी इस equation को P B बरावर N की जगे अपन लिख सकते हैं W upon M फिर R और फिर आपका T यह आपको पता है अब B को अपन इदर लियाओ और आपका M इदर ले जाओ तो P M बरावर W upon B R T और W upon B beta upon volume आपको पता है density होता है beta upon volume तो यह आपका D हो जाएगा तो यहां से आजाएगा P M बरा P M upon R T यह आपका final relation आजाएगा density क्या हो जाएगा P M upon R T जो कि आपको लोग याद करवाते हैं और मैंने आपको समझा दिया है कैसे आपका formula आया है PV बरावर N R T simple सा N बरावर W upon M, M इदर ले गए volume इदर लिया है W upon B आपका density होता है P M बरावर D R T तो D आजाएगा आपका P P M upon R T यह final relation हो गया कि यह final relation हो गया जो कि I think सभी बच्चों को समझ में भी आ गया होगा कि बिल्कुल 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 सारे बच्चे जल्दी जल्दी बताओ सभी बच्चों को के लिए आया क्या कि यूनिवर्सल गैस कॉंस्टेंट यह आपका एक फंडा है फंडामेंटल कॉंटिटी है ठीक है न और आपका यह फिक्स वैल्यू है यह जो कि आपको यहां पर आपको याद करनी है ठीक है न बिल्कुल बिल्कुल यह एक फिक्स है कॉंस्टेंट वैल्यू है जो को जो कि आपको याद रखनी है जब भी आपके न्यूमेरिकल आए बताईए वही सारे बच्चे जल्दी जल्दी के लिए रहक्या सारे बच्चे बताओ आप सारे बच्चे यहाँ पर देखो एक चीज आती है आपकी बपर देंसिटी जो कि बहूत इंपॉर्टेंट है याद रखना बेपर डेंसिटी तो लिए प्यारे बच्चों याद रखना कभी भी बेपर डेंसिटी आपसे पूछे तो लुटिकलार बेट अपन में आपका होता है 2 यह आपको याद रखना है molecular weight upon 2 होता है ठीक है na molecular weight upon 2 होता है याद रखना molecular weight upon 2 होता है और यह किसके लिए निकालते हैं अपन gas के निकालते हैं gas के लिए पस यह वाला याद रखना molecular weight upon 2 क्या होता है vapor density होता है gas के यह अपन निकालते हैं, चलिए कुस्चन पे चलते हैं, और यह आपका simple सा कुस्चन आ गया है, the vapor density of a gas A is twice that of gas B, मतलब vapor density A की twice है, vapor density B के, अब देखो कुस्चन को कैसे solve करना है, ध्यान से सारे बच्चे आज यहां पर अपन पढ़ें जहीं नहीं, approach सीखेंगे कैसे अपनको question को solve करना है ध्यान से देखो question ने बोला vapor density gas A की दुग नहीं है vapor density of gas B से तो vapor density of gas A दुग नहीं कर दी vapor density of gas B यहां तक पड़ा यहां लिख दिया इब्दा molecular weight of B मतलब molecular weight of gas B का आपको दे रखा है कितना M तो molecular weight of gas A आपको बताना है तो molecular weight of gas A आपको बताना है यह आपका question है vapor density का relation पता है एक का molar mass पता है और दूसरे का molar mass निकालना है formula आप लगा दीजिए जल्दी से और आपका correct answer आजाएगा formula लगाईए answer आजाएगा बहुत प्यारा question है तो आपन क्या होता है आज complete chemistry होगा बिल्कुल देखो क्या होता है न कहीं बार जब जब question आता है न आपके सामने तो आपके अंदर डर आ जाता है आप question पढ़ते हो और आपको लगता है यह कैसे होगा यार इतना बड़ा question रहे और इसमें पता नहीं क्या क्या दे रखा तो आपके अंदर क्या डर चालो हो जाता है अब उस डर को कैसे खतम करना है मेरे साथ म कि यहां तक पढ़ा कुछ से ने बोला कि बेपर डेंसिट्री एक ही डवल है तो आपने क्या क्या जो पढ़ा वो लिख दिया यहां पर अब इससे आपके दिमाग में फंडर के लिए हो जाएगा यार यह दे रखा है और यह आपको यहां पर लिखना है ठीक है तो आपने यह टाये रखा था लिख दिया अब आपने आगे पढ़ भो भी लिख दिया इससे क्या दिमाख में आपकी चीज चालो हो जाती है क्या दे रखा है और क्या लानायर क्या पता है और आपका correct answer आजाएगा ठीक है और जल्दी जल्दी बाई साब सब्सक्राइब करने मैं मेरा टार्गेट पूरा करूंगा complete chemistry करूंगा चाहे 12 गंटे नहीं होगी complete तो मैं 15 गंटे लिलूंगा लेकिन आपका target मैंने बताया है आज की class में 42 ज्यादा मैं बोल नहीं रहा हूं 42 के subscriber तक आपको लेके जाना है और like की संक्या 1000 प्लस और लास्ट मेराथन का मुझे आज भी याद है जो टार्गेट था वो complete आपने किया था जो आपका करना पड़ेगा तो नए बच्चे जितने भी आए रिक्वेस्ट है जल्दी से आपका टार्गेट यह है मेरा टार्गेट आप सभी को बताए complete chemistry concept सब कुछ करेंगे लाच तक लड़ेंगे complete chemistry खतम करके इस class को खतम करें ठीक है तो बिल्कुल चलिए अब answer देखते हैं बैसे आप सभी बच्चों का answer आ गया है सारे बच्चे बहुत समझदार है सब का answer आ गया है क्योंकि मैं बता रहा हूं ना यूं concept बताता हूं और सारे बच्चे करेंट answer देते हैं इसका simple सा मतलब यह है कि आपको चीजे समझ में आ रही है आपको चीजे समझ में आ रही है ठीक है ना तो बिल्कुल बी को unblock कर दिया जाए बिल्कुल कर दिया जाए तो देखो vapor density आपको पता है तो molecular weight of a upon में 2 is equal to 2 times molecular weight of B upon में 2 और molecular weight of B आपको M पता है 2 से 2 चला जाएगा तो यहां पर molecular weight of A निकालना है 2 इदर चला जाएगा तो 2 into M करेंगे तो आपका 2 M आ जाएगा जो कि आपका B option यहां पर दे रखा है तो B option is the right answer आप देख रहे हो ना एक दम चाहता तो मैं यहां पर simple question दे सकता था अगर म में 2 करके आपका answer आजाता आप खुस हो जाते उससे क्या होता आप खुस हो जाते अरे सर मोली की दर्वेट पता है 2 से 2 चला आ गया तो आप यहां खुस हो जाते लेकिन मेरा target यहां खुस करना नहीं है मेरा target है कि एक्जाम में आपके यहां पर अच्छे number आने चीए तो द तुना जादा आपको benefit मिलेगा एक्जाम में क्योंकि एक्जाम में fix question नहीं आते concept ट्रिक फंडा वही होता है digit change होके आती है ठीक है न तो ऐसे ही question last तक class में अपन करेंगे आज की में बस आपको last तक बने रहना है चलिए वही यह वाला question का जबाब दीजिए उसके बाद भी एक नया concept सीखेंगे average atomic mass और उसके बाद में पढ़ेंगे अपन यहां पर सबसे important limiting reagent access reagent और उसके बाद में mall concept हो जाएगा समाप और फिर करेंगे start atomic structure उसके बाद में atomic structure उसके बाद में atomic structure उसके पहले आपका target पत आया हो question है जल्दी से सारे बच्चे बताईए यह यहां पर एक conceptual question है एक चीज बतानी है इसलिए मैं questions लेकर आगया हूँ अगर by chance आजाए क्योंकि NCRT में दे रखा है तो अगर आजाए तो आपका question गलत नहीं हो ठीक है तो देखते हैं यहां पर कितने बच्चे आ चुके हैं ठीक है बई जल्दी जल्दी सारे बच्चे आंसर भी बताते रहो बई ठीक है ना और बहुत मज़ा आएगा मैंने आपको बुलाए तो I think कोई भी नहीं जाएगा ठीक है ना बिल्कुल क्योंकि आप कई बार क्या होता है ना आपको लगता है कि यार चीजे समझ में नहीं आ रही लेकिन ऐसा एक्च्वल में नहीं होता है वह गलती होती है आपके mind की concentration की आपका दिमाग क्या यहां है और कुछ सासात में कु एक बच्चा मेरे लिए important है अगर किसी बच्चे को समझ्या आती है उस चीज को मैं फिर से आपको समझाऊंगा फिर से आपको बताऊंगा और एक परसेंट भी आपको समझ्या नहीं आने दूगा यह मेरा आपसे बादा है और आप सभी को पता है एक एक बच्चा मेरे चूट जाते हैं तो अगर ऐसा हो जाता है तो फिर से लिख दो फिर से मैं पढ़ूंगा और फिर से आपको बताऊंगा बिल्कुल वैसे मुझे बताने की जरुत नहीं थी multiple proportion आपका correct answer क्योंकि यहां पर क्या है सब में nitrogen atom common है ठीक है ना और जब एक atom सम में common होता है तो atom सम में common है आपका c option right answer हो जाएगा अब अपन फंडा समझेंगे average atomic mass का अब अपन फंडा समझेंगे average atomic mass average atomic mass अरे क्या समझेंगे रे average atomic mass ठीक है ना उसके बाद में chapter समाफ दोते ही फिर से आपके लिए एक नया joke लेके आगगा ठीक है ना उससे आपका mind phrase हो जाएगा फिर नया chapter में एंटर करेंगे ठीक है ना लेकिन लेकिन उससे पहले target आपका पता है 300 का बूलेंगे नहीं कोई भी mass of isotopes into percentage evidence upon 100 यह सर यह क्या है सर यह तो हमको बिल्कुल भी समझ में नहीं आया यह percentage of evidence क्या है isotopes क्या सर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा अरे क्यूट answer ले रहो मैं हूँ सब समझ में आएगा देखो आपको पता है यह किलोरीन है और आपको पता है यह किलोरीन है आप यह आप atomic mass है एक है आपका 37 और दोनों का atomic number fix है 17 17 मैं आपको बताया था isotopes का मतलब होता है क्या होता है a atomic number same हो atomic mass different होतो तो एक्वह नमलों क Richardson atomic mass different है मतलब यह isotopes है यह क्या है isotopes तो mass of isotopes आपको लेना है into आपको percentage of evidence मतलब अगर मालो यह x परसेंट है तो यह आपका क्या हो जाएगा hundred minus का x हो जाएगा यह क्या हो जाएगा hundred minus का x हो जाएगा और आपको पता होगा किलोरिन का जो average atomic mass अपन लेके चलते हैं सभी को पता है periodic table के अंदर वो अपन लेके चलते है 35.5 तो average atomic mass पता है percentage पता है molar mass पता है अब यह formula आप सभी बच्चों को clear हो गया होगा ठीक न अब यहाँ पर यह बाला fund आप सभी बच्चों को clear हो गया होगा कि percentage क्या है atomic molar mass क्या है और average atomic mass क्या है अब यह सारे बच्चों को clear हो गया होगा अब अपन चलते हैं कुश्चन पर और इस कुश्चन को करेंगे खात्मा चलिए यह वाला कुश्चन का अंसर बताईए average atomic mass of magnesium प्यारे बच्चों आपको पता है magnesium आपको दे रखा है 22.4 है this magnesium is compound 79% आपको mg24 दे रखा है यह percentage आपको दे रखा कितना 79 and remaining 21% 25 and 26 एक है आपका magnesium 25 एक है magnesium 26 अब यह दोनों कितना है बचा हुआ सारा total है 21 तो माल लो यह x है तो यह आपका 21 माइनस का x हो जाएगा ठीक है न यह आपका x है तो total आपको पता है तो 21 माइनस का x हो जाएगा ठीक है और आपको average atomic mass question में गिवन है 24.3 और आपसे पूछा है calculate percentage of magnesium 26 मतलब magnesium 26 की percentage x की value आपको निकान ली है तो average atomic mass का formula लगा दो 24.3 आपका average atomic mass है molar mass कितना है आपका 24 into कर दो 79 प्लस आपका यहाँ पर है 25 into कर दो आप कितना 21 माइनस x percentage सब की पता है प्लस आपका है 26 into कर दो x upon में कर दो 100 solve करो तो x की value आपकी निकल के आ जाएगी solve करेंगे तो क्या जाएगी x की value निकल के आ जाएगी जो कि आपका correct answer हो जाएगा ठीक है भई तो बिल्कुल सा question है सारे बच्चों को clear हो गए होगा average atomic mass पता है जो कि मैंने बताया आपको molar mass into percentage to 24 into 79 molar mass into percentage 25 into 21 minus x molar mass into percentage 26 into x upon में 100 multiply करेंगे 100 को इससे और solve करेंगे x की value आ जाएगी तो आपका यहाँ पर magnesium 26 की percentage आ जाएगी solve कर लेना I think आपका a option आपका यहाँ पर answer आएगा ठीक है बागी के आप solve कर लेना इस equation को x की value आपकी निकल गया जाई तो concept सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा I think बहुत प्यारा concept है अच्छा question था सांदार question था और सारे बच्चों को clear हो गया होगा ठीक है ना बिल्कुल I think a option आपका correct answer आएगा चलिए भाई यह वाला question एक compound है हिमोगलोवीन लाइक structure इट है बन आईरन इट कंटेंड 5.6% आईरन अपको बताना है बहुत प्यारा question है सारे बच्चे इस question का जवाब देंगे बहुत प्यारा question है सारे बच्चे इस question का जवाब देंगे और उसके बाद में question और करेंगे ठीक है ना लाइक का target भी अपना पूरा होने वाला है 300 का target है और I think बहुत जल्द पूरा करेंगे आप जल्दी से सारे बच्चे 300 का target है जल्दी से पूरा करेंगे जल्दी बताएंगे सारे बच्चे बहुत प्यारा कुष्टन आपके सामने आचुका है कर Naiya कि जल्दी जल्दी सारे भच्चे जबाब देंगे का metiche deck उस यूनिये कि यूपी में ऐसे क witness नहीं आते हैं आस्तोस राणा जी देखो मेरा टार्गेट मैंने बताया मेरा टार्गेट है कि कैसा भी कुछेयन आपके एक्जाम वां गलत नहीं होना की समझा रहा हो के आपको तरीक आएगा आप से गलत नहीं होगा ठीक है ना किसी भी तरीकों आएगा आप से गलत नहीं होगा जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताईए वही आप से कुश्चन सॉल करने में प्रोब्लम होती है तो आप से प्रोब्लम नहीं हो गई ठीक है ना बस आपको लाश तक रहना है जल्दी जल्दी बताईए वही आप से प्रोब्लम होती है आप लास तक रही है आप से प्रोब्लम नहीं होगी तो देखो आप से बोला है हीमोगलोबिन आप यह आपका यह आर यू एचस का आप बोल रहे होगी आज कुश्चन नहीं आता आप उठाईए आप आर यू एचस का प्रिवेशर पेपर उठाईए उसमें यह कुश्चन आ रहा है आपका हीमोगलोबिन वाला कुश्चन आ रहा है नीट के एकजाम में यह कुश्चन आ रहा है इस्टेंडर कुश्चन है और एम्स एकजाम में आ रहा है और कई बार यह कुश्चन आ रहा है आप जाईए चेक करिए एक बार प्रिवेशर कुश्चन ठीके ना इंपोर्टेंट कु एक आईरन एफी का कितना मोलर मास होता है 56 तो 56 ग्राम में कितना हो जाएगा बताओ अंड्रेड अपॉन 5.6 इंटू करेंगे 56 सॉल करेंगे तो आपका आजाएगा 1000 तो आपका करेक्ट आंसर मोगलोविन का कितना हो जाएगा यहाँ पर सिंपल सा 1000 आपका आंसर आजाएगा क्योंकि 5.6 ग्राम इतने में है तो एक ग्राम में इतना तो 56 ग्राम में इतना तो आपका सॉल करेंगे 1000 आजाएगा जो कि ए ओप्शन आपका राइट आंसर है ठीक है ना बिल्कुल 300 का टार्गेट पूरा हो चुका है ए ओप् भाई आप जाएए ठीक है ना भाई 5-6 साल हो गए ठीक है ना पड़ाते हुए नीट एक्जाम नीट वालों को आईटी वालों को तो सब कुछ पता है ठीक है ना और देखो मैंने आपको बताया पहले टार्गेट अपना कॉनसेप्ट सीखना ताकि कैसा भी कुछ सिंसा है अपसे गलत नहीं हो अगर पिपर का लेवल यहां का है रपन तयारी यहां की करेंगे तो आपके अच्छी रहंके साथ में आप सलेक्ट हो जाओगे ठीक है आप समझ रहे हूं रहे हैं मुझे समझाने की ज़रुत नहीं है ठीक है चलिए वह यह वाला कुछन का अंशर बत मतलब 78% कारवन और बचा हुआ कितना 78 22 परसेंट आपका हाइड्रोजन है तो आपको राइट ऑप्षन बताना है एम्पिरिकल फोर्मला आपको बताना है बहुत प्यारा कुश्चन है तो 78 परसेंट हाइड्रोजन मतलब 78 अपोन में 12 आपको बताना है जल्दी जल्दी सारे बच्चे आंसर बताएंगे बी ऑप्षन आपका करेक्ट आंसर यहां पर नहीं है ठीक है जल्दी जल्दी सारे बच्चे आंसर बताएंगे और बागी का चेक करेंगे जो भी आपका आंसर होगा बस आपको रेशियो लेना है ठीक है ना परसंटेज मतलब बेट आपको गीवन है 78 परसेंट आपका टार्गेट पूरा हो गया हैँगे000 अब 400 अंब 400 अब negativity है थीक है तो कभी ऐसा है अचो κάल तो कविसे आप आप अरामसे यहां पर Stephen को सॉल कर सकते हैं यहां आμचांक का Resplaim आपने सिंपल सा किया ठीक है ना तो बिल्कुल यहां पर आपने देखा यह 6 है और यह आपका 22 है तो लगभग लगभग प्यारे बच्चों यह 4 टाइम्स हो रहा है तो बिल्कुल आपका यहां पर 4 टाइम्स लगभग लगभग अगर बात करोगे तो यह आपका बी ऑप्चन यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बिल्कुल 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 ठीक है ना यहां पर पहली बात देखो बारग डिवाइड अपन 78 में करेंगे तो यह बारग की बहतर 6 पॉंट सम्तिं हो गाई 6.5 होगा और 6.5 का आपको पता यह थ्री टाइम्स हो जाएगा है ना थ्री टाइम्स हो जाएगा ना बिल्कुल बिल्कुल छेती 18 बिल्कुल भाई CS3 आपका correct answer होगा CS3 is the correct answer CS3 A नहीं होगा B नहीं होगा आपका A होगा ठीक है ना क्योंकि 78 upon 12 करेंगे तो यह लगबग लगबग आपका 6 point something आएगा यह लगबग लगबग आपका 6.5 something आएगा और इसका यह अपना देखेंगे तिए लगबग लगबग 3 times है तो आपका A option right answer है बिल्कुल भाई ना approximate आपको calculation करनी है तो A option बिल्कुल आपका right answer होगा ठीक है अब आपन बात करेंगे प्यारे बच्चों सबसे important concept और last concept है LR and ER तर यह LR and ER क्या है LR है आपका limiting reagent limiting reagent Er है आपका access reagent तर यह क्या है आप बताईए मैं बिल्कुल आपको बताऊंगा ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल भाई साब तो अब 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 LR and ER के बारे में बात करेंगे अच्छी बाता देखो कई बार क्या होता है ना हो सकता है calculation गलत हो जाए आपसे तो यू नहीं ह रखना हो जाती है calculation आपसे mistake student हो आप ठीक है ना तो याद रखना प्यारे बच्चों बस आपको concept और फंडर के लिए होना चीए ठीक है ना concept फंडर के लिए होना चीए concept सब्सक्राइब से 400 लाइक करो ठीक है ना आई थिंक 315 लाइक हो चुके है ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल तो चलिए भई चलिए इधर देखो आप limiting reagent और excess reagent क्या है एक बार में सब कुछ समझा दूँगा ध्यान से समझोगे तो प्यारे बच्चों आपको पता है जब nitrogen hydrogen hydrogen के साथ में reaction करता है जब nitrogen hydrogen के साथ में reaction करता है तो प्यारे बच्चों आपका ammonia बनता है आप सभी को पता है तो सर ए 3 2 ये सब कुछ क्या है तो याँ बच्चों नेंग नमब्स करते हैं इन को बोलते हैं штlli स्टेचोमेट्रीक उफिसेंट इनको क्या बोलते हैं स्टेचोमेट्रीक उफिसेंट तो बिल्कुल यह आपके स्टेचोमेट्रीक उफिसेंट होते हैं जो कि आपको reaction को balance करने पर आएंगे तो प्यारे बच्चो याद रखना अगर प्यारे बच्चो आपको मालो यहाँ पर question ने दे रखाए यह 2 mol है और यहाँ पर आपको आपको मालो यह दे रखाए 3 mol है और आप से पूछा है कि इसमें limiting reagent कौन है और excess reagent कौन है तो याद रख प्यारे बच्चों आपको निकालना है मोल अपोन इस्टेचोमेट्री कुछ नहीं है तो बन मोल है आपके थ्री इस्टेचोमेट्री आपके थ्री solve करेंगे या जाएगा 2 या जाएगा 1 तो याद रखना प्यारे बच्चों जिसका मोल अपोन इस्टेचोमेट्री कम होगा जिसका मोल अपोन इस्टेचोमेट्री कॉफिशेंट कम होगा वो आपका limiting reagent होगा और जिसका मोल अपोन इस्टेचोमेट्री कॉफिशेंट ज्याद ज्यादा होगा वह आपका axis реagent होगा जिसका mole upon естеichometric is goes inų ちゃ otrasanic यिसका कम होगा वह limiting तो कम किसका है इसका कम है प्यारे बच्चों यहाँ पर यह वाला mole upon sch playoffs है तो याद रखना प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका जो hydrogen है यहाँ पर आपका hydrogen है यह आपका limiting reagent हो जाएगा और यह nitrogen है यह आपका er excess reagent हो जाएगा यह आपका er excess reagent हो जाएगा तो बिल्कुल सारे बच्चों को अब clear हो गया होगा ठीक है ना अब बिल्कुल clear हो गया होगा limiting reagent क्या है excess reagent क्या है कैसे आपको निकालना है mole question में given होगा stachometry reaction की balancing factor है ठीक है ना तो बिल्कुल आपको बस mole upon stachometry करना है जो कम आएगा बो आपका क्या होगा बो आपका simple सा प्यारे बच्चों आपका क्या हो जाएगा limiting reagent और जो आपका ज़्यादा आएगा बो आपका हो जाएगा access reagent तो बिल्कुल आपको सभी बच्चों को LR, ER limiting reagent और access reagent का funda समझ में आ गया होगा जिन जिनको clear हो गया है जल्दी से comment करके समझा दो बता दो कि हा सर LR, ER में आप कभी भी गलती नहीं करेंगे जल्दी जल्दी comment करके बता दो और यह chapter हो चुका है समाप्त यह chapter हो चुका है समाप्त और आपने मेरा टार्गेट जो देखो आप समझ रहे हो ना मेरा टार्गेट 300 का था आपने कर दिए 324 मतलब आप मेरे से आगे चल रहे हो है ना बिल्कुल बिल्कुल और ऐसे सपोर्ट करते रहना है क्योंकि जब तक आपका सपोर्ट नह नहीं आएगी ऐसे सपोर्ट करते रहोगे ठीक है ना तो बिल्कुल मेरे अंदर एनर्जी आएगी और अपन सारा कंप्लीट केमिस्टी का निचोड में आपको समझाऊंगा ठीक है ना बिल्कुल तो क्या बोलता है इसके उपर भी सर एक कुशन करा दिया जाए ठीक है ना आपने हर कॉंसेट पर कराएं हैं तो सर यहां पर इस पर कुशन और करा दो और थोड़ा सा मोटिवेशन के लिए दो मिनट के लिए जैसर को भी बुला दो और उसके बाद में फिर नया चैप्टर पर लेके चलो ठीक है तो पहले इस कुशन पर यह कुशन कर लेते हैं देखो कैसा कुशन सा आपका आता है बिल्कुल आपने प्यारे बच्चों सुना होगा किस तरीके का सर सुना होगा देखो आपको कुशन आया देखो ध्यान से सुनो कुशन बिल्कुल टू मोल 30 मोल हेवर प्रोसेस वहन देखो प्यारे बच्चों सिंपल सा कुशन है आपके 30 मोल अमोनिया फोर्म हो रहा है वाई हेवर प्रोसेस वहन टू मोल नाइट्रोजन एंड एक्स मोल हाईड्रोजन इज रियेक्ट ठीक है न यह फिर आप यहां पर एक अच्छा कुशन में आपके लिए बना देता हूं बहुत अच्छा कुशन 30 मोल आपको अमोनिया बनाना है हेवर प्रोसेस के लिए तो आपको बताना है हाउ मैनी मोल्स ओफ मोल्स ओफ हाईड्रोजन इज यूजड हाईड्रोजन इज यूजड ठीक है बहुत प्यारा कुश्चन है सारे बच्चे इधर देखो आपको पता है कुश्चन ने गीवन है कि 30 मोल आपका अमोनिया बन रहा है और कुश्चन ने पूछा है हाईड्रोजन के मोल कितने होंगे hydrogen के mole पूछे हैं, ammonia के mole पता है, ध्यान से बहुत important question है, और आपको मैं बता देता हूँ, कई बार आपके nursing और आपके M's में आ रखा है, कई बार ऐसा question M's और nursing के exam में आ रखा है, ऐसा question, ठीक है, तो सारे बच्चे ध्यान से सुन लो, कैसे करना है, प्यारे बच्चों, इसके mole आपको पता है, और stageometry पता है, 2 is equal to, और आपको hydrogen के mole निकालने हैं, तो mole आपको किसके निकालने, hydrogen के, आपका है 3, बस ये वाला equation को solve करना है, आपका answer आ जाएगा, तो 30 upon 2 हो गया, 15 is equal to, mole आपको निकालने, hydrogen के upon में 3, तो mole of hydrogen निकालके आ जाएंगे, आपके 45 mole, तो it is the correct answer, सर इतना असान question था, बिलकुल, तो सर ऐसे question था हमको बहुत डर लगता था पहले, कि ये कैसे solve होते होंगे, तो अब आपका डर बिलकुल खतम हो गया होगा, इस तरीके से अपन यहाँ पर इस question को approach कर सकते हैं, limiting reagent, excess reagent, empirical formula, molecular formula, mole, standard temperature, pressure, percentage निकालना, सारा जो भी mole concept के अंदर होता है, पूरा निचोड मैंने आपको दे दिया है, प्रतिक concept पे questions करा दिये है, इसके बाहर, mole concept में एक भी question आपका नहीं आएगा, तो सर पहला चप्टर आपने जैसा समाप्त किया है, क्या सारे चप्टर आप ऐसे ही पढ़ाऊगे, बिलकुल ऐसे ही सारे चप्टर में आ अमोनिया बना रहे हैं, यह mole form हो रहे हैं, तो mole upon stichometry, इसके mole निकालने हैं, तो mole of hydrogen upon stichometry 3, solve करेंगे इस equation को, तो आपका यहाँ पर निकल के आजाएगा 45 mole, ठीक है ना, तो यह मैंने आपको ट्रेलर दिखा दिया है, किस तरीगे से अपन पूरा chemistry समाप्त करेंगे, ठीक है तो आप जो मैं बोला था, कि एक एक concept बताऊंगा, एक एक question कराऊंगा, तो अब आपको लग गया होगा कि हाँ यार मज़ा आ गया, तो जिनको लग रहा है कि सर पहला chapter में मज़ा आ गया है, जल्दी से comment करके बता दो, कि सर बिल्कुल मज़ा आ गया है, इसी तरीके से चलन है, तो complete chemistry, जल्दी जल्दी comment कर दो, फटा फट, सारे बच्चे comment कर दो, कि हा सर मज़ा आ गया, first chapter में, अब मोल से कोई भी question आएगा, कभी भी गलत नहीं होगा, जल्दी जल्दी comment कर दो, फटा फट, और जल्दी जल्दी comment कर दो, जिन्नोंने like नहीं किया है, वो like कर दो, share क कर दो, channel को subscribe कर लो, और telegram group को join कर लो, जल्दी जल्दी comment करके बताओ भई, ठीक है, जल्दी जल्दी सारे बच्चे comment करें करें कर बताओ, ठीक है न, हाँ sir, yes sir, ठीक है, बिल्कुल, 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 yes sir, yes sir, कुछ बच्चे हैं, जो अभी personal बाते में लगे हुए, लगने दो उनको, yes sir, मज़ा आ गया, ठीक है न, film अभी बाकी है, क्या बात है, क्या बात है, बिल्कुल, बिल्कुल, मज़ा आ गया, yes sir, clear है, बिल्कुल, बिल्कुल, तो इसी तरीके से अपन complete यहाँ पर करने वाले हैं, yes please, concept हिंदी में समझाईए, देखो, सारे questions आपको English हिंदी में कर वा रहा हूँ, ठीक है न, हिंदी में ही मैं यहाँ बात कर रहा हूँ, English में तो कर नहीं रहा, ठीक है न, फिर भी अगर कोई सब्द आपको लगता है, क् आप पूछिए, मैं आपको Hindi में भी बताऊँगा, और बाकी से, बाकी एक बात आपको भी पता है, English से आपको connection बनाना पड़ेगा, क्योंकि आप medical field में हो, आगे जाके आपको सारी बढ़ाई English में ही करनी है, college में, तो अभी से आपको थोड़ा English पे command बनाना पड़ेगा, क पीजु को समझने में, फिर भी आपको पता है, question सारी हिंदी इंगलिस में है, फिर भी कोई concept में आपको लगता है कि इसकी हिंदी में आपको जरूत है, तो मैं आपको पक्का अगले chapter से, हिंदी में भी आपको concept बताऊँगा, ठीक है न, आपको एक percent निरास नहीं होने दू lecture, और इसी तरीके से, इसी बे में, इस chapter को भी समाप्त करेंगे, और ऐसा ही complete chemistry आज की class में समाप्त करेंगे, ठीक है, तो क्या बोलते हो भाई साफ, सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, धन्यवाद भाई साफ, बस आप last तक बने रहो, जब आपका selection हो जाएगा, तम मु सब्सक्राइब करें, सर आप chemistry के king है, बिल्कुल भी नहीं है, मैं भी आपकी तरही student हूं, जितना में को आता है, उतना मैं बता रहा हूं, लेकिन इतना मेरी guarantee है, कि जितना जो मैंने आपको बताया है, समझाए, इतना आपने कर लिया, तो आपका exam में कुछ भी बाहर से नह situation, क्या सफर में मुश्किले आए, तो हिम्मत और बढ़ती है, ध्यान से सुनना, सफर में मुश्किले आए, तो हिम्मत और बढ़ती है, अगर कोई रास्ता रोके, तो जुर्रत और बढ़ती है, अगर बिकने पर आ जाओ, तो घड जाता है दम, अक्सर ना बिकने का इराद हो तो कीमत और बड़ती है तो यह प्यारे बच्चों सफर चल रहा है यह आपका सफर चल रहा है अभी क्योंकि आपको पता है 40-45 डेज आपके पास में हैं तो यह आपको पता है यह यहाँ पर simple सी line है कि आपको हिमत करनी है और आपकी सारी चीजे ध्यान से सुनोगे समझोगे और ये लाश्ट दिनों में कोई गलती नहीं करोगे तो आपकी क्या बढ़ जाएगी कीमत और कीमत मतलब आपकी बैलिव बढ़ जाएगी आपको स्क्राइब रेसपेक्ट मिलेगी जब आपका dream medical college एक अच्छा medical college एकि state इस तक जब प्याएब बच्छो आप यहाँ पर मेनत करेंगे तो बिजवास बानना प्यारे बच्छो आपको selection से कोई नहीं रोख सकता आपको selection से कोई नहीं रोख सकता तो ऐसे ही प्यारे बच्चों यहां पर लगातार मेनत करनी है डर आपको मैं मानता हूं बिल्कुल लगता है डर जम मैं तैयरी करता था आए टी की जई की तो मुझे भी डर लगता था लेकिन मैंने हिमत नहीं आरी मेहनत की और उसके बाद में एक्जाम को क्रेक किया तो बस आपको भी हिमत नहीं आरनी है मेहनत करनी है रिजल्ट के बारे में नहीं सोचना ठीक है न अगर आप रिजल्ट के बारे में सोचोगे त कि सर मैंने मेरा बैस्ट दिया और मेरा सेलेक्शन हो गया तो विश्वास मानना आप से अच्छा कोई नहीं है और आप से अच्छा रिजल्ट किसी का नहीं होगा तो चलेंगे नया चेप्टर में उससे पहले दो मिनट के लिए आपके प्यारे जो आप सभी को पता है जैसर को कुछ में बोलाता हूँ ताकि दो मिनट आपको थोड़ा सा मोटिवेट करेंगे ठीक है तो आज़ाए जैसर जी ठीक है बच्रों को आपकी जरूत है ठीक है ना उसके बाद नया चेप्टर स्टार्ट करेंगे ठीक है ना विल्कुल विल्कुल. कैसे हो बदमाश हो, सारे बढ़िया हो, हाँ, बदा दो एक बार, दोस्तो पंदरा बच्चे हो, क्या बात है, बहुत बढ़िया, सबने लाग से जाते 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 बहुत प्यारी सी लाइन बोली है, बहुत शांदा लाइन थी, क्या बात है, बहुत बढ़िया, मज़ा वन आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अभी बिटा फिलाल बैटर हैं, कल थोड़ी ज़यादा खराब, वोगे दिएक दो कल मैं आ ही नहीं पाया था। अभी ना हो बैटर. अर रास तो बैटर हो नहीं था। voice नहीं आरही है voice का कुछी issue है गया नहीं, voice पुछी ela यह आरही है morning, morning, morning मैं ठीक हूँ, बिदा मैं ठीक हूँ बहुत बड़िया, शानदार एकदम कि आवाज कम आ रही है वह आवाज मेरे अंदर अभी थोड़ी कम है विटा कि क्लियर कि शबाश बहुत बढ़िया कि देखो सर आपको पढ़ाई रहे हैं ठीक है इस मैराथन क्लास के दर बहुत सारी चीज़े आपको अब कर दो नहीं बहुत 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 कर रहा हूं कि आप में से हर बच्चा कम से कम अपने पास दोस्तों को वीडियो जरूर शेयर करें वह भी अभी तो बहुत सारी चीज़े आपको रिल्याक्स मिलाए खाना पीना कर लो वाश्रूम जाके आ जाओ नास्ता पानी अपनी डैक्स पर ले आओ ठीक है तो कि कहीं ना कहीं हम जब पढ़ते हैं तो फिजिकल एनरजी बहुत जरूरी होती हमारी में अटल एनरजी के लिए अगर आप लोग की कुछ अलग करने की है तो दिल और दिमाग के बीस्तों बगावत होना लाज़ी है ना अगर आप लोगी क्वाइशे हैं कि नहीं, मुझे मुझे मेरे कॉलिज में जाना है मुझे मेरे सपनों का कॉलेज चाहिए एमस चाहिए और मुझे यह उमीद है कि अभी जो 240 बच्चे आप लाइव होना हर एक का सपना है कि मुझे एमस चाहिए और एमस बीटा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है मैं सीरियसली कह रहा हूं कोई बहुत बड़ी बात नहीं है एमस पाने के similar चीज करता एक चीज पर क्ंट्रोल करना यह वह है आपकी नेगेटिव मार्किंग अगर आप मेंसे बहुत सार बस अरे बच्चे रहेगा एम सिरफ एक ही चीज की वज़े से बच्चे उसे दूर रह जाता है वह है नेगेटिव मार्किंग आप नेगेटिव मार्किंग पर कंट्रोल जिस दिन आपने करना शुरू कर दिया ना उस दिन आप समझ जाओ कि आपका इम से से सेलेक्शन हो चुका है कोई दिक्कत नहीं है आप अपनी प्रॉब्लम को शेयर करो पूरी जैक आडमी की टीम के साथ हम जोरो शोरों से लगे में आप लोगों के लिए क्योंकि यह वो टाइम है जब आपको खुद को संभालना है बिटा तैरना सीखना है ना तो पानी में उतर नहИं पड़ेगा किनार उपेब करने कोई गोता-खोर नहीं बनता बिटा तो आपको लड़ना पड़ेगा जुड़ना पड़ेगा जुनून्के साथ में बहुतसारे एसी बच्चे सबसित्स से नहीं बनें कर दिया है इन चंद साथ दीनों कि जितना समय आप लौटने में लगा जोगे अगर उतना ही समय आगे चल देते ना तो बिटा हम कॉलेज पहुंच जाते ऐसा तो नहीं है कि हाँ हम सीधा जहां रुके वही घर पहुंच गए लौटने के लिए चलना तो पड़ेगा वक्त तो गुजारना पड़ेगा आज सा चल रही है उसमें दिल और दिमाग दौनों क्या हो जाएंगे एक दूसरे से खफा हो जाएं हैं उल्ते हो जाएंगे तो लाजमी है कि वो एक डूसरे के अपोजिट काम करे और उस वक्त हमको संबालना है कि हमारे लिए जरूरी डिसीजिजन गौन ले रहा है हमारा दिमाग या हमारा दिल बिल्कुल ईजी होगी बिल्कुल ईजी होगी बिल्कुल और मुझे खुशी है इस बात कि biology से ज़्यादा ईजी है physics और chemistry आप लोगों के लिए तो कि biology हर किसी के लिए easy हो जाती है मज़ा तो वहाँ है जहाँ लोगों को जो चीज नहीं लगती हो वो चीज हम करके दिखाएं next Sunday पिटा रोश्नी कुमारी next Sunday आपको अलड़ी Sunday बताया होगा फिर भी मैं inform कर देता हूँ next Sunday आपकी marathon class है पिटा well manner के अंदर आपकी class चलेगी biology की आप उसको join कर सकते हैं ठीके सर जी आपके shorts देगे हैं आप बाकी teachers और technical team बहुत मैंनत करते हूँ हमार लिए बिटा हम मैंनत करते हैं सिर्फ आपके लिए और आप मैंनत करो अपने और अपने आई बाबा के लिए अपने माँ बाउची के लिए क्योंकि उनके सपने वो आपके अंदर जी रहे हैं और कहीं न कहीं न मैं ये आपके आई बाबा आपने सपनों को जी रहे हैं कोई क्लास नहीं है उनकी बट वो उन्होंने बोला कि नहीं में आऊंगा बच्चों से मिलने और वो आएंगे आप देखिए बिटा अल्रडी क्लास लग चुकी है यहां पे और जैसा कि सर ने बोला यहां पे क्या हो जाना चाहिए भाई हमारे पास में सब्सक्राइबर काउंट बढ़ जाना चाहिए ठीक है बच्चा बाटी तो यह उमीद किये सर ने आप से और मुझे पता इस पे आप खरे उत्रोगे यह आपकी क्लास चली रही अभी और इसके अलावा बिटा लाइफ सेग्मेंट में आप आओगे तो यहां पे आपको बायोजी की मैरातन क्लास नेक्स संदे दिखी वी है जो अभी बच्चों ने पूछा वो नेक्स संदे बायोजी की क्लास होगी बिटा बिल्कुल मैं विजैसर को भी बोल दूगा और इवन क्या पता विजैसर अब भी अगर देख रहे होंगे तो उन तक आपका थैंक्यू मुझसे पहले पहुंच चुका होगा बिटा बिल्कुल देखिए कोई दिकत नहीं है मैं हमेशा एक चीज कहूंगा हर टीचर का मकसद है हर इंसान का मकसद है जो आपको जिंदगी में तरक्की देना चाहता है क्या पढ़ो जी जान लगा के पढ़ो तो कि यही एक समय है जो वापस लौट के नहीं आएगा मैं हमेशा एक चीज बोलता हूं कि समय के पास में इतना समय नहीं है कि वह आपको दुबारा समय दे सके तो इस समय को पूरी अच्छे तरीके से यूटिलाइज करो जान लगा दो अपनी क्योंकि सीने में जान लगानी पड़ेगी जब तक हमारे हर महीने लाक न महीने अधा दिया लगा दो सीने में जब तक लाक न आये महीने में लाक का समय रहे हो न लयक इंसेट यह बात नहीं करर रहा मैं एक लौटपब लौट है कि टो अपना एक्जाम वह सेंटर ले लिया है सोचो और वह भी और रैंक सेवन के साथ में तो पॉसिबल है और विदिन टू मन्स ओनली दो महीने में बिटा उसने ठान लिया उसने मेडिकल ली वहां से और दो महीने जान लगा दी अपनी तो जब यार हम दो महीने में सेलेक्शन न पड़े वह रिकॉर्डिंग देखिया कोई दिक्कर देए बट क्लास देखना बहुत ज्यादा ज़रूरी है और इसो के खुश्बु चौहान आपने जहां पर भी क्लासे चॉइन किये वह टीचर बुरा नहीं पढ़ाते ध्यान रखना यह सब हमारे माइंड का है जब मैं अपने एजुकेशन फील्ड में था जब मैं आपकी जगे पर था तो मुझे भी बहुत सारे बच्छों ने बोला यह नहीं वह टीचर अच्छा पड़ाता है उस वज़े से कही न कहीं मैंने जिल्गी के डेट साल खराब किये कहीं न कहीं तो हर टीचर बैस देता है बिटा पात की टैंशन मदलो कि आप कहां पड़ रहे हूं या क्या जॉइन कर लिया कहां जॉइन कर लिया है आप बस उस पर विश्वास करिए पढ़िये जान लगा दीजिए बस किसी का मकसद बेटा यह नहीं है कि आपसे पैसा लिया जाए और आपको पढ़ाया न जाए घर एक मांटेका मकसद यही है कि आपसे पैसा कर ज्यादा ले तो ज्यादा ले, कम ले तो कम ले ना ले तो ना ले, बट हर एक के पीछ Jista मोटो एक ही है कि आपको College मिले। आप कोleep जिंदकी में अव्रू से अवाशल करो। एक टीचर के सबसे बड़ी बात बिटा यह होती है, जब वो कहीं जाए और उसको पता ना चले कि कौन से बच्चे उसके हैं, लेकिन बच्चों को पता हो कि इसर हमारे हैं, इससे बढ़ा, मुझे नहीं लगता कि किसी के लिए कोई गिफ्ट, किसी के लिए कुछ, में पास व थैंक्यू सो मच बीटा, आप लोगों को अच्छी लगती है, और आप लोगों का यह चोटा-चोटा सा प्यार है, चोटा-चोटा सा कमेंट सेना, यह सीरियसली बहुत जबर्दस एनर्जी डाल देता हैं, मतलब जो रियाक्ट, आपकी जो कमेंट सेना, वह एक्दम एक्द इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ, healthy competition बहुत ज़रूरी है एक human race के evolution के लिए, अगर हमको आगे बढ़ना है, तो हमको आगे के लिए सोचना पड़ेगा, अगर हमको आगे बढ़ना है, तो हमें हमारे आउकात, हमारे potential से जाला आगे बढ़ना पड़ेगा, बिल्कुल बिटा आप अपने लिए नहीं हो बिटा, आपके आई बाबा, आपके माँ बागुजी के सपने आपके पीछे है, वो कहते नहीं है, वो कहते नहीं है, उनकी आँखों से बस जाहिर होता है कि बिटा तू कर क्योंकि ये तेरा नहीं, ये मेरा सपना है, तो बिटा बस जिस दिन है चाहे कितनी टांग खीच ले हम सब से आगे रहेंगे सब से आगे और उस दिन आपको रियलाइज होगा कि जिंदगी में मैंने क्या हासिल किया और किसके लिए हासिल किया यह ज़्यादा जरूरी होगा कि आप्र प्रिः या प्रियों को सकते हैं कि यापर क्लिक रिए में यहां पर विघली तेश करेंगे लिनधा ये ठीक है, खुशी से संतुस्टी मिलती है और संतुस्टी से खुशी मिलती है, परन्तु फर्क बहुत है खुशी में, थोड़े समय के लिए संतुस्टी देती है, और संतुस्टी हमेशा के लिए खुशी देती है, क्या वात है, ठीक है बच्चा बाटी, लाइब्रेरी से देख वो भी पढ़ सकता है, important चीज़ है बैठना, बैठना important है, जिसका sitting time period ज्यादा है वो पढ़ लेगा, आप यकीन मानों आप अभी बैठके 14 गंटे movie नहीं देख सकते, क्योंकि movie देखना important नहीं है, बैठना important है, हमारा focus पढ़ने पर होता है, हमारा focus पढ़ने पर होता है, कि हम पढ़ नहीं पाते, हम बैठ नहीं पाते, बैठ नहीं पाते, this is the correct question, आप बैठना सीखो सबसे पहले, अगर आपने बैठ लिये ना, मैं कहरा दुनिया कि कोई ताकत आपको पढ़ने से नहीं रोक सकती, क्योंकि सबसे easy काम है वो, कोई disturb नहीं करेगा आपको, बट सबसे बैठ ना, वैसे लिया, खड़ा रहकर, खड़ा रहना मुश्किले, पढ़ाना बहुत आसान है बिटा, पढ़ाने में एनर्जी नहीं लगती, अगर आपका जोश दूनिया, मैं कहरा हूँ, 24 गंटे भी टीटर्स में पढ़ाया है, इवन मैंने खुद ने 14 गंटे क्लास ल बढ़ा रहा जा सकता है, स्वामी विवेकानन जी ने तीन दिन लगातार भाशन दिया था निव्यॉक के अंदर, तीन दिन, 72 आर, बहुत बढ़ा टाइम पिरिड़ होता है, तीन दिन लगातार, तो यार क्यों दिया था उन्होंने, क्योंकि सामने और्डियोंस थी, वो ए कोशन ने यही तो किया, आपको डराया, आप डर गए, आप उसे डराना शुरू करो, और आप डराओ के कैसे, बैठे रहो उसके सामने, जब वो भी तो आपके सामने बैठा था, जो लास तक बैठा रहेगा, वही जीतेगा ध्यान रखना, आप फाइट करो, अलग अलग त कांटर्स भी उपन करूँगा, डाउट कांटर्स ने सेंस क्या हो गया, कि एक तरीके से आपको टाइम स्लॉट दिया जाएगा, जहां पर अपने डाउट जाल सकते हो, और फी टीचेस उसको रिजॉलिशन करेंगे आपका, बहुत बहतरीन तरीके से, मैं हर एक चीज पर का काम कर रहा हूं, वह मेरे बच्चों के लिए कर रहा हूं, मेरे बच्चे मेरे फुल सपोर्ट कर रहे है, क्योंकि वह एनरजी कहीं नहीं आती है, ठीक है? शुरुवात में किसी के नहीं आते है आकरती बिटा, मेरे भी नहीं है, मैंने क्या बोला, जिंदगे में डेट साल, मैंने भी बस टीचर्स को इधर नहीं हो, बच्चों बातों में आता क्या दोस्तों की, यह नहीं हो, मैंने भी खराब किया अपना काईग, फिर मुझे बोलेगा आपको लड़ने के लिए, सब यहीं बोलेंगे क्या हुआ है, पेपर कैसा हुआ, उस दिन हमारे पास में जवाब होना चाहिए, शांदार हुआ, बहुत बढ़िया हुआ, और यह वर्स तब निकलेंगे, जब हम इन 60 दिनों में अपने आपको जोक देंगे, क्यो उन्होंने चाफ साल तग्यारी की नहीं हुआ उनका, पांच साल में BMS मिली उनको, BMS कॉलेज में पढ़ते पढ़ते उन्होंने फिर नीट फाइट किया, और आज हुआ MBS कर रहे है, आज उनकी जिन्दगी के 6 साल कोई नहीं पूछ रहा उन से, क्योंकि उन्होंने जान ल कोई नहीं देखता है, आउटपुट सारे लोग देखते हैं, और आपका इंपुट आपको दिखता है, 60 दिन आपको इंपुट डालना है, तब जाके 60 दिन आउटपुट बहार आएगा और वो दुनिया को दिखेगा, हमेशा इक चीज आपने पढ़ी भी होगी, मैं दु सब्सक्राइब कर रहता है कि हम साथ दिन में हासिल कर पाएंगे के नहीं कर पाएंगे, अरे बहुत आसान है से हासिल कर पाऊँगे, लोगों ने किया है, हम कोई इकलौते नहीं है, जो आज पहली बार कुछ ऐसा करेंगे, जो एक्सपरिमेंट कर रहे हैं खुद के साथ, यहां थे नहीं हजारों बच्चों ने किया है, तो हम भी कर सकते हैं, तेन-टेन महिनों में बच्चों ने बिटा, 380-718 माक्स तर लेके आये हैं वो, 380-718 विदिन थ्री मंथ, तो बिटा, यहां तो हम बीस नसीं की तयारी कर रहे हैं, बहुत आसान चीजे हैं, अपने आ आप सुचो आपको किस तरीके से जाना है, प्रोकास्टिनेट करना है, या जिन्दगी में ऑप्टिमस्टिक और पाइसमस्टिक में से कौन सा रास पर चिलना है, कोश्चन से जब तक लड़ों के नहीं, तो कोश्चन बिटा, आप से नहीं लड़ेगा, तो निकल जाएगा जो टोंट मार रहे हैं, उन सब को जवाब देना है आपको, जो लोग टोंट मार रहे हैं, उन सब को जवाब देना है, बिटा ध्यान रखना, ठीक है, चलिए, तो वापस बुला रहते हैं सर को, सर लेंगे क्लास आपकी, नैक्स चप्टर शुरू आपका इसी जोश के साथ में और मुझे जैसा सार ने बोला 1000 प्लस लाइक तो चाहिए भाई ठीक है तो बबाई टेक केर मिलते है वापस चैट्टर कंप्लीट होने के बाद कि तो मोटिवेशन आपको मिली गया है ठीक है और मुझे भी काफ़ी सारा मोटिवेशन मिल गया है आपके जैसर की बातों से क्योंकि आपको पता निये मैं बदा जाता हूं जैसर की तवीद खराब है ठीकिन आपकि आपकी लास भी बहुत कम हो रही है तो कल मैंने कॉल किया लुए तो मैं बोला तवीद खराब है तो में साथ देने के लिए कौन मिलेगा जैसर ने बात बोली बच्चों का प्यार इतना है कि तवीद कितनी भी खराब हो मैं महसूस नहीं होने तो बस अब आपको मेनद करनी है, आपको selection लेना है, ठीक है ना, तो आप time best नहीं करेंगे, और next chapter start करेंगे, दो लाइनों के साथ में, कि अगर twice कुछ अलग करनी है, तो दिल और दिमाग के बीच बगावत लाजमी है, क्या अगर आपको कुछ नया करना है, तो बिलकुल है, आपको दिल और दिमाग है, उस पर आपको पूरा control करना पड़ेगा, अच्छे से मेनद करनी पड़ेगी, एक proper बे में आपको चलना पड़ेगा, और विश्वास मानना, बहुत जल्द आप एक अच्छी direction में, अगर आप चलोगे, तो बहुत जल्द आपका selection होगा, ठीक है तो करते हैं, नया chapter start, time based नहीं करते हैं, और बिल्कुल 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 नया chapter अपना start करेंगे, यहीं से, और आपका प्यारा chapter atomic structure आ चुका है, जैसे अपने mole concept को समाप्त किया, एक point to point बात करी है, ऐसे ही अपने अब यह नया chapter atomic structure point to point बात करेंगे, और करते हैं, नया chapter को start, और अब यह target क्या है, 394 like हो चुके हैं एक chapter में, अब अपना target यह chapter खतम होने से पहले 500 plus like, ज्यादा नहीं, 100 like का बोला हूँ, यह chapter समाप्तोने से पहले 500 like आपको करने हैं, ठीक है न, और मुझे पूरा विश्वास है, आप मैं target दू, आप नहीं करो, इसा हो ही नहीं सकता, तो अब देखो सबसे important बात, atomic structure, पहली बात, एक question 100% आपके exam में आता है, जिस तरीके का आता है, जिस तरीके से आपको solve करना है, सब कुछ concept wise अपन बात करेंगे, तो एक trick मैं आपको सिखाता हूँ, ठीक है न, काफी बच्चे होते हैं, जो इसको गलत करके आते हैं, लेकिन अब गलत नहीं करेंगे, radio wave, microwave, infrared, सर ये क्या लिख रहे हो, अभी मैं आपको बताऊँगा, बस आपको यहाँ पर जहां से सुनना है, बिजीवल, ठीक है, उसके बाद में प्यारे बच्चों, देखो, यहाँ पर यह क्या है, आपने देखा होगा प्यारे बच्चों, एक question आता है, wave length and frequency से related, तो एक सांदर trick मैं आपको बता रहा हूँ, कि radio में डालो, microwave, लाल होकर दिखने लगेगी, तो बिजीवल आ गया, उ microwave, लाल होकर दिखने लगेगी, क्या दिखने लगेगी, अल्ट्रा वाइलेट, X-ray और गामा रे, और जब अपन यहाँ से left से right जाते हैं, तो याद रखना, आपकी जो wave length है, जो आपकी wave length है, बो आपकी क्या करती है, कम होती है, decrease करती है, और आपकी जो wave length है, बो आपकी य X-ray होती है, तो उसके सबसे कम wave length होती है, सबसे कम होती है, तो wave length आपकी decrease करेगी, और frequency आपकी क्या करेगी, increase करेगी, क्योंकि आप तो medical की student हो, आप सभी को पता होगा, कि जो अपन यहाँ पर काफी वार, जब भी आपकी तबीद खराब हो जाती है, X-ray पगेरा करवाते हो तो wave length कम होती है, तो आसानी से अपन अंदर की सारी चीज़े देख पाते हैं, तो सबसे कम wave length यहाँ पर X-ray गामारे आपको होता है, तो wave length आपकी decrease करेगी, frequency आपकी increase करेगी, ट्रिक आप सभी बच्चों को याद रखना है, क्या याद रखना है, रेडियो में डालो, microwave, ला question कराते हो, तो चलिए, question करते हैं, ये लीजिए, आपके सामने question आ चुका है, जवाब दीजिए, सारे बच्चे, the correct order of increasing order of frequency of electromagnetic radiation, तो आपको frequency का order बताना है, जल्दी से सारे बच्चे बताईए, सबसे ज़्यादा frequency किसकी होगी, ये आपको बताना है, सबसे ज़्यादा frequency किसक चुका आपको पता है, जो frequency होती है, वो inversely proportional होती है, बेवलेंग्ट के, ये आप सभी को मैंने पता है, अभी बताया है, frequency inversely proportional to बेवलेंग्ट, एफ inversely proportional to लेम्डा, जो लेम्डा है, ये ही आपकी बेवलेंग्ट होती है, चलिए बताइए, सारे बच्चे correct answer, the option is the right answer, जिन बच्चों ने भी D option बताया है एकदम correct answer है जिन बच्चों ने भी यहां पर D option बताया है एकदम correct answer है बिल्कुल बिल्कुल very good बहुत सांदार तो अब याद रखना आप देख रहे हो ना अब आपका मैंने एक concept बताया एक question कराया आप पूरा डर खतम अब कभी भी question आजाएग और यह complete series का कोई भी question आजाएगा आप यूज चुटकियों में करके आजाओगे क्योंकि ट्रिक सिकादी है रेडियो में डालो microwave लालोकर दिखने लगेगी कैसी दिखने लगेगी अल्ट्रा वाइलेट विजी वालेक्स देगा हमारे और आपका question solve हो जाएगा तो बिल्कु जल्दी जल्दी बोलो हाँ की ना सभी बच्चों को समझ में आया या नहीं आया बोलो हाँ की ना जल्दी जल्दी comment करके बता ओ कि इसी को कोईout I think नहीं होगा अप करेंगे आगे और काफी सारी चीजी अपन शीखेंगे। जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ, सभी बच्चों को क्लियर हुआ या नहीं हुआ, बोलो हाँ की ना, सारे बच्चे बोलो हाँ की ना, जल्दी जल्दी, yes sir, yes sir, crystal clear, क्या बात, yes sir, yes sir, okay, आप जल्डी बात करेंगे, आप का बात क का formula SC upon lambda H आपका plank constant होता है क्या होता है plank constant सर इसकी कुछ value भी होती है तो बिल्कुल होती है 6.6 into 10 की power minus 34 सर यह C क्या है सर हमने सुना है कि speed of light होता है बिल्कुल आपने सही सुना है speed of light होता है सर इसकी speed कितनी होती है वो याद नहीं है तो 3 into 10 की power at सर लेंडा हमने ऐसकी उनाए डेंडा र्ध होता है सर हमने सुना है एनर्जी का formula है सर एक होता है अगर number of photon N तो सर एनर्जी का तो आजएगा तो यहाद रखने हैं आपको पता होना चीए कभी भी कुछ चना आए तो आप आराम से कर सकते तो सर एक फोर्मुला और होता है माइनस का 13.6 Z square upon N square तो सर ये electron vault में इसकी unit होती है सर ऐसा भी कुछ होता है क्या बिल्कुल आपने सही सुना है सर Z क्या होता है Z सर आपका atomic number होता है सर atomic number तो कैसे निकालते है आपने अभी सिखा दिया है बिल्कुल आपको मैंने सिखा दिया है सर N क्या होता है सर हमने सुना है N आपका number of orbit होता है बिल्कुल आपने सही सुना है, बिल्कुल आपने सही सुना है, तो यह सब कुछ चीज आपने यहाँ पर सुना है, और आपको पता लग गया है, आपके सामने आ चुकी है, तो energy का कोई भी कुछन आएगा, आप यह चुटकियों में solve करके आ सकते हो, यह simple सा अगर ZN के बारे म सारे बच्चे बताओ, energy का funda clear है क्या, ठीक है, जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताओ, यहां तक सभी बच्चों का clear है क्या, किट्टू सेने जी क्या समझ्या है, आपको बताओ, कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आप पूछिए, बिल्कुल मैं आपको बताओंगा, आपको अगर कोई भी चीज समझ में नहीं आ रहा है, तो आप बिल्कुल बताओंगा, तो जल्दी जल्दी सारे बच् comment करके question करवाणा question करवाणा you to question कर या उन्तिजार तो करिए यार इन्तिजार का full मीफा होता है पहले एक content clear हो जाए फिर question भी करंगे आपन ठीकिए अब बात करते हैं अपन velocity के बारे में किसके बारे में बेफल सिटी के बारे में तो sir velocity गद हमने सुना है कि sir velocity जो होती है वो 2.18 into 10 की पावर 8 into z upon n होता है तो बिल्कुल आपने सही सुना है तो sir ये centimeter per second में है अगर ये meter per second में होगा तो 10 की पावर 6 अगाएगा sir एक radius भी होता है तो बिल्कुल एक radius होता है sir radius तो 0.529 n square upon में z होता है angestron में unit होती है तो बिल्कुल आपने radius का formula भी सही सुना है z आपका atomic number है n आपको पता ही है तो यहाँ पर velocity और radius के बारे में भी आपका funda clear होना चाहिए ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल तो कभी भी आपसे velocity पूछा जाए 2.18 into 10 की power 8 into z upon n और radius पूछा जाए तो 0.529 n square upon z यह दोनों आपको यहाँ पर याद होना चाहिए कभी भी question आपसे पूछा जाएगा तो आप बिल्कुल यहाँ पर बता सकते हो यहाँ से एक relation आपको याद रखना है half of the potential energy gives the kinetic energy gives the total energy total energy आपका positive negative हो सकता है potential energy negative होगा kinetic energy आपका alt positive ऑगा और isn't क्या याद रखना है potential energy का aanदा kinetic energy ओर to total energy देता है kinetic energy आपका हमेशा positive होगा kinetic energy होगा ठीक है ना तो बिल्कुल बिल्कुल सारे बच्चों को यहां तक यह तीनों फणड़ा क्लि dawn हो गए हो तो जलदी से comment करके बता दो कि हां सर ये तीनों फंडा क्लियर हो गए हैं और आगर आपको समझ में आ गया है जिन्होंने लाइक नहीं किया है लाइक करते चलो क्योंकि बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट आज की क्लास होने वाली है ठीक है तो जल्दी जल्दी बताओ वही सारे बच्चे हाप अटेंशन एनर्जी गिफ्च्दा कानेटिक एनर्जी टोटल एनर्जी बिल्कुल तो यहां तक सारे बच्चों को किलियर है तो जल्दी से बता दीजिए उसके बाद मैं फोटो एलेक्ट्रिक अफेक्ट करेंगे जल्दी से बताईए यहां तक किलियर है क्या सारे बच्च दीजे भाई मैंने आपको बोला मनिश जी आज complete chemistry करवाने वाला हूं कितनी बार बोलू complete chemistry करवाने वाला हूं second chapter चल रहा है यह class खतम नहीं होगी सब कुछ सिखा दूँगा लेकिन बस आपको इंतजार करना है आपको इंतजार करना है सब कुछ सिखाने वाला हूं बस लाश् electric effect देखो प्यारे बच्चों simple है अगर प्यारे बच्चों यहां पर कोई भी एक metal की surface है अगर कोई भी यहां पर एक ray आपकी गिर रही है incident ray है तो यह प्यारे बच्चों कुछ kinetic energy से आपकी यहां पर चली जाएगी और यहां पर कुछ बरक फंक्शन आएगा जिसको अपन 3- salt frequency कहते हैं बरक function होगा ठीके ना जिसको अपन क्या बोलते हैं 3-salt frequency भी बोलते हैं 3-salt frequency भी बोलते हैं तो अपन बोल भी सकते हैं energy of incident is equal to बरक function plus कितना आपका kinetic energy आपका बहार निकल रहा है तो यहां से आपका एक relation आजाएगा kinetic energy energy आपका यहां पर incident है आपका hμ यह माल दीजे आपका hμ नोट है यह आपका kineti皆टक आपका plus kinetic energy है तो यहां से एक relation आजाएगा kinetic energy बरावर की diolar डोल आपका सिंपल सा रिलेशन का काहनी डोल डीच है यह माल डोल ढआपका सिंपल सा रिलेशन आजाएगा फोटो मैं questions करवाऊंगा तब आपको यह भी सिखाऊंगा कौन सा formula कव लगाना है ठीक है ना बिल्कुल आप टेंशन मतलो ठीक है ना 500 का target पूरा करना है ठीक है तो मनिशा सर्माजी बिल्कुल बिल्कुल सर आप फिजिकल और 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 सब कुछ कवर करोगे बिल्कुल बिल्कुल complete chemistry जिन बच्चों को नहीं पता है एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ आज की क्लास में क्या होने बाला है एक बार फिर से आपको बता देता हूँ इधर देख लो complete chemistry होईगी आज की क्लास में physical, inorganic, organic, complete concept, फिर questions फिर इंदी इंग्लिज दोनों में questions, sortery करेंगे और कैसे questions approach करना है यह सीखेंगे सब कुछ आज की क्लास में होगा बस आपको लाश तक बने रहना है ठीक है यहां तक अपन चल चुके थे यहां तक चल चुके थे questions करेंगे अब ठीक है तो पहला question आपके सामने आ गया है जल्दी से बताईए find out the correct graph आपको correct graph बताना है जल्दी यहीं से आएंगे आप कोई से भी exam की तयारी कर रहे हो आप से questions यहीं से आएंगे आपको एक एक ची जान से सुनना है समझना है सब कुछ यहीं से आएगा ठीक है अब आपके comment stop कर दीजिए ताकि मैं बाकी के बच्चों को भी comment पढ़ पाऊं ठीक है ना तो एक comment को बार बा repeat नहीं करो आपका जवाब मैंने दे दिया है तो please आप रुख जाईएगा भाई बोल रहा हूं अब रुख जाईएगा आपके जवाब मिल गया है न एक comment बार बार करने से क्या होगा कि रुख जाईएगा रुख जाईएगा रुख जाईएगा रुख जाईएगा क्लास का महोल बनाए रखिएगा ठीक है ना बताईए वही सारे बच्चे बिल्कुल आपका एए उप्सन यहां पर करेक्ट आंसर है क्योंकि मैंने आपको बताया था अभी काइनेटिक एनर्जी वरावर हम्यू माइनस का म्यू नोट होता है तो आपको पता है काइनेटिक एनर्जी अभी अपने सीखा था क्या सीखा हणाथ आ पने सीखा था अभी जायो है क्या peng- हम्यू नॉब तो आपको पता है वै बढावरैंती तो यह आपका वं 2007 घॉत है इंफ कऩासर चॐय गई आपकर करेक्ट आंसर हो जाएगा जोकी सारे बच्चों को पता है आसान कूश्यू था चलिए अब यह वाला कुश्यन का आंसर बताइए Ratio of Total energy of potential energy for an electron forward ratio बताना है आपको total energy और potential energy का ratio क्या होगा ratio आपको बताना है total energy और potential energy का ratio क्या होगा जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताइए और जुतने भी नए बच्चे हैं जल्दी जल्दी क्लास को like कर दीजिए इस question का जो भी बच्चे answer बताएंगे उनको coffee पिलाई जाएगी बाई साब बढ़िया सांदार गर्म गर्म कोफी आपको पिलाई जाएगी जल्दी से सारे बच्चे इस question का answer बताओ और उसके बाद में आपको बिल्कुल बहुत ही गर्मा गर्म सांदार कोफी पिलाई जाएगी बिल्कुल कोफी पिलाई जाएगी जल्दी से सारे बच्चे इस question का answer बताओ उसके बाद में आपको 100% पका सांदार कोफी पिलाई जाएगी लेकिन पहले इस question का आपको answer बताना है पहले इस question का answer बताना है उसके बाद में आपको कोफी पिलाई जाएगी फटा फट बताओ भई सारे बच्चे क्या बात है भाई साब बी option देखो प्यारे बच्चों आपको पता है total energy potential energy का ratio आपसे पूछा है मैंने आपको अभी बताया था half of the potential energy gives the total energy ठीक है अब negative में तो आई नहीं सकता क्योंकि दोनों negative होते हैं तो negative negative cancel हो जाएंगे तो दोनों का ratio अगर आपन लेंगे तो इसका ratio upon में प्यारे बच्चों total energy का आप ratio लोगे तो आपका क्या आजाएगा यहां पर आपसे पूछा है ratio of total energy तो यहां से आपका आजाएगा total energy upon potential energy जो क्या आपका बचेगा 1 upon 2 बचेगा तो 1 upon 2 is the right answer D option is the right answer D answer है क्योंकि दोनों आपके negative हो सकते हैं तो total energy potential energy और आपका बचेगा हाँ दोनों negative हो सकते हैं तो negative negative आपस में cancel हो जाएगा तो D option आपका right answer है भई D option आपका right answer है ठीक है भई तो D option आपका right answer है ठीक है न डी option आपका right answer है तो बिल्कुल आपकी coffee तयार है ठीक है सारे बच्चे जल्दी जल्दी यहां पर coffee का अनंद लेंगे बढ़िया सांदार गर्मा गर्म धक्का मुकी कोई नहीं करेगा जिन बच लोग चीटिंग कोई नहीं करेगा जिन बच्चों का सही आंसर आया है बोई यहां पर इस कुश्चन का आंसर सही बताने वाले इस कॉफी का यूज करेंगे ठीक है बाई तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे इस कुश्चन का आंसर बताईए बेलोसिटी फॉर फर्स्ट और्बिट ऑफ हाइड्रोजन बराबर एक्स तो बेलोसिटी फॉर सेकेंड और्बिट ऑफ ही प्लस आपको बताना है कितना होगा जल्दी जल्दी बताईए वाँ टैस्टी क्या बात है मज़ा आ गया है लाइक करते रो भाई आप कॉफी भी मिल गई है क्या बात है मज़ा आ गया सर क्योफी फिला दिया आपने मज़ा आ गया रहे मज़ा आ गया क्या आप बोलते हो भाई साफ बिलकल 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 जैसी चाहिए ऐसी लीजिए भाई पहले ही कई वेराइटी लेके आता हूं मैं आपके लिए तो आप 10 बह रहे हैं Maggie का time हो गए है pasta का time हो गया है क्या आप बोलते हो नास्ता कऱया जाए आपको बिल्कुल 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 तो सही answer देजिए नास्ता भी कऱया जाएगा आपको breakfast मिल जाएगा ठीके तो आप जल्दी से यहां पर इस question का answer बताईए और आपका breakfast आपका इंतजार कर रहा है आपको breakfast भी करवाया जाएगा लेकिन इस question का answer के बाद तो देखते हैं कितने बच्चे इस question का answer देंगे जल्दी जल्दी बताईए बिल्कुल बिल्कुल बाई जल्दी जल्दी आंसर बताओ breakfast कराया जाएगा बिल्कुल बिल्कुल में की pasta सब मिलेगा अला बाई चाप चीनी बहुत ज़्यादा थी रहे बाई सब मुझे तो नहीं पता चीनी बहुत ज़्यादा थी बिल्कुल बिल्कुल मिलेगा बाई बिल्कुल मिलेगा सब कुछ मिलेगा इतना मिलेगा जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा बस question के answer बताओ बो भी सही answer और जल्दी-जल्दी सारे बच्चे यहां पर लाइक भी करते रहो 500 का target है इस chapter से पहले-पहले तो आपको complete करना है 500 का target बी option आ रहा है velocity of first orbit of hydrogen आपको पता है velocity is directly proportional to z upon n क्योंकि 2.18 तो आपका constant है तो आपसे प्यारे बच्चों velocity 1 upon velocity of 2 is equal to हो जाएगा z1 upon n1 into प्यारे बच्चों आपका n2 upon z2 हो जाएगा ठीक है न क्योंकि आपको पता है upon में जाएगा तो प्यारे बच्चों आपका यहां पर उपर चला जाएगा n2 first orbit के लिए hydrogen का आपको दे रखा है velocity x upon b2 आपको निकालना है hydrogen है तो z1 first orbit है तो 1 into n2 आपको second orbit दे रखा है और z2 आपको प्यारे बच्चों यहां पर helium he plus और helium का atomic number आपको पता है 2 होता है तो 2 आजाएगा 2 से 2 कट जाएगा 1 बचेगा तो यहां से आपका b2 उपर चला जाए आजाएगा solve करेंगे तो b2 वरावर आजाएगा x meter per second तो a आपका option आपका right answer हो जाएगा a option आपका right answer हो जाएगा तो जिन बच्चों का भी a option आया भी नहीं होगा 2 upon 2 n2 upon z2 cancel है hydrogen के लिए z1 n1 first orbit question ने दे रखा है second orbit 2 plus a आपका z2 दे रखा है तो आपस में cancel हो जाएगा तो x की value solve करके आजाएगी बीट्यों की value x जो कि आपका a option यहां पर दे रखा है और a option आपका correct answer होगा जिन बच्चों का भी a option आया है उन सभी बच्चों का correct answer है बिल्कुल भाई साब बिल्कुल आपका गलत हो गया है तो कोई बात नहीं गलत हो गया है तो कोई बात नहीं अब किसी को भी breakfast नहीं मिलेगा पहले नया question करेंगे उसके बाद में मिलेंगा टैंगे टैंगे कुछ बच्चे टैंगे टैंगे कर रहे हैं टैंगे टैंगे नहीं करें भई टैंगे में कुछ नहीं रखा है पढ़ाई फोकस करेंगे तो ज्जाद अच्छा रहेगा आई थिंक चलिए बताईए भई फटाफट बताईए एक आसान question फिर से market में आ गया है करवाएंगे बाई साब बिल्कुल पूरी chemistry करवाएंगे क्यों टेंसन लेते हो क्यों टेंसन लेते हो ठीक है जल्दी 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 सारे बच्चे आंसर बताईए बाई साब अरे ये लीजिए भाई, साइड हो गया हूँ, बिल्कुल साइड हो गया हूँ बताईए भाई, सारे बच्चे करेक्ट आंसर बताईए लेकिन एकदम करेक्ट आंसर बताईएगा सारे बच्चे ठीके? जल्दी जल्दी सारे बच्चे आंसर बताईए बहुत ही प्यारा question है और सारे बच्चे correct answer बताएंगे भाई साब dairy milk भी मिल जाएगी भाई dairy milk भी मिल जाएगी देखो प्यारे बच्चो इस तरीकी के questions को आपको कैसे approach करना है मैं आपको बताता हूँ देखो आप इधर देखो सारे बच्चे आपको पता है radius वरावर 0.529 N square upon me Z ये आपको पता है तो अगर R और N में आपको graph बनाना है तो R directly proportional है N square के और R inversely proportional है Z के मतलब जब R increase करेगा तो Z आपका decrease करेगा तो यहाँ देखो R और Z में आपका graph बन रहा है तो देखो R जब increase कर रहा है तो Z भी increase कर रहा है R increase कर रहा है Z भी increase कर रहा है R increase कर रहा है Z भी increase कर रहा है जबकि आपका R जब increase करेगा तो Z आपका decrease होना चाहिए और incorrect graph पूछाए तो यह गलत है इसमें R और Z आपके increase कर रहे हैं साथ में जबकि आपका R increase करेगा तो Z decrease करना चाहिए तो D option आपका right answer हो जाएगा दी option आपका right answer हो जाएगा बिल्कुल आपका D option answer हो जाएगा क्योंकि formula में देखो R Z inversely है जबकि यहाँ पर इस graph में आपको directly पता लग रहा है तो D option आपका right answer यहाँ पर हो जाएगा ठीक है वही डी option आपका यहाँ पर right answer हो जाएगा कोई बात नहीं question गलत पढ़ लिया तो क्या आप बोल सकते हैं इसके बारे में ठीक है न तो चलिए पहले आपन यहाँ पर कुछ नया concept सीखते हैं ठीक है न उसके बाद में questions करेंगे तो प्यारे बच्चों यहाँ पर अब आपको वह एक चीज आती है D-Brogly wavelength के बारे में D-Brogly wavelength याद रखना लेम्डा वरावर H upon B आपका D-Brogly wavelength होता है तो यहाँ पर लेम्डा वरावर H upon MB भी बोल सकते हैं डी ब्रोगली वेबलेंक्ट को ठीके ना आपको प्यारे बच्चों पता होगा काइनिटिक एनर्जी आपका क्या होता है हाप Mb² होता है ठीके दोनों साइड उपर नीचे अपन मल्टिप्लाई कर देंगे M से तो हाप M² B² अपन M, M² B² को अपन P² लिख सकते हैं तो जाएगा तो यहां पर पी की जगें 2K ईम रख देंगे तो लेमडा बरावर हपो यह आपका SIMPLE सा रिलेशन आ जाएगा Play suppress a रचे ँम वेबलेंक्ट के वारे में आपसे पूछा जाए तो लेमडा से डीनोंट करते हैं एक upon P होता है P momentum है M B के बरावर होता है यह आपको पता है उपपर नीचे M से multiply किया M is square B square बना M is square B square P square है आपको पता है क्योंकि P बरावर आपको पता है M B होता है तो kinetic energy बरावर P square upon 2M आजाएगा तो P बरावर आपका आजाएगा under root में 2KEM P की value यहाँ पर put करी तो lambda आपके निकल गा जाएगा तो सारे बच्चे बताओ भई यह डी ब्रोगली वेवलेंड का concept सभी बच्चों को समझ में आ गया क्या जल्दी जल्दी बताओ जल्दी जल्दी लाइक भी करते सारे बच्चे और जल्दी से बताओ यह वाला concept आप सभी को समझ में आ गया क्या अगर डी ब्रोगली वेवलेंड का concept समझ में आ गया हो तो जल्दी जल्दी बताओ कि चोकलेट भी मिलेगी थोड़ा इंतिजार करो कि अब बात करेंगे प्यारे बच्चों हाईजेनबर्ग अंसल्टेट निटी पोजिशन प्रिंसिपल याद रखना प्यारे बच्चों यह होता है आपका डेल्टा पी डोट डेल्टा एक्स ग्रेटर दन इसकल टू एज अपोन फोर पाई यह आपका सिंपल सा फॉर्मिला होता है याद रखना डेल्टा पी डोट डेल्टा एक्स ग्रेटर दन इसकल टू एज अपोन फोर पाई और एक आपका एज क्रोस होता है जो की एज अपोन टू पाई इसको डिनोट किया जाता है एज क्रोस का मतलब होता है एज अपोन टू पाई तो हाईजनबर्ग प्रिंसिपल आपको पता लग गया होगा हाईजनबर्ग प्रिंसिपल के बारे में ठीक है अब अपनी यहाँ पर कुछ स्रीज होती है जो कि आपको पता होना चीए बहुत इंपोर्टेंट है अभी मैं ब्रेकेट यहाँ रखना प्यारे बच्चों लाइमन जो स्रीज है यहाँ पर एंवन आपका फिक्स है लाइमन में क्या फिक्स है आपका एंवन वरावर यहाँ पर फिक्स है बन यहाँ पर एंवन आपका फिक्स है आपका 3 और यहाँ पर एंवन आपका फिक्स है 4 ठीक है और n2 आपको प्यारे बच्चों कैसे निकालना है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ, n2 के लिए आपको कैसे अप्रोज करना है, n2 आपका हो जाएगा, बन तो फिक्स है तो बन प्लस गिवन कंडिशन बन प्लस गिवन कंडिशन बॉमर है तो N2 बरावर हो जाएगा 2 प्लस गिवन कंडिशन बॉस्टन के लिए N2 बरावर 3 प्लस गिवन कंडिशन ब्रेकेट के लिए N2 बरावर हो जाएगा 4 plus given condition जैसे एक example मालो में बात करूँ आप से बोला मैंने second line 1 line second line 1 series तो n1 तो प्यारे बच्चों ये fix है ये तो आपका fix है line 1 मतलब n1 बराबर 1 और n2 बराबर हो जाएगा 1 plus second line है तो 2 तो n2 बराबर हो जाएगा 3 n1 बराबर हो जाएगा 1 तो ये series बाला concept है जो कि सारे बच्चों को clear हो गया होगा line 1, bomber, passion, bracket n1 fix है, n2 आपको कैसे निकालना है ये मैंने आपको सिखा दिया है example के धुरू याद देखना प्यारे बच्चों line 1, bomber ठीक है ना, तो line 1 आपका ultra violet color तो करता है, ये आपका visible होता है और बाकी के सारे प्यारे बच्चों आपके infrared होते है सारे infrared, visible और ultra violet कभी भी आपसे question पूछा जा सकता है तो याद रखना, line 1, ultra violet bomber, visible और passion और bracket आपके infrared होते हैं ये simple सी series है, trick है जो कि आप सारे बच्चों को याद रखना है कभी भी आपसे पूछा जाए तो आप यहाँ पर आसानी से बता सकते है बताईए वई सारे बच्चे यहाँ पर यहाँ पर यह series जो बताईए मैंने आपको यह clear हो गई है क्या comment करके सारे बच्चे बताईए यहाँ तक सब बच्चों को clear है क्या नौड्स आप लिख रही हो तो मैं बता रहा हूँ टेलिग्राम ग्रूप पर आपको PDF मिल जाएगी ठीक है न तो वहाँ पर आप यहाँ पर simple सा सब कुछ यूज कर सकते है जल्दी से बताईए वई यहाँ तक clear है क्या सारे बच्चों को यहाँ तक सबी बच्चों को clear रहक्या जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ पर्सनल बाते ना करो सारे बच्चे आराम से पढ़ाई पर फोकस करो यार आपको पता है न मेरी कितनी एनर्जी बैस्ट हो रही है आप खुद सोचो इतना आसा नहीं होता यार मैं आट बजी से लगा तर बोल रहा हूं और आप भी कुछ बच्चे हैं अभी भी जो पर्सनल बातों में लगे हुए तो प्लीज आप सबसे रिक्वेस्ट है भाई आप पढ़ाई पर फोकस करो यार आप किलास में बैठे हो आपका टाइम बेस्ट हो रहा है ना आप समझोगे नहीं तो तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है सारे बच्चे अच्छी से सुने सारे बच्चे अच्छी से पढ़ाई करें इतनी चोजरी जी हिंदी में भी आपको करवा दूंगा ठीक है बई अब प्यारे बच्चों याद रखना एक आपको रिलेशन याद रखना है बन अपॉन लेमडा इस उगल 2 चीज यह भी आदख सकते हैं बन अपॉन जो रह की की बैलु है वह इंच ट्रौन होती है अपन समतिंग एंच होती है ठीक है बिच आप दा फॉलॉइंग है लिस्ट ली प्रोब्ली बैवलेंग्थ मोविंग बिद सेम स्पीड प्यारे बच्चो जल्दी से सारे बच्चे जवाब दो आप बताईए भई इंग्लिस में आपको क्या प्रोब्लम आ रही है मैं आपको बार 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 बोल रहा हूं कुस्यण सारे हिंदी इंग्लिस दोनों में है मैं बोल भी हिंदी में रहा हूं सब कुछ हिंदी में बात कर रहा हूं ठीके न ह 눌러 आपको यहां पर सारी चीजे आगे जाके इंग्लिस में ही पढ़ना है ठीक है तो सारे बच्चे यहां पर समझदार है और मैं जो बता रहा हूं को उनको समझ में भी आ रहा होगा ठीक है जल्दी सब सारे बच्चे इस कुश्चन का आंसर बताईए लगवक 215 बच्चे लाइव है ठीक है जल्दी से बताईए इस कुश्चन का आंसर करेक्ट आंसर बताएंगे कोई भी बच्चा गलत आंसर नहीं बताएगा और काफी बच्चे यहां पर लाइव है जो मैं नहीं कुछ सुवाल को बता रहा हूं ठीक है अ वह लेकिन correct answer बताईंगी वह सारे बस्खे याद रखना सो कि जल्दी जल्दी सारे बच्चे यहां पर correct answer बताइभे के ब्रेक बिल्कुल भी आप जाइए और आप जो भी आपको खाना है पास में रखी है क्योंकि भरेक नहीं लग सकता क्योंकि मैं भी तह आपके सामने खड़ा हुँ ना और में भी आपकी तरह हूँ आफो बच्चे हूँ है ना थो मुझे भी नई लग रही ना भूग तो भी आपको कैसे लग सकते आफ भूग लग रही तो आप जाईए आप कुछ भी जो भी आपको खाना है वो ले आईए पास रखिए खाईए ठीके ना I think क्योंकि अगर आपने आदा गंटा भी मिस कर दिया तो आप एक चैप्टर से दूर हो जाओगे और वह मैं नहीं चाहता वह मैं नहीं चाहता है क्या आपका एक पी चैप्टर छूटे ठीके ना बिल्कुल ओलाई की संध्या बड़ा हो जार कुछिशें कर वा रहा हूं रहे कुछिशें कर ला रहा हूं पहले यह कुछिशें का आंसर तो बताओ एक question आप करते नहीं हो दूसरा question का आप answer पूछने लग जाते हो which of the following है ज़ डीब रोली बैवलेंग तो आप से पूछी है same speed है तो आपको पता है lambda बरावर h upon mb अभी अपने पड़ा है तो अगर speed same है तो सिर्फ mass पर depend करेगा lambda तो lambda inversely proportional हो जाएगा mass तो पुछाए आपको least deeply बैवलेंग मतलब lambda कम किसकी होगी जिसका mass ज्यादा होगा और सबसे ज्यादा mass किसका है यहाँ पर आपको पता है CO2 का आपको 44 है और SO2 का आपका 64 है ठीक है molar mass सबसे ज्यादा है मतलब least बैवलेंग हो जाएगी तो D option आपका right answer है जिन बच्चों ने भी D option बताया है एकदम correct answer है क्योंकि बैवलेंग कम मतलब आपका mass ज्यादा और सबसे ज्यादा molar mass आपका SO2 का है क्योंकि यह molar mass पर ही depend कर रहा है तो भाई आपको हिंदी में ही मिल रहा है ने देखो आप question तो पड़ो निमलीकित मेंसे किसको सबसे कम डीब रोगली तरंग धिर्री आपको मिलेगी यहां तक clear है क्या सभी बच्चों को जल्दी जल्दी बताईए भई मेरा right है सर क्या बात है क्या बात है चलिए भई चलिए यह वाला question का answer बताईए सारे बच्चे if uncertainty in position and momentum are equal then uncertainty in velocity बहुत अच्छा question है नीट एक्जाम और एम्स एक्जाम में आया हुआ question है इसके बाद में थोड़े से concept समझेंगे और फिर यह chapter हो जाएगा समाप और फिर चलू करेंगे नया chapter तो यहां पर बहुत जल्दी यह chapter समाप तोने बाला है ठीक है न कुछ चीज़े जो बचरी है उसके में बात करेंगे और फिर नया chapter स्टार्ट करेंगे ठीक है न तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताईए इस question का answer जल्दी जल्दी बताईए वही सारे बच्चे इस question का answer बताईए बी ओप्शन कुछ बच्चे बता रहे हैं तो बी ओप्शन राइट आंसर है वही बी ओप्शन राइट आंसर है क्योंकि आपको मैंने बताया था यहां बोला है uncertainty position मतलब delta x बरावर delta p है और आपको formula मैंने भी बताया delta x dot delta p is greater than is equal to h upon 4pi अब यह दोनों बरावर है तो delta x की जगे delta p लिख दो तो delta p dot delta p is greater than is equal to h upon 4pi तो delta p dot p आपका delta p का hall square हो जाएगा is greater than is equal to h upon 4pi तो यहां से आप लिख सकते हो m square dot delta b square is greater than is equal to h upon 4pi तो यहां से delta b का square अगर आप solve करेंगे तो h upon 4pi और m square तो solve करेंगे तो delta b बरावर आपका प्यारे बच्चों under root में आ जाएगा 1 upon 2m बहार निकाल लो ठीक है ना तो 1 upon 2pi 2m और under root में आपका जाएगा h upon में कितना जाएगा pi तो बिल्कुल आपका b option आपका right answer है तो देखिए आप इतना अच्छा इतना सांदार और इतना simple question था किस तरीके से अपने approach किया दोनों की value सेम है simple सा delta p delta p का square कर दिया m square delta b square आ गया तो delta b का square आपको निकालना है तो delta b बरावर under root लेंगे तो 4m square का 2m बहार आ गया और under root में आपका h upon pi आ गया तो आपका बिल्कुल b option आपका right answer है तो बिल्कुल simple question था आपने देखा यहाँ पर b option आपका right answer है ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल आपका b option आपका right answer है I think सारे बच्चों को clear हो गया होगा समझ में आ गया होगा और आपन थोड़े बहुत concept इसके बच रहे हैं उनको एक बार देख लेते हैं और उसके बाद में आपन बात करेंगे आगे उसके बाद में आपन आगे बढ़ेंगे ठीक है तो यहां तक सभी बच्चों को clear है concept क्या बोलते हो भई सारे बच्चे comment करके बताओ क्या यहां तक सभी बच्चों को यह क्लिए रहाँ प्यारर कोंचें की नहीं कि आपने ड़ट ड़ इल्टा फी आपने यहां पर किया और एकदम सिंपल का आफ बिल्कुल-बिल्कुल बहुत म striking बता रहाँ अपको और अपको चीज में आपको अब ही अपन 23 लाइक कम है जिन्होंने लाइक नहीं किया लाइक कर दो क्योंकि अभी कुछ चीजे बच रही है उसके बाद मैं अपन आपन आगे बढ़ेंगे तो देखो एक होता है आपका एजूमिथल क्वांटम नंबर द्यान से सारे बच्चे सुनना इसको अपन डिनोट करते हैं प्यारे बच्चो एल से इसको डिनोट करते हैं पहली बात इसको एल से डिनोट करते हैं ये प्यारे बच्चो आपको नंबर ओफ सबसेल के बारे में बताता है इसकी जो बैलू है वो जीरो से लेके एन माइनस का बन तक बेरी करती है याद रखना अगर s, p, d और f, s अफसेल है तो l की value 0, p है तो l बरावर बन, d है तो l बरावर 2 और f है तो l बरावर आपका 3 होगा ठीक है ना याद रखना अगर आपका s, l है तो 0, p है तो बन, d है तो आपका l 2 और f है तो आपका l आपका 3 हो जाएगा ठीक हे ना, जैसे अगर मैं बात करूं, N बरावर बन आ गया, तो आपको पता है, N बरावर बन, तो L आपका 0 से N वाइनस का बन होता है, तो आपका L बरावर 0 हो जाएगा, N बरावर 2 लिया, तो L की value आपको पता है, 0 से N माइनस का बन, मतब 0 और तो बन आपका यहां पर हो जाए-गा ठीके ना? आपको पता है ठीके उसके बाद में n वेरावर अगर आपका 3 आ गया तो L वेरावर आपका Кाज यहा गया टीके यहा ठीक करतीों देटा पन अपका 1S 2 होते है बचो अपना 3s2, 3p6 और 3d10 आता है तो यही रीजन है यही रीजन की वज़े से आपका यहाँ पर इस तरीके से आपन solve करते हैं ठीक है बिल्कुल भाई साब बिल्कुल तो आपका azomethal quantum number का funda clear हो गया होगा अब बात करते हैं magnetic quantum number magnetic quantum number m से denote करते हैं पहली बात याद रखना minus का l to l आपका बेरी करता है minus का l to l बेरी करता है दूसरा प्यारे बच्चो और्बिटल के बारे में आपको बताता है यह किसके बारे में बताता है orbital के बारे में बताता है जैसे मालो प्यारे बच्चो l बरावर आपका यहाँ पर बन है तो यहाँ से प्यारे बच्चो m बरावर आपका minus का बन से बन हो जाएगा माइनस का 1, 2, 1 तो solve करेंगे तो माइनस का 1, 0 और 1 3 orbital आपके आजाएंगे तो आपको पता है L वरावर बन है मतलब P सबसेल है तो P में आपको पता है 3 ही सब orbital आपके होते हैं ठीके न, जैसे माल लो D आ गया तो D मतलब L वरावर 2 है तो M की value माइनस का 2 एक, दो, तीन orbital हो गए तो यह magnetic quantum number का funda है M से denote करते हैं ठीक है न, माइनस का L से L बेरी करता है और आपके सामने पूरा funda मेंने clear कर दिया है, orbital के बारे में magnetic quantum number बताता है नई वही दोनों अलग है, ठीक है न, दोनों अलग है ठीक है वही जल्दी जल्दी सारे बच्चे like कर दो अगर मजा आ रहे तो इसी तरीके से complete concept समझ के ये chapter को समाप्त करेंगे और I think सारे बच्चों को clear हो गया होगा ठीक है, उसके बाद में प्यारे बच्चों एक आपको याद रखना है, spin जो कि आपका प्यारे बच्चों याद रखना है आपको minus का half and plus का half आपका होता है ठीक है न, याद रखना anti clockwise clockwise चलता है minus का half and plus half होता है एक प्यारे बच्चों आपको याद रखना है angular momentum के बारे में angular momentum के बारे में प्यारे बच्चों याद रखना एंगल और मोमिन्टम अगर ओर्बिट का आपसे पूछा जाएगा, तो आपको याद रखना है NH upon 2pi होगा, और प्यारे बच्चों अगर ओर्बिटल का पूछा जाएगा, याद रखना बहुत इंपोटेंट है, ओर्बिट है तो NH upon 2pi, और अगर ओर्बिटल का है, तो याद इंपोर्टेंट है एंगुलर मुमेंटम आपसे कभी भी पूछा जाए तो आप बता सकते हो और्विट के लिए है तो एन एच अपन टू पाई और और ओर्विटल के लिए है तो अंडर रूड में एल एल प्लस बन एच अपन टू पाई 12 लाइक कम है जल्दी से 12 लाइक करो यह चैप्टर को समाफ्थ होने से पहले ठीक है इंदी में इंदी में मैंने बताये न वहीं एंगुलर मुमेंटम सिंपल सा और्विट और्विटल के लिए ठीक है न बताये सारे बच्चे यहां तक सभी बच्चों को किलियर होगा ठीक है न ओर्विट और और्विटल का फंड़ा किलियर हो गया अब प्यारे बच्चों यहां पर यह कुश्यन आपका रेडियल नोड का भी पूछा जाता है याद रखना रेडियल नोड याद रखना एन मा बन आपका रेडियल नोड होता है एक आपका पूछा जाता है यहां पर प्यारे बच्चों टोटल नोड तो टोटल नोड आपको प्यारे बच्चों पता है एन वाइनस का बन होता है एक आता है आपका total number of electron in orbit जो कि आपको याद रखना है 2N square होता है एक आपका आता है total number of orbital total number of orbital याद रखना है ये प्यारे बच्चों आपका होता है N square तो ये direct आपसे कभी भी question पूछे जाते हैं तो आप direct answer बता सकते हो ठीक है ना total number of orbital N square total number of electron in orbit प्यारे बच्चों ठीक है आप 2N square होता है ठीक है total number of electron in orbital ठीक है तो ये आपको प्यारे बच्चों यहाँ पर याद रखना है तो बिल्कुल आप यहाँ पर answer बता सकते हो और I think सारे बच्चों को ये clear हो गया होगा ठीक है ना कुछ बच्चे फालतू की बात कर रहे हैं प्लीज रुख जाईए और पढ़ाई पे focus करिए आपको भी पता है ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल तो 422 Black हो चुके हैं 8 लाइक कम है टार्गेट से जल्दी से सारे बच्चे फाइव अंडर का टार्गेट करेंगे अब प्यारे बच्चों देखो बहुत important चीज में आपको बताने वाला हूँ important चीज क्या है अभी बताऊंगा ठीके ना important चीज आपको मैं बताने वाला हूँ एक आपसे प्यारे बच्चों energy का पूछ चाता है तो याद रखना energy is directly proportional to n plus l जितनी जादा n plus l की value होगी उतनी जादा आपकी energy हो जाएगी और अगर प्यारे बच्चों याद रखना है आपको if n plus l same अगर n plus l की value same है then energy प्यारे बच्चों जादा होगी किस से energy is directly proportional to n ठीक है न जिसका n जादा होगा उसकी energy जादा हो जाएगी जैसे मैं आपसे पूछू 1s 2s मैं एक question करवा देता हूँ सारे बच्चे दान से सारे बच्चे question करेंगे write the correct order of energy a है आपका 1s b है 2s c है आपका 3s और d है प्यारे बच्चों यहाँ पर आप ले लिजिएगा 2p a option आपका दे रखा है यहाँ पर प्यारे बच्चों 2p is greater than 3s is greater than 2s और c option है आपका प्यारे बच्चों 3s और d आपका नन ओफ दीज तो जल्दी से सारे बच्चे इस question का जवाब दीजिए बहुत प्यारा question है सारे बच्चे सारे बच्चे इस question का जवाब दीजिए उसके बाद में आपको नाश्ता करवाया जाएगा क्योंकि यह चैप्टर का last question है atomic structure का और उसके बाद में अपन नए चैप्टर पर चलेंगे उसके बाद में अपन नए चैप्टर पर चलेंगे इसलिए यह चैप्टर बहुत important था और यह चैप्टर अपने complete किया है इसका answer बताईए फिर आगे बढ़ेंगे तो जल्दी से 500 का target पूरा करो वही सारे बच्चे जल्दी जल्दी 500 का target था जल्दी से पूरा करेंगे क्योंकि आप हमेशा पूरा करते हैं और आप फिर दुबारे पूरा करेंगे एक बार और बहुत important class है कोई भी बच्चा छोड़के नहीं जाए आप आपको दिखवी रहा है कितनी सारी चीज़े अपन यहां पर कर रहे हैं चलिए वही चेक करते हैं 1s 2s 1s 2s 3s 3p तो n प्लस l की value मैंने आपको बताया था निकालना n है आपका बन l क्या आपको पता है 0 तो बन हो गया n है आपका 2 यहां पर n है आपका कितना 2s के लिए l बरा l की value 0 तो 3 हो गई n है आपका 3 और l की value है प्यारे बच्चों आपका पी के लिए बन तो यह आपका 4 हो गया तो सबसे ज़्यादा 3p 3s 2s बन तो यहां पर प्यारे बच्चों कोई भी option नहीं दिख रहा है आपको ठीक है ना सबसे ज़्यादा आपका हो जाएगा यहां पर 3 2p नहीं यह 2p है sorry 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 यह आपका 2p है तो यह 2 plus 1 करेंगे तो यह आपका 3 आजाएगा तो सबसे ज़्यादा आपका प्यारे बच्चों 3s फिर 2p उसके बाद में आपका 2s और 1 यह आपका प्यारे बच्चों देखो यहां पर यह दोनों same आ गई है तो मैंने बता है जब value same आजाए तो जिसका n ज्यादा उसका प्यारे बच्चों आपका energy ज्यादा तो यहां पर 3s सबसे ज्यादा हो जाएगा फिर 2p आजाएगा और फिर यहां दोनों में n प्लस l में आपका 2s ज्यादा है और फिर आपका 1s तो 3s फिर 2p फिर 2s और 1s तो none of these is the correct answer जिन बच्चो है बिल्कुल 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 तो बिल्कुल प्यारे बच्चों आज मैं आपको गाना भी सुनाओंगा एक चीज बताओं आज मैं आपको क्लास के लास्ट में गाना भी सुनाओंगा जो आपकी बहुत दिन से डिमांड थी सर गाना सुनाओंगा लेकिन ठीक है ना बि ने यहां पर solve किया है correct answer आ गया है तो अब आपको मैं breakfast करवाता हूं फिर नए question पर चलेंगे बिल्कुल भई 500 like करने के लिए धन्यवाद दिल से आपका धन्यवाद चले बैज मेगी का आन्द लिजे गरमा गरं सांदर मेगी जिन्सकों बना के खाना है पैकेट उठा लिजिए गरमा गरम मेगी Воada जिए मश्रमाद लिजेए मेभी मेगी फैवरिट है सब खाईए गलत आंसर तो भी सब आसर रही है ठीक है बहुत भाई साथ रख इससे टेस्टी में आपको मिलती रहेगी तो चलेंगे नए चेप्टर में तो यहां पर प्यारे बच्चों सा जोक आचुका है आपके सामने नए चेप्टर में चलने से पहले फिर से एक नया जोग आ चुका है क्या आ चुका है जिस जिस पर यह जग असा है उसी ने इतिहास रचा है प्यारे बच्चो जिस जिस पर यह जग असा है उसी ने इतिहास रचा है यह देखिए यह देखिए happy यह आप हो प्यारे बच्चों एकदम मासूम से बच्चा दिख रहा है आपको एकदम मासूम से बच्चा दिख रहा है तो यह मासूम से बच्चा और कोई नहीं है आप ही हो ठीक है ना मासूम से बच्चा तो जिस जिस पर यह जग हसा है उसी ने इतिहास रचा है तो प्यारे बच्चों हो सकता है अभी आपके उपपर कई सारे लोग हसते हों क्या पढ़ाई नहीं करते आपका क्या होगा आपके आज फडोस की लोग कई सारे असे एक्सप्सन होते हैं जो आपके उपर हसरे होंगे लेकिन उनको हसने दो क्योंकि उनको आपकी कीमत पता नहीं है अभी उनको आपकी कीमत पता नहीं है कि यू आर ब्रांड उनको भी पता नहीं है तो आपको यहां पर ब्रांड बनके दिखाना है उनको कुछ करके दिखाना है और उसके लिए आपको मेनत करनी है, पड़ाई करनी है, पूरी मेनतन देखनी है, मेनत करनी है, सब कुछ सीखना है, और एक्जाम देना जाना है, जोक नहीं मोटिवेशन है, क्या बात है बाई साथ, मुझे तो पता ही नहीं है कि जोक नहीं मोटिवेशन है, कुछ भी मान लो खाना 12 बाजे बाद खिलाओंगा तो नया चेप्टर भी श्टार्ट किया जाएगा बहुत जल्दी ठीक है ना ठीक है बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल तो यहां पर एकदम मासूम सा बच्चा मुस्करा रहा है, क्योंकि यह बोल रहा है, या बाहा कि के सब्सक्रात है, जिस पर जग असा एक एतियास रचा है, तो इतियास रचना है आप सभी को एक अच्छा Medical College में आपको जाना है तो नया चप्टर इस्टार्ट करेंगे उससे पहले Target भी अपना सभी को पता है Thermodynamics इसदर नया चप्टर नया चप्टर आपका कौन सा है Thermodynamics करेंगे स्टार्ट Thermodynamics को Mole Concept Atomic Structure खतम हो चुका है Target सुन लिजिएगा Organic Chemistry भी करेंगे लेकिन पहले फिजिगल कंप्लीट करेंगे फिर इन और्गेनिक करेंगे फिर और्गेनिक पर आएंगे Target क्या है सारे बच्चे ध्यान से सुन लो 600 प्लस लाइक्स ज्यादा नहीं सिर्पिये चप्टर खतम होने से पहले 80 लाइक और करने है ठीके न 520 लाइक्स हो चुके 1000 लाइक्स करने यह आपका target है तो करेंगे स्टार्ट थर्मो डाइनिमिक्स को सब से पहले ध्यान से सारे बच्चे सुनेंगे प्यारे बच्चो देखो यहां पर सबसे इंपोर्टेंट चीज आता है सबसे पहले थर्मो डानिक्स में शिष्डम system तो सभी जानते होंग również system है तो system आपको पता है क्या है द्धान से सारे प्यारे बच्चों system का simple सा मतलब है ठीक है ना तो यहाँ पर एक होता है system एक होता है आपका surrounding जो आपके आसपास में है वो surrounding है और यह दोनों चीज से जो मिलके बनता है वो बनता है प्यारे बच्चों आपका universe क्या बनता है आपका universe बनता है जो पूरा आप देखते हो यह पूरा का पूरा क्या है यह पूरा का पूरा आपका universe है जो complete आपकी जो यहाँ पर प्रत्वी है जो आपकी यहाँ पर अर्थ है वो आपका universe है याद रखना बहुत important chapter है important chapter है कई questions यहां से आपको लगातार देखने को मिलते हैं exam में तो important question है important chapter भी है सारे बच्चों को यहां पर इसको अलके में नहीं लेना है important chapter है और यहां से कई questions आते हैं देखो system आपके दो प्रकार का होता है एक होता है open और एक आता है आपका close और एक होता है आपका isolated, तीन प्रकार के आपके system होते हैं, open, close, isolated, इनके बारे में आपन बात करेंगे, ध्यान से सारे बच्चे सुना करो यार, बहुत important चीज मैं आपको बता रहा हूं, complete chemistry का revision करने का सबसे important आपका यहां पर साधन है, एक open system, एक close और एक है आपका isolated, open system का simple सा मतलब है, प्यारे बच्चों, जब आपका mass भी transfer हो जाए किसी system से, और आपका energy भी transfer हो जाए, तो आपका याद रखना mass और energy transfer हो जाए, तो open system है, प्यारे बच्चों, अगर आपका mass transfer नहीं हो, जबकि आपका energy transfer हो जाए, तो आपका close system है, और जब आपका ना तो mass transfer हो, और नहीं आपका energy transfer हो, ना mass transfer हो, ना energy transfer हो, तो वो आपका isolated system है, तो तीन प्रकार के आपके system होते हैं, एक होता है, open एक होता है, close एक होता है, आपका isolated, आईसोलेटेड ओपन का मतलब है मास और एनरजी दोनों आपका ट्रांसफर हो जाए किलोज का मतलब है जब मास ट्रांसफर हो जाए एनरजी ट्रांसफर हो जाए मास नहीं होए आईसोलेटेड का मतलब है जब ना तो मास ट्रांसफर हो और नहीं आपका एनरजी ट्रांसफर ह ठीक है वही तो यहां पर सारे बच्चे बताईए कि आपको सिस्टम का मतलब आपको समझ में आ गया है क्या आपको सिस्टम का मतलब समझ में आ गया है जल्दी से सारे बच्चे कमेंट करके बताईए जल्दी जल्दी सारे बच्चे कमेंट करके बताईए वही क्या आपको सिस्टम का मतलब समझ में आ गया है क्या अरे बोलो रहे वही सारे बच्चे क्या आपको सिस्टम का मतलब समझ में आ गया है ठीके ना open system क्या है, close system क्या है, isolated system क्या है, जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताईए, जल्दी जल्दी बताईए भई, अब प्यारे बच्चों, अगर मैं आपसे यहां पर मैं बात करूँ, एक प्यारे बच्चों आपको याद रखना है, आपकी दो टाइब की प्रोपर्टी होती है, एक होती है आपकी intensive, एक होती है आपकी extensive, intensive का मतलब है, जो mass and volume पर intensive मतलब independent, independent हो, ठीक है न, जैसे आपका यहां पर ले सकते हो, आप temperature, density, यह दोनों इसके example है, extensive का मतलब है, जो आपका mass and volume पर क्या करे, depend करे, mass and volume पर क्या करे, depend करे, वो आपकी यहां पर extensive property होती है, example याद रखना, enthalpy, आपका entropy, दोनों के दोनों आपके extensive properties है, temperature, density, आपका यहां पर क्या है, intensive properties है, याद रखना सबसे important, extensive जो properties है, यह additive in nature होता है, इसको अपन add कर सकते हैं, और यह आपका intensive है, यह non additive in nature होता है, non additive in nature होता है, यह आपको याद रखना है, और याद रखना, ratio of two extensive properties, two extensive properties, are non-age intensive properties, दो extensive का ratio आपका क्या होता है, intensive होता है, बहुत important है, याद रखना इस चीज़ को, ठीक है ना, मैं गोले में कर देता हूँ, जैसे आपको पता है, density जो होता है, mass upon volume, तो यह भी extensive है, और यह भी extensive है, तो दोनों extensive का ratio overall क्या हो जाएगा, आपका intensive हो जाएगा, तो आपके सामने है, density आपका क्या होता है, density आपका intensive होता है, ठीक है, तो सारे बच्चों को यहाँ पर simple सा clear हो गया होगा, आपका एक होता है intensive, एक होता है extensive, density आपका intensive क्यों है, क्योंकि दो extensive का ratio आपका intensive होता है, extensive मतलब mass volume पर depend करे intensive मतलब mass और volume पर independent हो temperature और density आपका यहाँ पर intensive है आपको सभी को समझ में आ गए होगा एक चीज होती है आपकी state function and path function state function and path function याद रखना प्यारे बच्चों heat and burr का आपका path function होता है heat and burr का आपका path function होता है जबकि प्यारे बच्चों यहाँ पर all all मतलब जैसे entelfy, entrophy कुछ भी ले सकते हो आप entelfy ले सकते हो, entrophy ले सकते हो यह सब कुछ के सब आपके क्या होंगे प्यारे बच्चों state function होंगे तो यह भी बहुत important चीज है ठीक है ना यह भी important चीज है state function और path function बहुत important है कई बार आपसे पूछा जा चुका है example भी आपसे पूछा जाता है path function क्या है? heat और बर्ग आपके path function है और state function क्या है? जितने भी आपकी यहाँ पर बाखे की quantity है वो सारी की सारी आपकी क्या होती है? आपकी state function होती है तो यहाँ तक सभी बच्चों को clear हुआ या नहीं हुआ जल्दी से comment करके बताओ उसके बाद में अपन आगे बढ़ेंगे जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताइए यहाँ तक clear हुआ या नहीं हुआ जल्दी जल्दी बोलो भाई यहाँ तक clear हुआ क्या? बिल्कुल बिल्कुल पैतेगों मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ बहुत important class है serious लीजिए आपको दिख भी रहा होगा प्रते chapter complete हो रहा है questions आपको करवाई जा रहे हैं तो यह मौका है इसको हांसे नहीं गवाईए इस मौके को हांसे नहीं गवाईए पूरा chapter complete करवा रहा हूँ पूरी chemistry करवा रहा हूँ तो दिखान से पढ़िए समझिए कोई भी class को छोड़के नहीं जाएए क्योंकि एक दिन में आपको complete chemistry का मौका मिल रहा है फिर बाद में recorded में इतना मज़ा नहीं आएगा जितना live में मज़ा रहा है तो यह seriously जिस class को पढ़ाई पर ध्यान दीजिए कोई भी बच्चा class ओड़के नहीं जाए ठीक है तो यहाँ पर आगे बढ़ेंगे अपन प्यारे बच्चों और अपन बात करेंगे यहाँ पर बर्गड़न आपको पता है प्यारे बच्चों याद रखना बर्गड़न जो आपका यहाँ पर डेल्टा बर्गड़न बराबर प्यारे बच्चों आपको याद रखना है पहली बात तो माइनस का P.DV या इंट्रिकेशन ओफ डीवी अपन बोल सकते हैं या फिर अपन ऐसे भी बोल सकते हैं बर्गड़न बराबर माइनस का P.DV ठीके ना और प्यारे बच्चों एक आपको याद रखना है फर्स्ट लो अफ थर्मोडाइनमिक्स फर्स्ट लो अफ थर्मोडाइनमिक्स डेल्टा यू इस उगल टू Q प्लस W होता है और W आपका बर्गड़न है यह आपको प्यारे बच्चों याद रखना है फर्स्ट लो अफ थर्मोडाइनमिक्स बर्गड़न क्या है ठीक है अब प्यारे बच्चों अपन बात करेंगे प्रोसेस के बारे में एक आपका होता है आईसो बॉरिक प्रोसेस आईसो बॉरिक प्रोसेस का मतलब होता है प्यारे बच्चों सिंपल सा क्या प्रेसर कॉंस्टेंट जब आपका प्रेसर कॉंस्टेंट है तो प्यारे बच्चों आपका आईसो बॉरिक प्रोसेस होता है याद रखना माइनस का पी डॉट बी टू माइनस का B1 ये प्यारे बच्चों आपका यहाँ पर बरडन का फोर्मुला है माइनस का P.Δ.Δ. बी बोल सकते हैं माइनस का P.Δ. डेल्टा बी भी अपन बोल सकते हैं तो कभी भी अगर आईसो बॉरिक प्रोसेस है बोल्यूम अगर कॉंस्टेंट है तो बरडन बराबर माइनस का P.Δ. डेल्टा भी आपको पता है अगर यह कॉंस्टेंट है तो पूरा ही बरडन आपका 0 हो जाएगा याद रखना जब बोल्यूम में आपका नहीं है तो आईसो कॉरिक में बोल्यूम क्या हो जाता है आपका जीरो ता आईसो कोरी का बरड़न आपका जीरो होता है एक आपका होता है आईसो थर्मल प्रोसेस होता है प्यारे बच्चों क्या होता है याद रखना आईसो थर्मल का मतलब होता है टेमप्रेचर कॉंस्टेंट आपका क्या कॉंस्टेंट होता है टेमप्रेचर कॉंस मैं बता रहा हूं तो सुनते जाओ समझते जाओ ठीके ना थोड़ा सा फास्ट चल रहे हैं क्योंकि मेरी मजबूरी आपको भी पता है complete chemistry करवा रहे तो आप कौसिस कीजिए जहां आपको लगे समझ में नहीं आया आप बताइए मैं रुख जाओंगा ठीके ना क्योंकि आप दो पता है यह चीज ठीके ना चलिए भाई छल चलते हैं अप छलिए भई आ अप सारे बच्चे बोल रहे हो तो मैं बिल्कुल स्लोव चलूँँगा ठीके ना चलो फिर से मैं आपको बता देता हूं तो कि मेments आई तो मैं बिल्कुल बिल्कुलisesti बैंसे मतलो मैं आपके आईसो कोरिक मतलब volume constant volume constant है variable नहीं है तो burden आपका क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा क्योंकि आपका burden क्या है constant तो burden आपका 0 हो जाएगा क्योंकि volume constant है ISO thermal मैंने बताया temperature constant formula आपको याद रखना है burden बराबर minus का 2.303 nRT log में B2 upon में B1 ये आपको simple सा formula याद रखना है और अगर P1 B2 दे रखा है तो आप यहाँ पर P1 वाले case में minus का 2.303 nRT और log में B2 की जगे आपका P1 upon P2 आ जाएगा क्योंकि आपको पता है pressure inversely proportional होता है volume के तो यह isothermal का case है जिसमें आपको यहाँ पर यह वाला formula याद रखना है तो ISO thermal का कभी वे बड़न आपसे पूछे minus का 2.303 nRT log B2 upon P1 minus का 2.303 nRT log P1 upon P2 ISO thermal process है जल्दी से सारे बच्चे बताओ सबको समझ में आया या नहीं आया बताइए वही सारे बच्चे जल्दी जल्दी और लाइक करते रहो यार यह चैप्टर समाप तोने से पहले 600 लाइक चाहिए मुझे यह चैप्टर समाप तोने से पहले 600 लाइक का टार्गेट है तो जल्दी जल्दी लाइक करो गई के लिए रहे आईशो थर्मल प्रोसेस सभी बच्चों को ठीक है अब चलते हैं adiabatic process पर adiabatic process याद रखना यहाँ पर change in heat आपका 0 होता है changing heat आपका क्या होता है जीरो होता है और आपको burden का formula याद रखना है P2 B2 माइनस P1 B1 अपोन में गामा माइनस का बन और गामा कैसे निकालते हैं वो मैं अभी आपको सिखा दूँगा तो P2 B2 माइनस का P1 B1 अपोन गामा माइनस का बन आपका होता है एडियाबेटिक प्रोसेस यहाँ पर चेंज इन हीट आपका क्या होता है जीरो होता है चेंज इन हीट आपका जीरो होता है एडियाबेटिक प्रोसेस के अंदर यह वाला फोर्मला आपको लगाना है P2 B2 माइनस का P1 B1 अपोन में गामा माइनस का बन सिंपल फोर्मला है सारे बच्चे बताओ कि किलियर है या नहीं है बताइए वई सारे बच्चे यहां तक किलियर है नहीं है लाइक करते रहो 600 का टार्गेट है पूरा करना है आप यही को क्योंकि मैं मेरा टार्गेट पूरा कर रहा हूँ आपका अगर मोबैल डिस हो रहा है तो सिंपल सा तरीका है कि आप उसको चार्ज कर सकते हैं और चार्ज करते करते पड़ाई कर सकते हैं आपके पैरेंट्स का मोबाई ले सकते हैं लेकिन यह क्लास इंपोटेंट है और अगर आप यहां पर क्लास हुटके जाओगे तो मेरे अंदर भी बच्चे कम होने पर मोटिवेशन डाउन हो जाता है तो आप चाहते हो कि मेरे अंदर मोटिवेशन डाउन नहीं हो तो आपको यहीं पर बने रहना है ठीक है न और यहां पर आपको बिल्कुल मेरा साथ देना है कम्प्लीट साथ देना है प्यारे बच्चों याद रखना है यह का आपको रिलेशन याद रखना है डेल्टा एच इजगल टू डेल्टा यू प्लस डेल्टा एंजी आर्टी यह वाला रिलेशन आपको याद रखना है सिंपल सा डेल्टा एच आपको पता है चेंज इन ए एक प्यारे बच्चो आपको यहां पर सबसे इंपोर्टेंट जो मैं आपको बता देता हूं यह आपको याद रखना है एक आपका होता है एन ट्रोफी इसको delta S से denote करते हैं यह आपका होता है delta Q upon delta T ठीक है न, change in heat upon temperature तो delta S का simple सा formula याद रखना है आपको delta Q यह है आपका reversible process के लिए अगर आपका process reversible है तो reversible process में आपको यह वाला formula एपलाई करना है और अगर delta S is greater than delta Q upon T है इसका मतलब है आपका irreversible process है irreversible process है तो अगर आपका reversible process है तो delta S वरावर delta Q upon T भी बोल सकते हैं delta S वरावर delta Q upon T ठीक है delta Q upon T और यह है आपका irreversible process डेल्टा S is greater than delta Q upon T ठीक है तो यह आपको याद रखना है एक प्यारे बच्चों आपको याद रखना है spontanuous process ऐसा process जो अपने आप चलता है वो spontanuous process होता है यहां पर आपका delta H less than zero जबकि delta S आपका क्या होता है greater than zero होता है ठीक ना यह आपको याद रखना है delta H आपका less than zero delta S आपका greater than zero और अगर non spontaneous होगा तो वो automatic प्यारे बच्चों आपका उल्टा हो जाएगा बिल्कुल भाई BAC nursing में जो मैं questions करवा रहा हूं ऐसे ही questions आते हैं और ऐसे ही questions आते हैं जो आप ने आज की class देख ली अगर किसी ने complete तो विश्वास मानना hundred percent guarantee है कि उसकी complete chemistry revise हो जाएगी सारे questions समझ में आ जाएगी एक-एक concept पता चल जाएगा एक-एक और अब मैं चला कराता हूं practice क्योंकि time हो चुका है और अब सारे बच्चे जल्दी-जल्दी जवाब देंगे और practice में आपको करवा रहा हूं ठीक है ना उससे पहले मैं आपको एक formula बता देता हूं एंट्रोफी के अंदर एक formula आपको बता देता हूं डेल्टा एस कभी भी अगर आपको सिस्टम का निकालना है तो आपको एक formula याद रखना है एंसी वी एल एंसी वी एलन टीटू अपॉन टीवन प्लस एन आर एलन बीटू अपॉन बीवन कभी एंट्रोफी पूरा प्रोस एक त्योरी हो चुकी है concept हो चुके हैं अब अपन questions पर चलते हैं और अब यह first question आपके सामने market में आ चुका है और जल्दी से सारे बच्चे जवाब देंगे और 600 का target है थोड़ा सा अपन दूर है वा 600 से तो जल्दी से पूरा करेंगे सारे बच्चे थोड़ा सा अपन दू कॉंशन है concept आपको समझा दिया है कि दो extensive का ratio intensive होता है तो उसी को apply करो और जल्दी से आपको answer बताना है जल्दी जल्दी सारे बच्चे फटाफट answer बताओ जल्दी जल्दी बताईए बहुत प्यारा कुशन आपके सामने आ चुका है तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे बता बहुत प्यारा कुश्यन है अभी तो शुरुआत है आपको पता यह किलास रुकेगी नहीं जब तक chemistry complete नहीं होगी ठीक है ना तो बिल्कुल बहुत मजा आएगा तीन चेप्टर अपन समाप्ट कर चुके हैं और थोड़ी देर में आपन बात करें आप्टर नून जो आपक तक physical chemistry समाप्ट कर देंगे और फिर inorganic पर आ जाएंगे और inorganic को समाप्ट करने के बाद में फिर अराम से organic करेंगे ठीक है ना तो बस ऐसे मज़ा आता रहेगा लेकिन बच्चे कम नहीं होने चाहिए मैंने आपको बताया फिर motivation डाउन हो जाता है ठीक है ना तो बिल्कुल 40.5 के हो चुके हैं सब्सक्राइब करते रहो क्योंकि सब्सक्राइब बाला की टार्गेट तो पूरा करना है लाइक का तो हो जाएगा मुझे पता है लेकिन सब्सक्राइब का भी करना है 42 के आपका टार्गेट करते रहो लाइक जल्दी-जल्दी सारे बच्चे आंसर बता आई यह बिल्कुल आपका सब बच्चों का correct answer आया है x upon a by आपका intensive हो जाएगा क्योंकि मैंने आपको बताया था जब x और by आपको question ने बोला है extensive है और मैंने बताया कि 2 extensive का ratio intensive होता है क्योंकि मैंने आपको example भी बताया था जो density है जो आपका mass और volume का ratio होता है और mass भी आपका extensive है यह भी आपका extensive है तो 2 extensive का ratio आपका intensive होता है ठीक है ना तो बिल्कुल आपका 2 extensive का ratio आपका intensive होता है तो x upon by आपका क्या हो जाएगा intensive क्योंकि x और by दोनों आपका क्या है extensive तो x upon by आपका क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों आपका x upon by आपका intensive हो जाएगा एक्स अपन भाई आपका क्यों हो जाएगा इंटेंशिव हो जाएगा अभी मैंने आपको यह ट्रिक शिखाई थी आपने इस्तिमाल किया और आप सभी ने आंसर बताया चलिए पहले यह वाला कुश्चन बताईए अच्छा कुश्चन है फर्स्ट एंड सेकिंड आर ड्रिवर्सिवल और रिवर्सिवल प्रोसेस बताना है भूक लगी है तो आप पेरेंट्स को बोल दीजिए वो आपका खाना लेके आजाएंगे आपको खाना मिल जाएगा लेकि किलास सोड़के नहीं जाना है याद रखना किलास सोड़के कोई नहीं जाएगा ये चीज़ को आपको याद रखनी है बिल्कुल भी किलास सोड़के कोई नहीं जाएगा सारे बच्चे बताईए बहुत प्यारा कुश्चन है सिंपल कुश्चन है आसान कुश्चन है मज़ेधार कुश्चन है और like का target भी पूरा करो जल्दी जल्दी सारे बच्चे ठीक है और answer बताओ इसकुश्चन का झाल क्या बात है क्या बात है आपने भोजन खा ली Ay very good sолж करना है आपके सामने मैं खडा हूँ न और मैंने भी चाई भी पीे सामने खड़ा रहूँ गा तो आपको भी मेरे साथ रहना है क्योंकि जब आप मेरा साथ नहीं दोगे तो फिर मैं कैसे पढ़ा पाऊंगा समझ रहे हो ना तो बिल्कुल समझदार बच्चे हो आप तो आपको पता है आपको ये प्यारे बच्चो irreversible process हो जाएगा क्योंकि initial final position depend कर रहा है ये पूरा path देखो आपका तो ये reversible हो जाएगा तो b option आपका correct है first is irreversible और second आपका reversible ठीक है चलिए ये बाला question का answer बताईए delta h minus का delta u आप से पूछा है और आपको पता है delta h is equal to delta u plus delta ngrt ये मैंने आपको अभी पढ़ाया है तो delta h minus का delta u आप से पूछा है प्यारे बच्चो जो की आपका हो जाएगा delta ngrt ये आपका simple सा formula मैंने अभी बताया है delta ng आपका होता है product का आपका coefficient minus reactant का coefficient और याद रखना delta ng सिर्फ gas का आपको लेना है तो delta ng यहाँ पर liquid है तो ये तो लेंगे नहीं तो product side में आपका stachometric coefficient 3 है minus आपका यहाँ पर burn plus आपका है 5 तो प्यारे बच्चो डेल्टा एंजी आपका हो जाएगा कितना delta ng आपका यहाँ पर निकल के आजाएगा कितना 3 minus का 6 करेंगे तो minus का 3 आजाएगा तो यहाँ पर आप put कर देंगे तो delta h minus का delta u आपका आजाएगा minus का 3 r t minus का 3 r t is the correct answer d option is the right answer जिन बच्चों का भी d option आया है एकदम correct answer है क्योंकि याद रखना सबसे ज़्यादा बच्चे यही गलती करते हैं यह liquid है इसको नहीं लेना है delta ng में सिर्फ आपको gas के coefficient लेने है और product minus reactant करना है तो product में आपका 3 minus gas में आपका 5 plus 6 कर देंगे तो delta h minus का delta u आपका minus का 3 r t हो जाएगा जो कि आपका d option दे रखा है जो कि आपका d option correct है और मैं आशा करता हूं कि सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा ठीक है ना जल्दी जल्दी बताओ भई सारे बच्चे ठीक है अब आपको यहां पर एक simple question यह वाला करना है पहले for 2 mole of an ideal gas याद रखना cp minus کا cv बराबर r होता है लेकिन प्यारे बच्चों यह एक mole के लिए है यह एक mole के लिए है तो 2 mole के लिए आपको बताना है कौन सा equation सही होगा यह आपको बताना है 2 mole के लिए आपको बताना है तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे यहां पर आंसर बताओ अब इसके बाद में thermodynamics के बाद में प्यारे बच्चो दो चेप्टर और आपके बचेंगे equilibrium और प्यारे बच्चो redox reaction दोनों चेप्टर के बाद में 11th class का physical chemistry समाप्त हो जाएगा बहुत जल्द 11th class का physical chemistry समाप्त हो जाएगा बहुत जल्द और फिर अपन चलेंगे 12th class पर और 12th class में 3 chapter है आप सभी को पता है उनको समाप्त करके complete physical chemistry का समापन करेंगे जल्द जल्द लाइक करते रहो 600 का target है बहुत प्यारा question है और जल्दी से आपको पता है अगर एक mole के लिए ये है तो 2 mole के लिए आपका B option correct हो जाएगा CP minus का CB बराबर 2R आजाएगा तो ये वाला question का अब answer आप बताएए बर्गडण आपसे पूछा है और ISO thermal process है तो आपको पता है बर्गडण बराबर minus का 2.303 N RT log में प्यारे बच्चों आपको पता है B2 upon B1 आजाएगा और किलो जूल में निकालना है तो 1000 से आप divide कर दोगे क्योंकि किलो जूल में निकालना है सारी value आपको पता है put करेंगे minus का 2.303 N आपको प्यारे बच्चों number of moles पता है 2 है R आपको पता है 8.314 temperature आपको प्यारे बच्चों 27 degree Celsius है तो Kelvin में 27 plus 233 करेंगे तो 300 आजाएगा और log में प्यारे बच्चों B2 upon B1 40 liter से 10 liter है तो 40 upon में प्यारे बच्चों 4 करेंगे तो log 10 आजाएगा आपका 1 upon में कर देंगे प्यारे बच्चों यहाँ पर 1000 से divide कर देंगे solve करेंगे यहाँ तो burden आपका आजाएगा minus का 11.488 kilojoule जो कि आपका B option है तो ISO thermal का burden का question कभी भी आए तो ऐसे कर सकते हैं आपन simple formula apply किया calculation करी आपका answer आजाएगा चलिए अब यह question का सारे बच्चे answer बताएगे यह question का सारे बच्चे answer बताएगे और एकदम correct answer बताएगे इस question का सारे बच्चे एकदम correct answer बताएगे which of the following expression for irreversible process irreversible process के लिए मैंने आपसे पूछा है कौन सा option आपका correct होगा सारे बच्चे बताएगे कौन सा option आपका correct होगा irreversible process के लिए मैंने आपसे पूछा है कौन सा option correct होगा जल्दी जल्दी बताएगे अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया है कि आपका ds या delta s आपका greater than हो जाएगा dq upon dt से थोड़ी देर पहले ही बताया है ठीक है ना थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया है ds is greater than dq upon t irreversible process के लिए और reversible होता तो ये answer correct आता लेकिन irreversible पूछा है तो आपका a option आपका correct answer हो जाएगा तो जिन बच्चों का भी a option आ रहा है यहाँ पर एकदम correct answer है जिन बच्चों का भी a option आ रहा है एकदम correct answer है अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था एसा question और I think आप सारे बच्चों का यहाँ पर clear भी हो गया है चलिए आप बताईए आप simple question है isothermal process है और आपको प्यारे बच्चों यहाँ पर change in entropy बताना है एक formula मैंने आपको अभी बताया था ncv ln T2 upon T1 plus nr ln B2 upon B1 यह वाला formula आप apply करो delta S निकालना है isothermal process है तो temperature constant हो जाएगा तो ln में बन आपको पता है ln में बन आपका 0 हो जाएगा तो यह तो पूरा आपका 0 हो गया क्योंकि isothermal process है तो यह value तो आपकी 0 हो जाएगी isothermal temperature constant की वज़े से nr ln b2 आपको पता है प्यारे बच्चो 3B है और b आपको पता है b है solve करो और answer बताओ solve करो और answer बताओ जल्दी से सारे बच्चे बहुत प्यारा question है solve करो और answer बताओ like करते रहो like की संक्या बढ़नी चाहिए वाई साब बहुत प्यारा question है मासूम सा question है अच्छा question है selected question है जल्दी जल्दी बताओ जल्दी से बताओंगे सारे बच्चे बिल्कूल b option आपका correct answer है अब बच्चा आपका n, n की जगे मोल दे रखा है 1 into r ln और 3b upon b, b से b कट गया तो आपका r ln 3 आ गया तो r ln 3 आपका d option आपका right answer है जिन बच्चों का d option आया है बी option आया है बी option correct answer है अब सारे बच्चे इस question का answer बताओ which of the following condition regarding chemical process is spontaneous अभी मैंने आपको बताया है spontaneous process के बारे में तो यह आपको बताना है जल्दी से सारे बच्चे इस question का answer बताएंगे कैसे हो सार जी इतना fast चल रहे हैं एक्जामेनेशन के अंदर one marks one question one minute तो fast चलना पड़ेगा उपर से one minute से भी कम time है हमारे पास में विदिन 90 minutes आपको question solve करना है 100 तो speed और accuracy दौनों maintain करनी पड़ेगी अपने को बताओ जल्दी से फटा-फट कोशन सो रहे हैं लगातार है वही है बहुत बढ़िया शबाश वल्कम बैक शबाश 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 देको मजा आ रहा है आप लोगों को पढ़के और इससे बड़ी बात और क्या होगी और मैं देख पा रहा हूं समय काफी सारी चीजे आग मजब शांदार तरीके से मज़ा आ रहा है क्या बात है बहुत बढ़िया इंग्लिश और हिंदी दौनों में हाँ तीन गंटे हो चुके हैं हमने हमारे सेग्मेंट का वन थर्थ हिस्सा कम्प्रीट कर लिया मास्टर जी एड आदत हो गई है बहुत ज्यादा खतरनाग लग रहा है थोड़ा सा लोग चेंज करते हैं बच्चों के तभी बच्चों हो जाते हैं इसको दुबारा चेंज करेंगे डोंट वरी करते ही जहर लग रहा है नहीं बजबाशन मुझे समझ में आ रहा है कितना मस्त लग रहा है बहुत जालाक हो रहे हो बहुत जालाक ब्रो देखो मजाग अपनी जगें पढ़ना अपनी जगें किते ऐसे बच्चे हैं जो रेडी हैं कि हासर हम अभी भी जोश जुनूर है हमारे अंदर हम बैठ सकते हैं पढ़ सकते हैं फड़ा वट से किस किस ने ठान लिया है कि 2024 में उसको अपना ड्रीम कॉल और बच्ची का मतलब होना चाहिए हमारे बेसीनर सींग सब अपने अपने ड्रीम कॉलेज का नाम लिख दो एक बार कि मुझे ये कॉलेज चाहिए जल्दी से फटाफट से कि हां मैचिंग मैचिंग पाउन गुमार जी ब्रेक ही चल रहा है अभी आपका जल्दी साजाओ फटाफट सबका नाम ले वंदना प्रेंग का रवीटा वंश जारा रेशू मौर्या शिवम शेगिष्ण नेहा नामिका म्रंडमय सैजल मूत्रे बहुत सारे बच्चे हैं दिव्यम त्रिशाली नामिका उमारानी प्रीती रिवाती रमिक्ष्टा मनी शाल अनुष्का वंदना मयंग गुंगुन एस्पांडे सुप्रिया स्रिकेष्ण हुक्रे साब निश्या बहुत सारे बचों ने जैकाडमी की डीपी लगा रखी क्या बात है बहुत बढ़िया विटा आप सारे बच्चे जो नहीं आ रहे हैं वो जैकाडमी की चैनल को सब्सक् पांडे वैश्णवी शिवम राजपूत तनीशा अलिशा गौतम मुस्कान प्रियंका संदीप बिस्नोई सुर्भी अंजली अंशू शयाली जारा सद्धी की अपड़ना मोरे सौंगमित्रा मदू राजा प्रिया शिक्षा रंजनी महीमा क्या बात है रंजनी पीटा आपन बहुत सारा प्यार मयंग बहुत बढ़िया पुरनेश अंशू पवनकुमार जैराज महीमा रंजनी पृती रक्षिता क्या बात है बहुत बढ़िया बिटा शाबाश बहुत सारे बच्चे हैं सुहानी सेंग दे कुईन ऑफ बस्ती हमिशा रहती है मस्ती शैयू उत्तम बहुत बढ़िया एस पांडे आचल बहुत बढ़िया टारगेट अधी प्रिंस गेमिंग पीहू सब के नाम ले रहा हूं बहुत बढ़िया बुला लिया जाए शर को वापस आपकी तयारी के लिए हाँ आपने अपने अपने कॉलेजिस के नाम लेते रहू हूँ, आर्युचेस का सेमेस, जे जे आस्पिटल बहुत बढ़िया, शाबाश, हेलो बिटा, क्रेजी गर्ल, विजय सर्विल केम इन वन पीम, एक बजा आएंगे बिटा वो, शाबाश, बहुत बढ़िया, हमेशा ये ची बढ़िया, शाबश, हेलो बिटा, रीना डगर, एम्स रिशिकेश, एम्स दिल्ली, काफी सारे बच्चों का सपना हैं, एम्स रिशिकेश, तो एम्स रिशिकेश की कट ओफ बढ़ने वाली है, इसका मतलब, एम्स रिशिकेश की कट ओफ इस बार बढ़ने वाली है, इसका मतलब, बहुत बढ़िया, 36 स्टेट कॉलेज, क्या बात है, आपको लेना चाहिए पिटा, आपका जवानाल कॉलेज, जो की राईपूर में है, अच्छा कॉलेज है, बहुत तगड़ा कॉलेज है, लखनव क् चलिए बिल्कुल बिल्कुल हाँ, तो मैं यह बोल रहा था, आप आई थिंक बोईस कलियर आ रही होगी है ना, आप बोईस आ रही होगी मैं मानता हूं, बांताँ मनताँ boys of थी उदर से mic ठीक है तो hello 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 क्या आप मेरी बाज सुन पा रहे हैं क्या आप मेरी बाज सुन पा रहे हैं अरे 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 बस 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 आ गई है boys आ गई है भई आप रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ बॉइस आ गई है चलो आप बोल लो पहले अच्छे से आप अच्छे से बोल लीजिए उसके बाद में मैं बोलूँगा याश साथ के लिए रहे चलिए वही यह कुश्चन का आंसर था आप सभी को पता है डेल्टा एच लेस देन जीरो डेल्टा एच ग्रेटर देन जीरो ठीके ना यह मैं आपको समझाई चुका हूँ अल्रेडी ठीके ना बिल्कुल बिल्कुल बी ओप्शन करेक्ट आंसर है समझा दिया था मैंने ओके सर्जी तो अपन मोल एटोमिक थर्मोडानिमिक समाप्त कर चुके हैं नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे आप तो सारे बच्चे नया चैप्टर के लिए तैयार हो जाओ एकदम सांद़ार मज़एदार और आपका प्यारा चैप्टर स्टार्ट करेंगे ठीके ना बिलकुल बिलकुल तो बहुत मज़ा आने वाल और लाइक्स करते रहो किलास पर बहुत ज़्राधा आपको मज़ा आने वाल तो उससे पहले आपकी simple must line ठीक ना जो बाहर की बात सुनता है वह विखर जाता है और जो भीतर की बात सुनता है वह सवर जाता है प्यारे बच्चों बहुत प्यारी लाइन है कि जो बाहर की बात करता है वो सबर जाता है और जो वीतर की बात सुनता है वो आपका यहां पर क्या होता है सबर जाता है बाहर की बात मतलब बिखर जाता है अगर आप बाहर वालों की बात सुन रहे हो जो आपके कुछ कर सकते हो आपके अंदर आवाज आ रही है कि आप बहुत कुछ कर सकते हो आपके अंदर आवाज आ रही है कि बिल्कुल बिल्कुल मेरा सेलेक्षन होगा मैं मैंनत करूंगा तो याद रखना आप सबर जाओगे आप सबर जाओगे तो अंदर की बात सुनना है बाहर से आपको लग रहा होगा कि क्लास रोक देते हैं बाहर से आपको लग रहा होगा कि क्लास रोक देते हैं बाहर से आपको लग रहा होगा कि आप रुख जाते हैं बहुत पढ़ यह ठक गए तो बाहर का नहीं सुनना है अंदर की बात सुननी है अगर अंदर की बात आप सुनोगे तो आप याद रखना सबर जाओगे अंदर की बास सुनोगे तो आप याद रखना सबर जाओगे तो याद रखना बाहर की बास नहीं सुननी है अंदर की बास सुननी है और नया चेप्टर आप श्टार्ट करेंगे कौन सा चेप्टर? Chemical equilibrium इक्किलिब्रियम नया चेप्टर आ चुका है जल्दी से सारे बच्चे तैयार हो जाईए ठीक है ना जल्दी से सारे बच्चे तैयार हो जाईए ठीक है ना सर आपके लिए सर मस्त लाई थी क्या बात है भाई साथ क्या बात है तो नया चेप्टर करेंगे स्टार्ट ठीक है नया चेप्टर करेंगे स्टार्ट बिल्कुल बिल्कुल भाई साथ बिल्कुल तो देखो भाई साथ chemical equilibrium का मतलब क्या है किस तरीके से यहां पर अपन देखते हैं तो आप देखो सारे बच्चे इधर देखो equilibrium क्या है सबसे पहले प्यारे बच्चो आता है equilibrium क्या है तो यहां दखना प्यारे बच्चो दो टाइप के आपके process होते हैं जैसे मालो A प्लस B converted into B प्लस C प्लस D तो प्यारे बच्चो जब यह आपका आपको पता है reactant है और यह आपका प्यारे बच्चो product है यह आपका reactant है और यह आपका product है तो अगर reactant product में convert हो जाता है लेकिन product आपका बापस reactant में convert नहीं होता तो यह irreversible process खहलाता है यह आपका irreversible process खहलाता है लेकिन अगर आपका A plus B converted into C plus D reactant आपका product में convert हो जाए और product आपका reactant में convert वापस हो जाए तो यह आपका reversible process कहलाता है यह आपका क्या reversible process कहलाता है तो सबसे पहली बात आपको irreversible process का मतलब समझ में आना चाहिए ठीक है ना अब प्यारे बच्चों याद रखना equilibrium क्या है जैसे आपकी कोई भी reaction है A plus B converted into C plus D तो याद रखना प्यारे बच्चों जो आपका यहाँ पर एक होता है KC जो कि आपका होता है KF upon KB rate of forward rate constant forward reaction rate of constant of backward reaction यह आपका केसी होता है याद रखना प्यारे बच्चों ठीक है ना यहाँ पर यह equilibrium constant है ठीक है यह के equilibrium अगर आपसे पूछा जाए तो equilibrium constant होता है rate of forward constant जो आता है rate constant वो forward का और backward का दोनों का ratio की equilibrium होता है अगर प्यारे बच्चों आपको यहाँ पर केसी लिखना है तो product की concentration आपको लिखनी है upon में प्यारे बच्चों reactant की concentration आपको लिखनी है याद रखना प्यारे बच्चों कभी भी अगर आपको एक चीज होती है केसी एक होता है केसी आपका होता है यहाँ पर प्यारे बच्चों आपका जो भी product है उसकी concentration आपको reactant concentration माल लोग कोई भी अगर stachometric coefficient C के आगे 2 आ गया है तो stachometric coefficient आपका पावर में चला जाएगा एक होता है KP, rate जो equilibrium constant है at partial pressure P इसका मतलब है equilibrium constant at concentration C तो यह याद रखना यह होता है आपका partial pressure of C का whole square और आपका partial pressure of D का whole square अपन में partial pressure of A और partial pressure of लग्यरे बचों आपका kya B तो यह आपका होता है KP, KP में आपका partial pressure आता है KC में आपका concentration आता है concentration आप सभी को पता है क्या होता है, mole upon volume होता है क्या होता है, mole upon volume होता है तो K equilibrium आपसे पूछा जाए तो KF upon KP होता है, याद रखना KC आपको मैंने बता दिया है KP मैंने आपको बता दिया है कभी भी आपसे पूछा जाए तो आप बता सकते हो एक आपको important relation याद रखना है KP बराबर KC RT की power delta NG यह सबसे important relation है याद रखना KP बराबर KC RT की power delta NG अगर delta NG आपका 0 हो जाएगा किसी की power 0 आपको पता है बन होता है तो यहां से kp बरावर क्या आजाएगा kc आजाएगा तो यह important relation आजाएगा कब जब delta ng आपका 0 हो जाएगा तो kp kc के बरावर आजाएगा तो यह important relation आपको पता लग गया delta ng 0 है तो kp और kc आपस में बरावर है kp और kc आपस में बरावर है तो सारे बच्चों को यह भी आपको relation याद रखना है एक आपको प्यारे बच्चों यह याद रखना है यहां पर जैसे आपको मालो a reaction आपकी convert हो रही है b में तो अगर इसका rate constant k1 है तो अगर b आपका a में convert हो रहा है मतलब उल्टा हो रहा है तो इसका जो आपका rate constant होगा उल्टा हो जाएगा अगर reaction उल्टी हो रही है तो rate constant भी उल्टा हो जाएगा अगर मालो a converted into b अगर मैं 2 से multiply कर दूँ तो 2 a converted into 2 भी हो जाएगा तो rate constant माल लढ लिजिए इसका k1 है तो इसका root constant प्यारे बच्चो जिससे multiply किया है वो आपका power में चला जाएगा याद रखना जिससे multiply किया है वो आपका power में चला जाएगा एक concept आपको याद रखना है जैसे मालो 2A converted into 2B अगर मैं 2 से divide कर दू तो A converted into B हो जाएगा तो अगर इसका rate constant k1 है इसका rate constant k1 है तो इसका rate constant प्यारे बच्चो पावर में आपका बन अपन में चला जाएगा 2 बन अपन में क्या चला जाएगा 2 जिससे divide करेंगे वो बन अपन में चला जाएगा multiply करेंगे तो power में चला जाएगा उल्टा करेंगे तो rate constant उल्टा हो जाएगा तो बहुत important चीज़ है थोड़ा speed में रख रहा हूँ ठीक है ना ताकि सारी जीज़े समझ में आए आपको और आपको प्यारे बच्चो जल्दी से जल्दी आपका ये chapter समापतो तो ये तीन concept आपको पता होना चीज़े एक प्यारे बच्चो आपको यहाँ पर important चीज़े A converted into B B converted into C ये K1 है ये K2 है और आपसे पूछा मैंने A converted into आपको C बताना है तो ये कब आएगा जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो याद रखना अगर दोनों को जोड़ने पर ये बन रहा है तो addition में तो ये दोनों rate constant आपस में multiply हो जाएंगे तो K3 बराबर आजाएगा K1 into K2 K3 आपका क्या आजाएगा K1 into K2 आजाएगा ये important relation है जब कोई भी दो reaction आपको दे रखी है तीसरी reaction आपको निकान ली है जो अगर दोनों को जोड़ के आ रही है तो rate constant आपस में multiply हो जाते है ये आपको पता होना चाहिए और अब चलते हैं अपन यहाँ पर questions पर तो सारे बच्चे questions प्रेक्टिस करेंगे मेरे साथ में पहला question आ चुका है in which of the following equilibrium कौनसा आपका यहाँ पर ऐसा option है जहाँ पर kp और kc बराबर नहीं है सारे बच्चे जल्दी जल्दी बताओ answer correct answer आपको बताना है relation आपको पता है kp is equal to kc rt की power delta ng ये आपको relation पता है apply करो क्योंकि आपको पता है kp बराबर kc नहीं है मतलब आपका delta ng not equal to 0 आपका होना चाहिए तो kp बराबर kc नहीं होगा तो delta ng not equal to 0 कौनसे में है delta ng निकालना आपको मैंने सिखा रखा है जल्दी से बताओं यहाँ तो delta ng 0 है बन और बन 2, 2-2 करेंगे तो delta ng यहाँ पर 0 है तो यह तो होई नहीं सकता delta ng 0 है तो kp तो kc के बराबर हो जाएगा आपसे पूछा है kp बराबर नहीं है kc के kp बराबर नहीं है kc के a option is the right answer जिन बच्चों का भी a option आ रहा है एकदम correct answer है भाई साब a option एकदम correct answer है जिन बच्चों के भी A option आ रहा है एकदम correct answer है बिल्कुल भाई साब बिल्कुल जिन बच्चों का भी A option आ रहा है एकदम correct answer है बिल्कुल भाई A option is the right answer क्योंकि आपको पता है यहाँ पर देखो delta NG निकालना है तो प्यारे बच्चों product में है आपका 2 और यह solid है लेंगे नहीं सिर्फ gas का लेंगे तो 2- का बन तो आपका आजाएगा बन तो delta NG यहाँ पर है बन delta NG आपका बन है तो KP बराबर यहाँ पर delta NG बन रखेंगे तो KP बराबर नहीं होगा किसके KC के तो आपका A option आपका right answer हो जाएगा A option आपका right answer हो जाएगा official rupees hello sir hello भाई क्या आल चाले रुपेश जी क्या आल चाले बिल्कुल भाई A option आपका right answer है चलिए यह वाला कुश्चन बताएगे 4A hypothetical reaction occurs in single step specific rate constant आपको दे रखा है प्यारे बच्चों forward and backward का KF आपको पता है 2.0 into 10 की power minus का 2 और KB आपको पता है 5.0 into 10 की power 3 तो आपसे पूछा है यहाँ पर प्यारे बच्चों equilibrium constant मतलब K equilibrium आपसे पूछा है अब इस question का answer कोई भी बच्चा गलत नहीं बताएगा आपको पता है K equilibrium होता है KF upon KB दोनों का divide करो और आपका answer आजाएगा जल्दी से सारे बच्चे answer बताओ बहुत प्यारा question आपके सामने है जल्दी से सारे बच्चे answer बताओ करेक्ट answer बहुत प्यारा question है बहुत प्यारा question है जल्दी से सारे बच्चे answer बताओ भई जल्दी से सारे बच्चे answer बताओ जल्दी से सारे बच्चे answer बताओ और पीशल रुपेज़ी कौन हो भाई मैंनी समझ पारा बाई कुछ भी नहीं है दोनों का ratio लेना है kf आपका 2 into 10 की power minus का 2 है ये आपका 5 into 10 की power 3 है इसको उपर ले जाएंगे 10 की power 3 को तो प्यारे बच्चो इसको अपन लिख सकते हैं 20 into 10 की power minus का 3 जाएगा तो ये प्यारे बच्चो 10 की power minus का 4 हो जाएगा अपन मैं 5 solve करेंगे तो 4 into 10 की power minus का 4 आजाएगा जो कि आपका A option correct answer है बिल्कुल दोनों को solve करना था इतनी calculation आपको आती है ये power उपर लेकर जाएगे 10 की power minus का 3 10 की power minus का 5 हो जाएगा उपर नीचे 10 से multiply कर देंगे solve करेंगे आपन तो आपका 4 into 10 की power minus का 4 is the correct answer A option is the right answer जिन बच्चों का भी A option आया है एकदम correct answer है बिल्कुल एकदम correct answer है तो A option बिल्कुल correct answer है जिन बच्चों का भी A option आया है ठीके ना बिल्कुल correct answer है बिल्कुल बाई बिल्कुल जिन बच्चों का भी correct answer आया है the jmrj instrument keep it up guru क्या बात है भाई सब क्या बात है thank you भाई thank you धन्यवाद correct answer है बिल्कुल भाई ठीक है like करते रो भी जितने भी नए बच्चे है like करते रो चलिए आप ये वाला question का answer बताईए बहुत प्यारा question है the graph which represent all equilibrium concentration for the reaction N2O4 converted into 2NO2 then the select graph for concentration NO2 against N2O4 NO2 और N2O4 में आपको concentration का graph given है तो आपको बताना है NO2 और N2O4 में कौन सा graph आपका correct होगा ये आपको बताना है जल्दी से सारे बच्चे answer बताएंगे correct answer बताएंगे बिल्कुल भाई लगवग 4 गंटे पूरे होने वाले हैं अभी 8 गंटे और पढ़ना है आपको आप नए student हो आपकी class का स्वागत है आपका हमारी class में स्वागत है आप नए student हो तो आपका स्वागत है हमारी class में जाए श्री जी हाँ सर बूल गए हमें बिल्कुल नहीं भूले हैं बिल्कुल भी नहीं भूले हैं इस question का आप answer बताएं सारे बच्चे जल्दी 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 सारे बच्चे answer बताएंगे आई एम नीट इस्टुडेंट आनन्द जी बहुत अच्छी बात है आप नीट के इस्टुडेंट है इंपोर्टेंट क्लास है आपके लिए बिल्कुल यह क्लास आप देखना न भूलें complete chemistry आपको करवाई जा रही है complete physical inorganic और organic chemistry आपको complete कराई जा रही है सारे बच्चे correct answer बताओ जल्दी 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 सारे बच्चे correct answer बताओ बहुत प्यारा question है एकदम मासूम सा लप्पू सा question है और जिंगूर सा answer है ठीक है एकदम लप्पू सा question है एकदम जिंगूर सा answer है सारे बच्चे जल्दी जल्दी बताओ जल्दी से बताईए भई सारे बच्चे बहुत प्यारा question है जल्दी जल्दी सारे बच्चे answer बताईए पिसले वाले question का answer गलत था चेक कर लेते हैं एक बार फिर से एक बार फिर से चेक कर लेते हैं तो प्यारे बच्चों यहां पर देखो आप 5 इंटू अगर 10 से उपर नीचे multiply करेंगे तो यहां पर आपका 10 की power minus का 5 ठीक है और इधर आपका यहां पर 2 इंटू 10 की power minus का 5 अपान 5 है तो प्यारे बच्चों यहां पर उपर नीचे 10 से multiply करेंगे तो प्यारे बच्चों पर आपका हो जाएगा 20 ठीक है ना 20 हो जाएगा और उपर नीचे 10 से multiply कर दोगे आप तो 20 इंटू 10 की पावर माइनस का 5 है प्यारे बच्चों आपन में आपका 5 solve करेंगे तो इंटू 10 की पावर माइनस का 5 आएगा ठीक है ना बिल्कुल बाई बिल्कुल correct है answer ठीक है बिल्कुल आपका correct answer है उपर नीचे 10 से multiply करेंगे तो यह आपका 4 इंटू 10 की पावर माइनस का 6 आएगा ठीक है ना calculation थोड़ी सी mistake हो गई थी जो भी बोल रहा है एकदम सही बोल रहे हो आप 4 इंटू 10 की पावर माइनस का 6 आएगा क्योंकि 10 आपका उपर जाएगा तो 10 की पावर माइनस का 6 हो जाएगा और यह 4 बार आपक आएगा इस question का answer सही गल्ले ना calculation mistake हो गई थी बिल्कुल D option आपका correct answer है और इस question का आपका answer बताना है ठीक है अच्छी बात है कि काफी ऐसे बच्चे हैं जो बिल्कुल focus कर रहे हैं ना कई बार क्या होता है आपको भी पता है ठीक है ना calculation में हो जाता है problem बिल्कुल बहुत अ इस वाले का answer आपका आ रहा है क्या डी option डी option देखतो भई प्यारे बच्चों यहां पर देखो सबसे पहले आपको केसी निकला है तो आपको भी पता है प्यारे बच्चों केसी आपका हो जाएगा NO2 का होल स्क्व्यार अपोन में प्यारे बच्चों आपका N2O4 आ जाएगा तो यहां से NO2 और N2O4 में आपको relation निकालना है तो NO2 की concentration का होल स्क्व्यार केसी इन टू में आपका concentration of N2O4 तो यह relation देखो किस प्रकार का है biased спокой वराबर KX ट्राइब का relation है तो आपको parabolic graph बनेगा ब стор यहाँ पर इसका right answer हो जाएगा ठीक है ना बिल्कुल आपका यहाँ पर लप्पू सा कुश्यन था Lazar B-O害 आपका correct answer है जिन बच्चों का B option आया है, एकदम correct answer है, ये वाला question का answer बताईए, 15 moles of hydrogen and 5.2 moles of iodine are mixed, then allowed to attend equilibrium, तो प्यारे बच्चों आपको बताना है, concentration of HI is found to 10 moles, तो equilibrium constant आपको बताना है, formation of HI, H2 plus I2 converted into 2 HI, आप सभी को पता है, और आपसे बोला है, 15 moles आपके hydrogen है, और 5.2 moles आपके प्यारे बच्चों iodine है initial में, तो अगर प्यारे बच्चों ये X कम हो जाएगा, ये भी X कम हो जाएगा, तो ये प्यारे बच्चों आपका यहाँ पर 2X बनेगा, और question ने बोला है, equilibrium पर concentration of HI आपकी 10 mole है, question ने बोला है, equilibrium पर concentration आपकी HI की 10 mole है, मतलब प्यारे बच्चों 2X बराबर आपको 10 दे रखा है, तो X बराबर यहाँ से आपका 5 आजाएगा, तो equilibrium constant मतलब आपको केसी निकालना है, तो केसी आपको पता है, equilibrium constant HI की दे रखी है, 2X का whole square, क्योंकि power में आपका coefficient चला जाएगा, upon में 15 माइनस का X, और प्यारे बच्चों आपका 5.2 माइनस का X, यह आपको relation मेंने लिखना सिखा रखा है, ठीक है न, तो बिल्कुल आपका X बराबर 5 है, X की value 5 यहाँ पर put करेंगे, तो 2 इंटू 5 का whole square, upon में 50 माइनस का X कर देंगे, तो 10 और 5.2 माइनस क आया है, एकदम correct answer है, एक बार फिर से देखो, अच्छा question था, पहली बात तो यह, ठीक है न, एक बार फिर से इस question को देखो, एक बार फिर से समझाऊंगा, अच्छा question था, सारे बच्चे इदर देखो, सबसे पहले यह reaction आपको question में given है, H2 plus I2 converted into 2 HI, question ने बोला, 50 मोल hydrogen, 5.2 मोल आयोडीन, 15 मोल hydrogen, आयोडीन आपका 5.2 मोल है, यह आपका 0 हो गया, अब देखो, equivalent का मतलब क्या है, आपको मैंने पहले भी समझाया था, कि reactant आपका कम होगा, तो product का formation होगा, तो अगर reactant प्यारे बच्चों 15 है, तो माल लो यह 15 में से X गया, यह 5.2 में से X गया, अब यह X गया, यह X गया, तो 2X गया, तो कितना बनेगा, 2X बनेगा, तो यह आपका 2X बन गया, कुछ से ने बोला की equilibrium पे हैं चाहिआंए, आपके 10mol है, तो equilibrium पे 2X आया है, तो 2X 10 के बरावर है, तो X की value आगई, एक्स की value आगई, तो आपको यह final equilibrium पे 3 की value पता चल गई, औ और केसी आपको मैंने बताया कि product की concentration upon reactant की concentration तो product की concentration upon reactant की आपने क्या कर दिया? concentration को कर दिया, प्यारे बच्चों, आप solve करोगे तो आपका answer आजाएगा, ठीक है ना? बिल्कुल आपका simple question था, 5.2 moles hydrogen, 5.2 moles of nitrogen are fixed in attend equilibrium, at equilibrium, the concentration of SI found 10 moles, then equilibrium constant for the reaction is, तो बहुत प्यारा question था, अच्छा question था, आपने solve किया, आपका answer आगया होगा, ठीक है ना? बिल्कुल बहुत अच्छा question था है, यह आपने आपने एक अच्छा question था, सारे बच्चे ध्यान से सुले ना, यह आपने आपने एक अच्छा question था, तो यह last question इस chapter का धीक है न, इस chapter का यह last question है उसके बाद में अपन नया chapter start करेंगे, इस chapter का यह last question है जल्दी से सारे बच्चे बताएंगे उसके बाद में नया chapter start करेंगे, जल्दी से सारे बच्चे जल्दी से बताएंगे यह last question इस chapter का और जल्दी से बच्चे यहां पर इस chapter का last question का answer बताएंगे सारे बच्चे भई पढ़ाई पे फोकस करो यार बिल्कुल भई D option आपका राइट आंसर है क्योंकि आपको पता है डेल्टा जी नोट बराबर माइनस का आर टी एलन में केसी अब आपसे कुश्चन ने बोला है डेल्टा जी नोट अगर आपका नेगेटिव है तो यह नेगेटिव है तो आपका केसी गेटर देन क्या होना च अन्यृ आहते है इनकर्यक्ट इस्टेट्मेट आपके पूछा है यह लेस देन मन बता रहा है जो कि गलत है आपका तो डेई ऑप्सन आपका एकदम राइट अंसर है बिल्कुल भाई जिन बच्चों का भी D option आया है एकदम correct answer है आपका ठीक है ना D option आपका incorrect है क्योंकि केसी आपका greater than बन होना चाहिए था यहां less than बन बोला है तो D option आपका correct answer है D option आपका correct answer है शली है भाईश आप निया chapter start करेंगे उस से पहले एक सांधर joke आपके सामने आ गया है जोर से चली हमाः और उड़ गए आप रुक गई हमाः और गर गए आप समझ में आया है समझे में आया क्या यह लाइन जल्दी जल्दी बताओ भई नया čप्टर रेडॉक्स स्टार्ट करेंगे बहुत अच्छा चेप्टर है भई लेकिन अब आगे के छप्टर सिंपल सिंपल है क्योंकि आपको भी पता देखो कुछ chapter tough होते हैं, तो हो सकता है, थोड़ा सा problem दिया हो, लेकिन आगे के chapter आप simple आएंगे, आगे आपको कोई समस्या नहीं आएगी, यह मेरी guarantee है, आगे आपको कोई भी यहाँ पर समस्या नहीं आएगी, यह मेरी guarantee है, लेकिन सारे बच्चे पूरा motivate हो जाओ, और सारे बच्च तो पहले joke, जोर से चली हवा और उड़ गए आप, हवा चली जोर से उड़ गए आप, और रुक गई हवा और गिर गए आप, ठीक है ना, तो हवा रुकनी नहीं चाहिए वाई साफ, यह जो class चल रही है, इसकी हवा हर जगे पता लगनी चाहिए, हवा नहीं रुकनी चाहि यह बना हवा रुकते ही क्या होगा, गिर जाएंगे, विचारा यह देखियो, यह बच्चा है विचारा, हवा रुकते ही गिर गया है, धड़ा अमदने से, धड़ा अमदने से नीचे गिर गया है, और इसके चोट लग गई है, ठीक है ना, तो बिलकुल बिलकुल, बहुत प्यारी लाइन जोर से चली हवा और उड़ गए आप रुक गई हवा और गिर गए आप मज़ा आगया चाहर है ना अरे बाई साब वैसे ही मज़ा आता रहेगा बाई साब 600 का टार्गेट पूरा हो चुका है यास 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 यही मोटिवेशन चाहिए वाई साब 600 लाइक का टार्गेट पूरा हो चुका है और अब आपका टार्गेट है प्यारे बच्चों 700 नेक्स टार्गेट 700 ठीक है भई क्या आप बोलते हो मजा आ रहा है ना बिल्कुल भई 400 लाइक और फिर टार्गेट पूरा हो जाएगा ठीक है ना 400 लाइक और फिर आपका टार्गेट पूरा हो जाएगा ठीक है 400 लाइक और फिर आपका टार्गेट पूरा हो जाएगा आपको मेरा कमेंट नहीं दखता क्या बिल्कुल भई आपको मेरा कमेंट दिखता है ठीक है ना बिल्कुल आपको मेरा कमेंट नहीं दिखता क्या बिल्कुल दिखता है भई तो नया चेप्टर आपका 11th क्लास की फिजीकल केमेस्ट्री का लास्ट चेप्टर है ठीक है ना तो आप सारे बच्चे पूरा जोस एनर्जी में आ जाओ लास्ट चेप्टर फिजीगल केमेस्ट्री इलेवन्थ क्लास उसके बाद 12 की फिजीगल केमेस्ट्री खतम करके और इनौर्गनिक पर आने बाले हैं अपन ठीक है बहुत इंपोर्टेंट चेप्टर है रेडॉक्स रियक झाल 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 जाल झाल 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 और चेक करते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आया है अब करते हैं ठीक है फालतू बात कौन करते हैं फ्रीप पड़ाइप फोकस करो ठीक है ओक्सिडेसन नमबर आफ एमन प्यारे बच्चों याद रखना कभी वी किसी की ऑख्छीडेसन नमबर आप से पूछी जाए तो जैसे आपको प्यारे बच्चो MN की पूछी है, तो इसको X मान लेना है, दो पोटेशियम है, तो दो पोजिटिव आ जाएगा, एक oxygen माइनस का 200 करता है, तो 2 oxygen आपके 4 oxygen माइनस का 800 करेंगे, is equal to 0, solve करेंगे प्यारे बच्चो यहाँ पर, तो प्यारे बच्चो आपका answer आजाएगा, कितना plus का 6, X वरावर plus का 6 आजाएगा, ऐसे ही आपको पता है, यहाँ पर MN plus 2 है, SO4 minus का 2 है, ठीगे ना, तो plus का 6 and plus का 2, आपका B option आपका right answer है, जिन बच्चो का भी यहाँ पर B option आया है, एकदम correct answer है, जिन बच्चो का भी यहाँ पर B option आया है, एकदम correct answer है वाई साब, B option is the right answer, जिन बच्चो का भी B option आया है, एकदम correct answer है वाई साब, परसनल बाते कोई नहीं करेगा वाई साब, परसनल बाते कोई नहीं करेगा, ठीक है ना, इस question का answer बताओ, सारे बच्चे जल्दी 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 इस question का answer बताओ तब तक मैं भी यहाँ पर कुछ खा लेता हूं क्योंकि चार गंटे हो गए है थोड़ी थोड़ी भूक लग रही है भाई जल्दी जल्दी answer बताओ भाई जल्दी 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 जल्द माइक आप करो हैं चल इधर देखो इन दा कनवर्जन और ब्रोमीन इन ब्रो माइनस थ्री ओक्सिदेशन इस्टेट बताना है आपको पता है ब्रोमीन इस्टेंडर इस्टेट में आपका जीर हो जाएगा यहां से आप सॉल करेंगे तो एक्स माइनस का 6 इस इकल टू माइनस का बन तो एक्स बरावर प्यारे बच्चो आपका आजाएगा कितना आपका प्यारे बच्चो एक्स बरावर आपका आजाएगा फाइव तो जीरो से प्लस का फाइव आपका कर्यक्ट आंसर हो जाएगा डी ओप्शन इस दर राइट आंसर अकेले अकेले ठाहा रहे हूँ अरे बहसा बहसा नहीं है तो आपका D option आपका एक-दम राइट answer है जिन बच्छों का भी D option और ही B rap प्यारा कुछ्चन था और D option आपका correct answer है जिन बच्छों का भी D option और है एक-दम correct answer है value of n, n factor की value आपको प्यारे बच्चों, यह n है, number of electron transfer जो हो रहे हैं, ठीक है न, तो यह आपको बताना है, यहाँ पर, इस reaction में, ठीक है, जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताओ, जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताओ, जल्दी जल्दी सारे बच्चे आंसर बताओ, बहुत प्यारा कुष्चे न है, जल्दी जल्दी बताओ, सारे बच्चे, ऐसा इसा गया कि आप वे वह चलती किलास में खालो ठीक है ना तो इधर देखो प्यारे बच्चो ऐसे question को आपको कैसे करना है यहाँ पर देखो प्यारे बच्चो एक्स माइनस का आठ इजगल टू माइनस का वन एक्स बराबर आपका है प्लस का 7 यहां पर आपको पता है जितना चार्ज है उतनी oxidation नम्बर x बराबर प्लस का टू तो प्लस का 7 से प्लस का 2 में कितने का change आया 5 का कितने electron transfer होंगे 5 तो n बराबर कितने आजाएगा 5 आजाएगा जो कि आपका A option right answer है A option is the right answer जिन बच्चों का भी A option आया है एकदम correct answer है खाले आप थोड़ा सा और बच रहा है न पहले थोड़ा सा समझा देता हूँ उसके बाद खालूँगा लाइक करते रहो भई आरे बाई साब ऐसा क्या खाया सर बोई सी चेंज हो गई है आप भी आजाओ आप भी खालो आप भी आजाओ आप भी खालीजिएगा ठीक है जैसर यहाँ पर अबिलेवल नहीं है ठीक ना ने जैसर को बुला ले था ठीक है भई बिल्कुल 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 तो इधर देखो सारे बच्चे अब थोड़ा सा कॉंसेप्ट अपन समझ लेते हैं रेडॉक्स रियक्शन का ठीक है ना देखो प्यारे बच्चों यहाँ पर दो चीज अपन पढ़ेंगे एक ओक्सिडेशन एक रिडक्शन ओक्सिडेशन क्या है प्यारे बच्चों याद रखना लॉस ओफ इलेक्ट्रों ओक्सिडेशन पहली चीज यहाँ पर अपन बोल सकते हैं प्यारे बच्चों एडिशन ओफ ओक्सिजन यहाँ पर अपन बोल सकते हैं रिमूबल ओफ हाइड्रोजन या फिर प्यारे बच्चों बोल सकते हैं increase in oxidation number अगर oxidation number में increase हो रहा है तो oxidation है addition oxygen का हो रहा है तो oxygen है electron का loss हो रहा है तो oxygen है removal of hydrogen है तो oxygen है आपका बड़े है मनिश यादव जी happy birthday आपको ठीक है अगर reduction है तो प्यारे बच्चों आपका gain of electron हो जाएगा gain of electron ठीक है addition of oxygen की जगए यहाँ पर removal of oxygen removal of oxygen removal of hydrogen की जगए addition of hydrogen addition of hydrogen increase in oxidation number की जगए प्यारे बच्चों decrease in oxidation number यह प्यारे बच्चों आपका reduction है और यह आपका oxidation है ठीक है ना तो यह आपका Oxidation और Reduction का फंडा है ठीक है ना और Redox reaction क्या होती है ठीक है ना यह डिस्पले बंद हो गई I think ठीक है भई तो बिल्कुल बिल्कुल यह Oxidation यह Reduction तो प्यारे बच्चों ऐसी रियक्षन जहां पर Oxidation और Reduction दोनों होता है वह आपका क्या कहलाता है वह आपका Redox reaction कहलाता है ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल तो याद लखना Redox reaction क्या होती है जहां पर Oxidation reduction दोनों एक साथ होता है वो आपकी redox reaction होती है वो आपकी redox reaction होती है यह आप सभी बच्चों को समझ में आना चाहिए ठीके ना यह आप सभी बच्चों को समझ में आना चाहिए ठीके ना यह आप सभी बच्चों को समझ में आना चाहिए और I think सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा अब प्यारे बच्चों याद रखना जितने भी आपके यहाँ पर एलकली मेटल होते हैं एलकली मेटल जो कि आपको पता है ली ना की रब से फर्याद इनकी सबकी जो उक्सिडेशन नंबर है वो आपकी प्लस का बन होती है और जितने भी आपके प्यारे बच्चों एलकलाइन अर्थ मेटल है AEM जैसे बेटा, मांगे, कन्या, सुन्दर, बाप, राजी आप सभी को पता है ठीक है ना यह सबकी जो आपकी ऑक्सिडेशन नंबर है वो आपकी प्लस का टू होती है यह आपको याद रखना है उसके बाद में प्यारे बच्चों दो छीज होती है एक आपका होता है आक्साइड एक आपका होता है पर ओक्साइड एक होता है आपका सुपर ओक्साइड ओक्साइड जैसे आपका O- का 2 तो इसका ओक्सिडेशन नमबर माइनस का 2 हो जाएगा पर ओक्साइड जैसे आपको पता है O2 माइनस का 2 तो इसका ओक्सिडेशन नमबर बन हो जाएगा super oxide मतलब प्यारे बच्चो O2 minus का 1 तो इसका oxidation number आपका minus का 1 by 2 हो जाएगा तो याद रखना minus का 1 by 2 minus 1 और minus का 2 oxide, peroxide और super oxide की oxidation number कभी भी आपसे पूछी जाए तो आप direct बता सकते हो oxide, peroxide और super oxide की ये oxidation number होती है जो कि आप सारे बच्चों को याद रखना है कभी भी आपसे question पूछा जा सकता है तो आप अराम से बता सकते हो सारे बच्चे पढ़ाई पर focus करो कुछ बच्चे यहाँ पर ठीक है ना फालतों की बाते कर रहे हैं जो I think ठीक नहीं है आप बच्चे तो आप हो नहीं कि मैं आपको बार बार समझाओं और मैं भी बार बार समझाता हुआ अच्छा नहीं लगता ठीक है ना तो आपको भी पता है ना यार देखो मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं पढ़ा रहा हूं आपको तो फर्ज बनता है आपका देखो पढ़ने तो आप क्या फाइदा निकलेगा कुछ फाइदा निकलेगा नहीं इस पढ़ने का मन नहीं है तो चले जाओ आप भई नहीं है ना पढ़ने का किसी का भी मन तो मैं जबरदस्ति किसी को नहीं रोक रहा हूँ आप चले जाओ ठीक है ना यह आपसे कोई जवरदस्ती थोड़ी है ना हमने आपसे कोई पैसा लिया यहां पर आने का यह आपसे कोई चार्ज भी नहीं लिया ठीक है ना तो बिलकुल समझदार हो यार आपने पैरेंट्स के लिए सोचो जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन क्या होगा आप बार नहीं आएगा मैं आपको बता रहा हूं फिर रिग्रेट होगा कास अभी आपको नहीं पता जैसे जैसे एक्जाम पास में आता है तो आपको चीज बता देता हूं मैं बहुत ज्यादा सारी चीज आपके साथ होएगी फिर आपको लगेगा एक दिन और मिल जाता तो आपको पता चलेगा एक दिन की कीमत क्या होती है अभी आपको नहीं पता चल रही। तब आपको पता लगेगी ठीक है ना तो आजाओ वही सारे बच्चे जो पढ़ रहे हैं उनको तो डिस्टब नहीं करें प्यारे बच्चों फिर एक चीज आपका होता है यहाँ पर एक्क् Bq वह आपका एन फैक्टर होता है एक आपका इस्प्रोपर्फं का 3 increase कर रहा है मतलब increase कर रहा है तो oxidation हो रहा है यह 0 से आपका minus का 2 हुआ तो यह decrease कर रहा है मतलब आपका यहां पर क्या हुआ decreasement हुआ reduction हुआ तो oxidation भी एक ही element का हुआ है और reduction भी उसी element का हुआ है तो एक element का oxidation reduction दोनों होता है तो वो आपका disproportion reaction कहलाता है इस reaction में oxidation and reduction दोनों होता है वो आपकी Redox reaction क्लाती है और ये disproposent reaction का फंडा है जो सभी बच्चों को समझ में भी आ गया होगा I think ये disproposent reaction का जो फंडा है I think सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा अब चलते हैं advisory for dudon for dark आपका convert हो रहा है NS3 में और आपसे equivalent weight आपसे पूछा है किसका HNO3 का आपसे पूछा है equivalent weight आपको पता है क्या होता है molecular weight upon में N factor और N factor आपको पता है HNO3 से NS3 में अपन जा रहे हैं ठीक है न तो यहाँ पर आपको पता चल गया hydrogen का प्लस 1 प्लस X माइनस का 6 बरावर 0 तो X बरावर आपका है प्लस का 5 यहाँ पर X प्लस 3 बरावर 0 तो X बरावर है माइनस का 3 तो माइनस का 3 से 5 में कितने का change है 8 का तो 8 का change है तो N factor आपका 8 हो जाएगा तो molecular weight M है N factor आपका 8 है तो M by 8 is the correct answer D option is the right answer जिन बच्चों का D option आया है एकदम correct answer है ठीक है ना जिन बच्चों का भी D option आया है एकदम correct answer है ठीक है ना कृप्या करे के कुछ भी कोई भी बात नहीं करे बड़ावर फोकस करे वही simple question था HNO3 आपको ammonia में convert करवाना है solve गरके X की value निकाल ली 5 solve गरके X की value निकाल ली आपने minus का 3 change देखना है तो 5 से minus 3 में कितना change हुआ आठ का तो molecular weight upon n factor तो molecular weight upon n factor आपका 8 आ गया तो M by 8 is the correct answer D option is the right answer जिन बच्चों का भी D option आ रहा है एकदम correct answer है ठीक है ना अब यह last question है इस चैप्टर का ठीक है ना अब दा equivalent weight of MnSO4 is half of its molecular weight when it is converted into प्यारे बच्चों बहुत प्यारा question है equivalent weight of MnSO4 is half of its molecular weight when it converted into प्यारे बच्चों आपको बताना है कि equivalent weight of MnSO4 is half of its molecular weight when किसमें आपका यह convert होगा तब यह possible होगा मतलब molecular weight इसका जो equivalent weight है वो बोला है molecular weight का आदा मतलब M by 2 हो रहा है तो यह आपको पता यह N factor होता है मतलब N factor आपका 2 आना चाहिए N factor 2 कब आएगा जब यह MnSO4 आपको पता है इसकी plus का 2 oxidation state है तो यहां पर आपका plus का 4 आएगा तब change आपका कितने का होगा plus का 2 का जो कि यहां आ रखा है तो आप देखो इन में से plus का 4 oxidation number किसका है जिसका भी plus 4 oxidation number होगा बोई आपका answer हो जाएगा question में जेओ दिया equivalent weight mass का आदा है मतलब 2 आ रहा है मतलब N factor 2 है मतलब change 2 का आएगा plus 2 खुद है तो यहां पर plus 4 आएगा जब आपका 2 का change आपाएगा तो check कर लो यहां पर plus का 4 किसका है बोई आपका correct answer हो जाएगा तो जल्दी से सारे बच्चे correct answer बताएंगे जल्दी से सारे बच्चे correct answer बताएंगे यह class कब तक चलेगी यह class आपकी complete chemistry होने के बाद में खत्म होगी यह अभी 8 गंटे और चलेगी आठ गंटे और चलेगी भई बिल्कुल भई बी option आपका right answer है बी नहीं बी नहीं होगा बी नहीं होगा आपका answer क्योंकि x-4 बरावर 0 तो x बरावर आपका जाएगा plus 4 ठीके न बी आपका नहीं होगा ठीके न तो आपका यहाँ पर c option right answer है क्योंकि plus 2 से plus 4 change plus 2 को जबी आएगा जब यहाँ plus 4 होगा जो कि आपका c option में plus 4 हो रहा है तो c option आपका right answer है बिल्कुल भई c option एकदम correct answer है जिन बच्चों का भी c option आया है बिल्कुल correct answer है ठीक है भई c option यहाँ पर एकदम correct answer है बिल्कुल आपको यहाँ पर c option आपका एकदम correct answer आया है तो सारे बच्चे सब अपने अपने लिए ताली बजादो एक बार जोड़दार क्योंकि 11th class की physical chemistry complete हो चुकी है 11th class की physical chemistry complete हो चुकी है तो सारे बच्चे अपने लिए ताली बजादो फटा फट फटा फट ताली बजादो अपने अपने लिए 11th class की physical chemistry complete हो चुकी है स्वाहा कर दिया 11th class की chemistry का, physical chemistry समाप्त, क्या हो गया रहे, स्वाहा स्वाहा स्वाहा, chemistry हो गई है, समाप्त 11th class की physical chemistry, ठीक है भई, खुद के लिए तालीब आजाना है, बिल्कुल भई, खुद के लिए आपको तालीब आजाना है, ठीक है भई, बिल्कुल भई, बिल्कुल, ठ ठीक है बिल्गुल बिल्गुल ठीक है ना 11th class की chemistry बिल्गुल समाप्त हो चुकी है 11th class physical chemistry समाप्त आप बोलते हैं dance करी है ठीक है ना dance भी हो गया ना 11th class की physical chemistry समाप्त हो गई है है ठीक है अब चलेंगे 12th class की physical chemistry के सिर्फ तीन चेप्टर है कि सोलिशन chemical kinetics electrochemistry तीन चेप्टर चुटकियों में करेंगे समाप्त और फिर करेंगे start inorganic chemistry तैयार हो जाईए कि लिए ठीक है ना बहुत जल्द inorganic chemistry में अपन एंट्री करने वाले हैं बहुत जल्द inorganic chemistry में एंट्री करने वाले हैं तैयार हो जाईए that song क्या बात सूंनाएंगे song सुनाएंगे यहां भी होगा बहां भी होगा अब तो सारे जहां में में होगा क्या तेरा ही जल्वा तरह्धिक है तो बिलकुल स्षौंग वे शुना दिया है ना बिलकुल बिलकुल तो 11 विल्द केलास की physical chemistry समाप्त चुकी है complete physical chemistry का निचोड अपने कर दिया है ठीक है तो दो मिनिट के लिए जैसर को आपको मैं फिर से बेचता हूं ठीक है ना उसके बाद में 12th क्लास की physical chemistry समाप्त करेंगे और फिर inorganic chemistry स्टार्ट करेंगे ठीक है तो बिल्गुल बिल्कुल ऐसे ही बने रहो आप ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल कैसे हो बुदमाशो हो फूफुली सारे बढ़िया हो और शांदर तरीके से बढ़ाई चल रही है चल रही है क्या बात है बहुत बढ़िया इसी तरीके से पढ़ते रहा है हमारा टार्गेट कहां तक पहुंच गया है भई कहां तक हमने अचीव कर लिया है जल्दी से कोशन से मज़ा आ रहा है प्रैक्टिस हो रही है लग रहा है क्या हम कर सकते हैं बता दो कहां से लग रहा है लग रहा है क्या बात है बहुत बढ़िया शाबाश बहुत बढ़िया मदब अच्वियबल है चीजे अचीव की जा सकती है बहुत मज़ा आया क्या बात है यह इसकी बदावलत जैकट में बिल्ड हो रही है जैकट में खड़ी है बिटा यह आप लोगों कहीं प्यार है जल्दी से इसको 40.6 कर दो जल्दी से फटावट से कुछ चंद कतम दूर है हम जो बच्चे नए आ रहे हैं अभी जुड रहे लगातार उनसे मेरी रिक्रस्ट है कि आपको इस क्लास की पीडिय और इसके साथ-साथ मैं इंप्रटेंट आपके जो एंसी आड्लाइन्स होती है जो मार्किंग होती है क्या-क्या पॉंट्स आपको हाइलाइट पढ़ने चाहिए वह मैं सेंड करने वाला हूं बहुत जल्दी क्लियर है बहुत बढ़िया है में तो आप जरूर चाहिए कर देखिए करीब करीब साड़े ग्यारा हजार लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं कि बहुत बढ़िया बिटा खाना बनाते बनाते खाना खाते खाते यह जो एफट है ना यह एफट बहुत जरूरी है बिटा क्योंकि आपका सपना छोटा नहीं है बिटा आपका सपना छोटा नहीं है आपको अपने सपने के लिए जान लगानी पड़ेगी और मुझे पता है आप में से हर बच्चा तयार अपनी जान लगाने के लिए बहुत बढ़ी है शाबाश कुछ बायोलोजी के कोश्ण आंसर हो जाएं बताओ कुछ बायोलोजी के कोश्ण आंसर हो जाएं क्या किये जाएं कुछ बायोलोजी के कोश्ण आंसर Instagram पर follow कर दिया है thank you so much बिटा Sandeep Vishnui जी thank you कुछ बाइलोजी के कोशिन आंसर करते हैं चलो ठीक है और जो नया बच्चा है वो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूरू करें आपके एम्स इस्पेशली बिटा मैंने का लिएम्स की स्टेजी पे वीडियो बनाया है शेयर की आप लोगे साथ में आपने नहीं देखा है जा आप अब कर सकते हैं कैसे फीज़ुका मूव कर रहा है यह सारी चीजे हमको पता हैं और हम बहुत आसानी से कर सकते हैं बिल्कुल महा मैनातन के देखें किछटी बना कर खाते हैं क्या बात है शाबाज कोई दिक्कत नहीं नर्सिंग गर्ल कोई दिक्कत नहीं है कोई इशू निये, कॉलेज में जाकर इंस्टाग्राम भी बनाएंगे, चलो, अब मैं आपको कुछ बाते बताने जा रहा हूं, वो मुझे आप बताईएगा, questions मैं आपके पूछ रहा हूं, first question आपके साथ में क्या है, पहला question जो मैं आपके पूछने जा रहा हूं, वो मुझ जल्दी से, CID पांडे जी, आप AIMS का उमीद बैच जॉइन कर सकते हैं, जो बच्चा तैयारी करना चाहता है, AIMS की इन 60 दिनों के अंदर आपका crash course, आपकी test series, आपकी DPP, सब कुछ आपको आपके बैच में मिल रहा है, उमीद बैच में, आप उसे जॉइन कर सकते हैं, अब मेरे को जल्दी से आंसर करें, स्पाइरो गायरा के अंदर कितने परसंट प्रोटीन होता है, जल्दी से, हाँ, जल्दी से फटा फट से, लगातार speed up आंसर आते रहने चीए, कितने परसंट प्रोटीन होता है, अनपूर्णा मौर्या, सिर्फ सांस से चलते रहने से जिन्दगी नहीं कहते, आँखों में कुछ, ख्वाईशी और दिल में उमीदे भी होना बहुत जरूरी है, 70%, 71% होता है वैसे exactly, 71%, 71% exactly होता है, 71% exactly, मनीश यादव जी, मदावी, साधिना क्या वाद है, बहुत बढ़िया question, next question आपके screen पे तो नहीं है, मैं बता देता हूँ, हमारा ozone hole हमारी earth के कौन से हिस्से पे दिखाई देता है, जल्दी से, देखो अगर हमारे पास मौका मिला है ना, तो हम verbally, सर के rest करने तक हम आराम से 25 कोशन कर सकते हैं, इतना मुझे पता है, 25 कोशन, बस answer लगातर करो, मैं 25 कोशन करा दूँगा, अभी just, बताओ, हमारे पास में हमारी earth पे ozone का जो hole है, वो कहां दिखाई देता है, जल्दी से, पहला answer आते ही, मैं कोशन चेंज कर दूँगा, पहला answer कौन कर रहा है, सबसे पहले, जल्दी answer बड़ा बड़ से, option नहीं आएगा, किस हिस्ते पर दिखाई देता है, earth के किस हिस्ते पर दिखाई देता है, नौर्थ पोल, नौर्थ पोल ठीक है, नौर्थ पोल, मैंटल नहीं बड़ा, मैंटल तो हमारे earth के अंदर होती है, नौर्स साइट पे जगे है, जगे है, कौन सी जगे है, अंटाक्टिका, कौन सी जगे है, अंटाक्टिका, नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् और साइट अब मुझे बताओ जैब संदित्ति या बायो लुमिनिसेंस किसका फीचर है फटा फट से दो कोशन हो चुके हैं हमारे पास कि टीनों फोरा बहुत बढ़िया तीन कोशनों के चौता कोशन आपके सामने है कि मैं बोलने जा रहा हूं क्या बात है ओपर कुलम का नाम सबने सुना है ओपर कुलम किस टाइप की फिशिस में देखने को मिलता है जल्दी से ओपर कुलम ओपर कुलम किस टाइप की फिशिस में देखने को मिलता है जल्दी से ओपर कुलम हिंदी में भी ओपर कुलम ही कहते हैं पड़ा फट से नंबर फोर चार हो चुके हमारे पास आपर क्यूलम जल्दी से जल्दी से दोस्तों में मश्रूर हुए तो इसमें क्या मजा तो है मजा तो तब है जब चर्चा मेरे दुश्मनों की महाफिल में हो क्या बात है सैन साब आंसर आंसर जल्दी से फटा फट से कोशन क्या था मेरा कि ऑपर क्यूलम कहा होता है ऑपर क्यूलम किसी को पता है ऑपर क्यूलम ऑपर क्यूलम कहा मिलता है भाई ऑपर क्यूलम ऑपर क्यूलम आंसर नहीं आ रहा है ऑपर क्यूलम का अभी तक आपर किलम बीटा औस्ठोक थीज में होता है किसमें होता है औस्ठोक थीज में औस्ठोक थीज में नमबर फाइफ कोशन आपकी स्क्रीन पर मैं बोलने जा रहा हूं जल्दी आंसर फटा फट से आपर किलम औस्ठोक थीज में होता है ठीक है next question है आपके लिए bladder urinary bladder के अंदर जो आपकी epithelium होती है, वो किस टाइब की epithelium होती है bladder के अंदर osteogr сказалám क्या बात है बहुत बढ़िया bladder के अंदर नया बच्चा वीडियो को लाइक ज़रूर करें बई ओके, कोई दिकत ने मैंग जी खाना खा सकते हैं आप जल्दी से आंसर करो मेरा कोश्चन क्या था जल्दी जल्दी आंसर करिए फटा-फट के हमारा जो यूनिरी ब्लैडर है यानि मुत्राश है उसमें किस प्रकार की उपकलाप आई जाती है कि टायप आपफ एपिदिलियम प्रेजंट इट यूनिरी ब्लैडर कोश्चन मार्क जल्दी से आंसर फटा-फट अंसर करिए वहीं सब्सक्राइब होती जहां से ट्रांसपोर्टेशन करना होता है ट्रांसपोर्टेशन करना होता है जल्दी से है कि ट्रांजीशन एपीधिल्यम कैसी होती है ट्रांजीशन एपीधिलिंग कोश्वन नमौ सेख सब्सक्रीन पर हमारा बलड किस टाइब का टीशू है हमा स्टैइब का टीशू है जल्दी यहह पहला है आंसर करता है मैं कोशेंच सब्सक्राइब कर दूंगा सब्सक्राइब करने होती जहां पर हमको चीजों को ट्रांसपोर्टिशन में हेल्प करनी होती है कि बहुत पतली होती है यह हुगरे साथ बहुत पीशे चल रहे आ गया यह जल्दी सी नए बच्छे लगातर आंसर करते रहो भई फटा फट क्या बात है बहुत बढ़िया आंसर की स्पीड स्लो है यार मजा नहीं आ रहा है कि ट्रांजिशन एपिधिलियम स्विवराज साब बिल्कुल सही का आपने यूरोथीलियम भी कहते है उसको बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं बच्छोब ध्यान रखना ब्लड इस सब्सक्राइब के अंदर बताओ जल्दी से सी ओटू का पार्शल प्रेशर में कितना होता है जल्दी आंसर फटा फट से 183 कमेंट्स होने चाहिए मेरको चाहिए क्या 183 बच्चे ही सेलेक्ट होना चाहते हैं जल्दी से बताओ फटा फट आंसर आने चाहिए लगातार बहुत बढ़िया क्या बात है 700 लाइक या 700 नियाज टागेट 1000 लाइक का है जल्दी से बताओ फटा फट से के हमारे पास में जो कोशन मैंने पूचा CO2 का अमांट या क्या होता है अट्मॉस्फियर में 159 45 आंसर आ रहे हैं जल्दी जल्दी आंसर फिर 45 mmHg अट्मॉस्फियर में अट्मॉस्फियर में कि सबसे सबसे पुछूंगा 160 mmHg बहुत ज्यादा प्रेशन नहीं बता रहे हो आप कि सियोटू का पास्टर प्रेशन कुछ ऐसा नहीं होता कि बहुत कम होता है बिटा हमारे टीशू में बहुत ज्यादा होता है तब वह हाई प्रेशन से लो प्रेशन की तरफ क्या होती है फ्लो होती है बाहर जाती है सियोटू तो बाहर प्रेशन सबसे कम होगा ना में नहीं पूछा सरो चौरसिया वेलकम बैक कि बहुत बढ़िया कि नैक्ष कोश्चन कि नैक्ष कोश्चन आपके पास में जल्दी से में को आंसर करो आपके ECG एलेक्ट्रो कार्डियो ग्राम के अंदर जो नोड होते हैं वो किस मैटल के बने होते हैं बताओ जल्दी से आप देखते हो एंगल पर लगाते हैं वो किस मैटल के बने होते हैं जल्दी से name of the metal जल्दी पताओ जल्दी उस मैटल का नाम क्या है क्या भात है फटा फट से आंसर आते रहने चीन unirko kya आते रहने चीन आंसर जल्दी से फटावफट वो मरकरी आंसर नहीं है जिंक है क्या है जिंक है नेक्स्ट कोशन आपके लिए फटावट से हमारी बॉडी के अंदर जो नर्व कंडक्शन होता है वो किस टाइब का नर्व कंडक्शन होता है हमारी बॉड़ी में किस टाइब का नर्व कंड़क्शन पाया जाता है जल्दी बताओ रिवादी साथे बिटा फोकस करिए मैं क्या बोला है नाइक्रोम नहीं बिटा जिंक होते है कंड़क्टिविटी अच्छी होती है जिंक नाइक्स कोशन मैंने पूछ लिया है आपसे क्या है कोशन हमारा कि नर्व कंड़क्शन के लिए हमारे पास में किस टाइब का मैथड होता है जल्दी से नर्व कंड़क्शन का मैथड क्या होता है हमारे अंदर पहला बच्चा आंस अगरते नियूरो ट्रांसमेटर ऐसेटाइल कोलीन नहीं मैंने मैथड़ पूछा बेटा मैथड़ कौन सा है मनीशा शर्मा होने चाहिए बेटा इंपॉर्टन्ट टर्मस है ये सारी जल्दी बताओ फटाओ फट से कनेक्टिव निरो ट्रांस्पिटर नहीं बीटा सॉल्टेटरी बोलते हैं जो आप बोलने कोशिश कर रहे हो वो तो कैमिकल है बीटा तो हमारे पास जो कुछ बच्चे बोलेंगे सर्फ एलेक्ट्रिक और कैमिकल वो स्टैनेप्सिस है वो निवरॉन है मैंने पूछा मोड ट्रांस्पोर्टेशन वो जंप करता है देखो नॉन मानेज़ेटरी इर्यास पेन याद आ रहा है उसे बोलते हैं सॉल्टेटरी मोशन सॉल्टेटरी मोशन बूशन है इंग्ग्ष कोशन next question मैं पूछ रहा हूँ आपसे में को जल्दी से बताओ हमारे पास में ऐसे कितने दात हैं टीथ है जो monodented है monodented teeth कितने हमारे पास में number of teeth is monodented origin बताओ जल्दी से monodented teeth कितने हैं जल्दी आंसर फटाफट से 176 बच्चे लाए वो जल्दी आंसर करो फटाफट जल्दी जल्दी फटाफट से आंसर करो एक कुछ बच्चे काफी पीए चले आरुशी बेटा आप रीफ्रेश करिए फटाफट से 147 लाइक हो चुके 160 जल्दी टागेट 160 जल्दी जल्दी 148 आप जैसे से कोश्चन लाइक बढ़ाते हो कि मैं number of questions बोलता जाओंगा जल्दी जल्दी कोश्चन क्या था हमारा को कुश्चन क्या था कोश्चन क्या था भई मैं तो खुद ही बूल गया कोई कोश्चन बताएगा मेरे को कोश्चन क्या था I think मैंने पूछा था आपसे 20 इसका आंसर है 20 पिटा mono rented यानि एक ही बार आते हैं भाई साब 20 is the correct answer पिटा क्लियर नैक्ट कोश्चन आपके पास स्क्रीन पे जल्दी से आंसर करो फटाफट से के हमारी बोन सबसे छोटी बोन कौन सी है हमारी बॉडी की सबसे छोटी बोन उसका नाम क्या है लाइक जितने लाइक उतने कोश्चन पटाफट से 148 है 148 होते कोश्चन जेंज कर दूंगा मैं सबसे स्मॉलेस्ट बॉन ओफर बॉडी नया बच्चा वीडियो को लाइक जरू करें चैनल को सब्सक्राइब जरू करें बिटा स्टेपीज ओके नैस्ट कोश्चन आपके सामने है हमारे इयर का मेन फंक्शन क्या है और वो कौन परफॉर्म करता है हमारे इयर का मेन फंक्शन क्या है और वो कौन परफॉर्म करता है क्या बात है 50 हो गया एक कुश्चन और डाल देता हूं मैं हमारे पास facial bone कितनी है छildy से फटास्पट से answer कर जल्दी से के बाद में जल्दी से हमारे का main function कौन है कौन perform करता है और सेकंड हमारे पास number of facial bone present in our body कि में फेशिल जल्दी से आंसरह फटाफ़र्ट कि ऐरिंग का नहीं बाड़ी के बैलेंसिंग काम होता है हमारे कानों का ध्यान रखना हमारी बाड़ी के कामों का मिन क्या है बॉडी को बैलेंस करना और वो कौन करता है वो करता है हमारे पास यूट्रिकल्स लिए जो एमपुला होते हैं यह फॉलते हैं उनको वह अपना में काम करते हैं नेक्श कोशन फटावड से मैंने पूछा था आपसे फेश्यल बोन कितनी होती है 14 होती है शबाश ऐसी बोन का नाम बता दो जो किसी अधर बोन से नहीं जुड़ती जल्दी फटावड से आंसर 153 हो गए एक कोशन और पूछ लेता हूं मैं एक कोशन और पूछ लेता हूं बताओ हमारे पास में कितने पेर ऑफ सलाइवरी ग्लैंड होती है नमर अफ पेर ऑफ सलाइवरी ग्लैंड प्रजेंट इन आर माउथ जल्दी से मैंने यहां पर आपसे तीन कोशन पूछ टाले हैं जल्दी कि नहीं बेटा, फटा फट से आंसा करो जल्दी कि पूटीन होगया थायरॉइट नहीं बिटा थायरॉइट इस ग्लैंड बिटा हायोडाइीट हायोडाइड पोण होती है हायोडाइड बोडाइड का ओं से भ, व, बल्किल नमि Canvas बदीया है बहुत बढ़िया शाबाश नाक्ट कोशन एक बार फटा फट्ट और बदा दो मेरे को कि हमारी बॉड़ी में कितने टाइप के पोर्टल सिस्टम पाए जाते हैं तो नमबर फोर्टल सिस्टम प्रेजेंट इन आर बॉड़ी जल्दी से आंस अगरो फटा फट 190 बच्चे 154 जल्दी जितने लाइक उतने कोश्चन नमबर फोर्टल सिस्टम प्रेजेंट इन आर बॉड़ी हाओ डाइट बोन फ्लॉटिंग रिप्स नहीं बिटा जल्दी से 154 155 हो गए चलो एक कोश्चन और पूश्चन और पूश्चन है हमारे पास में गोरिला रिप्स गोरिला रिप्स जो है वो किस टाइब का और गन है गोरिला रिप्स किस टाइब का और गन है जल्दी से ये एम्स में आ रखा कोश्चन है बहुत बढ़िया तीन आंसर क्या बात है शबाश गोरिला रिप्स का आंसर करो जल्दी से गोरिला रिप्स किस टाइब का और गन है आप जल्दी जल्दी 55 हो गए है 56 होते ही एक कोश्चन और दे दूगा मैं 57 हो गए दो दिने पड़ेंगे अब तो गजब मुझे जल्दी से एक बात बताओ anti-stress hormone in a plant कौन सा है किसे जाना जाता है antistress hormone जल्दी से antistress hormone का नाम लिख दो फेश बूण बढ़ जाता है किस में बढ़ जाता मड़ आहल के सब्सक्राइब करवाएं फाइल के सर भी अंसर कर सकते हैं ध्यान रखना एलके सर का बाइलोजी भी अच्छा गासा है हाँ क्लियार है बिल्कुल बजमाशों एलके सर को कम समझ रहे हो गया जल्दी आंसर करो फटाफर से 157 आंसर है 157 बच्चों के करेक्ट आंसर है क्या बात है बहुत बढ़िया शाबाश 198 मेरे को आंसर करेो जल्दी से औक्जिन नहीं पेटा एंट्रिस्टिस होर्मोन हम एपसिसी कह सिटको बोलते हैं किसको बोलते हैं एपसिसीक एसिड को एपसिसिक एसिड को बोलते हैं नेक्स्ट कोश्चन पूछू मैं आपसे लाइसोजाइम में कितने टाइब के हाइड्रोलेटिक एंजाइम होते हैं यह कोश्चन पूछ लें क्या पूछ लें दो लोके निसेर आंसर कर दीजे लाइसोजाइम में कितने टाइब के हाइड्रोलेटिक एंजाइम्स करेंगे लाइसोजाइम में कितने टाइप के अजाइम होते हैं जल्दी से आंसर करिए पहले बच्चे को देंगे चार एपसिजिक एसीड क्या बात है घजव अनएक्सपेक्टेड हो गया वाई साथ पचास तो आप कर रहे हो 40 प्लस होते हैं 40 प्लस हैं हाई को कि ट्राइड में लृष इत्क है आंजरती है हमारी बड़ी में नंबर आफ मसल्स कितनी होती है जाल्दी से आंसर करिए three वट्टा फट्सी वाट 5659 नमबर अफ मसल्स कितनी प्रेजंट होती है 639 अरे बच्चों को देने तो शर आंसर 639 क्या बात है 649 शांदार मज़ा आगया मतलब है क्या बात है बच्चों से पहले चलि मैं आप एक काम किजिए बच्चे आंसर करेंगे फिर आप देलिए एक कभी इंप्राइजाता 640 क्या बात है क्रिष्णा क्या बात है बहुत बढ़िया शाबश निशायादाव मनिष्टा मेरे को लगता है सर को 256 मेरे को लगता है लोकने शर को भी एक्जाम दिलाना पड़ेगा करना पूंत हुचल यहांby अगर कौकोραॉल दिया जाये तो कितने दिन तक जिंदार रह सकता अगर उसके सिर्फ को कार φंव passage तो एक कौक्रेज के सरear को कार दिया जाये तो कितने दिन तक जिंदार रह सकता है जल्दी से काप्रेज के सिरulator पर देखू बच्चों कौन देता है जल्दी से पहले एक आंसर देता है बच्चा फिर सर से पूछेंगे सब्सक्राइब को सुनी लिया है फटावट से 213 बच्चे लाई वो क्या बात है बहुत बढ़िया है 660 कौक्रोच के सिर को काड दिया जाए अब आपको रीजन पता है कि क्याएं ने क्लास करा देगा है जैसर और बाइलो पूछ लेते के मिलर चल्रिमिंट है जो किया उन्हों ने उसमें उन्होंने वूजुज किया था आपका अमोनिया और मिधियन गश और वाटर चीक है तो अगर मैं पुछा हूं कि वाटर अमोनिया और मिधियन द्यान चुनना है मैं जो कूछए नहीं चाह रहा हूं उसके बारे में थे के गौए से ध्यान से रहना पिटा पूचा यह मिलर का एक्सपरिमेंट है हमारा उसके अंदर जो आपसे कुश्चन है वह मैं रेशियो पूछ रहा हूं कि अमोनिया मिथेन और वाटर इनका रेशियो क्या था यानि अचा ये भी आज़ आज़े आपको तू रेशियो बन रेशियो तू जाओ मैंनी पढ़ागा मैं पढ़ाएगा गलत बात है इस अच्छे अच्ली कर्एभ शर्ट हो एक पुछते हैं अच्छे का झाय ये आप अच्छेट अच्छी अच्छा अच्छा फ फटा इस चांचा एब ये ये रोलीक शया आज़ शक्रक्रा से पाणनी के अलगा टू ओ जो हानीकारत है वो सबसे कम होती है अमोनिया सबसे कम होती है चारे वेड़ों विस्ट सरोगें सर्फ पास हो गहें तू बंटू हाँ इसके जार रखना अमोनिया टॉक्सिक है इसको कम कर दो बागी साथ होते हैं तो मेखिन और वाटर वाइपर यानि जल्वाष्प वो दो है आपके सामने घड़ा हो गजब मैं नहीं पढ़ाएगा हम नहीं जा रहा है अगर इस सवाल पर आएग हो गए तो मैं पात सवाल और पूछूँगा इस सवाल के आंसर देने तक और आप आंसर नहीं देंगे पहले बच्चे देंगे शिटिंग हो जा रही है तो को अच्छा सब्सक्राइब मुश्किल सा बनाकर अगर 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 नहीं दे सकते हैं हां याद आगया है यूमन रेस के अनर्ट मैक्सिमम क्रेनियल के पासिटी है वह आई थी यूमन रेस के अनर्ट में हमारे पास में क्रोम अगनन है क्रोम अगनन के अंदर क्रेनियल के पासिटी कितनी थी देखतेंए पहला कोंसर चांस करता है और यह आता है यह आता है यह अधा 1650 अम नीज जा रहे हैं ऑई बाई, टेक चैब हेलो अजो साथरो हैं हेलो साथरो है अलीक बट्या आन्सर बेखी के सोलाह सो रहे हैं सोलाह रहे हैं क्या बास है 1650 दा करेक्ट सही है अम बाई जा रहे हैं जाज जावड़ से 1 जालार पुझे क्या पुदा से डिलत करेस सर एक जावाल आफ़ पूसते देट प्रा ओम कलकता यादे तो कुछ आपुछा आफ क्या आति ओ ज ऑन क्या पुछा ए प्राफ objet Ш great जल जली बताओ फटावडससे, खोई ऐसा सवाल, जो सर को ना है, मेरे तो सारे सवालों के जवाब देरे हैं, सारी क्लासे करते है मेरे, विजज सर होते तो भी, सब कुछ हाँ, विजज सर बताते हैं, उनना तो सब्जेक्ट पे बाय लोजी, जैसानल है, इनका भी बाय लोज सब्सक्राइब करने लग गए अब बहुत मजा रहा है 77 हो गए यार चलो मैं ही कोशन पूचता हूं कोशन है कि अरी यारी कुशन दिभाग मागा बढ़िया सा इस्ट जो है वह मैक्सिमम अल्कोहॉल कितना प्रड्यूस कर सकता है है नाच्रल मैठोड से कितने पर्सेंट प्रड्यूस कर सकता है जैसे वाइस नहीं तो है क्लियर है बिटाओ कि बताओ जल्दी से कि सरी आता है कि 25 है यस मजा आ गया इस बार अपुन सही है अब आपुनीच बढ़ाएगा लेडी फिंगर का सैंटिफिक नेम पूछ लो हाँ यह एकदम सही कहा पहले वैसे लेडी फिंगर नहीं होता बेटा लेडी फिंगर होता है खुब सारी प्रीडिया होती तो इसमें तो लेडीज बोल दोगे आप है थर्टीन परसंट यह मैं और मेरे बच्चे सही है लोके नहीं सर गलत हो गई यहां पर ट्वेंटिवाइव पसंट ने मैक्सिम अल्कॉल नैच्रल मैथर से थर्टीन परसंट ही हो सकता है विकॉज उसके बाद में इस्ट के लिए वो टॉक्सिक हो जाता है चलो बहुत बढ़िया हम पहुंच चुके हैं 678 पर यह दुबारा करेंगे मज़ा आ रहा इसमें मैंने लमसम लमसम जैसे आपको बोला था करीब करीब 25 को पूछ लिए होंगे मैंने यार एक और पूछ लेता हूं चलो एक और कुशन लास्ट ऐसा कुशन जो केमस्टी में और बायोजी में भी हो को इस देट ओट एक अटिक अगलेटिंग एजेंट हमारी बॉड़ी में कौन है यह आप केमस्टी एविडेंग लाइफ में भी पढ़ते हो बिटा एंटिक ब्लड कोगलेटिंग एजेंट कौन सा है हां तो 13 परसेंट ही प्रडूस कर सकता है ड्रोसोफिला अबेलो मॉस्कस एसकुलेंटम यह होता है आकरति सिंग्ग चेक करता हूं नहीं बिटा आवाज में इशू नहीं है जल्दी से फटा फट से हेपारिन वाइटामिन के इस अल्सो करेक्ट आंसर बिटा अल्सो करेक्ट आंसर मैंने कल की क्लास से पढ़ाया है स्वानी सिंग्ग बिटा इवलुशन का जो आपका क्रैश कोर्स हुआ है उसमने डीटेल देस बाते बताई है आप जाके चेक करिए बहुत बढ़िया शाबाश कि 684 690 कर लें जो भी नया बच्चा आ रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब जुरू करें बहुत इंट्रेसिन क्लास लिए आता रहता हूं आप सोचो अभी हमने विदिन अटेन मिनेट में 25 कोशन कर डाले कितने 25 कोशन कर डाले 20 कोशन और पूछ प्रोटीन की सबसे फंक्शनल स्टेज कौं सी होती है है यह सबसे सवाल पूछ लेटे हैं यह सबसे हैं प्राइमरी होता होता है या कोन सा हीमोगलोबीन चैण सही आंसर है मैं चैणी है की हमोगलोबीन के अंदर कौन सा इस्टक्चर जो है वो फॉंक्चनल होता है ने टिका है प्राइम्री्ज सेकंडरी टैर्सरी या क्वादर नरी ठीक है मैं जा रहा है अब तो मैं पक्का जा रहा है अब सर आप याजो और कटी है हम आप बायोजी मैं नहीं बढ़ाएगा कि टीन सो होने तक बायोबाज में केमेस्ट्री 300 हो जाएंगे 600 हो जाएंगे बससे 700 सौरी 84 तो हो गए हमारे पास है है को टनरी बिट्या है चले आगे चालिए अब सर संबालेंगे कमान हम चलते हैं अब बाई ठीक है फिर मिलता हुड़ी ब्रेक के बाद Kingenez ए हुडू टो एक फिर से करेंगे सेशन को स्टार्ट तो आप देख सकते हैं जैसर ने मेरा कोई बढनि ब्रेक कु निएं तो मुझे बाईव सिखा दिया है आप समझ सकते हैं कि आपकी बाईव कितनी स्ट्रोंग हो सकती है अगर आप complete classes नेंगे तो समझ रहे हो ना मेरा mathematics background है बायो से मेरा कोई लेना देना नहीं है उसके बाद में भी में को बायो सिखा दिया वाई साब तो आप समझ सकते हैं आपकी बायो कितनी ज्यादा strong हो सकती है ठीक है ना बिल्कुल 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 क्या बात है वाई साब गुडर्ड़ कंप टेन नों गडर्डर्ड यहां पर रूकेंगे नहीं 12th class की physical chemistry का समापन करेंगे क्या बाद है वाई साब क्या बात है कैसे हैं आप एक दम बढ़िया हैंआं भाई साब ठीक है हैना तो बल्कुल है बल्कुल बल्क्व बल को我說 सर chemistry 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 biology आती है क्या बात है CTSIR नहीं भाही आपके सामने खड़ाता है क्या teaching करूं है नहीं नहीं तिक है कि ऐसे बाइच सामों को कै ओकर से आर। चलेंगे करेंगे स्टार्ट नया chapter solution और आप भाई साब मायोरी जी मैं सिर्फ biology के लिए तारिफ कर रहा हूँ chemistry के लिए कभी तारिफ नहीं करता क्योंकि chemistry मेरा प्यार है chemistry क्या है मेरा प्यार है उस subject में को बहुत ज़्यादा प्यार है मैं पढ़ाता हूँ इसी वज़े से ठेके ना चलिए भाई साब चलिए भाई साब चलिए करेंगे नया chapter start उससे पहले आपकी लिये एक सांदर जो खुष रहा करो उनके लिए जो तुम्हें खुषी नहीं देखना चाथे किसके लिए आपको खुष रहना है जो आपको खुष नहीं देखना चाते याद रखना सारे बच्चे बहुत प्यारी लाइन है कुछ रहा करो उनके लिए जो तुम्हें खुछ नहीं देखना चाते smile, smile, smile काफी लोग है जो आपके यहाँ पर relation में होंगे x, y, z हर family member में होते हैं जो चाते हैं कि आपका selection नहीं हो आपके रिष्टेदार भी होंगे काफी सारे आपका चाते हैं कि वो selection नहीं हो वो चाते हैं आपको अच्छा medical college नहीं मिले वो चाते हैं कि आप खुछ नहीं रहें तो आपको खुछ रहना है आपको खुछ रहना है किन के लिए जो चाते हैं कि आप खुष नहीं रहे तो लाइन बहुत प्यारी लाइन है ये ठीक है ना क्या बात है chemistry मेरा अच्छी हो गया sir thank you भई thank you आप मेरा प्यार हो sir क्या बात है मनीश यादव जी thank you भई thank you ठीक है ना उनके लिए खुष रहना है जो चाते हैं कि आप खुष नहीं रहे ठीक है बिलकुल बिलकुल सुहानी जी बहुत लाग चाते हैं कि आप खुष नहीं रहे उनके लिए आपको खुष रहना है ठीक है बिलकुल बिलकुल तो आज से सारे बच्चे खुष रहेंगे उनके लिए जो चाहते हैं कि आप से कि आप कुछ नहीं रहो ठीक है बिलकुल बिलकुल थोड़ी थंड लगने लग गई है इसी बंद किया जाए बिलकुल तो चलिए भाई साब आप करते हैं continue आपका नया चैप्टर आपका प्यारा चैप्टर आपका फेवरीट चैप्टर आपका प्यार सॉलिशन के ट्वेट लास का चैप्टर है अच्छा चैप्टर है बहुत ही और करेंगे इसके कॉंसेट को सीखेंगे कुश्चन सीखेंगे ठीक है चलिए चेक करते हैं कितने बच्चे लाइव है क्योंकि मुझे तो यह पता भी नहीं अब ठीक है न एक बार चेक कर लेते हैं फिर अपने स्टार्ट करेंगे चैप्टर को तो यह केमेश्टी की ग्लास कि 219 बच्चे लाइव है और 6 Bei 6 like हो चुक थे यह भाई तो लाइक का सतक तो यह लग चुका है शेवन अंडर्म लाइक ज़ल्दी से से कम्पलिट करो ठीक है न तो देखो सॉलीसन द क्या है। सॉलीषं , आप सब ने घर पर चाय तो बनाई ही होगी तो ये प्यारे बच्को यहां पर शॉल्वेंट जो अपन यहां पर यूज करेंगे के बोटर इस सोव careless करेंगे आपके सब के प्यारे physics के चीचर आप सभी को पता है रोकि भाई नम लेने की जरुत है नहीं समझ में आ गये होगा ठीक्क है तो यहाँ पर रोकी सर आ के आ चुड़े हैं ठीक है ना रोकी सर आपके आ चुड़े हैं कोई के लाश नहीं से डिमांड भी कर रहे थे कि बिजे सर को भी बुलाना तो विल्गल बिजे सर आ चुके हैं भाई साब तो समझ रहे हो ना आपका सपोर्ट तो अब तो भाई साब जो मेरा टार्गेट वो बढ़ चुका है आपको बताऊं पहले 1000 लाइक का टार्गेट था लेकिन अब आ गए बिजे सर तो इतना तो बनता है आप 1.5 के यह तो अब चाहिए चाहिए यह मेरे लिए नहीं 05 एक्स्ट्रा बिजे सर की वज़े से हुए है क्योंकि बिजे सर आए हैं तो आप लाइक का टार्गेट टेकनिकल टीम भी आप चेंज कर देगी 1.5 के आप टार्गेट हो चुक बिल्कुल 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 तो बिल्कुल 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 चल रहा था ठीक है ना बिल्कुल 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 तो टार्गेट बढ़ गया है और आप कंप्लीट भी करोगे मुझे आप पर पूरा वरोसा है ठीक है ना प्यारे बच्चो तो यह आ जिकंजी बोल सकते हैं तो आप क्या करेंगे लेमन लेंगे ठीक है ना सूगर लेंगे सबको mix करेंगे तो जो पाल्टिकल इसमें mix कर रहे हैं वो आपका क्या है solute और solute किसमें मिला रहे हैं अपन solute and solvent solute और solvent का एक homogeneous mixture है जो आपका क्या कहलाता है जो आपका प्यारे बच्छो solution कहलाता है solute क्या है जिसकी amount आपको कम होए जिसको अपन मिलाते हैं ठीक है ना वो आपका क्या होता है प्यारे बच्छो वो आपका होता है solute और solvent क्या है जिसमें मिलाते हैं, जिसकी amount ज्यादा होती है, वो आपका क्या होता है, वो आपका solvent होता है, तो ये आपका simple सा एक line में मैंने आपको प्यारे बच्चो समझा दिया है, solute क्या है, solvent क्या है, solution क्या है, सब कुछ मैंने आपको एक बार में समझा दिया है, अब अपन आगे important जो टर्म है जो आपका आता है बो आता है concentration term तो काफी सारी concentration term है जिनको अपन यहां पर देखेंगे ठीक है ना क्या-क्या concentration term है सर बताओ जरा हमें भी पहले अपन देखेंगे यहां पर percentage bet upon volume के बारे में फिर अपन देखेंगे percentage bet upon बेट के बारे में फिर अपन देखेंगे यहां पर percentage volume upon volume के बारे में ठीके ना percentage volume upon volume के बारे में देखेंगे ठीके तो यह third number का है उसके बाद मैं अपन molarty देखेंगे उसके बाद मैं अपन molarty देखेंगे और फिर अपन देखेंगे अपन आपका सबका favorite moderate mole fraction तो ये सारे Terms के बारे में आपन यहाँ पर एकिक करके सब कुछ समझेंगे किस तरीके से आपको approach करना है, क्या आप से पूछा जायेगा और किस तरीके सी आपको करना है सब कुछ यहाँ पर बिल्कूल ये देखेंगे मिलने से पहले एक दो चेप्टर निप्टा लिया जाए ठीक है ना ताकि ट्वेल्थ क्लास की पूरी फिजिकल केमिस्टी होने के बाद में इन औरगेनी केमिस्टी स्टार्ट करेंगे उससे पहले बिजे सर से मिला दूँगा तो बिल्कुल प्यारे बच्चों अगर मों कुश्चन में बोला है कि McMahon है ऍसका मतलब सा है पहली बात तो % से मिल्टिप्लाइ करेंगे तो यह होता है आपका % बेट अपट पॉल्यूम अगर आगया percentage बेट अपोन बेट तो याद रखना उपर आ जाएगा solute का बेट नीचे भी बेट है तो नीचे आ जाएगा bet of solution और into कर देंगे प्यारे बच्चों 100 यह आपका percentage बेट अपोन बेट हो जाएगा एक होता है percentage volume अपोन बोलियूम तो उपर आ जाएगा पर आखना अगर उपर डबलु है मतल्व बेट आएगा नीचे भी है उपर बेट नीचे भी बेट उपर वाल्यूम तो उपर वी उपर हमिजा solute आता है नीचे हमिजा solution आता है into कर देंगे 100 से तो आपके सारे formula तैयार हो जाएँके सारे formula तैयार हो आएंगे ठीके ना आपको नींद आ रही है तो आप नींद को बोलो कि ओए नींद अगर तु मेरे से प्यार करती है तो तु यहां से भाग जा सीधा नींद को बोलो और मुझे पूरा विश्वास है कि नींद आपसे प्यार नहीं करती आप नींद से प्यार करते हो ठीके ना क्योंकि वो आपसे प्यार नहीं करती आप उससे प्यार करते हो आप उसको बुलाते हो ठीक है नींद आजा ठीक है न तो नींद को भगा दो नींद से प्यार नहीं करना है ठीक है भाई बिल्कुल भाई solution chapter चल रहा है क्या बात है ना बिल्कुल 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 और आप अपना प्रतन तेल लगा लोगर्मी में अगर न प्रतन तेल लगा लिया ना तो नींद नहीं आ रही होगी ना तो भी आजाएगी याद लखना अगर नींद नहीं आ रही होगी तो भी आ जाएगी तो आप अच्छा पड़ाते हो क्या बात है वह ईसा आप धन्य बाथ ठीक है ना धन्य वह द्यवार अच्छा डौन्हों प्यार कड़ते हैं रहाए इसा नहीं होता प्यार सबन साइड होता है ठीक है दोनों साइड नहीं होता नींद आपको करती है आप नींद को करते हो नींद आपको नहीं करती आप बुलाते हो आजा नींद आजा ठीक है तो बिल्कुल पहरे बच्चो अब आपन बात करेंगे molarity के बारे में याद रखना capital M से denote करते हैं यह होता है आपका mol किसके solute के mol solute के upon volume solution का into प्यारे बच्चों यहाँ पर याद रखना यह लीटर में रहेंगे अगर ml में लहेंगे तो उपर 1000 से आपन multiply कर देंगे ठीक है तो यह आपका molarity है small m से denote करते हैं mol solute का upon volume solution का liter में लेंगे ml में होगा तो आप 1000 से divide करोगे तो उपर चला जाएगा एक होता है आपका molality molality क्या है प्यारे बच्चों small m से denote करते हैं आपका आजाएगा mol solute के upon amount solvent की amount किसकी solvent की और याद रखना यह किस में लेंगे kilo gram मिलेंगे तो यह आपका होता है molalty यह आपका क्या होता है molality होती है जो कि आपको याद रखना है ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल कि अरभ बाई साफ क्या बात है बाई साफ क्या बात है ठीक है यहां तक किलियर है क्या यहां तक किलियर है क्या सारे बच्चों बताईए वही सारे बच्चे बताईए बिल्कुल बिल्कुल तो याद रखना मोललता में यहां पर प्यारे बच्चों बोल्यूम नहीं आ तो यह temperature independent है जबकि आपका molarity में volume आ रहा है तो यह आपका temperature dependent है यह आपको याद रखना है और सबसे important प्यारे बच्चो अब आपको याद रखना है mol fraction के बारे में mol fraction याद रखना x से इसको denote करते हैं यह आपका मालो mol a है यह मालो आपके mol b है ठीक है तो प्यारे बच्चो अगर आपको mol fraction मालो a का निकालना है mol fraction अगर a का निकालना है तो x a से denote करेंगे जिसका mol fraction निकालना है उसके mol upon में total mol याद रखना mol fraction का simple सा मतलब है जिसका mol fraction निकालना है उसके mol upon total mol अगर B के mole fraction निकालना है तो mole fraction किसके निकालना है अपन को B का तो X B से denote करेंगे यह हो जाएगा mole of B upon my total mole mole of A plus mole of B it is the correct और याद रखना यह X A है और यह X B है दोनों का सम हमेशा आपका बन होता है क्यों होता है क्योंकि NA plus NB upon NA plus NB आपको पता ही है बना जाएगा तो यह mole fraction होता है सारे बच्चों को यह भी समझ में आ गए होगा data खतम हो गया data डाल लीजिए लेकिन class होटके कोई नहीं जाएगा it is the historical class यह एक इतिहास रचने वाली class है जो आपके nursing के field में I think पहली class होगी जिसमें complete chemistry with complete concept with complete questions और detail analysis questions के बात में यहाँ पर आपके सामने लेके आए हैं तो याद रखना it is the historical class it is the first class in BSE nursing field जो प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको complete कराया जाएगा तो यहाँ पर बहुत important है कोई भी छोड़के नहीं जाए class में बने रहे ठीक है ना और आपने देखा यहाँ पर ठीक है ना बिल्क्ल बिल्क्ल ठीक है सारे बच्चों को बात है बील्कुल भाई वाई साफ है बेला का है बात है वाई साफ है बीलकुल भाई साफ बिलकुल सभी इसमत्र ने है बहुत अचिए बात है ना क्या बोलते औरहे जल्दचार आई बोलो जल्री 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 सभी बच्चों को समझ में आया निया बोलो हा की न इस था और स्क पुर्ट में कुछ नहीं रखा औरे अरे 10 पंदला रूपे का एक जीवी डाटा आता है जीओ की सिम होगी तो 15 गाएगा भी आई इक होगी तो 19 अंदी वाले बच्चे तो जल्दी दाल लो Ó data क्या है यार उधार मांग Bullet spot 10 इसा ना डालोड़व धर्समर्स इस के और यार मैं तो बिल्कौल विल्क तो नी गाना भी सुनांगा एसे मत क्रों आप गाना भी सुनाओंगा ठीक है ना येकिन प्लीज आज आपढ़ा से पढ़ड़ो यार और आपसे इसक्वेस्ट प्लीच मेरा में बहुत सारा मन है आज बहुत कुछ पढ़ाऊंगा मैं tusky बाएतना तो आप साथ डेी सकते हो इतना थो भाइश देी मुश्च हो जो साथ कुछ पीलोकल बिल्कुल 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 एर्टेल में यूज नहीं किया वाई साब एर्टेल का कितने आएगा पता नहीं है ठीक है ना आ वाई साब पता नहीं एल्टेल का आप डाल दो सर वाई साब अरे वाई मेरे पास पैसे ही नहीं है यार खांसे डालू में है पैसे ही नहीं है ठीक है ना दो रूपे अभी उधार लेकर आया हूं ठीक है ना पैसे ही नहीं है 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 चलिए भाई सब गाने सुनाएंगे बाद में पहले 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 पढ़ाई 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 क्या पहले पढ़ा आइस अब क्या वा क्या बात है कि बिल्कुल सर सर वे मOT करके बन के आपका साथ दुोगत क्या बात यही बात यह हुई आच्छी कुछ कि कि क्या वात रची आइस अभी बच्चा और देफि भज़ा हुए अभी तो बच्चांघ यह ठीकिना अरे मनीश यादब जी उधार लिया है आइफोन तो यार ठीक है ना उधार लिया है यारे चलिए भाई साब, चलिएगा चलिएगा चलिएगा, चलिएगा, सर आगे बढ़िये ना, सर आगे बढ़े हो रे तो प्यारे बच्छो यह पोता है आपको पता है, राउल्ट लो जो की आपको याद रखना है, बताता है आपका जो प्रेसर है वो directly proportional होगा mole fraction in liquid form तो P directly proportional to XA तो प्यारे बच्छो अगर ये P1 है ठीके न तो आपको याद रखना है अगर आपका P2 हो जाएगा तो directly proportional हो जाएगा XB के तो यहाँ से आपका आजाएगा P1 वरावर P not A XA यहाँ से आपका आजाएगा प्यारे बच्छो P2 वरावर P not B XB solve करेंगे प्यारे बच्छो तो आपका यहाँ से P total आपका आजाएगा P1 plus P2 जो कि आपका हो जाएगा P not A XA plus P not B XB जो कि आपन equation पढ़ते हैं तो यही वो आपका route low होता है जो आपको यहाँ पर यह बताता है तो route low भी आपको पता लगए होगा फिर प्यारे बच्छो दो टाइप की अपन यहाँ पर general solution पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे एक आपका होता है ideal solution एक आपका होता है non ideal solution non ideal solution दो टाइप का होता है एक आपका होता है positive deviation एक होता है आपका negative deviation ध्यान से सुनेंगे सारे बच्च यह इंपोर्टेंट है। ओर आव भाई साहब कई गिफ्ट किया था एअरब आप Scottish 흥 कोई na इसले नहीं किया था मैं नहींगा था थीग hex नहीं कहघए हना त् Sweet ब्यावuled क्लिविए रहा रहा क्या वाथ सब कलियर होगा बस classmen होगा ओके लो पाइचा फाइब जी है होटी स्पोर्ट क्या बात है जोक आप दा यार गोश्टु मस्कान ओ भाई नाइस मुझे तो पता ही नहीं है रहे बिल्कुल बिल्कुल हाँ चोटा बच्छा है तो कोई भी दे देता हुगा आईफून जोंगे उनके सामने यार इतनी जति मत करो कितने मासुम मासुम बच्छो को पढ़ा रहा हूं मैं कितना स्वागी शाली हूं ठीक है चीज़ चल रही है यह बहुत important चीज चल रही है ideal solution का मतलब है जो आपका route लोगो follow करे जो आपका route लोगो क्या करे follow करे वो आपका ideal solution होता है पहली चीज ठीक है ना अगर route लोगो follow करेगा तो p total वराबर आपका p not a plus p not a x a plus p not b x भी हो जाएगा दूसरी चीज ठीक है ना डेल्टा एच और डेल्टा भी आपका 0 हो जाएगा ठीक है ना डेल्टा एच एंड डेल्टा भी आपका 0 हो जाएगा ठीक है ना तीसरी चीज उसके बाद में प्यारे बच्चों डेल्टा जी आपका प्यारे बच्चों आपको पता आपका मैं पुछू हैक्सेन एंड हैप्टेन यह सब के सब प्यारे बच्छों आपके क्या है यह सारे के सारे एक्जामपल है आपके आइडियल सोलीशन के एक्जामपल नमबर टू भी ले सकते हो तो राउट लो को फोलो करता है पी टोटल आपका बराबर हो जायेगा डेल् less than 0, delta s greater than 0, entropy है और यह example है इतना अगर आपको याद है ideal solution के बारे में तो आपका question गनत नहीं होगा ठीक है ना बहुत important चीज़े non ideal solution का simple सा मतलब है जो आपके route low को follow नहीं करे don't follow route low don't follow route low अगर आपका प्यारे बच्चों negative है positive है दो type का होता है negative है मतलब p total less than हो जाएगा p not a x a plus p not b x b पहली चीज़ आपकी यह हो जाएगी दूसरी चीज़ यहाँ पर आपका delta h आपका जो mixer का है वो less than 0 हो जाएगा और delta b आपका जो mixer का है वो भी less than 0 हो जाएगा दूसरी चीज़ उसके बाद में आपका यहाँ delta g less than 0 delta s greater than 0 यह तो fix है आपका ठीक है न यह तीसरी चीज़ आपको प्यारे बच्चों यहाँ पर पता होनी चीज़ अगर positive है तो p total प्यारे बच्चों याद रखना आपको p total जादा हो जाएगा p naught a x a plus p naught b x b से और delta h आपका जो mixer का है यहाँ पर greater than 0 हो जाएगा and delta b भी आपका greater than 0 हो जाएगा और delta s आपका हमीशा सम में 0 होता है तो delta s greater than 0 हो रहेगा positive deviation है तो example आप सारे बच्चे याद रखना example आपको पता ही है जब h2o प्यारे बच्चों आपका cs3oh के साथ में mix होता है तो आपका यह आपका simple सा positive है और negative deviation का आपको पता है जब h2o किसी acid के साथ में जैसे hno3 आजाए या फिर आपका h2o plus cs3cooh आजाए तो यह सारे के सारे आपके negative deviation के example है तो मैंने complete आपको ideal solution non-ideal solution का revision करवा दिया है और मैं आशा करता हूं सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा किस तरीके से अपनको ideal solution क्या है non-ideal solution क्या है किस तरीके example आते हैं कैसे आपके questions आते हैं ठीक है ना सब कुछ मैंने एक ही slide में पूरा यहां पर बता दिया है थोड़ी आपको पता है क्लास यहां पर फास्ट है क्योंकि रिवीजन चल रहा है ठीक है ना और बंशॉट क्लास है आपको भी पता है complete chemistry करवा नहीं है तो आप भी जानते हो ठीक है ना किदने बच्चे आ गए हैं यहां पर कि 700 का टार्गेट पूरा हो गया गया भाई भाई मैंने बस ideal solution जो रावल लोगों फोलो नहीं करें पी टोटल बरावर हो जाएगा डेल्टा डेल्टा वी जीरो हो जाएगा डेल्टा जी लेस देन जीरो डेल्टा ग्रेटर देन जीरो यह आपके सीधे से एक्जामपल हो गए ठीक है ना उसके बाद में पिर यहां पर नेगेटिव डेवेशन के एक्जामपल है ठीक है ना तो इतना सिंपल है भई क्या बताऊं इसमें है चलिए अब आगे छोड़ा सा आपको ज्यादे प्रोब्लम है तो मैं धीरे पढ़ाता हूं ठीक है ना क्योंकि आप भी जानते हो यार मुझे बहुत सारी चीजे पढ़ बढ़ जाओं ऐसा में नहीं हो में पर कंट्रोल नहीं होता में को सब कुछ पढ़ाना पड़ता है सब कुछ बढ़ाना पड़ता है तो आपको मेरा साथ देना पड़ेगा आपको मेरा साथ देना पड़ेगा तो यह पॉसिबल हो पाएगा complete chemistry ठीक है ना तो बिल्गुल भा कहां बात कर रहा हूँ भई ठीक है चलो भई दर आओ इसके बाद में प्यारे बच्चों पढ़ेंगे कोलिगेटी प्रोपर्टी के बारे में कोलिगेटी प्रोपर्टी के बारे में पढ़ेंगे ठीक है बई तो सबसे पहले प्यारे बच्चों यहां पर याद रखना एक होता है आपका depression in freezing point एक आपका होता है lawyering in vapor pressure relative lawyering vapor pressure एक प्यारे बच्चों आपका यहां पर पढ़ेंगे अपन elevation in boiling point और एक आपन प्यारे बच्चों पढ़ेंगे यहां पर osmotic pressure depression in freezing point प्यारे बच्चों आपको पता है याद रखना delta tf बराबर आपका यहां पर होता है kfm ठीक है न delta tf बराबर kfm relative lawyering vapor pressure आपका होता है p0 minus का ps upon my p0 is equal to mole fraction of the solute यह आपका relative lawyering vapor pressure है le version in boiling point होता है delta tb बराबर kbm m आपका याद रखना molalty है यहां पर molalty है m और osmotic pressure याद रखना आपका osmotic pressure है आपका pi बराबर crt c आपका concentration है r आपका universal gas constant है t आपका temperature है ठीक है तो यह चारों चीज आपको पता होना चीए depression in freezing point relative lawyering vapor pressure elevation in boiling point osmotic pressure आपका crt होता है elevation in boiling point delta tb बराबर kbm relative lawyering vapor pressure आपका p0 minus का ps upon p0 mole fraction of solute के बराबर depression in freezing point आपका delta tb बराबर kfm आपका यहां पर small m है वो आपका molal t a सारे बच्छों को यह पता होना चाहिए ठीक है न याद रखना प्यारे बच्छो delta tf आपका यहाँ पर t0f minus का tf होता है ठीक है न और delta tb आपका tv minus का t0b होता है tv minus का t0b ठीक है तो यह सारे वाचों को बारे में समझ में आ गए होगा वगा why इसारे बच्चे बताओ यह कि लिया रह कर Sailża को कि जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताओ यहां तक किलिए रह ग्या सारे पच्चों को कि बताओ जल्दी जल्दी सारे बच्चे यहां तक के लिए रह किया आप प्यारे बच्चों वास एक चीज बच रही है अपनी एक चीज बच रही है वास आपका आई जो कि आपका होता है बॉंट ओ फैक्टर का बउंट ओ फैक्टर यह बशी लास्ट का उसके बाल सॉल्यूसं क्य harm कि यह क्या होता है प्यारे बच्चों आई जो कि आपका होता है अआ UM मोलर मोलर मास नोर्मल मोलर मास और लॉlli मास का रिस्यों होता है ठीकिए अ बागी कि ये आपका कभी भी कोई काम नहीं आएगा जो आपका काम आएगा मैं आपको simple सा बताता हूँ जहां से question आता है bonter factor प्यारे बच्चों याद रखना सबसे important प्यारे बच्चों आपको simple सा आपको याद रखना है दो चीज होती है अगर आपका एक तो strong electrolyte है तो अगर strong electrolyte है तो alpha आपका बन हो जाएगा क्योंकि 100% dissociation होगा अगर beak electrolyte है तो alpha आपका less than 1 हो सकता है ठीक है ना तो याद रखना beak electrolyte है तो आपके प्यारे बच्चों दो केस बनेंगे एक आपका होगा dissociation और एक होगा आपका association dissociation का मतला होता है तो याद रखना bonक फेक्टर बरावर बन प्लस एन माइनस का बन अल्फा आपका degree of dissociation होता है degree of dissociation होता है अगर association है तो या रखना आई बराबर बन प्लस बन अपॉन एन माइनस का वन अल्फा और यहां अल्फा आपका degree of association होता है ठीक है ना तो सारे बच्चें यहां तक याद रख ना सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा बिल्कुल बिल्कुल कोई बच्चा क्लास से नहीं जाएगा भाई ठीक है ना बिजेशर को बुलाएंगे यह चेप्टर समाप्त हो जाए तो प्यारे बच्चों याद रखना इस्ट्रॉंग लेक्ट्रो लाइट आ सामने है ठीक है ना आपका alpha 1 हो जाएगा ठीक है ना वीक एलेक्ट्रोलाइट alpha less than 1 तो आपके dissociation association अगर dissociation होगा तो i बराबर 1 plus n minus कबन alpha और association होगा तो i बराबर 1 plus बनपोन n minus कबन alpha यह आपके simple से formula है जो कि आपको यहां पर आना चाहिए और सारे बच्चों को i think clear हो गया होगा जैसे प्यारे बच्चों मालनो n की value आपको निकान ली है तो मालनो k 2 s o 4 आ गया तो प्यारे बच्चों यहां पर k 2 s o 4 आ गया तो आपको पता है 2k plus और s o 4 minus का 2 तो आपके 2 to potassium का iron है और एक आपका sulphate का iron है, तो total iron आपके 3 हो गए, तो प्यारे बच्चो, n की value अपन, question में कितने use कर लेंगे, 3 use कर लेंगे, ठीक है न, ये chapter के बाद में, आपके physics वाले बिजे सर को बुलाता हूं में, ठीक है न, बहुत जल, तो आपका n की value अपन, ये use कर लेंगे, ठीक है, उसके जब दो चीज़ का osmotic, osmotic pressure बराबर हो जाता है, osmotic pressure जब आपका बराबर हो जाता है, तो isotonic solution कहलाता है, एक आपका होता है hypertonic, और एक होता है आपका hypotonic, hypotonic का मतलब है, osmotic pressure ज़्यादा, अगर मालोग किसी का osmotic pressure ज़्यादा है, तो hypertonic हो जाएगा, और किसी का osmotic pressure कम है, तो वो आपका hypotonic हो जाएगा, तो hypotonic, hypotonic और isotonic, तीन टाइप के solution आप से पूछे जा सकते हैं, isotonic है, मतलब osmotic pressure बराबर है, hyper है, मतलब ज़्यादा है, hypo है, मतलब कम, तो finally, ताली बजाओ सारे बच्चे, यह chapter हो चुका है, complete, और अब आपके, गोलु मोलु सर, और आपके रोकी भाई, ठीक है ना, और आपके सब कुद जो physics का, जो आपको प्यार मिला है, ठीक है ना, और physics, जो आप बार-बार बोलते हो कि सर, बहुत ज़्यादा अच्छी हुई है, ठीक है ना, और जिन्होंने इस महामेरतन की सुरुवात करी थी, जिन्होंने यह idea दिया था, कि 12 गंटे की महामेरतन लिया जाए, उनको मैं बुलाऊंगा, ठीक है ना, बहुत जल्द मैं उन चेप्टर समात होने का, ठीक है, तो यहाँ पर आपन नया चेप्टरी स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना, बहुत नया चेप्टरी स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना, उससे पहले आपके सामने आपको पता ही है, ठीक है ना, चैमिकल कानेटिक्स भी स्टार्ट करेंगे, ठीक है तो जोग के सामने तालीय वजाऊ चलो ठीक है फिर जोग बाद मैं बताओंगा है न। कि तालीय वजारे हो सारे ठीक है तो यह आफ आपन जो करेंगे बो च्टार्ट ला अब है केमिकल काइटिक्स गैमिकल काइऩिक्स उससे पहले से तलीए का सब्सक्राइब की बराबर ही और अभी तो क्या है अभी तो क्या है और पूरी फिजिकल केमिस्ट्री का खात्मा करना ए यह दोनों अब हमारे दोनों अपन कुछ बाते करते हैं यह दोनों सोचते रहें की एक्जाम करेंगे ठीक है पेपर अच्छा होगा या नहीं होगा ऐसे बहुत सारी क्योंस हमारे दिमाग में आते हैं तो इनका एक ही सोल्यूसन है वह है कि सर आप अभी पर्जेंट पर फोकस करें है ना क्योंकि फर्स्ट आफ आपको जो रिजल्ट मिलेगा या फिर इन फ्यूचर जो भी आपको सक्सेस मिलेगी वह पर जो पर्जेंट में आ और यदि आप फ्यूचर के बारे में ज़्यादा और तिंकिंग करते हैं जो कि मैं कहता हूँ हमेंसा और तिंकिंग इस डिजीज और तिंकिंग क्या एक डिजीज है क्या प्यारे बच्चों मेरी वयस नहीं आ रही है कि इस इप क्लियर कि देवियों और सजनों कि क्या सब कुछ किलियर है जल्दी बताइए और थिंकिंग एक टाइप की डिजीज होती है यदि आपने पैरे बचों और थिंकिंग स्टाइट गर दी तो आप यह सोचते रह जाएंगे एक सार मैं क्या करूं कैसे पढ़ाई करूं कब एक्जाम होग कैसे होगा ऐसे बहुत सारी क्यूंस आपको खाते जाएंगी दिरे दिरे ठीक है तो इस ऑवर्थिंकिंग नामा की डिजीज से हमें बचना है ठीक है दिरे-दिरे हमें निखरना है उबरना है और हमारी जो ड्रीम को लेज़े जो आल इंडिया इंस्ट्यूट आप मेडिकल क्या यह हूं तो उसको अपन सुनाता हूं ठीक है क्या वात है क्या वात है बिल्कुल वैटा क्या मेरी अभी भी वोईस नहीं आ रही है कि पहले रुखलो वोईस के लिए करते हैं उसके बाद में कुछ लाइने में आपके सामने रखता हूं यही होता है अप्ग्राउट का एडवर्टेंज प्यारे बच्वों इजट किलियर चालो अब सुनो कुछ लाइने में आपको सुनाता हूं ठीक है कुछ लाइने में आपको सुनाता हूं प्यारे बच्वों भगवान श्री कर्शन जी ने कहा है कि बस कर्म तुमारा कल होगा कर्म तुमारा कल होगा और कर्म में अगर सचाई है तो कर्म कहां निस्पा लोगा है ना हर एक संकट का हल होगा वो आज नहीं तो कल होगा ठीक है लोहा जितना तपता है उतना ही ताकत बढ़ता है लोहा जितना तपता है उतना ही ताकत बढ़ता है सोने को जितनी आग लगे वो उतना ही निखरता है ठीक है हा बिल्कुल बेटा उसके बाद में है सर हिरे पर जितनी दार लगे वो उतना ही खूब चमकता है, हिरे पर जितनी दार लगे सर वो उतना ही खूब चमकता है द्यान रखना, मिटी का बरतन जब पकता है बेटा, तब दुन पर खनकता है, तब दुन पर खनकता है, सूर्ज जैसा बनना है, तो प्यारे विच्चे सूर्ज जैसा जलना होगा आपको द्यान रखना है ठीक है नदियों जैसा आदर पाना है तो परवत छोड निकलना होगा बस आपको महनत करनी है प्यारे बच्चों महनत इस हद में करनी है कि आपको अपना तन मन सब कुछ लगा देना है सब कुछ नियोच्छावर कर देना है ठीक है एक एक सन एक एक मुमेंट आपका उसमें इन्वाल्व होना चाहिए और फिर देखो आपको क्या सफलता नहीं मिलती बिल्कुल बेटा बिल्कुल गुड आफ्टरनून सभी प्यारे बच्चों को और क्लास कैसी हो रही है जल्दी बताईए नहीं बेटा मैंने नहीं लिखा है साधना जी इसको मैंने नहीं लिखा है कोपी किया है न क्या बात है वहीं क्या बात है charging mode is on that's right चलो कुछ बाते बताता हूं आपको जो कि तुमारे एक्जाम में काम में आएगी मरिनमे बागड़े साहब मादवी जी प्यू सर्वा पायल सेंग प्राची प्रोहित मौनिका मौनिका स्रीके सनुकरे साहब रजनी कसिया चलो एक बात मैं बताता हूं आपको ठीक है जो कि अभी आपके एक्जाम में काम आने वाली है क्योंकि अब आपके एक्जाम आने वा ठीक है जिस बच्चे के पास में देरिये है ठीक है उसके साथ में यदि वो कड़ी मेहनत करता है कैसी मेहनत करता है प्यारे बच्चों कड़ी चावल नहीं कड़ी मेहनत यदि वो देरिये के साथ में कड़ी मेहनत करता है तो प्यारे बच्चों मेरा विश्वास मानिए वो वो बच्चा किसी भी एक्जाम को क्रेक कर सकता है, किसी भी एक्जाम को क्रेक कर सकता है, सफलता को पा लेगा, ठीक है, दूसरी बात, सफलता है क्या, सफलता हर एक बच्चे के लिए अलग-अलग है, जैसे किसी बच्चे को M's चाहिए, तो किसी बच्चे को कोई medical college में, किसी अपन कह सकते हैं प्यारे बच्चों किसी बच्चे को आर्मी में जाना है तो किसी बच्चे को टीचर बनना है तो हर एक बच्चे की हर एक परसन की सफलता जो है वो अलग अलग तरीके से हो सकती है ठीक है और सफलता को अपन किसी एक नौकरी किसी एक जोब किया फिर किसी एक बिजनस में तोल नहीं सकते, ठीक है, किसी की सफलता खुश रहने में, तो किसी की सफलता उसको काम करने में, और मेरा तो ये मानना है कि प्यारे बच्चों, वो बंदा बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं, कुस नसीब रहता है कि सर उसको काम करने में, मतलब वो काम जो कि उसको जिसको करने में मज़ा आता है वही काम करें ठीक है इन जनरल ली सर हाँ बिल्कुल बैटा प्यारे बैच्चों यदी मैं बता हूँ यदी आप ऐसे परसन है जो अपना मन पसंदिदा काम कर रहे हैं और उसमें आपको यदी काम करने में मज़ा आ रहा है उसको आप यदी सामिका यस सर हाँ जोस रखना है वही क्लास में जोस रखना है तुम लों को और क्लास को लाइक ठोक देना ध्यान रखना क्लास जो भी चल रही है सर की क्लास को लाइक ठोक देना क्लास को शेयर कर देना ठीक है और क्लास में मज़ा आ रहा है नहीं आ रहा है जल्दी बता द क्या बात है वहीं क्या बात है दैट्स ग्रेट वंदना जी क्या हुआ बेटा जी अरो वंदना वर्सा इट्स निलू नमिका पिहू सर्मा स्वाती बनकर चंचल रतने समोर्य जी गुड आप्टर नोन बिल्कुल जो सिज हाई ठीक है तो आपको यह द्यान रखना है देरे के साथ में कड़ी मेनत करनी यदि आपको सफलता चाहिए उसके बाद में प्यारे बचों उसके बाद में आपको यदि किसी competitive exam को क्रे करना है तो उसके लिए कुछ चीजे मैं बताता है आप किसी भी exam को करे करना चाते हो तो आपको syllabus पढ़ना है उसका, ठीक है उसका syllabus क्या है उस exam का syllabus क्या है उसके बाद में पहले बचों आपको ध्यान रखना है sir, उस exam का जो वेटेज वाईज टॉपिक है वह आपको पता और चीजे मतलब कि साल दर साल उस exam का जो pattern रहता ह वो भी आपको check करना है syllabus के साथ मैं प्यारे बचों जिस exam की आप तयारी कर रहे हैं उस exam में आपको क्या देखना है paper pattern देखना है उसके बाद में Sir मैं आपको बता देता हूं यदि आपको किसी भी exam को आप clear करना है आपको यह एग्जां के लिएर करना है तो आपको क्या गरना करें आपको सर ध्यान रखना आपके एक a concept कि लियर होना चाहिए एक a concept क्या होना चाहिए पता चले आप रट रट के chapter कर रहे हैं और फिर प्रेक्टिस कर रहे हैं कि तो होगा क्या बटा यहां पर तो किसन हो जाएगा लेकिन एक्जाम में गलत हो जाएगा तो सब से पर लिए हमारी प्रयोर्टी क्या होनी चाहिए हमारी ये प्रयोर्टी होनी चाहिए कि सरम concept को क्या करें किलियर करें क्या करें किलियर करें ठीक है चलो उसके बाद में प्यारे बच्छों जैसे ही आप concept क्लियर करेंगे तो आपको MCQ प्रेक्टिस करने है क्या प्रेक्टिस करने है बैटा MCQ प्रेक्टिस करने है ध्यान रखना है सर MCQ में previous year के questions जरूर होने चाहिए सर MCQ में PYQ जरूर होने चाहिए तो ये 3 point आप ध्यान रखेंगे ये दिया आपको किसी भी competitive exam को crack करना है तो सबसे पहले syllabus complete करना है paper pattern को आपको focus रखना है concept clear करना है और ज़्यादा से ज़्यादा क्या करने है MCQ क्या करने है क्या करने है बैटा MCQ प्रेक्टिस करने है तो वो तो आपने सुनाई होगा practice makes man perfect practice makes man perfect कावी सारे बच्चे app के बच्चे हैं उन से आप पूच सकते हैं मैंने पूरी physics से उनको पढ़ाई है ठीक है और अभी crash course चल रहा है तो आप पूच सकते हैं उनका जो physics का डर है वो पूरा ही मिट गया होगा एक एक topic को मैंने इमानदारी से पढ़ाया है और बहुत ही मजा आया होगा आप बच्चों से पूच सकते हैं बच्चे अभी chat box में है ठीक है chat box में नहीं आपने गर पे हैं लेकिन comment कर रहे हैं उसके साथ में प्यारे बच्चों इसी के साथ में आपको ध्यान रखना है सर test देना है ठीक है यदि आप test नहीं देते हैं तो मैं बता रहा हूँ इन सारी चीजों का कोई मतलब नहीं है इन सारी चीजों का कोई मतलब नहीं है यदि आप proper manner में test देते हैं और test में जो गलतियं हैं उनको कम करते हैं test को analysis करते हैं test को क्या करना है बेटा analysis करना है क्या बात है बई क्या बात है प्राची अरो प्राची तो टेस्ट को क्या करना है सर एनलाइसिस करना है test को करना है analysis ठीक है तो test को analysis भी करना है यह कुछ point आप ध्यान रखते हैं देरी रखते हैं कड़ी मेहनत करते हैं तो प्यारे विच्चों यकीन मानिए आप किसी भी exam को correct कर सकते हैं किसी भी एक्जाम को आप क्रेक कर सकते हैं, चाहिए वो B.A.C. नर्सिंग का एक्जाम हो, चाहिए वो NIT का एक्जाम हो, चाहिए वो I.A.T.G. का एक्जाम हो, ठीके? कोई भी एक्जाम आपके होशले से बढ़ानी है, ये ध्यान रखना, ठीके? श्यालो क्या बात है बई क्या बात है यह बच्चा कह रहा है सर मुझे डर लगता है बेटा डर नहीं है मरिन में वागड़े साब डर नहीं है अच्छा डर नहीं लगता है ओके लक्की आप कहा से हो बताओ बेटा लक्की निलू को निलू बेटा पड़ ले आरे ओ निलू पड़ाई कर ले बेटा पीः सर्मा क्या वात है क्या वात है बेटा कि नीन्द आ रही है तो आप मुझ दो लो बेटा है ना मुझ दो के बैठ जाओ आप ऐसे करो चलो चलिए वाई तो बिजे सर का मोटिवेशन आप सभी को मिल गया है और मुझे जहां तक पूरा विश्वास है कि फुल एनरजी फुल जो सब कुछ आपके अंदर आ होगा ठीक है ना सब कुछ आपके अंदर आगए होगा ठीक है ना क्योंकि बिजे सर ने आपको पता है फुल एनरजी आपको देदी होगी ठीक है तो करेंगे अपनी स्टार्ट सेचन को फिर तैयार हो जाओ सारे वच्चे chemical kinetics अपन start करेंगे उससे पहले अपन यहाँ पर questions अपन करते हैं ठीक है ना सारे बच्चे बताएंगे question को सारे बच्चे question का जवाब देंगे ठीक है ना तो तयार हो जाओ सारे बच्चे question का जवाब देने के लिए सारे बच्चे question का जवाब आप देने के लिए तैयार हो जाओ ठीक है बई कुश्चन क्या है ठीक है ना कुश्चन से अपन लिखेंगे सिंपल कुश्चन है भाई साब आपको निकालना है टू मॉल टू मॉल एंटू इज रियेक्ट बिदे त्री मॉल हाइड्रोजन प्यारे बच्चो दो मॉल निट्रोजन आपके त्री मॉल हाइड्रोजन के साथ में रियेक्ट कर रहे हैं बेन फाइंड आउट त्री find out mole fraction आपको क्या निकालना है याद रखना mole fraction निकालना है mole fraction of nitrogen is जल्दी से सारे बच्चे आंसर बताएंगे एकदम simple question आ चुका है जल्दी से सारे बच्चे आंसर बताएंगे 2 mole nitrogen react कर रहे हैं 3 mole hydrogen के साथ में तो आपको बताना है mole fraction of nitrogen mole fraction of nitrogen आपको बताना है जल्दी जल्दी सारे बच्चे आंसर बताएंगे बहुत प्यारा question है एकदम simple, आसान और बहुत ही सांदार question आपके सामने आ चुका है 2 mole nitrogen react कर रहे हैं आपके 3 mole hydrogen के साथ में और mole fraction nitrogen का निकालना है तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे यहां पर आंसर बताएंगे प्यारा question है आसान question है क्योंकि आपको पता है mole fraction आपको निकालना है तो mole fraction nitrogen का निकालना है आपको तो मैंने आपको बता रखा था mole fraction nitrogen का nitrogen के mole है आपके 2 आप उन में ले लेंगे total mole तो 2 प्लस आपके 3 हो जाएंगे टोटल मोल तो आपका आंसर आजाएगा 2 अपान 5 जो कि आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा तो इस तरीके का question सा आपकी mole fraction में आता है तो आप आसानी से यहाँ पर इस तरीके के question स्कों क्या कर सकते है chemical kinetics अब नया chapter करेंगे ठीक है बई तो तयार हो जाओ सारे बच्चे chemical kinetics के लिए ठीक है ना तो देखो सबसे पहले अपन यहां पर reaction के बारे में बात करेंगे जो भी आपकी जो reaction होती है वो यहां पर प्यारे बच्चो एक होती है very fast एक होती है slow और एक होती है moderate very fast reaction मतलब प्यारे बच्चो जो within 1 second complete हो जाए within 1 second में आपका क्या हो जाए complete हो जाए slow प्यारे बच्चो मतलब आपका यह है कि within 5 minutes moderate का simple सा मतलब है प्यारे बच्चो जो आपका within 7 days जो आपका बहुत सारा time ले ले complete होने में वो आपका यहां पर क्या होता है moderate और यह moderate में प्यारे बच्चो आपका within within प्यारे बच्चो यहां पर आप बोल सकते हो 5 minutes और slow मतलब बहुत आसानी से चले within 7 days ठीक है तो यह simple सा मतलब है आपका reaction का जो कि आपको पता होना चीए very slow आपका very fast moderate और slow ठीक है ना तीनों आपको पता होना चीए ठीक है ना और I think सारे बच्चों को पता भी होगा जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताएंगे जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताएंगे correct answer ठीक है उसके बाद में प्यारे बच्चों यहां पर आपन पढ़ेंगे rate के बारे में rate के बारे में पढ़ेंगे तो याद रखना rate आपका प्यारे बच्चों क्या होता है change in concentration change in concentration upon change in time change in time जो कि आपका हो जाएगा c2-c1 upon t2-t1 ठीक है तो ये दो प्रकार का होता है एक आपन पड़ेंगे instantaneous rate के बारे में एक आपन पड़ेंगे average rate के बारे में instantaneous rate क्या है आपका जो प्यारे बच्चों एक instant पे हो average rate क्या है जो प्यारे बच्चों आपका time limit में हो c2-c1 upon t2-t1 तो ये दोनों आपको पता होना चाहिए instantaneous rate क्या है आपका जो आपका एक time पे हो वो जैसे 5 minute, 5 second, 2 second और time limit 2 second से 5, 5 से 10 वो आपका average rate होता है जो time limit में होता है, rate है आपका change in concentration upon change in time, जो कि आप सभी को समझ में आ गया होगा, और आप सभी को पता लग गया होगा, जल्दी जल्दी बताओ भई, सारे बच्चे यहां तक सभी बच्चों को समझ में आ गया क्या, जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताईए भई, क्योंकि देखो आप time आपको पता है, दो बजने वाले हैं, और अपन को यहां पर physical chemistry का भी एक chapter और बाकी है, और उसके बाद में अपन यहां पर inorganic chemistry स्टार्ट करेंगे, ठीक है, जल्दी जल्दी सारे बच्चे, ठीक है बई, तो मैं देखता हूँ कितने बच्चे live है, जल्दी जल्दी सारे बच्चे यहां पर सभी बच्चों को बैसे समझ में आ गया होगा, ठीक है, चेक करते हैं 141 और like 752 ठीक है बई, like की संक्या बढ़ाओ, ठीक है, कोडिनेशन कंपाउंड आने वाला है बई, पहले physical chemistry के दो चेप्टर हो जाए, और जो बच्चे solution की practice की बोल रहे हैं, अभी आपको solution के questions में chemical kinetics के साथ भी करवा दूंगा, ठीक है न, तो physical chemistry के तीन चेप्टर है, ती अपन mix question कर लेंगे, अभी बिल्कुल tension मतलो, practice की आप है न, बिल्कुल practice मतलो, ठीक है बई, बिल्कुल, बिल्कुल, तो यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, अब प्यारे बच्चों, अपन बात करेंगे rate of reaction के बारे में, देखो प्यारे बच्चों, rate of reaction क्या है, जैसे म याद रखना, minus का 1 by 2, da upon dt, मतलब concentration of change with respect to time t, is equal to, आपका प्यारे बच्चों, minus में db upon dt, is equal to, 1 upon 3, dc upon dt, is equal to, 1 upon 4, dd upon dt, यह प्यारे बच्चों, आपका rate of reaction होता है, यह कैसे लिखना है, ध्यान से सुनना, जो coefficient होगे, वो divide में आ जाएंगे, और जो reactant है, वो घटेगा, तो reactant में negative sign आएगा, याद रखना, और जो product का formation होगा, तो यहाँ पर positive sign आएगा, product में आपका positive sign आएगा, reactant में आपका negative sign आएगा, क्योंकि reactant आपका decrease करता है, और product का आपका formation होता है, याद रखना इस चीज़ को सारे बच्चे, ठीकर बच्चे, परसनल बात नहीं करें, focus करो यहाँ पर, अब प्यारे बच्चों, याद रखना, minus का da upon dt क्या कहलाता है, rate of disappearance of a, एक होता है rate of disappearance of a, यह है आपका rate of disappearance of a, और एक होता है appearance, अगर मैं dc upon dt की बात करूँ तो यह formation हो रहा है, तो इसको बोलेंगे rate of appearance, या formation, appearance अथवा formation बोल सकते हैं, formation of c, तो एक होता है rate of disappearance of a, एक होता है rate of formation of c, ठीकर न, ऐसे ही इसको बोलेंगे rate of formation of d, इसको बोलेंगे rate of disappearance of b, तो जो आपका reactant होता है उसका disappearance होता है और जो product है उसका formation होता है याimana Renaissance होता है तो ये सारे बच्चों को समझ में आना चाहिए और आastा करता हूं कि सारे बच्चों को समझ में आ भी गया होगा कि रेट ओफ disappearance क्या है, rate of appearance क्या है? किस तरीचे से rate of reaction लिखना है? याद रखना rate of disappearance और rate of appearance जो stachometric coefficient है इस पर depend नहीं करता है याद रखना PDF आपको telegram group पर मिल जाएगी PDF की आप tension नहीं ले ठीक है उसके बाद में प्यारे बच्चों यहाँ पर बात करेंगे अब order के वारे में अपन बात करेंगे सारे बच्चे तो याद रखना प्यारे बच्चों यह आपका reactant है जो कि आपका यहाँ पर convert हो रहा है product में यह आपन बोल सकते हैं यहाँ पर A XA प्लस Y B और यह reactant आपका product में convert हो रहा है तो प्यारे बच्चों यहाँ दखना जो rate low है rate बराबर K और प्यारे बच्चों यहाँ पर A की concentration power में आपका stachometric चला जाएगा, B की concentration power में आपका y चला जाएगा stachometric coefficient तो यह आपका rate low कहलाता है जो की सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर concentration of reactant पर depend करता है तो यह जो X है यहाँ पर इसको बोलेंगे प्यारे बच्चों क्या order with respect to A order with respect to A और जो by है इसको बोलेंगे order with respect to B order with respect to B और अगर कोई आपसे पूछे overall order क्या है overall order आपसे पूछे तो प्यारे बच्चों overall order of reaction कोई अगर आपसे पूछे तो वो हो जाएगा आपका A plus B जो की आपका complete order हो जाएगा तो यह rate low है जो की आप सभी बच्चों को पता होना चाहिए कि rate आपका सिर्फ concentration of reactant में करती है दोनों का sum निकाल लेंगे x a के respect में order है y b के respect में order है अब बात करेंगे अपन थोड़ा सा आगे एक प्यारे बच्चों आपको याद रखना है unit of rate constant कभी भी आपको निकालनी है unit of rate constant अगर आपको कभी भी निकालनी है जो की आपको पता है के होता है तो याद रखना वो होता है mole per liter की power 1 minus का n second inverse n यहाँ पर आपका होता है order तो यह direct trick आप याद रखना सारे बच्चे कभी भी आपसे पूछा जाए तो आप direct यहाँ पर इसको solve कर सकते हो ठीक है ना बहुत simple trick है direct आप लगा सकते हो अगर 0 order है तो यहाँ 0 रुख देंगे जैसे अगर example में दू आपको यह 0 order आपने ले लिया ठीक है तो 0 order है तो n की value यहाँ पर 0 रखेंगे तो mole upon में क्या आजाएगा liter आजाएगा और 7 में आपका क्या आजाएगा second inverse आजाएगा inverse करेंगे तो आपको पता ही है simple सा mole, liter inverse और आपका second inverse हो जाएगा तो यह 0 order की जो आपका rate constant है उसकी unit आजाए इस त प्यारे बच्चो जी रोडर के लिए आपको simple सा जो formula याद रखने है बो में आपको बता रहा हूं पहला आपको equation याद रखनी है ct is equal to c0 minus का kt याद रखना पहली बात दूसरा आपको याद रखना है प्यारे बच्चो जो t half life है जो आपका यहाँ पर c0 upon 2k होता है c0 याद रखना initial concentration होता है यह आपको याद रखना है t half मतलब half life for zero order यह क्या है half life है zero order की सारे बच्चे याद रखेंगे ct is equal to c0 minus का kt और half life आपको याद रखनी है c0 upon 2k half life initial concentration पर depend करती है जबकि प्यारे बच्चो याद रखना zero order की जो rate है वो concentration पर depend नहीं करती वो independent होती है initial concentration पर तो zero order के बारे में आप सभी बच्चो को यहाँ तक पता होना चाहिए तो अगर यहाँ तक आप सभी बच्चो को सब कुछ समझ में आ गया है तो जल्दी से comment section में yes sir लिख दो जल्दी से सारे बच्चे कमेंट सेक्षन में यसर लिख दो अगर यहां तक समझ में आ गया है तो फटा फट सारे बच्चे कमेंट करके यसर लिख दो अगर यहां तक क्लियर है तो उसके बाद में complete physical chemistry आपकी समाफ्त हो जाएगी एक चेप्टर और बच रहा है उसके बाद मे inorganic chemistry start करेंगे ठीक है बिल्कुल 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 सारे बच्चे जल्दी जल्दी ठीक है ना भूल जाते हो ठीक है ना तो बार बार अगर आप रिवाइच करोगे तो आटमेटिक आपको सारी चीज़े याद हो जाएगी लिख लिख के practice करो ठीक है ना लिख लिख के क्लास है ठीक है ना तो संपूर्ण chemistry आपकी एक क्लास में हो रही है तो हो सकता है आपने ये सारी चीज़े अगर पहले नहीं पड़ी हो तो थोड़ी बहुत problem आ सकती है ठीक है ना तो इसके लिए मैं आपको पहले भी बताया था कि अभी crash court चल रहा है आप ले सकते हो अपन यहां पर क्या करेंगे questions practice करेंगे multiple choice questions करेंगे तो वो डर है आपका वो भी complete खतम हो जाएगा थोड़ा से इंतिजार करिए questions practice का ठीक है बिल्कुल बिल्कुल तो चलते हैं अपन अब first order के वारे में बात करते हैं फर्स्ट ओडर में प्यारे वच्चो आपको एक simple सा formula याद रखना है time का क्या रखना है t बरावर 2.303 अपन में k log में प्यारे वच्चो c0 अपन ct c0 है आपका initial concentration initial concentration ct है आपका concentration at time t concentration at time t ये आपको याद रखना है k आपको पता है ये simple सा आपको relation याद रखना है पहला दूसरा आपको प्यारे वच्चो t आपकी जो value है वो याद रखनी है ln 2 upon में k या फिर 0.693 upon में k होता है ये आपको प्यारे वच्चो याद रखना है जो की आपका होता है half life ये आपको दूसरा relation याद रखना है तो first order में सारे वच्चे यहाँ पर कबूतर आ गए हैं क्या जो भी बच्चे है जो ना तो खुद बढ़ रहे हैं ना दूसरे को पढ़ने दे रहे हैं ऐसे बच्चे रुख जाईए ठीक है ना कोई फाइदा नहीं निकलेगा ये आपको पता है जो time चल रहा है ना ये बहुत ज्यादे important है अभी आपको हो सकता है time की value नहीं हो लेकिन मैं आपको बता रहा हूं ठीक है ना मैं आपको बता रहा हूं अच्छे से ये time जो चल रहा है अभी आपको नहीं पता लेकिन जैसे जैसे exam पास आएगा आपको लगेगा कास एक दिन और मिल जाता ठीक है ना तो कुछ चमतकरी लोग हैं जो ना खुद पढ़ रहे हैं ना दूसरे को पढ़ने देते हैं डिस्टब करते हैं क्लास में वो रुख जाईएगा क्या फाइदा निकलेगा अभी आपको ब्लॉक किया जाएगा तो कोई फाइदा तो निकलेगा नहीं ठीक है तो बाकिया आप समझदार है I think अब आगे से नहीं करेगा कोई भी ऐसे काम औ करेगा तो आप समझते हो आपने पैरेंट्सा के बारें तो सोचो थोड़ा एह उन्होंने आपको मोबाइल इसलिए दिया है कि आप डिस्टर्ब करो बाकि लोगों को या फिर इसलिए दिया है कि आप फालन दू की बाते एग यही है आपका संसकार यही है है तो I think up सारे य पाकल लगते हो शो फिर लोग तके है तो समझ्य रहुत्य जर्गे करें चैसे दीफ को administration का 받고 वर वर बस तूरो समागे नहीं करेंगे एक होता है प्यारे बच्चों और यहनिये सिक्क्वेशन याद रखना है प्यारे बच्चों K बरावर A E की पावर माइनस का E A अपॉन R T ये रिलेशन आपको याद रखना है और सिंपल सा एक सबसे इंपोर्टेंट फोर्मला आपको याद रखना है लोग K2 अपॉन K1 is equal to E A अपॉन 2.303 R बन अपॉन T1 माइनस बन अपॉन T2 ये वाला आपको रिलेशन याद रखना है प्यारे बच्चों E A आपकी activation energy होती है ये सबसे इंपोर्टेंट है जो कि आपको पता होना चीए एक्टिवेशन energy होती है ये सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है तो ये complete आपका हो चुका है ये complete आपका electro chemistry हो चुका है complete तो सारे बच्चे ताली बजा देंगे जोड़दार और अब करेंगे practice आप chemical kinetics की practice करेंगे सारे बच्चे जोड़दार ताली बजा देंगे फटा- इससे बहुत पी एक चैप्टर और बच रहा है उसके बाद में inorganic की starting होगी और inorganic की स्टार्टिंग बहुत सांदार होने वाली है याद रखना बहुत ज्यादा सांदार होने वाली है inorganic chemistry की स्टार्टिंग सुरुवाद ठीक है तो बोलिए भई सारे बच्चे जल्दी जल्दी बिल्कुल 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 तो करेंगे कुश्चन्स प्रैक्टिस केमिकल कानेटिक्स की फिर लास्ट चेप्टर आपका इलेक्ट्रो केमेस्ट्री बच रहा है इसको करके कम्प्लीट हो जाएगा आपका आपके मिलें सर एनर्जेटिक लग रहे हैं वैसा ही आपके एनर्जेटिक लगना ही सही ठीक है एक ही अहां प्यारे बच्चों क्लास को 500 बच्चों को सहर करो हर एक बच्चा 500 बच्चों को क्लास को सहर करेगा ठीक है हाँ से हम एक मुहीम चला रहे हैं एल के सर की क्लास हैस्टेक शैर इटलके सर की घीक हर एक बच्चा बच्चों अब क्लास को लाइक ठोग दो और पढ़ते रहो आप थीक है अब या açnא नहीं अब रन होगा अब गया होगा सर में होगा रन्व impressions का बिल्कुल hologram सब्सक्राइब सके सब्सक्राइब सब्सक्राइब जो लाइक का टार्गेट दिया है वो पूरा करके दिखाना है ठीक है ना तो जल्दी-जल्दी लाइक ठोक दो सारे बच्चे जल्दी-जल्दी लाइक ठोक दो सारे बच्चे ठीक है वही तो कुश्चन प्रैक्टिस करेंगे अब केमिकल कानेटिस के कुश्चन प्रैक्टिस करेंगे केमिकल कानेटिस के कुश्चन प्रैक्टिस करेंगे तैयार हो जाओ सारे बच्चे सारे बच्चे तैयार हो जाओ chemical kinetics के questions practice करेंगे भाई साब तो पहले तो आज का ज्यान देख लेते हैं अगर आप चाहते हैं कि सब लोग आपको हमेशा अच्छा कहे तो आपना नाम यह अच्छा रख ले दूसरा कोई रास्ता नहीं है तो देख लो भाई साब कितनी प्यारी लाइन है अगर आज का ज्यान है अगर आप चाहते हैं कि सब लोग आपको अच्छा कहे तो आप अपना नाम ही आज से अच्छा रख ले कोई दूसरा रास्ता नहीं है ठीक है ना तो बिल्कुल प्यारे बच्छो अगर आप चाहते हो कि कि आपको सब अच्छा बोले तो वो पॉसिबल नहीं है कि सब आपको अच्छा बोलेंगे आप जैसे हो ऐसे ही हो कुछ लोग आपको अच्छा भी बोलेंगे कुछ लोग आपको बुरा भी बोलेंगे तो उससे अच्छा है कि आप खुद अपने आप में सोचो कि मैं अच्छ दूसरा आपके बारे में क्या सोच रहा है कोई फरक नहीं पड़ता आपको अपने आपको अच्छा सावित करना पड़ेगा आपको खुद से अपने आपको अच्छा मानना पड़ेगा जब ही प्यारे बच्छों आप लाइफ में कुछ कर पाओगे तो याद अखना आज से स कुछ भी बोलते हैं कोई फरक नहीं पढ़ना चीए खुद को अच्छा समझेना है अगर खुद को आपने अच्छा समझा तो आपकी जीत सुनिश्चित है आपको कोई दुनिया की ताकत नहीं रोख सकती है यह मेरी गारंटी आप सभी से यह मेरी गारंटी है ठीक है भई बिल्कुल बिल्कुल लक्ष जी अपने पेरेंट्स ने जो आपको यह संस्कार सिखाए हैं ना यह यहां ना दिखाएं किर्प्या करके ठीक है ना जो पेरेंट्स ने आपको संस्कार दिये हैं ना वो दिख रहे हैं आपकी संस्कार आपकी बातों से ठीक है तो य संसकार यहां ना दिखाए ठीक है यह संसकार यहां ना दिखाए पता है आपको ठीक है ना और आपको पता नहीं है तो आपको पता लग जाएगा ठीक है ना जब आपका रिजल्ट आएगा जब आपको पता लग जाएगा पढ़ाई पर फोकस करें किर्पय करके और यह फालत फाल्तु चीजों में आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला याद रखना ये फाल्तु चीजों में आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला चलिए वह कुश्चन आपके सामने आ चुका है सारे बच्चे जवाब देंगे सारे बच्चे जवाब देंगे बहुत simple question आपके सामने आ चुका है और जल्दी-जल्दी सारे बच्चे यहाँ पर जवाब देंगे simple से question का और फिर last chapter अपन electro chemistry करके और inorganic chemistry की शुरुवात करेंगे जल्दी-जल्दी सारे बच्चे यहाँ पर answer देंगे बहुत प्यारा कुश्चन, एकदम सांदार कुश्चन, सिंपल कुश्चन आपके सामने है और जल्दी से सारे बच्चे जवाब देंगे, ठीक है न? जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताईए उसके बाद मैं इलेक्ट्रो केमिस्टी को यहां पर समापन करेंगे जल्दी जल्दी बताईए बही जल्दी सारे बच्चे बताईए सारे बच्चे बताईए इधर देखो आपको पता है सिंपल सा रेट लो आपको पताईए प्यारे बच्चो मैंने आपको लिखाया था सिखाया था कि आपका जो रियक्टेंट है वो डिसप्रेंस होगा is equal to minus का 1 by 3 dh2 upon dt ठीके is equal to प्यारे बच्चो 1 by 2 और आपका हो जाएगा ns3 upon dt तो आप चेक कर सकते हैं minus का dn2 upon dt है यहाँ पर ठीके minus का 1 by 3 dn2 upon dt है और आपका 1 by 2 dns3 upon dt है तो सब कुछ आपका मैंच कर रहा है तो आपका a option इदा correct answer जिन बच्चों के अभी a option आ रहा है एकदम correct answer है ठीके न यह याद रखना यह nitrogen नहीं है यह hydrogen है थोड़ा सा मिस्प्रिंटिंग है यह nitrogen की जगए hydrogen कर लेना बाकी का सारा कुछ सही है a option इदा right answer बिल्कुल भई मिस्प्रिंटिंग है a option आपका right answer है इसको आप hydrogen कर लेना ठीक है न इसको आप hydrogen कर लेना बाकी का सब कुछ सही है ठीक है भई बिल्कुल बिल्कुल आपका ए था बहुत अच्छी बात है ना बागी का तरीका मैंने आपको सिखा दिया है थीक है ना सारे बच्चे भी इस कुश्चन का अंसर बताएंगे इनदा formation of surfer tri oxide by the contact process आपको ए रखा है rate of reaction आपको कुश्चन में गिवन है disobedience और rate of disobedience आपको audio का निकानला है आपको oxygen का disobedience निकानला है जल्दी से rate of reaction लिख लिए और जल्दी से answer बताएंगे बहुत simple question है आपके सामने फिर से आ गया है जल्दी जल्दी सारे बच्चे यहाँ पर बताएंगे ठीक है न भई यह same question हो सकता है भई देको काफी सारे questions होते हैं तो आपको भी बता है ठीक है न इतने सारे questions आपको 10,000 की question की series महा युद्ध महा मेराथन आपके अकेडमी पर जो आपका चल रहा है एफ बाली क्लास क्रेस कोर्स इतने सारे questions खरा दिया है न तो आपको भी पताएंगे question हो जाता है repeat तो बताएंगे सारे बच्चे जल्दी जल्दी नेटवर्क आप फिर से यहां पर भाई फिर से आप तयार करो नेटवर्क आप खतम हो गया है तो ठीक है भाई तो जल्दी सारे बच्चे आंसर बताओ कितने बच्चे एक सो चालीस बच्चे लाइब है भई और लाइक की संक्या बढ़नी चाहिए भई लाइक की संक्या भी बढ़ नहीं रही है ठीक है ना लाइक की संक्या बढ़ाओ भई सारे बच्चे ठीक है लाइक की संक्या dt, is equal to minus का d02 upon dt, is equal to, प्यारे बच्चों, 1 by 2 ds03 upon dt, यह आपका rate low है, आप से पुछा है, प्यारे बच्चों, disappearance of so2, मतलब minus का ds02 upon dt पुछा है, और यह value आपको given है, minus का d02 upon dt की 2.5 into 10 की पावर minus का 4, तो यह value निकालने के लिए 2 इधर भेद देंगे, तो multiply कर देंगे, तो 2 into 2.5 into 10 की पाबर माइनस का 4 solve करेंगे तो 5 into 10 की पाबर माइनस का 4 आ जाएगा जो कि आपका प्यारे बच्चों यहाँ पर A option right answer है जिन बच्चों का भी A option आया है उनका एकदम correct answer है बिल्कूल भई A option आपका correct answer है चलिए भई एक अच्छा question देखते हैं इसे आप फिर से यह बाला question का answer बताओ rate of formation of SO3 according to the reaction प्यारे बच्चों आपको दे रखा है तो आपको rate of decomposition of SO2 आपको बताना है rate of decomposition of SO2 आपको बताना है बहुत प्यारा question है एकदम simple, आसान और एकदम प्यारे बच्चों must question है सारे बच्चे एक बार फिर से इस question का जवाब देंगे एकदम correct जवाब देंगे ठीक है ना बागी का मुझे आप पर वहरोसा है कि आपको एकदम सही answer आएगा जल्दी से बताईए वह इस question का answer जल्दी से सारे बच्चे बताईए वह डॉक्टर जोती जी बिल्कुल आपके चैट्स बढ़ रहा हूं में भई ठीक है ना आपकी चैट्स बिल्कुल बढ़ रहा हूं कि को भी देखो बैक कुश्चन में 3.75 क्या देखू सी में भई में 2.5 x 5 होता है सी में क्या देखू में चलिए भई इस question का answer बताईए ठीक है ना इस question का answer बताईए आप अरे नामी का जी देख लिया मैंने भई देख लिया है ठीक है ना आपको concept पता है ना बस बताईए भई सारे बच्चे जल्दी जल्दी बताईए भई बताईए आपको concept पता है अगर आपको लग रहा है कि cv answer हो सकता है तो अच्छी बात है भई कोई दिक्कत नहीं है अच्छी बात है हो सकता है चलिए भई आप इतने लोग बोल रहे हो तो देख लेते हैं बागी का concept आपको पता है क्या दिक्कत है c option अब यह देखो आपका hydrogen में माइनस नहीं है अब आपको पता है hydrogen disappearance है तो hydrogen और nitrogen दोनों में माइनस आएगा बागी का सारा सही है लेकिन दोनों में माइनस कौन लगाएगा भई भई नेगेटिव है पोजिटिव है तो c कैसे होगा भई ठीके न बागी का कर दोनों में negative होता तो आपका c हो जाता कि अब यह वाला question का answer बता भई जल्दी ठीक है यह वाला question का answer बता हो ठीक है वई यह वाला question का answer बता भई मिन बता दिया ठीक है यह वाला गुष्षेन का अंसर बताओ जल्दी खाना मैंने भी नहीं खाया भई अब तक है न वैसे खाना आ गया है अब खाऊंगा भी ठीक है न लेकिन जैसा राजाए थोड़ा सा ठीक है ठीक है ठीक है भई सारे बच्चे बताओ भई नहीं भई गुष्षा है आपसे गुष्षा मेंको वो भी आ जाए पॉसिबल नहीं है पॉसिबल ही नहीं है मेंको गुष्षा आ जाए तो प्यारे बच्चों रेट ओफ फॉर्मेशन ओफ एसो थ्री आपको पता है तो सिंपल सा लगा दो माइनस का बन बाई टू dso2 upon dt is equal to minus का d02 upon dt is equal to 1 by 2 dso3 upon dt यह आपको प्यारे बच्चों पता है तो आपको प्यारे बच्चों value given है यहाँ पर rate of the formation आपको so 3 का कितना है ठीक है ना आपको पता है 1.6 और आपसे पूछा है minus का d02 upon dt तो 2 times कर देंगे तो 2 into 1.6 into 10 की पावर minus का 3 solve करेंगे तो आपका जाएगा 3.d into 10 की पावर minus का 3 तो आपका C option आपका right answer है जिन बच्चों का भी C option आ रहा है एकदम correct answer है भई चलिए ये वाला question का answer बताईए 4 is general chemical change आपको पता है rate of disappearance of A R1 B R2 है और R1 और R2 में आपको relation बताना है ये equation है तो minus का 1 by 2 DA upon dt is equal to minus का 1 by 3 DB upon dt ये आपको पता है minus का DA upon dt आपका R1 है minus का DB upon dt आपका R2 है तो आपको relation बताना है आपका कौन सा relation correct होगा ठीक है ना question ने बोला है disappearance मतलब minus का DA upon dt R1 है और appearance B का मतलब minus का DB upon dt R2 है तो दोनों में आपको correct relation बताना है कौन सा होगा जल्दी से सारे बच्चे answer बताएंगे एकदम right answer बताएंगे सारे बच्चे जो एकदम correct answer है जो एकदम right answer है वो आपको यहाँ पर बताना है ठीक है न वो आपको यहाँ पर बताना है बहुत प्यारा question है एकदम simple question है अच्छा question है सांदार question है और आप सभी को जवाब देना है बिल्कुल आपका A option correct होगा क्योंकि अगर यह R1 है तो प्यारे बच्चों आपको दिख गया होगा यहाँ पर R1 upon me 2 is equal to R2 upon me 3 solve करेंगे तो 3R1 बरावर आजाएगा 2R2 3R1 बरावर 2R2 ए ओप्चन आपका right answer है चलिए यह वाला question का answer बताईए for a general reaction which of the following does not express the rate of reaction आप बताईए सारे बच्चे यहाँ पर इस question का correct answer यह वाला question का answer बताईए simple question एक बढ़ फिर से आपके सामने आ गया है तो यह वाला question का answer बताईए इस question का answer बताईए सारे बच्चे एक बढ़ फिर से ठीक है तो प्यारे बच्चों आपको पता है यह C आपका product है यह minus का sign बता रहा है जबकि product का formation होता है आपसे यही पूछा है does not express तो A आपका नहीं हो सकता है और A में आपका 2 आ रहा है नीचे जबकि A में आपका 3 आना चाहिए था तो यह भी नहीं हो सकता दो नहीं गलत है तो A भी सहिए और D भी सहिए जिन बच्चों ने A बताईए उनका भी सहिए A और D आपका एकदम right answer है ठीक है भई A और D आपका right answer है यह वाला question का answer बताईए आप rate of certain hypothetical reaction आपको given है तो प्यारे बच्चों order आपको बताना है order आपको बताना है जल्दी से सारे बच्चे इस question का answer बताईए एक question और करेंगे और फूर उसके बाद में आपका electro chemistry start करेंगे उसके बाद में electro chemistry start करेंगे तो यह प्यारा question है मासूम सा question है simple question है सारे बच्चे इस question का answer बताईएंगे ठीक है भई इस question का answer बताऊ आप तो आपके general और GK वाले sir है उनसे भी राके sir से भी आपको मिला देते हैं ठीक है न तो आपके अंदर और motivation आ जाएगा Jk वाले सर से और बात कर लेना भई, Jk आपको कैसे बढ़नी है, क्या करना है, कैसे क्या करना है, सब कुछ आपको, Rakesh Sir, Jk वाले सर आपको बताएंगे, थीकर न, Jk के बारे में, तो ये दो questions बच रहे हैं, इनको अपन complete कर लेते हैं, ताकि फिर राके sir आपको आके सारी चीज़े बताएंगे, ठीक है न, उसके बाद में मैं थोड़ा सा खाना खालूँगा, क्योंकि मैं बहुत देर से लगातार बोल रहा हूं, 6 गंटे से, तो बिल्कुल energy of down है, ठीक है न तो एकदम new style में एकदम hero की तरह entry मा रहेंगे, आपकी gk sir वाले, ठीक है न, तो आपको gk sir को आप पैचान नहीं पाएंगा भी देखना, ठीक है बई, तो बिल्कुल इस question का answer बताओ, उसके बाद में मिलवाते हैं, ठीक है न, बिल्कुल, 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 जल्दी जल्दी सारे बच्चे इस question का answer बताओ लेकिन, ठीक न, बिल्कुल भाई सब 6 गंटे हो चुके हैं, लगातार और एकदम हालात हो गई है, खराब, ठीक है न, तो 10-15 मिनिट का rest चाहिए, ठीक है न, बिल्कुल, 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 बताइए बई सारे बच 3, plus 1 by 4, solve करेंगे तो आपका जाएगा 13 upon 12, जो कि आपका D option है, एकदम correct answer है, तो एक question और बच रहा है, इसको और अपन कर लेते हैं, complete, उसके बाद में नया chapter स्टार्ट करेंगे, ठीक है न, तो जल्दी से इस question का answer और बता दीजिए आप, इस question का answer और बता दीजिए, बिच यहाँ पर 0.5 कौन से combination होगा, A, B, C, D आपके 4 option हैं यहाँ पर, तो जल्दी से सारे बच्चे बताएंगे, जल्दी जल्दी सारे बच्चे, जल्दी जल्दी इस question का answer बताएंगे, बिल्कुल आपका C option बिल्कुल correct है, क्योंकि आपको पता है, order पुछा है, जो कि आपका sum ह होता है, reactant का, तो 1.5 minus का 1 और 0, solve करेंगे, तो 1.5 minus का 1 plus 0, solve करेंगे, तो आपका आजाएगा 0.5, जो कि आपका यहाँ पर दिख रहा है, आपको, C option is the right answer, जिन बच्चों ने यहाँ पर C option बताया है, एक दम correct answer है, ठीक है, तो एक question और बच रहा है, I think, तो यह और कर लेते हैं, उसके बाद में physical chemistry आपका हो जाएगा, समाप एक electrochemistry बचेगा, उसको भी करेंगे, एक chemical reaction involved two species, rate of reaction is directly proportional to square of concentration, one of them, एक आपका inversely है, मतलब एक का तो प्यारे बच्चों rate है, वो directly proportional है, square के, और एक है, प्यारे बच्चों आपका inversely proportional, मतलब बन अपॉन B है, इस तरीके का एक का directly है, तो A की power में 2, ठीके न, तो आपका rate बराबर क्या हो जाएगा, के constant A की power 2, और B की power में आपका minus का बन, तो आपसे पूछाए order क्या है, तो आपको पता है, order आपका sum होता है, 2 और minus का 1 का तो आपका solve करेंगे तो 2 minus का 1 solve करेंगे तो order आजाएगा आपका 1 जो कि आपका A option यहाँ पर right answer है तो जिन बच्चों का भी A option आ रहा है एकदम correct है क्योंकि square है तो 2 आ जाएगा inversely है तो नीचे आएगा उपपर जाके माइनस का बन हो जाएगा sum करेंगे 2 minus का बन आपका बन हो जाएगा ठीक है तो मैं बिल्कुल आप राकेसर को भेजता हूं ठीक है ना क्योंकि अब बिल्कुल हालत थोड़ी सी एक दंबो हो गई है ठीक है तो थोड़ी देर आप राकेसर से बात करना फिर करेंगे और फिर inorganic chemistry यहाँ पर समापन करेंगे ठीक है भई तो बिल्कohl यहाँ पर राकेसर से आप बात करेंगे ठीक्हेम मैं राकेसर को भेजता हूं ठीक है बिल्कुल भई बिल्कुल ठीक है ये तो राकेसर आपको मोटिवेट करेंगे और बताइंगे आपको एक्जाम के बारे में कैसे तैयारी करनी है ठीक है भई तो लीजिए आप और ये लीजिए आप राक्टिसर से बात करिए अलो क्या हाल चाल है सब के वैसे मेरे हला तो फोड़ी से खाराब है वह आवाज वगरा थोड़ी सी बेंड बजी हुई है बट हम फिर भी आपके सामने मौजूद हैं तो कैसा लग रहा है आप लोगों को आना अच्छी से तैयारी हो रही होगी जैए अकेडमी में और आप लोगों के चल्दी से बदाई है क्या क्लासिस अच्छी से चल लिए नहीं सर एपल का तो रही रहने तो अगे तो देखिए आपकी गर्ड अप्टर नौन गाइस गुट अप्टर नौन बहुत बढ़िया हूं मैं पिछली बार आप लोगों ने बोला कि सर लंबे बाल बहुत हैं ठीक हैं तो कुछ अच्छे से कमेंट आयते हैं तो इसलिए मैंने सोचा कि बाल कट कर लिए लेते हैं है राइट अगे तो कैसे चल लिए आपकी पड़ाई यह बताइए और कहां-कहां दिक्कत हो रही है मैं उसकी थोड़ा सा आपको स्वलाउट करने की कोशिश करूंगा कैसे स्टेड़ी करनी है यह तो आप लोग को बता दिया कितने रिटेक लेते हो क्या बोला है सर आपके वाइटी एक्चुली देखो होता क्या है कि कुछ टेक्निकल टीम होती है न वो कभी लाइट चली जाती है कभी माइक बंद हो जाता है तो यह सारी चीजें हो जाते जिसकी वज़े से वह फिर कट आने लग जाते हैं राइट और कभी-कभी हम लोगों से भी गलती हो जाती है, ठीक है, सर, नर्सिंग के लिए जीक्य की प्रिपेशन कैसे कर रहे हैं, अभी देखो थोड़ा टाइम लग रहा है, बट जल्दी ही आप लोगों के लिए मैं एक बड़ी क्लास लेकर आ जाओंगा, जिसमें हर टाइप के जि हैं, राइट, और कुछ पूछना है, जल्दी पूछिए बड़ा बट, हाँ मैं बोला ना कि जैसे जीक्य कोशन बंड रहे हैं, मैं फट फट वही कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि पहले वाले जो जीक्य थे, वो हाँ मुझे भी पता था कि वो थोड़े ओल्ड है, बट अब सारा, प्लीज फोर यूपी, वाट, क्या करना है, ये बताईए, ये क्या चल लाए, कहां लड़े हो रही है, क्या आठे, ये क्यों फाइट कर रहे हूं, तुम लोग बेटे-बेटे, क्या लेके आए, वो क्या लेके जाओगे, हैं, खाली आता है, वो खाली आत जाओगे, यही बात है ना सर जीकी कब सी स्टार्ड हो रही है मैं चीज है कि अभी जेज सर थोड़ा सा थोड़े सी बीजी चल रहें राइट तो जैसे ही वो फ्री हो जाते हैं आपर देट हम लोग बात करेंगी कब जीकी क्लास लानी क्यूंकि अभी आप लोग की जैसे कैमेस्ट्री फिजिक्स बायलोजी यह चल रही है ना तो अभी उसकी बीज में टाइम नहीं मिल रहा इस वज़े से मुझे जो है क्लास नहीं दी जा रही है मुझे मैं क्लास नहीं ले पा रहा हूँ ठीक है सर ऐसी कौसी चीजे जो बढ़ती रहती है बढ़ती नहीं है आपका दिमाग हमेशा नया ग्यान लेता ही रहेगा कम नहीं होगा उसमें कोशिश भी गर लो तो पता चल जाएगा हर दिन तुम लोग सुबह उठोगे नई चीज आपके दिमाग में आएगी वो सेट होती रहेगी और बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा आपकी सोच भी इसी में आती है आपकी सोच भी बढ़ती रहती है ठीक है और सबसे बड़ी उमीदे जितनी उमीदे करते हो हर बार आपको नई उमीद करनी पड़ती है राइट सर जीके में थोड़ा करेंट के कोशन भी लेकर आएगा प्लीज हाँ बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं करेंट तो मेरे पास बहुत सारे बढ़े ओके और कुछ किसी को पूछना है क्या हाँ सर जीके में ओके और कोई सर आप भी मेरातन ले लीजिए नेक्स्ट वीक जीके की अब पिछले करीबन 10-15 दिन से मेरा जो घला है वो थोड़ा खराब था बहुत खांसी वगएरा हो रही थी जो अभी बोल लाँ उतना बोल नहीं पा रहा था तो इस वज़े से अभी थोड़ा से मुझे टाइम लग रहा है अभी दवायों पर बैठें और जैसा दवायों धे रहें तो अभी उसी के उपर बैठें तो अभी कोशिश कर रहें कि सही हो जाए जितना जल्दी हो सही हो जाए सर नर्सिंग के एक्जाम में जीके के कोशिशन भी आएंगे किया देखो यूपी हो गया एमस हो गया उनमें से करीबन कुछ कोशिशन तो आते हैं जीके के राइट तो इस वज़े से आप लोग के लिए थोड़ा सा जीके पढ़ना खासा हो जाता क्योंकि देखो अगर उस है ओके चलोए कम मोटिवेशनल कोट हो जाए है है विज्ट आप लोगो को अब जादा मोटिवेट करते होंगे ना जैसर बहें राइट ना और और कोई क्वेश्चन है जल्दी से बताओ फटाफट सर्थ कि असर क्या बोले हुआ रही तुम क्या लिख रहे हुए या बिलकुल या यूपी की हा अच्छा बिलकुल इनोसेंट था मिस्स दीपा कहा रहे है कि 20 वाला बीज चलता है तो है ने तो दीजुकल नहीं चलता हुए सर जी आप 10,000 रुपे जी चुके हो account number बेज दो आये तो आपके नहीं अचार आए तो आपके और नहीं तो नहीं तो मेरे चलो ठीक है फिर आपको में अगर अगर आपके आप मुझे बेज दो तो बड़ी है नहीं आये तो फिर देखते हैं क्या होता है सर हमारा भी गला खराब है पर हमारे हम तो मेराथन क्लास ले रहे हैं ना सही है यह अच्छा है दिमाग अच्छा लगा रहे हो तुम लोग एक बार जरूर तुम लोग के भी सीचीत होगे चलो एक मॉटिवेशनल कॉर्ट हो जाए मेरे हिसाफ से जैसे मैं बोलता हूँ कि सफर में मुश्किलें आए तो हिम्मत और बढ़ती है सफर में अगर मुश्किलें आए तो हिम्मत और बढ़ती है और जैसे टीचर्स वगेरा जो आप लोग जैसे टीचर हैं अगर वो साथ में होना तो मुश्किलें होती नहीं है तो सफर में मुश्किलें आए तो हिम्मत और बढ़ती है अगर कोई रास्ता रोके तो जरूरत और बढ़ती है, आगर बिकने पर आ जाओ, तो घट जाता है, दाम, आक्षा, ना बिखने का अरादा हो, तो कीमत और बढ़ती रहती है, ठीक है? तो अभी तो हार मानने की दूरूत नहीं है, क्योंकि आप भी आप लोग की टीचर ने हार नहीं मानी, तो आप कब तक हार मानो तो उमीद यही है कि आप लोग भूट अच्छा करोगे और उमीद क्या है और आपको जैसर ने बोला नहीं होगा कि आप लोग अगर अच्छे मार्क लिए आते हो अगर आपके सेलेक्शन अच्छा होता है तो शायद जैसर आपको यहां पर भी भूलाएं और सबसे मिलाएं तो जो जो उमीद करके बैटे ना कि सर अच्छे नमबर लिखके आएंगे उसमें क्या, तो आपको एक तो जोब मिलेगी मिलेगी और ऐसोर एक अच्छी कॉलेज मिलेगी, मिलेगी उसके साथ में आपका फ्यूचर बढ़िया रहेगा. देखिए जी के कोशन अगर मैं बता हूँ तो किस तरह से प्रिपिशिन करनी छीए जैसे अगर आपसे पूचा जाए कि WHO का हेड़ कोर्टर कहा है डबल एच में कितने देश आते हैं कितनी कंट्री जाती है इंडिया में WHO का हेड़ कोर्टर कहा है एंड हेल्थ जो डे है वो कब मनाया जाता है ऐसे कुछ काफी कुशंस है ड़लु एच की इस ता अपना कब हुई थी क्योंकि आप लोग का जनरली जो बैसिक फॉर्म बनता है वो इस हिसाफ से बनता है क्योंकि उसमें क्या होता है जैसे आप लोग क्या कहते हैं एंस वगेरा इस हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ जा रहे हो तो उस तरह की कुश्शन ज्यादा देखने को मिलते हैं फिर भी मैं आपको कुछ चीजे बता देता ह होना आपने जैसे पूचा है तो मैं कुछ कुश्शन उस हिसाफ से बता देता हूँ ताकि आप लोग के दिमाग में कुछ ने कुछ चीजे तो रहें राइट चले बताई देते हैं कि आ कि ओके तो एक दो कुश्शन करते हैं आप लोग को समझ में आ जाए तो बढ़िया है कि ओके ओकी ओकी कहां गया था कि ओके एक में टुकिया गया ना मैं आपको बढ़ाता हूँ किस तरह के कुश्शन आप लोग को पढ़ने चाहिए और कैसे नहीं चरिए देख एक क्योश्शन ना एक अच्छा क्योश्शन आया है मेरे सामने कि वर्ल्ड का सबसे पहला नर्सिंग स्कूल कहां पर है वर्ल्ड का पहला नर्सिंग स्कूल कहां पर है ठीक है जल्दी से जवाब दो ताकि मैं आपको बता सकू कि क्या आंसर हो सकता है चलो option भी दे देता हूँ world का सबसे first nursing school कहाँ पर है option आपको मैं दे देता हूँ London USA Russia और India कहाँ पर है world का पहला nursing school कहाँ पर है थोड़ा सा आपको mind अच्छा करता हूँ ताकि आप लोग अगली जो class है वो अच्छे से attend कर पाओ है ना सर जी सर हारेंगे तो नहीं हिम्मत तो नहीं हारेंगे यह बड़िया बात कही है चलो क्या अंसर होगा लंदन लंदन सबका कहने का लंदन मतलब है ना इंडिया पढ़नेश कहा रहें इंडिया मनिशा कहा रहें इंडिया चलिए तो देखिए अब यहां पर जो क्वेशन बना है कि वर्ल्ड की पहली नर्सिंग स्कूल कहां पर है ठीक है तो देखिए इसमेंना कुछ चीजे हैं मैं इसका आपको थोड़ा बता देता हूँ ठीक हैं पहली बात यहां पर यह आती है कि अगर हम लोग नर्सिंग की बात करते हैं तो सबसे पहले नर्स कौन थी ठीक है सबसे पहले नर्स कौन थी किसी को पता है क्या क्योंकि अगर नर्सिंग स्कूल की बात करते हैं अगर नर्सिंग स्कूल की बात करते तो सबसे पहले हमें लोग यह पता होना चाहिए कि सबसे पहले नर्स कौन थी नाइट एंगल स्कूल आफ नर्सिंग लंदन बहुत बड़िया कृष्णा ने अच्छा जवाब दिया ठीक? तो सबसे अच्छा यहाँ पर जवाब यह आता है कि सबसे पहली नर्स किसे माना जाता है स्वरी आजैसे इसमें आंस्वर दिया ना वहीं पर इसका और चुपा हुआ है Florence Nightangle बिल्कुल Florence Nightangle उनका नाम था ठीक है उनके according school बनता है वो बनता है लंदन में कहां बनता है लंदन में बनता है और वहाँ पर सबसे पहले nursing school मिलती है ठीक है वह न अच्छा कोशन राइट चलिए तो ध्यान रखना यह जो कहानी है वो करीबा 19th century की है 19th century की है ठीक है 19th century सताबदी की यह सारी कहानिया आती है जिसमें यह nursing वगरा यह सारी चाहिशने सामने आती है लेड़ी विद दा लैम Florence Nightangle बिल्कुल बहुत बढ़िया ठीक है ओके ठीक है लंदन में एक स्कूल है सर इंडिया में है यह किसने वोला भएहारत के लग श्राही में आंबेश्टी के में बना था उड़ू आजुपाल की तिन बिल्कुल श्राय को चाहा है यह बंक श्राही में करते की जाती है ठेक है, stabilize की जाती है, आया मैज़ा, chemistry की class बंद हो गई, क्या रहे, chemistry की class अभी कहां बंद हुई, अभी तो start हुई है न, right, चलो, अगला question करें, करें, अगला वाला, करें, अगला वाला, ओके, चलिए, अगर आपकी एक धिमाई में देखो, मैं जो है न, जैसन ने पूछा था, एक question, कि अगर कोई normal सा वार्ड होता है, ठीक है, इसको clear कर देते हैं, एक normal सा वार्ड होता है न, उस वार्ड में, जो normal सा वार्ड होता है, उस वार्ड में नर्सिंग स्टाप, के रेशियो में, मरीज जो होता है, ठीक है, वो कितने होने चाहिए है, पैशन, कितने होने चाहिए है, स्टाप और, जो नर्स हैं, और मरीज के बीच में, अनुपात कितना होना चाहिए यानि कि अगर आप किसी वर्ड में जाते हो और वहाँ पर मालोग बिमार लोग हैं और उसके उपर स्टाप भी रखा हुआ है तो किस अनुपात में होना चाहिए यह आपको लोगों को बताया होगा है ना तो जल्दी से बताये क्या आंसर होगा मंजुश्री कहा रहे हैं कि फ्लोरेंस अरे बहुत पीछे चल लेँ आप थोड़ा सा जो एक लाइव का बटन होता है उस पर क्लिक करो तो आप लोग लाइव पर पहुंच जाओगे आयूश्री चक कहा रहे हैं फठान रें फाइव चले ओप्षयन देथा हूं यूश्री ओटान पाइव आप आं Casey और एक भाइव पाइव एंद इसी आई और रेच्व लोटी एनेवगा सुर्टान कैस्या उसे एक पूरा जो country होता ना उस base को लेकर चलते हैं तब जाकर रहना ये base बनता है काफी ऐसी जगे हैं जहां पर ये जो ratio कम भी हो जाता है जैसे जर्मनी वगरा ऐसे कुछ देस होते हैं जहां पर population बहुत कम होती है और वहां पर जो लोग हैं ध्यान रखने वाले या स्टाप्स होगे रहा होते हैं वह जादा होते हैं तो वहां पर ratio चलता है 1 ratio 4 का चलता है 1 ratio 3 का भी चलता है Switzerland जैसे जगे पर तो हर एक घर के लिए एक डॉक्टर अलग से मिल जाता है आप लोग को तो यहां पर क्या होना चाहिए 1 ratio 5 का यहां पर ratio बोल रहे हैं पर अगर सामाने वाड की बात करता हूं तो कितने ratio होना चाहिए डब्लु एच के headquarter जनेवा स्विजलेंड में है Human health and disease के लिए का questions है कहां जा रहे हो तुम लोग जो जो मैं पढ़ा रहा हूं उसकी उपर बात करो ना चलो आप लोग आंसर हो गया है क्या मैं बता हूं सकांसवर वन आदे वन रेशियो 5 है और आदे वन रेशियो 6 है कुछ लोग वन रेशियो 10 भी बोल लेते ना हां चलिए देख कुछ चीजे बदाता हूं क्यूंकि मुझे ना कुछ चीजे समझ में नहीं आय थी बट मैंने सर्च किया था उस सर्च के हिसाफ से आपको कुछ पॉइंट बता देता हूं याद रहना चाहिए आपको ठीक है मैंने क्या बोला नॉर्मल वर्ड का बोला राइट नॉर्मल वर्ड का बोला ना नर्मल वार्ड में क्या होना चाहिए? जो रेशियो होना चाहिए एक मरीज और कुछ मरीजों और उस नर्सिंग स्टाप का होना चाहिए वन रेशियो सिक्स ये कौन सा है? नर्मल वार्ड है ठीक है? अगर मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा दूँ जैसे ICO हो गया या हम लोग कुछ और बात करते हैं जैसे Emergency जो चीजे होती है वहाँ पर कितना होता है तो ध्यान रखना वहाँ पर होता है One Ratio One या One Ratio Two ठीक है कहाँ पर जहाँ पर ICO है या Emergency जो वर्ड लगता है वहाँ पर One Ratio One One Ratio Two के इसाब से वहाँ पर काम होता है ठीक है समझ में आया ठीक है और अब जो आप लोग One Ratio Four की बात कर रहे हो न One Ratio की जो Four की बात कर रहे हो वो भी कहीं जगे सही है बट वो कहाँ पर सही है में बता रहा हूँ वो होता है सुपर स्पैसिलिटी वार्ड में होता है जहां पर अच्छी सी वैसिलिटी होती है वहाँ पर One Ratio Four की बात होती है राइट आया मज़ा इस क्वेशन में अरे एलके सब आ जाएंगे कहां जाने वाले हैं वो तो यहीं आने वाले हैं न मुझे पता आप लोग को पढ़ना है बर अभी यहाँ पर बात कर ले थे हैं ठीक है चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं कि इंडिया में अभी हालाद किया है जब इंडिया के मैं हालाद बताओंगा तो आप लोग डर जाओ गए तेके अभी आंकड़े आये थे 2022 के टाइम है 2022 के टाइम है उन्होंने ये बोला है कि एक nursing staff या एक बात करते हैं एक nurse के जो nurse है उसके हिसाब से जो ratio बनता है वो कितना बनता है तो ध्यान रखना एक ratio 146 यानि कि एक nurse है और 406 मरीज हैं इतना बड़ा gap है तेके यह हम लोगों कम करना है यहां पर तो जो हलात है वो अलग है बट अभी इंडिया में हलात क्या है वन रेशियो 476 यह कहां पर है इंडिया में है 2022 के आंकड़े थे जिसमें यह बोला गया था थे के हाल थोड़ा wait करना ना सर बिचारे कब से बोल रहा है थोड़ा सा आप लोग को उनके हिसाफ से देखना चाहिए थे के समझ में आया तो समझ रहा हो न कितने हम लोगों को इस टाप चाहिए अभी तो बहूत सारे स्टाप चाहिए राइट चलियो ठीक है यहां तक पहुंच गए चलो एक और question मेरे दिमाग में आ रहा है अब इंडिया की बात करी लिए तो एक और question करते है चलो तो मुझे यह बताएगा कोई कि इंडिया sorry इंडिया की पहली नर्स कौन थी इंडिया की पहली नर्स किसे बोला जाता है इंडिया की सबसे पहली नर्स कौन थी जल्दी बताएगा जिसने exactly training ली थी नर्सिंग की वो कौन थी इंडिया की सबसे पहली नर्स का नाम क्या था Mother Teresa No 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 Mother Teresa का नाम ली एग्जेकली जिसने नर्स की training भी ली थी उनका नाम बदाएगे Florence Night Angle World की है राइट समझेगा World की सबसे पहली नर्स थी बट इंडिया की सबसे पहली नर्स कौन थी यहाँ पर जो आंसर मुझे देखने को मिला हुआ है इनोसेंट मिस दिपागा Mother Teresa नहीं है ठीक है चलो एक ने बहुत अच्छे से जवाब दिया है और यहाँ पर बिलकुल मिस दिपागा सही कह रही है बाई काशी बाई उनका नाम था और यह भी करीब है इनकी भी कहांईज ao 19th के टाइम की है यानि कि लगबग आप सोचके से ले 1880 के आसमास की जो बात है ये नर्स बन कर आए थी काशी बाई इनका नाम था पहली इंडिया की ये नर्स है हैं जैसे अब लोग नाइट अंगल बोल रहते हैं ना फ्लोरेंस नाइट अंगल यह इंडिया की फ्लोरेंस नाइट अंगल थी ठीक है तो यह चीज़े हैं कि समझे आप कि समझ भाया कोई शोयगा नहीं बदमाशों अरे यह आगए देखो आप लोग के बीच आकिरकार आई गए हैं है ना ऐसे कैसे पिछे रहे सकते हैं इस पिड़ा बैट यह की बाद है प्रीति सिंग कह रहा है आग। यह यह याद नहीं रहा है यह यह इंटेकर अप फ्लोग के पूछा नहीं जाए कैसे बाई काशी बाई गनपत देखो गनपत जो पीछे की जा हूँ है वो उनके हजमेंट का नाम है राइट तो बाई काशी बाई उनका सही नाम था समझ में आया कुछ अच्छी कोशिन है मज़ा आया नहीं इनमें तो ऐसे कोशिन करेंगे हम लोग जब हमारी क्लासिस होगी सब्सक्राइब नहीं करते हों और साथ में आप लोग सब्सक्राइब भी नहीं करते हो राइट तो सर आकिरकार खाना खाकर आई गए हैं पता नहीं कौन सी स्पेसिल जी चीज खाके हैं चेहरे पर रोनक आई गई आकिरकार और उनके साथ में कुछ और भी आया था भी यह आ गया उनका फ्रेंड आया है चलो तो तो आकिरकार वो वक्त आई गया है काफी मुददेतों के बाद काफी कुछ आप लोगों की क्या कहते हैं प्रातना के बाद की सर आकिरकार खाना काकर आई गया है ठीक है तो क्या कहते हैं सर पनी टिका एंड वगरा ऐसा कुछ था राइट तो मिलते हैं सर मैंने कुछ लिखा है मिटा देना कोई दिक्षत नहीं है नॉर्मल वर्ड की बात की है मने अगर आप अब होस्पिटल की बात करी लिया अकिरकार अब होस्पिटल जाने वाले ये लोग तो कि अगर का कुछ तो सिखेंगे अगर कुछ टाइम तक आप ही पढ़ाई आरे सर बिल्कुल यहीं सर पढ़ाएंगे लोके अंदर सरी पढ़ाएंगे आप टैंसन मदलो 12-13 गंटे भी यहीं है बिल्कुल न रुकेंगे न जुकेंगे राक्या सर को एक बार और बुलाया जाए यह मुझे लग रहा है दो से तीन कुछेन आपके एक जम आई जाएंगे तो करेंगे फिर से कमर कस लीजिएगा और फिर से तैयार हो जाईएगा एक नई उडान के लिए एक नई उडान के लिए तैयार हो जाईए भाई साथ शेहजार बच्चे इस किलास को अभी तक अब बच्चे इस किलास को देखेंगे ठीक है भाई साथ मुझे फोलोर्स चाहिए क्या करोगी फोलोर्स का बताईए मुझे तो भाई खाना खाया हूं एनर्जी आ गई है और अब मचाएंगे धवा का ठीक है तो बहुत सारी चीजे खाके आ गया हूं एनर्जी पूरी आ चुकी है तैयारी पूरी है ठीक है आप सभी की और अब करेंगे अपन फिर से इन और्गेनिक केमेस्ट्री का समापन कमर कसली जीए का इन और्गेनिक केमेस्ट्री जो आपको समश्या देती है वो आप समश्या यू यू चुटकियों में दूर हो जाएगी ठीक है न क्यों काफी ज्यादा important होते हैं काफी सारे questions आते हैं तो तयार हो जाइए इस सहरे बच्छे बहुत जल्द इन और गनीक chemistry की शुरुत करेंगे एकदम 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 बहुत ही खतरनाग तरीके से आपन इन और्गेनिक केमिस्टी की सुरुवात करेंगे बहुत पनी टिक का रहे पनी टिक का ने पता नहीं क्या क्या खा के आ गया हूँ ठीक है ना बिल्कुल काफी सारी मिठाई भी खाई है मिनास ठीक है ना ठीके ना पनी टिक का भी खाया है ठीके ना बिलकुल जूस भी पी लिया है ठीके ना सब कुछ खालिया है अब आप भी खाली जिएगा ठीके ना लेकिन लेकिन किलास सोटके नहीं जाएंगे क्लास में बने रहेंगे क्लास चलती चलती में आप खाएंगे ठीके ना क्योंकि मुझे आप दिख नहीं रहे हो मैं आपको दिख रहा हूँ ठीके ना मुझे आप दिख नहीं रहे हो लेकिन मैं आपको दिख रहा हूँ इसलिए आप चलती क्लास में खाएंगे ठीके ना बिल Ectrochemistry को start करेंगे उससे पेल एक joke आपको पता है बच्पन में बच्पन में आपको पता है आप सब के दोस्त रहे होंगे तो यहां पर आपस में जगड़ा होता था खाने पीने की चीजों के लेके तो तुझे दोस्त कहूं या कुरकुरा तु टेडा है पर साले मेरा है ठीक है न तो बिल्कुल बिल्कुल दोस्त कैसे भी हो दोस्त होते हैं मुसीवत में दोस्त बहुत काम आते हैं तो बच्पन की याद आपको दिला दी है मैंने आपस में देखो बच्पन में आपस दूसरे से बात कर रहे हैं तो बच्पन की याद आपको दिला दी है ठीक है न बिल्क ठीक है तो बच्पन की याद दिला दी है तैयार हो जाईएगा अब आपन इलेक्ट्रो केमिस्ट्री का समापन करेंगे और आ चुका है आपका इलेक्ट्रो केमिस्ट्री उसके बाद इन और्गेनिक केमिस्ट्री की सुरुआत करेंगे ठीक है भई तो बिल्कुल इलेक्ट्र लग रहा है कि इलेक्ट्रो केमिस्ट्री क्या है तो याद रखना प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका क्या होता है केमिकल एनर्जी चेंज होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में केमिकल एनर्जी चेंज होती है आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में और electrical energy change होती है chemical energy में तो एक ऐसा process है जहाँ पर chemical energy electrical energy में और electrical energy chemical energy में change होती है तो यह आपका electro chemistry कहलाता है यह आपका electro chemistry कहलाता है दो यहाँ पर चीजे के cell के बारे में बात करेंगे एक होता है electrolytic cell और एक आपका होता है Electrochemical Cell या Galvanic Cell भी बोल सकते हैं Electrochemical Cell ठीक है तो प्यारे बच्चों यहाँ पर दोनों के बारे में आपको मैं बता देता हूँ Electrolighting Cell जो आपका होता है यह Electrical Energy को Change कर देता है किसमे Chemical Energy में जबकि Electrochemical जो Cell होता है यह Chemical Energy को Change कर देता है किसमे Electrical Energy में तो यह प्यारे बच्चों आप सभी को यहाँ पर पता होना चाहिए ठीक है ना यह आप सभी को यहाँ पर पता होना चाहिए कभी भी आपसे पूछा जाए तो आप प्यारे बच्चों यहाँ पर जवाब दे सकते हैं आप जवाब दे सकते हैं तो Electro Chemistry क्या है Electro Lighting Cell क्या है Electro Chemical Cell क्या है किस तरीके से आपको एप्रोच करना है I think सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा I think सारे बच्चों को Clear हो गया होगा जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ कि हाँ Sir Clear हो गया है अब आगे बढ़ जाओ ठीक है बाई बिल्कुल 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 तो अब प्यारे बच्चों यहाँ पर एक आपका important question बनता है याद रखना कभी भी आपसे cell का reduction potential पूछा जाए तो यह होता है आपका e naught of cathode e naught of cathode minus e naught of anode e naught of cathode minus e naught of anode e naught आपका reduction potential को बोलता है cathode जहाँ पर आपका reduction होता है आप सभी को पता है anode जहाँ पर आपका oxidation होता है ठीक है ना याद रखना cathode मतलब जादा वाला यह trick याद रखना जिसकी value जादा है वो cathode anode मतलब कम वाला जिसकी value कम है वो आपका anode होता है ये आप याद रखेंगे तो आपका question कभी भी गलत नहीं होगा एक important आपको याद रखना है जो आपका reduction potential होता है जो आपका reduction potential होता है वो प्यारे बच्चो directly proportional यहाँ पर होता है oxidizing power के याद रखना directly proportional होता है आपका oxidizing power के और inversely proportional होता है आपका reducing power के inversely proportional होता है आपका reducing power के inversely proportional होता है आपका reducing power के तो यह आपको direct relation याद रखना है reduction potential directly proportional to oxidizing power inversely proportional to reducing power जो कि आप सभी बच्चों को याद होना चीए कभी भी आपसे पूछा जा सकता है और आप यह रिलेक्शन याद रखोगे तो आप यहाँ पर आसानी से आंसर बता सकते हो ठीक है भई तो यह भी आप सभी बच्चों को यहाँ पर पता होना चाहिए उसके बाद में आप सभी की famous equation आप सभी को यहाँ पर याद रखनी है nourish equation जिसको बोलते हैं सारे बच्चों को वैसे पता है तो nourish equation क्या है सारे बच्चे ध्यान रखेंगे क्या होती है e cell बराबर e naught cell minus में 0.0529 upon में n log में प्यारे बच्चों आपका होता है आप सभी को बता है qc qc मैंने आपको अभी बता दिया है chemical equilibrium में product की concentration upon में reactant की concentration ठीक है नहीं यहाँ पर product की concentration upon में reactant की concentration आ जाएगा n आपका होता है number of electron transfer number of electron transfer होता है ठीक है e naught cell आपको पता है e cell आपको पता है nourish equation बोलते हैं अगर equilibrium पर बात की जाएगी तो at equilibrium प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा आपको पता है equilibrium पर आपका e-cell आपका 0 हो जाएगा और अगर e-cell 0 हो जाएगा तो यहां से एक नया relation आजाएगा e-note cell बराबर 0.0529 upon में n और log में kc की जगे प्यारे बच्चों क्या आजाएगा आपका qc आजाएगा kc की जगे आपका क्या आजाएगा qc यहां पर आजाएगा तो यह प्यारे बच्चों आपका direct relation है qc की जगे qc की जगे आपका kc आजाएगा यह qc नहीं है यह आपका है log kc ठीक है ना क्योंकि equilibrium पर बात कर रहे हैं अपन तो e-cell आपका 0 हो जाएगा और qc आपका kc के बराबर हो जाएगा तो आपका simple सा यह नय relation आ जाएगा ठीक है भई बिल्कुल बिल्कुल तो आप थोड़ा सा थेज चलना पड़ेगा क्योंकि आप अपन को inorganic और organic भी करनी है तो नरेश टिक्रेशन आपको समझ में आ गए होगा equilibrium पर क्या करना एग होता है प्यारे बच्चो आपकी resistivity एग होता है प्यारे बच्चो आपकी conductivity specific conductivity भी बोल सकते हैं रजिस्टेंस आप सभी को पता है र वरावर रो एल अपोन ए simple सा यह सारे बच्चों को पता है unit आप सभी को पता है ओम होती है resistance की conductance आप सभी को पता है conductance पराबर होता है बन अपन आर तो यहाँ पर इसको बोलेंगे प्यारे बच्चो अपन ओम inverse ओम inverse बोलेंगे जो कि याद रखना unit अपन ओम inverse को साइमन्स या फिर S से denote करते है resistivity आपको पता है यहाँ से ओ जो आपका row होता है यह resistivity होता है जो कि ra upon l हो जाएगा unit आपको निकालना है तो ohm meter square या फिर direct अपन ohm meter square upon में प्यारे बच्चो आप meter लिख देंगे solve करेंगे तो आपका ohm meter आजाएगा ठीक है न? ohm meter आजाएगा specific conductivity याद अखना कपा से denote करते हैं जो कि आपका बन अपन रो होता है inversely proportional कर देंगे तो बन अपन ohm और प्यारे बच्चो मीटर solve करेंगे meter या centimeter भी unit ले सकते हैं ठीक है न? meter ले सकते है या फिर ohm और centimeter भी ले सकते हैं अपन ठीक है न? तो बिल्कुल अपन यहाँ पर यह centimeter भी ले सकते हैं ठीक है न? जैसा आपको सही लगे और बन अपन ohm और प्यारे बच्चो आपका यहाँ पर ohm के बाद में centimeter inverse कर देंगे तो आपका ohm inverse और centimeter inverse हो जाएगा ohm inverse आपको पता है s से डिनो कर देंगे सिमन्स और आपका ही आ जाएगा centimeter inverse तो आपका प्यारे बच्चो सिमन्स और आपका centimeter inverse यह 4 चीज आपसे पूछी जाए अगर कभी भी resistance क्या है, conductance क्या है, resistivity क्या है, conductivity क्या है चारों चीज की unit आपसे पूछी जाए तो लोग आपको याद करवाते हैं मैंने आपको derive करके बता दिया है चारों की unit कि आपको कैसे याद करनी है कभी भी अगर exam में question पूछा जाएगा तो आप आसानी से ये चारों चीज के जवाब दे सकते हैं और प्यारे बच्चों आप बिल्कुल यहाँ पर सई question आप यहाँ पर कर सकते हो ठीक है भई, काफी बच्चे personal बात अभी भी कर रहे हैं जो कि मैं चाहता हूं कि नहीं करें तो अच्छा है तो यहाँ चेक करते हैं कितने बच्चे अभी चल रहे हैं 141 बच्चे जुड़ चुके हैं लाइक की संक्या बढ़ती रहनी चीए भई लाइक की संक्या बढ़ती रहनी चीए ठीक है लाइक की संक्या बढ़ती रहनी चीए कोडिनेशन कंपाउंट का बेट कर रहे हैं बहुत जल्द कोडिनेशन कंपाउंट आ रहा है उसके बाद में प्यारे बच्चो याद रखना एक आपका होता है मोलर कंडुक्टिविटी इसको याद रखना डेल्टा एम बरावर कपपा इंटू 1000 अपउन C सब फॉर्मला है मोलर कंडुक्टिविटी का जो कि आपको याद रखना है कपपा आपको पता है C आपको पता है सबसे इंपोर्टेंट है आपका फैराडे का first low first low फैराडे का क्या बोलता है अभी मैं आपको बताऊंगा Faraday का first law आपका क्या बोलता है Faraday का first law बोलता है ये कोई भी एक electrode है इस पे कितना mass deposit होगा ये directly proportional होता है इसमें कितना charge flow हो रहा है तो जो mass है वो directly proportional होता है क्योंकि याद रखना directly proportional है तो यहां से प्यारे बच्चों mass बराबर directly proportional है आपका constant आजाएगा Q आपका charge है chemistry में physics में आपको बताया होगा Q बराबर IT तो Z बराबर IT हो जाएगा M बराबर Z की जगे equivalent weight upon 96 500 कुलाम लिख देंगे into I into T I आपको पता है current है T आपका time है E आपका equivalent weight है और equivalent weight आपको मैंने अभी बताया है जो कि आपका molecular weight upon N factor होता है N factor basically आपको पता है charge होता है catein, anion, acid, base का तो ये आपका faraday का first low है ठीक है ना ये आपका faraday का first low है जो आपसे पूछा जा सकता है simple सा है कोई भी electrode है इस पे कितना mass deposit होगा ये depend करता है कि इसमें कितना charge flow हो रहा है तो जो mass deposit होगा वो यहाँ पर जो charge flow हो रहा है इसके directly professional होता है तो यहाँ पर Z constant आजाएगा जो कि आपका equivalent weight upon 96,500 कुलाम होता है I into T कर देंगे faraday का ये first low आपका clear हो गया होगा तो अगर faraday का first low clear हो गया है तो जल्दी से सारे बच्चे comment करके yes sir लिख दो और अपन बात करते हैं faraday का second low के बारे में faraday का second low के बारे में बात करते हैं faraday का second low के बारे में बात करते हैं ठीक है ये बोलता है प्यारे बच्चो माल ली जीए ये तीन electrode है और ये सारे के सारे series में प्यारे बच्चो connect है सम्में current आपका यहाँ पर same flow हो रहा है सम्में आपका current same flow हो रहा है तो याद रखना प्यारे बच्चो next chapter लो सर्जी chapter का बेग लोग है अरे लेंगे भई लेंगे थोड़े इंतिजार करो ठीक है तो यह आपका क्या बोलता है जो प्यारे बच्चो रेशियो होगा mass का m a m b m c ठीक है यह मालो a है यह b है यह c है यह प्यारे बच्चो इनका equivalent ratio के बरावर होगा e a e b और प्यारे बच्चो e c equivalent के ratio के बरावर होगा equivalent weight आपको पता है ठीक है ना क्या होता है सेकिंड लो है ठीक है बई तो यह सभी बच्चों को clear हो गया होगा अब सारे बच्चे यहां पर correct answer बताएंगे questions करेंगे यह chapter हो चुका है समाप physical chemistry complete हो चुकी है आपकी फिजिगल केमिस्ट्री जो इतना बड़ा पॉर्शन होता है उसको अपने कर दिया है कम्प्लीट कुश्चन्स थ्योरी सौट्रिक फॉर्मला सब कुछ आपका जो डर था वो पूरा मैंने वगा दिया है क्योंकि फिजिगल केमिस्ट्री प्रॉब्लम देता था इस वज़े से इसको मैंने पहले लिया है क्योंकि स्टार्टिंग में एनर्जी ज्यादा होता है इस वज़े से मैंने आपको यह पहले पढ़ाया और कंप्लीट 11 और 12 दोनों आपका कंप्लीट हो चुका है ठीक है कंप्लीट आपका यहां पर फिजिगल केमिस्ट्री हो चुका है और बिल कर रहा हूं आपके सामने कुश्यन आ गया है कि कुश्चन साब कर रहा हूं आपके सामने कुश्चन से जल्दी से आप सारे बच्छे आंसर बताओ कि ठीक है बई तो मैंने आपको अभी बताया था ट्रिक कि रिड़क्षन पोटेंशल डारेक्ली प्रोपोर्शनल होता है आपके ऑक्सिडाइजिंग पावर के और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है आपका रिड़ुसिंग पावर के आपको दे रखा है रिड़ुसिंग पावर का ओडर पूछा है तो रिड़ुसिंग पावर किसका ज्यादा होगा जिसका रिड़क्षन पोटेंशल कम होगा तो सबसे कम किसका है आपका B का क्योंकि माइनस में है तो B फिर आपका यहाँ पर C और फिर आपका A तो A option is the correct answer B, C, A is the right answer C option नहीं होगा भई C option नहीं होगा आप ध्यान से देखो माइनस में जो संक्या है वो सबसे कम होती है जितना ज्यादा माइनस में है वो उतना ही कम होता है तो आपका B, C, A is the correct answer B, C, A is the correct answer जिन बच्चों के भी B, C, A, A option आ रहा है वो correct answer है क्लास आपकी वाई साब 12 गंटे की क्लास है 8 वजे स्टार्ट हुई थी तो 8 वजे तक चलेगी तो 8 वजे तक चलेगी वोड़ा पहले खतम कर देंगे क्लास को ठीक है भई न्यू इस्टुडेंटों तो आपका स्वागत है भई हमारी क्लास में बताए भई सारे बच्चे ठीक है भई अब ये वाला कुश्चन का अंसर बताए आप इनॉट की बैल्यू प्यारे बच्चो आपको पता है चील टू टू इलेक्टरों के लिए इतनी है तो आपको रियक्शन उल्टी किये जा रही है तो आपकी इनॉट की बैल्यू क्या होगी ये वाला कुश्चन का अंसर बताए बहुत प्यारा कुश्चन है इनॉट की बैल्यू आपको एक रियक्शन की दे रखी है और दूसरी रियक्शन की पूछी है जल्दी से सारे बच्चे ये वाला कुश्यन का अंसर बताईए जल्दी से सारे बच्चे ये वाला कुश्यन का अंसर बताईए एकदम प्यारा कुश्यन, एकदम मुन्ना और एकदम नन्ना सा कुश्यन है सारे बच्चे इसका अंसर बताईए चंचल जी सुपर क्लास क्या बात है भाई सब अरह भाई सब ठीक है भाई तो ये आपका आपको पता है बन बॉन थी शिक्स उल्टा करेंगे नेगेटिव हो जाएगा तो बी ओप्सन आपका करेक्ट आंसर है ये वाला कुशन का आंसर बताईए एक रियक्षन आपको दे रखा है इनॉट बैल्यो आपको गिवन है दूसरी का पता है तीसरी का आपको निकानला है मैंने आपको तरीका सिखा रगा था F e प्लस 3 कनवर्ट हो रहा है आपका किसमे F e प्लस 2 में आपका कनवर्ट हो रहा है ठीके और F e प्लस 2 से अपन क्याँ पर आ रहे है F e में आ रहे है F e प्लस 3 से F e प्लस 2 से F e F e प्लस 2 से F e की वैल्यो आपको इनॉट की वैल्यो पता है माइनस में 0.44 और F e प्लस 3 से लेके F E में आ रहे हैं तो total value आपको पता है E naught की minus में 0.036 और आपसे पूछा है F E plus 3 से F E plus 2 ये वालू value पूछी आपसे तो प्यारे बच्चों आपको पता है मैंने बताया था E naught की value minus में 0.036 कितने electron का transfer हो रहा है 3 से 1 में 3 का is equal to ये value आपको निकान लिए electron का transfer हुआ 1 plus electron का transfer हुआ कितना 2 से आपका 2 into value आपको given है minus का 0.44 तो solve करेंगे यहां से तो X बराबर आजाएगा 0.771 तो आपका D option यहां पर correct answer है तो इस तरीके का questions कभी भी आए तो आप आसानी से solve कर सकते हैं 3 से 2, 2 से आपका 1 ये value निकान लिए है ये आपको दे रखी है total दे रखी है तो total बराबर ये प्लस ये तो जो एक unknown होगा वो value आपके निकल के आजाएगी D option यहां पर correct answer है जिन बच्चों का भी D option आया है एकदम correct answer है इस तरीके से अपन यहां पर approach कर सकते हैं को और अपन यहां पर correct answer लेके आ सकते हैं जो कि आपके सामने आवाया भी है डी option आपका right answer है जो कि आपके सामने आया भी है डी option आपका एकदम right answer है ठीक है भई तो finally physical chemistry का समापन हो चुका है और अब आजाईए सारे बच्चे यहां पर सारे बच्चे आजाईए यहां पर इन औरगनिक स्टार्ट करेंगे ठीक है भई जल्दी से सारे बच्चे इस जादू को देखी अच्छे से उसके बाद में अपन इन औरगनिक स्टार्ट करेंगे और उसके बाद में फिर अपन औरगनिक करेंगे 50% data बच्चा है ठीक है जल्दीची इसको देख लो फिर में इसको आपका इस्टार्ट करते हैं इन और गेनिक के अत्पी को इस्टार्ट करते हैं ठीक है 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 करते हैं स्टार्ट इन और गेनिक केमिस्टी का ठीक है ठीक है और अब बाइसा बच्चे डर रहे हैं क्या इतनी अच्छी चीज लेके आया हूं आपके लिए और आप बोल रहे हैं बच्चे डर रहे हैं वहीं ऐसे कैसे हो सकता है मोटू पतलू वाला है ऐसा गया आजाओ सारे बच्चे आजाओ वही करेंगे स्टार्ट फिर क्या बोलते हैं करें स्टार्ट इन और गेनिक को फिर इन और गेनिक केमिस्टी स्टार्ट की जाए क्या वोलते हो भाई क्या बात है बेरी गड़ क्या बात है वही साथ ठीक है वही तो चलते हैं और इन और गेनिक केमिस्ट्री का फिर्स्ट चेप्टर आपका पीरिडिक टेबल स्टार्ट करेंगे तो देखो पीरिडिक टेबल की आपको जरुद क्यों पड़ी सारे बच्चे ध्यान से सुनना अठारा सो में एकत्तिस एलिमेंट थे अठारा सो पैंसट में 63 एलिमेंट थे और 2016 में प्यारे बच्चों जाके कम्प्लीट प्रीडिक टेबल आपको मिल पाया जब आपके ठीके ना जो कि आपका सिंपल सा Z minus B के वड़ाबर होता है ठीके भाई उसके बाद में आपको यहां पर मोघ लिए जो आपको दिख्च रहा है स्वीडिक थिस्ट थिके वाई इनके बारे मैं आपको पता ही है उसके बाद में आप बात करते हैं perfect table के वारे में यह आपके सामने पिरोडिक टेबल है ये आपका प्यारे बच्चो एस ब्लॉघ होते हैं ये आपके कंपलीट डी व्लॉघ होते हैं ये प्यारे बच्चो आपको पता है ऐफह नीचे i7 एफ एलिना की रफ मोज़ाथ सारे बच्चों को ट्रिक याद है ठीक है Ctrl बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी बेंगान अलू गाजरिन थेला कहे सिता जी सुनो प्रवू नानी पापासु सब बिमार ओल्ड इस्टाइल से टीपो फिरकल वहार आई अंटी हीना नीना की और करीना की जिरोक्स रानी साइंस टीचर बिनिता करपला नी मन फैको नी क्यों जान जलाती हो यारी जरा निवा मोद तक रुके राहे पे आग में कुझ्जा ला अट्टा बरना प्यारे बच्चो इदर उदर पिटाई होगी तो यह सिंपल सा पिरोडिक टेबल है यह आपके अलकली मेटल अलकलाइन अर्थ मेटल है आप सभी को पता है यह आपके प्यारे बच्चो यहां पर हेलोजन सीरीज है इनर्ट गैस है बोरोन फेमली कारवन फेमली नाइट्रोजन फेमली ऑक्षन फेमली डी ब्लोक वीडियो भी आपको चैनल पर बहुत सारी डाल रखी है आप सभी को पता होगा 10th में भी आ जाता है ये तो ठीक है ना तो इसके बारे में तो मुझे ज्यादा करने की जरूत है नहीं ज्यादा चर्चा करने की आपको अच्छे से पता है इन सब चीजों के बारे में अच्छे से आपको याद भी होगी ठीक है ना उसके बाद में प्यारे बच्छों यहाँ पर सबसे important बात करेंगे अपन S orbital जो होता है दो electron बर सकते हैं दो group होते हैं P orbital में 6 electron बर सकते हैं इसलिए 6 group होते हैं D orbital में maximum 10 electron बर सकते हैं इसलिए आपके 10 group होते हैं इसलिए आपके यहाँ पर 14 group यहाँ पर होते हैं यह आपको important है जो कि आप सब भी को पता होना चाहिए ठीक है तो यह classified है प्यारे बच्छों based on the block तो आपके simple सा SPDF का आपको funda clear हो गया होगा ठीक है बई तो यह funda भी आपको clear हो गया होगा ठीक है सारे बच्छों को उसके बाद में प्यारे बच्छों अपन देख सकते हैं यहाँ पर S block के बारे में electronic configuration कैसे वरते हैं याद रखना जनरल electronic configuration आपको पता होना चाहिए एनेस बंटू टू होता है बनेस टू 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 इसका 3S1 ठीक है न इस तरीके से electronic configuration सबको आता ही है भरना इसके बाद में आपन पी ब्लॉक के बारे में भी देख सकते हैं याद रखना एनेस टू जनरल electronic configuration एन पी बंटू 6 यह आपका जनरल electronic configuration है यह पी ब्लॉक है गुरूप नंबर 13 14 15 16 17 18 इनर्ट गैस हेलोजन ऑक्षिजन और आपके नाइट्रोजन कारवन और बोरॉन ठीक है ना यह आपके मेटलोईड है याद रखना नॉन मेटल है वह आपके मेटल से ठीक है ना यह पीडिएफ में जाएगे आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना यह ट्रांजिशन एलिमेंट है याद रखना जनरल electronic configuration एन माइनस का बन डी बंट से टैन और एनस टू और ट्रिक मैंने आपको ब सिर्फदे रखना अमीं आड लाई ठीक है ना तो यह आपके यह पर एलिमेंट है कि उसके बाद में प्यारे बच्चों एक चीज आती है आपका इस्क्रिणीगफैक्ट एक आपका आता है इस्कीरिणीगफैक्ट इसको अपन सिलडिंगफैक्ट भी बोल सकते हैं इसको इस आपका nucleus है और ये प्यारे बच्चों आपको पता है electron है जो की चक्कर लगा रहे हैं तो ये प्यारे बच्चों positive charge electron को पकड़े रखेगा लेकिन last वाला electron इतना अच्छे से नहीं पकड़ पाएगा क्योंकि electron electron के बीच में repulsion हो जाएगा और जब repulsion हो जाएगा तो यहां पर प या फिर यह आपका कहलाता है क्या shielding effect या फिर प्यारे बच्चों इसको अपन क्या बोल सकते हैं screening effect ठीके ना shielding effect भी बोल सकते हैं और screening effect भी बोल सकते हैं जो कि आप सभी बच्चों को clear हो गया होगा आप पढ़ भी सकते हैं एक बार ठीके ना आपको दिख रहा है ये nucleus है attraction rep repulsion ठीके ना और आप पढ़ भी सकते हैं this decrease the force of attraction between the nucleus and the balance electron so it's called shielding effect या screening effect ठीके भई यहां तक clear है क्या सारे बच्चे जल्दी सारे बच्चे बताओ यहां तक clear है क्या सभी बच्चों को यहां तक clear है क्या सभी बच्चों को आरे बोलो भई यहां तक clear है क्या जल्दी जल्दी सारे बच्चे बोलो यहां तक clear है सभी बच्चों को भई बहुत important section है याद रखना inorganic chemistry बहुत important section है और इसको कोई miss नहीं करेगा सब कुछ यहां पर पढ़ जाएगा कि यह सब्सक्राइब कि यह सब्सक्राइब देखो इधर देखो सारे बच्चे एक कुश्चन्स आप से पूछा जाता है एटोमिक रेडियस के बारे में तो याद रखना प्यारे बच्चो अगर पीरेटिक टेवल में अपन लेफ्ट से राइड जाते हैं लेफ्ट से राइड जाते हैं तो साइज आपकी क्या करती है इंक्रीज करेगी एटोमिक रेडियस भी इंक्रीज करेगी लेफ्ट से राइड जा रहे हैं साइज आपकी डिक्रीज करेगी तो आपकी एटोमिक रेडियस भी क्या करेगी डिक्रीज करेगी यह आपको पहला कॉंसेप्ट है एटोमिक रेडियस के बारे में जो कि आप सभ इंक्रीज करेगा एक आपसे पूछ जाता है यहां पर प्यारे बच्चो आइनिक रेडियस के बारे में आयनिक रेडियस के बारे में पूछा जाता है, सारे बच्चे द्यान से सुनो तो प्यारे बच्चों कभी भी आयनिक रेडियस के बारे में आप से पूछा जाए तो आप सभी को मैं बता देता हूं सांदार ट्रिक F- Na ठीक है भ Сп- Na plus mg प्लस टू ठीक है भई एम जी प्लस टू एफ माइनस एने प्लस एम जी प्लस टू एल प्लस थ्री यह आपको सिंपल सा अगर कभी भी आइनिक रेडियस का अगर ओर्डर आपसे पूछा जाए तो कैसे आपको करना है तो सबसे पहले आपको यहां देखो नंबर ओफ आपके 10 तो भी आपके 10 तो याद रखना अगर नंबर ओफ एलेक्ट्रोन सैंब जो जो आयनिक रेडियस होती है वो inversely proportional होती है atomic number के Atomic number के inversely proportional होती है आयनिक रेडियस तो atomic नम्मर जिसका कम होगा उसकी आयनिक रेडियस जाद होगी तो सबसे помощью फिलोरिन का है तो प्यारे बच्चों आयनिक रेडियस का जो करेक्ट ओडर आपका यहाँ पर निकल के आएगा जो आईनिक रेडियस का करेक्ट ओडर निकल के आएगा वो क्या आएगा आईनिक रेडियस का करेक्ट ओडर निकल के आएगा आपका क्या आएगा बताओ F- फिर Na प्लस फिर आपका Mg प्लस 2 और फिर आपका Al प्लस 3 यह आपका यहाँ पर correct order हो जाएगा आइनिक radius का यह आपका प्यारे बच्चों आइनिक रेडियस का फंडा है अगर सारे बच्चों ने यह समझ लिया तो प्यारे बच्चों याद रखना कभी भी आपका question गलत नहीं होगा याद रखना कभी भी question गलत नहीं होगा Sir मेम का call receive कर लो ignore मत करो बरना क्या बोलो देवे जी है call उठालो ना भाई साब क्लाश चल रही है कैसे call उठाले है Sir की मेम से लड़ाई हो गई है नहीं भाई मेम से लड़ाई होगी ठीक है न और कौन सी मेम से लड़ाई होगी भाई clear है बआक क्या बात है ठीक है बआइ तोाइणिक रडियास के लिए सबसे पहले बस Number of electron count करने हैं Number of electron सैम है तो आइणिक radaus inversely होता है Atomic number के सबसे कम atomic number fluorine फिर ये फिर ये फिर ये तो सबसे कम atomic number toonic radius ज्यादा हो जाएगी तो f-na plus mg plus 2 al plus 3 ये आपका correct sequence हो जाएगा ये आपका correct sequence हो जाएगा क्या बात है वैसाब क्या बात है करें के मेंने नहीं है मतनब में है क्या बूलोरो अपके कि अरे चौड़ो पढ़ाई आपको कि ध्यान दो भी ठीक है कै ना नहीं सादी यार कुछ नहीं हो आप बच्चा हुए आप तो बाई भी बना रहें सीधे यार ऐसे मत करो भई ऐसे मत करो यार तो लाइक भी बढ़ाते रहो अभी तो एक हजार लाइक भी डार्गिटर नहीं हुआ है बता हुआ है सची बोला न न ळे हुँआ ? सच नही बोला न न कि क्च्चा बदाम है बदाम है ओ सर जी सच्ची बोलो ना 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 हमें लगा अच्छा ऐसा नई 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 भाई चलिए भाई करते हैं स्टार्ट क्या बोलू है किस ज्यादा कम नि हो गया कोई न यार आप 40 मा लो चालीस मा लो ठीक ना किता भी मालो सरमा गए सर ना भाई क्यों सरमांगा यार है नहीं सरमांगा नहीं सरमांगा कि अथिक सर सच मोला कि पौल उख जाएगी अरे बाप अपरे ऐसा क्या ठ Premier है या तक क्लियर नाinta का वोते हो सपार्मा her मैं नहीं सर्मा रहे क्या सर्माहंगा आप छोटे छोटे बच्चे हो यार है क्या सर्माहंगा आपसे क्या वात है सब क्या बात है चलो भई ठीक है personal बात है बाद में करेंगे आएनिक रेडियस का प्रन्डा आपको समझा दिया है एक प्यारे बच्चो आप से पूछा जाता है आईनायजेशन एनर्जी और आईनायजेशन पॉटेंशल के बारे में ionization energy या ionization potential के बारे में आपसे पूछा जाता है तो देखो ionization energy क्या है मालो कोई एक atom A है एक electron प्यारे बच्चो इसको बहार निकालना है तो एक electron का loss कर दिया तो ये आपके ionization energy बन हो जाएगी फिर A plus में से आपने एक electron और बहार निकाल दिया तो प्यारे बच्चो यहाँ पर ये ionization energy 2 हो जाएगी फिर प्यारे बच्चो आपने यहाँ पर एक electron और बहार निकाल दिया तो फिर ये आपकी ionization energy 3rd हो जाएगी तो प्यारे बच्चो आपको दिक रहा होगा कि सबसे ज़्यादा ionization energy यहाँ पर इसकी है फिर इसकी है फिर इसकी है तो याद रखना प्यारे बच्चो जो आइनाइजेशन एनर्जी होती है वो डायरेक्ली प्रोपर्शनल होती है चार्ज के और इनवर्सली प्रोपर्शनल होती है आपके साइज के तो जितना कम साइज होगा उतना ही ज्यादा आइनाइजेशन एन energy होती है याद रखना तो प्यारे बच्चों सबसे छोटी है तो याद रखना जिसकी साइच छोटी है तो यह एक सइच छोटी है यह बड़ी साइज तो electron प्यारे बच्चों यहाँ आइनाइजेशन एनर्जी थर्ड इस ग्रेटर देन आइनाइजेशन एनर्जी सेकेंड इस ग्रेटर देन आइनाइजेशन एनर्जी फर्स्ट जिसकी जितनी ज्यादा आपकी आइनाइजेशन एनर्जी होगी जितनी काम आपकी यहां पर साइज होगी तो यह आइनाइजेश एड़ फुल्फिल्ड अगर प्यारे बच्छो आपका हाफ या फिल्फिल्ड है तो याद रखना यहां पर इनरजिशन एनरजी सबसे ज्यादा होती है आईनोगी मेक्सिमुम होती है आगर हाफ फिल्फिल्फिल जाधा energy देने पड़ेगी तो ये भी आपको funda याद रखना है तो फिर एक होता है प्यारे बच्चों आपका electron gain enthalpy हम इलेक्ट्रौन गैन एंठेल्फी ये प्यारे बच्चों electron gain enthalpy क्या है मैं आपको अभी बता देता हूं electron एक एक एलेक्ट्रोन निकालने के लिए कितनी एनर्जी देने पड़ेगी यहां एक एलेक्ट्रोन यह लेगा ए- बन जाएगा तो प्यारे बच्चों यहां पर इलेक्ट्रोन देना होता है यह आपका इलेक्ट्रोन गेन एन्टेलपी का फंड़ा है सिंपल सा सारे बच्चे याद रखेंगे और यहां सबसे इंपोर्टेंट है आपका जो इलेक्ट्रोन गेन एन्टेलपी का ओडर है वो प्यारे बच्चों आपको याद रखना है जैसे आपका फिलोरीन, किलोरीन, ब्रोमीन औ और iodine तो यह आपको प्यारे बच्चों याद रखना है simple सा ठीक है ना आपको पता है down the group जाएंगे तो size आपकी बढ़ती है तो ionization energy घड़ती है तो यहाँ भी same है अगर size बढ़ेगी तो ionization energy घटेगी तो प्यारे बच्चों order आपका क्या होने चाहिए था F, CL, BR और I ऐसा आपका order होना चाहिए था जबकि यह नहीं होता है electron gain enthalpy order होता है CL, F, BR और I it is the correct order याद रखना यह exception होता है यह exception होता है क्योंकि आपको पता है प्यारे बच्चों आपका जो फिलोरीन है इसकी प्यारे बच्चों size छोटी होती है electron का repulsion जादा होता है इस वज़े से chlorine, fluorine, bromine, iodine, electron gain enthalpy का correct order है यह आपको electron gain enthalpy के बारे में याद रखना है सारे बच्चे इस चीज़ को याद रखेंगे आगे से कभी भी पूछा जाए तो electron gain enthalpy के बारे में आप आसानी से बता सकते हैं एक प्यारे बच्चों आप से पूछ जाता है electron negativity के बारे में electron negativity के बारे में पूछा जाता है तो इलेक्ट्रो नेगिटिविटी के बारे में सारे बच्चे ध्यान से सुन लेना, सारे बच्चे इलेक्ट्रो नेगिटिविटी के बारे में ध्यान से सुन लेना, सबसे ज़्यादा फिलोरिंग की होती है, फिर उक्षिन की होती है, फिर नाइट्रोजन की होती है, अगर प प्यारे बच्चो यहां पर आपकी बढ़ती है जबकि down the group प्यारे बच्चो यहां पर आने पर प्यारे बच्चो आपकी क्या होती है घटती है यह आपको याद रखना है यह आपको order याद रखना है इलेक्ट्रो नेगिटिविटी का मतलब है कि कसके पकड़ रखना किसी चीज को खीचना अपनी तरफ यह आपका इलेक्ट्रो नेगिटिविटी होता है तो प्यारे बच्चों फाइनली इलेक्ट्रो केमेस्ट्री के साथ में यह आपका जो पीरियोडिक टेबल है यह हो जाता भी सकते हो ठीक है ना आप पढ़ भी सकते हो ठीक है सारे बच्चे यहाँ पर वहाँ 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 देखो यह वहाँ वहाँ आ गया एक दम बढ़िया सांधार है ना देख लीजिए आपके पुराने master ऐसे होते होंगे school में अगर आप school में गए होंगे तो ऐसे ही master होते हैं ठीक है न पुराने पुराने एकदम तो वावा वावा एकदम तारीब कर रहा है आपकी कि आपका chapter complete हो चुका है और यह सारी चीज़े अपन कर चुके हैं ठीक है और आप प्यारे बच्चों अपन चलत करते हैं और प्रेक्टिस करते हैं यह सब कुछ आपको PDF में मिल जाएगा तो आप आसानी से सब कुछ पढ़ सकते हो और यह आपका periodic table आ चुका है ठीक है और यह आपके सामने आपका first question आ चुका है प्रेक्टिस करना है अब आपको the compound of 3D2 forest 2 configuration is related to beach block आपको कोई compound है जिसका electronic प्रेक्टोनी configuration है 3D2 & forest 2 और आपको बताना है कि यह कौन से group से होगा कि ब्लॉक बताना है कौन सा ब्लॉक से होगा जल्दी से बताईए और अब वाई साब करो यार लाइक की संक्या बढ़ी नहीं रिए तो यह थोड़ा सा यहां पर अंदर से मोटिवेशन कम कर रहा है तो लाइक करते रहो सारे बच्चे जल्दी जल्दी बताइए प्रैक्टिस कर रहे हैं अब अपना अच्छे कुशंस की फिर आप कोडिनेशन कंपाउंड और केमिकल बॉंडिंग दो चेप्टर आपके बच रहे हैं इसके बाद में अपन कोडिनेश की स्टार्ट करेंगे बिल्कुल भाई डी ब्लोक है अभी मैंने आपको बताया था 3D2 4S2 है तो डी ब्लोक का एलिमेंट है चलिए यह वाला कुश्चन का अंसर बताइए आप दा बेस्ट रिजन तो अकाउंट जन्रल टेंडेंसी ओफ एटोमिक डायमेटर तो डिक्रीज दा एटोमिक नंबर इंक्रीज बिने पिरियाड और पिरेडिक टेवल दा फैक्टर देट कौन सा फैक्टर है आपका वो बताना है और आपके सामने ओप्संस अविलेवल है तो इंस्टा चलाते हो यह भी बताओ इनको है न आपकी इंस्टा की आईडी तो इनको शिक्काजी है न ठीक है क्या वही कैसे कैसे बच्चे यार है क्या बुलू आपको में को बताई यह वाई जल्दी से बताईए जल्दी से बताईए आप कोडिनेशन कंपाउंड अपन स्टार्ट करेंगे ठीक है ठीक है भई कोडिनेशन कंपाउंड स्टार्ट करेंगे पहले इस कुश्चन का अंसर बताईए अरे भाई पड़ाई तो रहूं यार पड़ादो पड़ाऊंगा भाई कोडिनेशन गंपाऊंगी पड़ाऊंगा ठीक है बताईए सारे बच्चे अरे ये लिजे भाई तुसा साइड हो गया उनलो कब उतर आगे हैं आने दो कब उतर को अरे यार ये लो हटा दिया हम ये को पूरा है चलिए बताईए भाई बिल्कुल आपका फॉर्ट ओप्शन करेक्ट है तो बिल्कुल जिन बच्चों का भी यहां पर फॉर्ट ओप्शन आ रहा है एकदम करेक्ट आंसर है भाई ठीके? फॉर्ट ओप्शन आपका एकदम करेक्ट आंसर है जिन बच्चों का भी फॉर्ट ओप्शन आ रहा है एकदम करेक्ट आंसर है ठीके वही? चलिए आप यह नया कुष्चन आपके सामने आ गया है lengthened contraction जो आपका होता है ये बताना है related to decreases जल्दी से सारे बच्चे बताईए lengthened contraction related to decreases सारे theoretical question है तो सारे बच्चे आराम से जवाब दो कभूतर गए हैं अभी तक हाँ कभूतर उडने गए होंगे आप साम का time हो गया न बताईए बहुत प्यारा question एक बार फिर से आ गया है सारे बच्चे जल्दी जल्दी जवाब दीजिए सारे बच्चे जल्दी जल्दी जवाब दीजिएगा ए नहीं होगा भई आपका atomic as well as m plus 3 radio हो जाएगा क्योंकि lengthened contraction के बारे में आपसे बात करी है भई ठीक है lengthened contraction के बारे में बात करी है आपसे ठीक है भई चलिए ये वाला question का answer बताईए आप इन बिच ओब दा following बिच है maximum ionization potential सबसे ज्यादा ionization potential किसका होगा बहुत प्यारा बहुत simple question आपका फिर से आ गया है सारे बच्चे जल्दी जल्दी बताईए B option एक दम correct answer है भई क्योंकि आपको पता है helium electronic configuration बनेस्टू fulfilled orbital है inert gas में आता है तो सबसे ज़्यादा आपको पता है ionization potential या ionization energy किसकी हो जाएगी helium की हो जाएगी तो बिल्कुल आपका second option एक दम correct answer है चलिए ये बताईए आप नया question atomic radii of fluorine and neon आपको बताना है atomic radii of fluorine and neon में सबसे ज्यादा किसकी होगी atomic radii fluorine and neon में आपको comparison करना है और बताना है किसकी यहाँ पर आपका fluorine and neon में किसकी atomic radii सबसे ज्यादा होगी बताईए सारे वच्चे जल्दी जल्दी आचल जी यहाँ पर B option radii गाजी B option नामी गाजी test का question है क्या बात है आपको इत्ता पता है सर लीथियम भी हो सकता है ना भई लीथियम नहीं होगा है लीना की रपसे फर्याद S block का element है भई सबसे ज्यादा पूछे आपसे इसलिए helium होगा नहा जी C option, देवेश जी C option, मदू जी आपका B option, मिरणमे जी C option, सुमन यादव जी C option, सानिगा जी A option, नहा जी C option, मनीशा जी C option, पूजा जी C option, मिरणमे जी A option, मदू जी B option, ओम जी B option, नहा जी C option, अंकी जी C option, आचल जी C option, बैसनवी जी C option, क्या बात है काफी बच्च आपको पता है एक है आपका fluorine एक है आपका neon और आपको पता है प्यारे बच्चों neon की ज़्यादा होगी fluorine की कम होगी क्योंकि इनर्ट गयस है electronic configuration fulfilled orbital में आता है इनर्ट गयस है तो neon की ज़्यादा और fluorine की कम तो एक ही ऑपसण गया दूर पहले कम है और फिर आपका ज्यादा है तो सेकेड़ आपका correct answer हो जाएगा क्योंकि यह कम और यह ज्यादा है तो यह कम ज्यादा पयलू आपको की आपकी यहाँ पर atomic radia यह वो सबसे ज़्यादा होती है चलिए यह बताईए ionization potential is influenced by ionization potential किससे प्रभावित होता है ionization potential किससे प्रभावित होता है यह आपको बताना है सारे बच्चे जल्दी जल्दी बताईए ionization potential किससे प्रभावित होता है आपको बताना है बताईए सारे बच्चे टेंगे टेंगे कुछ नहीं है टेंगे टेंगे नहीं बताईए सारे बच्चे जल्दी जल्दी बहुत प्यारा कुछन है आप सभी को पता है all of these is the correct answer क्योंकि आपको पता है ionization potential size पर depend करता है charge पर करता है electron पर करता है तो fourth option correct हो जाएगा क्योंकि मैंने आपको बताया था ionization energy is directly proportional to charge upon size अभी मैंने आपको बताया था तो बिल्कुल आपका यहाँ पर सब चीज पर depend करेगा तो all of these is the correct answer all of these आपका correct answer हो जाएगा second ionization potential in electron balls oxygen और fluorine एक oxygen है एक fluorine है और second ionization potential आपको बताना है इसका electronic configuration आपको पता है 1s2 2s2 और प्यारे बच्चों आपका यहाँ पर 2p4 हो जाएगा ठीके न यह आपका 2p4 हो जाएगा 1s2 2s2 और यह आपका 2p5 हो जाएगा यह आपका first है और आपसे पूछा है second का यह प्यारे बच्चों ionization energy first आप निकालेंगे तब देखेंगे और ionization energy second आपसे पूछी है मतब एक एक electron loss कर दिया है तो प्यारे बच्चों 1s2 यह बचेगा आपका 2s2 यह आजाएगा 2p3 यह आपका आजाएगा 1s2 2s2 और 2p4 अब एक electron अगर आपको निकालना है तो यह half field है और यह आपका यहाँ पर partially field है तो बताइए आप कौन सा answer आपका जल्दी जल्दी सारे बच्चे answer बताइए सरकारी option आपका नहीं होगा बई सरकारी option नहीं होगा क्योंकि यह second ionization energy में यहाँ से electron निकालोगे तो प्यारे बच्चों आपको पता है second के लिए यह आपका half field है यह आपका partial है तो oxygen ज्यादा हो जाएगा फिलोरिन कम होगा तो ज्यादा और कम प्यारे बच्चों एक ही option है यह ज्यादा यह कम बाला एक ही option है तो third option is the right answer C option आपका right answer हो जाएगा C option आपका right है क्योंकि यह ज्यादा यह कम क्योंकि second ionization energy निकाल नहीं है तो एक एक electron निकाल देंगे पहले तो तो प्यारे बच्चों यह आपका electronic configuration बचेगा और यह आपका half field है यह आपका partially field है half field का आपको पता है ionization potential ज्यादा होता है तो प्यारे ब बताईए आप यह वाला question का answer बताईए which of the following transition involve maximum energy सबसे ज्यादा ionization energy maximum किसमें होगी A B C D आपको 4 option given है और आपको बताना है सबसे ज्यादा आपकी ionization energy किसमें ज्यादा होगी पीरियोडिक टेबल चल रहा है भई बिल्कुल आपका B option correct है क्योंकि M plus 2 आ रहा है मतलब size सबसे कम है और size सबसे कम है तो मैंने आपको बताया था ionization energy directly proportional to charge upon size तो सबसे कम अगर आपका size है तो ionization energy सबसे ज्यादा हो जाएगा तो बिल्कुल आपका correct answer है चल यह यह वाला question का answer बताईए highest ionization potential इन्हें periodic table सबसे ज्यादा ionization potential जो होता है वो यहां पर किसका होता है है सारे बच्चे बताईए कि पढ़ा रहा हूं इससे ज़्यादा क्या सुलो पढ़ा हूं कि बताईए सारे बच्चे इस question का answer कि वीजू जी भाई इससे ज़्यादा सुलो क्या पढ़ाया जाए बताओ आप क्लास बहुत देड़ तक चलेगी किट्टू जी आपकी क्लास 12 गंटे की है समझे लो आप आप क्या बात है मौर्निंग से पढ़ा रहा हूं आपके लिए जूस धन्य बाद भाई धन्य बाद आपका क्या बात है भाई क्या बात है सी ओप्शन आपका करेक्ट नहीं होगा मैने अभी आपको बताया है सेकेंड ओप्शन करेक्ट हो जाएगा क्योंकि नोवल गेस का electronic configuration आपको पता है fulfilled होता है और यह inert gas में आती है जो कि आपको पता है exception होता है तो याद रखना novel gas जो कि अभी अपने देखा था helium बाला case देखा था helium बाला याद होगा तो बिल्कुल आपका second option यहाँ पर correct हो जाएगा जिन बच्चों ने second option बताएं है एकदम correct answer हो जाएगा ठीक है तो प्यारे बच्चों यह लीजिए यह periodic table आपका समाप तो चुका है और अब अपन बात करेंगे यहाँ पर coordination compound के बारे में coordination compound के बारे में अपन बात करेंगे periodic table आपका समाप तो चुका है और coordination compound के बारे में में बात करेंगे oh no I have lost my electron oh no you are positive तो अगर किसी को कुछ भी समझ में नहीं आयाता है बोल रहा है बच्चा oh no you have lost my electron oh no you are positive लेकिन अभी भी आपको positive रहना है क्योंकि हो सकता है कोई कि चैप्टर टफ हो वह आपको समझ में नहीं आया हो ठीक है ना तो फिर से आप देखोगे तो आजाएगा समझ में लेकिन जरूरी नहीं है कि सारे चैप्टर समझ में नहीं आया सारे चैप्टर टफ नहीं होते तो बिलकुल यहां पर बिलकुल बोल रहा है आपका oh no you are positive तो कि पीरियोडिक टेवल समाप्त हो गया है कोडिनेशन कंपाउंड स्टार्ट करेंगे जल्दी जल्दी बोलो भाई साब क्या आपको यह किलियर है क्या आपके टूथ पेस्ट में नमक है मैगी घाना है बिलकुल वाई साब बहुत इंपोर्टेंट चेप्टर स्टार्ट करेंगे अब कोडिनेशन कंपाउंड स्टार्ट करेंगे वाई साब बहुत जल्दी बहुत जल्द कोडिनेशन कंपाउंड स्टार्ट करेंगे तो तयार हो जाओ कोडिनेशन कंपाउंड के लिए सारे बच्चे तयार हो जाओ कमर कस लीजिए एक बार फिर से तूफान आने वाला है तूफान फिर से आने वाला है और कोडिनेशन कंपाउंड की सुरुवात करेंगे बहुत सांदर चेप्टर है बहुत प्यारा चेप्टर है मज़ेदार चेप्टर है और अपन यहां पर coordination compound पर चलते हैं coordination compound के questions तो बाद में करेंगे पहले अपन coordination compound पढ़ेंगे थोड़ा सा ध्यान देंगे सारे बच्चे ठीक है तो यह देखिए सबसे पहले याद रखना एक होता है double salt तो प्यारे बच्चो double salt क्या है को पता है k2SO4,N2SO4-024H2O यह होता है आपका potassium ठीक है तो प्यारे बच्चो यह complete ionized हो जाता है आपका 2 potassium 446-2 ठीक है न तो प्यारे बच्चों यह complete ionize हो जाता है तो यह double salt कहलाता है जबकि आपको मैं बोलू यहांपर k4feCN का hall 6 ये प्यारे बच्चो अगर आपसे volume है तो 4K plus और ये प्यारे आपका हो जाएगा FECN का hall 6 minus तो प्यारे बच्चो याद रखना ये आपका complete ionize नहीं होगा क्योंकि ये coordination bond से बना हुआ है तो याद रखना coordination bond क्या है और double salt के बारे में आपसे कभी भी पूछा जाए तो आप बिल्कुल यहाँ पर बता सकते हो ठीक है न अब प्यारे बच्चो यहाँ पर coordination bond के बारे में क्या है किस तरीके से करना है मैं आपको बता देता हूँ यह देखो आप cu ns3 का hall for s2o तो प्यारे बच्चो जो आपका copper है यह आपका central atom है ns3 है यह आपके ligands है ligands क्या होते हैं जो आपके electron pair central atom को donate करते हैं यह ligands होते हैं central atom और ligands के बीच में जो bond बनता है वो coordination bond कहलाता है और आप पढ़ भी सकते हो homoleptic क्या है homoleptic का simple सा मतलब है ligands जो प्यारे बच्चो यहां पर एक प्रकार के आपके ligands होते हैं वो homoleptic कहलाता है heteroleptic मतलब दो टाइप के ligands जैसे ethylin diamine और chlorine आ जाए तो वो आपका heteroleptic ligands कहलाते हैं ठीक है यह simple सी चीज है जो कि आप सभी बच्चों को समझ में आ गई होगी उसके बाद में यहां oxidation state आप से पूछा जा सकता है जो कि मैं आपको already निकालना सिखा चुका हूं जैसे यहां आपको निकालना है तो जिसका निकालना है उसको x एक साइनाइट गा आपको प्यारे बच्चों माइनस का बन छे का माइनस का च्छे सॉल करेंगे तो x बरावर आपका आ जाएगा प्लस का 2 co आपका neutral लिगेंड से तो इसका आपको पता है जीरो हो जाएगा ऐसे यहां पर ns3 आपका neutral लिगेंड से तो co के उपर direct charge आ जाएगा प्लस का 3 तो प्लस का 2 प्लस का 3 और 0 आपकी oxidation state या oxidation नंबर हो जाएगे तो इस तरीके से प्यारे बच्चो oxidation नंबर और oxidation state के ठीक है यहां पर अपन सवाल solve कर सकते हैं coordination नंबर क्या है वो भी मैंने आपको बता दिया है ठीक है एक होता है प्यारे बच्चो आपका नाम के आगे जो आपका नाम होता है उसमें पीछे O लगा देंगे NINIC leggends में और EM लगा देंगे I UM लगा देंगे Catynik leggends में Catynik leggends है तो I UM Negative है तो O लगा देंगे जब भी अपन नाम लिखेंगे लिखेंगे ठीक है जैसे आपके सामने आ गया है Monodentent ligands जो केवल एक donor side रखता हो वो Monodentent कहलाता है NH3 को बोलेंगे Amines S2O को Aqua NO को Nitrosil PS3 को Phosphine PPS3 को Trif9 O2 को Di Oxygen Di Nitrogen यह जो star लग रहे हैं यह आपके लिए important है CO आपको Carbonyl बोलते हैं यह भी important है यह direct आपको PDF मिल जाएगी आप आराम से पढ़ लेना ठीक है ना क्योंकि आपको भी पता है time की limit है लेकिन मैं आपको सब कुछ पढ़ा रहा हूं Catinic में आपका NO plus होता है जो आपका Nitrosilium कहलाता है NO2 plus होता है जो Nitrorium कहलाता है NH2, NH3 plus होता है जो आपका Hydrogenium कहलाता है तो यह Katinic Legands है इनके नाम भी आपको पता लग गया होगा यह आपके a class पाता है F minus जो Fluorid work कहलाता है C L minus जोundroid work कहलाता है BR minus Bromido कहलाता है I minus iodido कहलाता है O minus का 2 oxido कहलाता है Sulphido कहलाता है Hydroxido कहलाता है इस तरीके से यहां पर यह इमाइडो है, हाईडराइडो है अमाइडो है, सारे नाम आप देख सकते हैं यह एनइडो है प्यारे वच्चों यहां पर एनाइनिक मोनोडेंटेल लिगेंड से जो कि आप से पूछे जा सकते है एक होता है बाइडाइंटेड लिगेंट क्या है तो लिगेंट जिसके पास में डो डोनर साइड होती है जैसे आपका EN इथाइलीन डाइमाईन आपको पता है CS2 CS2 यह आपका प्यारे बच्चों यहाँ पर NS3 आ जाएगा और यहाँ पर प्यारे बच्चों आपका NS3 आ जाएगा यह आपके लॉन पेर है डोनेट करेगा सेंटल एटम को दो डोनर साइड है इसलिए यह बाइडेंटेड लिगेंट्स क्यालाता है एक अपन एक्जामपल C2O4-2 ऑक्जिलेट का भी ले सकते हैं जैसे आपका C double bond O और यहाँ से O- O- डोनर साइड है तो यह भी आपका बाइडेंटेड लिगेंट्स क्यालाता है एक पॉलिडेंटेल लिगेंट्स होता है वो क्या होता है जैसे आपको पता है EDTA, Ethylene, Diamine, Tetra Acetate जो कि आपका Hexadentate Legends भी कहलाता है Hexadentate Legends कहलाता है ठीक है न, Ethylene, Diamine, Tetra Acetate आपको बेसे पता है CS2, CS2, N, CS2, COO- CS2, COO- ठीक है CS2, COO- और प्यारे बच्चों आपको पता है CS2, COO- ठीक है न, यह N से आपका जोड़ा रहेगा CS2, N, और उससे जोड़ा रहेगा CS2, COO- ठीक है प्यारे बच्चों बिल्कुल तो यहाँ पर आपके सामने है EDTA 1, 2, 3, 4, और 1 Nitrogen और 1 Nitrogen, तो प्यारे बच्चों 6 Donor Side है तो आपका यहाँ पर यह Hexadentate कहलाता है कई सारी Donor Side है, तो यह आपका Polydental Legends कहलाता है एक आपका होता है प्यारे बच्चों Embedent Legends तो Legends which have 2 different Donor Side लेकिन एक टाइम पर एक Donor Side यूज करें वो Embedent Legends कहलाता है जैसे CN- और NC- एक बार Nitrogen यूज करेगा तो यह आपका Sinide कहलाएगा और NC- Carvan वाली Side यूज करेगा तो यह आपका Isocyanide कहलाएगा तो ऐसा Legends जिसके पास में दो Donor Side होती है एक टाइम पर एक Donor Side यूज करते है वो आपके Embedent Legends कहलाते है ठीक है वाई, सारे बच्चे बताओ यह Flex Dent तो आपके सलिवस में नहीं है Chilating Legends क्या है जो आपके प्यारे बच्चों याद रखना Ring Form करते है वो आपके क्या कहलाते है Chilating Legends कहलाते है ठीक है, जैसे आपको अभी देखा था Ethylene Diamine, CH2, CH2 फिर यह प्यारे बच्चों NH2, NH2 आपने अभी देखा था तो यह आप metals के जोड़ देंगे तो एक, दो, तीन, चार और पांच member की आपकी ring बन जाएगी तो ring बन जाएगी तो यह आपका Chilating Legends कहलाएगा जैसे यह आपका EN Ethylene Diamine था तो Chilating Legends का simple सा मतलब है ऐसे Legends जो आपके यहाँ पर क्या form करते है ऐसे Legends जो आपके ring form करते है वो आपके यहाँ पर Chilating Legends खेलाते हैं आपके सामने अपने देखा है उसके बाद में प्यारे बच्चों यहाँ पर simple सा है questions अपन करेंगे ठीके न? तो उससे पहले अपन बात कर लेते हैं Primary Valency और Secondary Valency के बारे में एक होती है Primary Valency एक होती है Secondary Valency Primary Valency जो आपका oxidation नमबर को बताता है Anine को satisfy करता है Non-directional होता है Ionizable होता है Not helpful होता है Geometrical के लिए यह coordination नमबर के बरावर होता है Legends के द्वारा satisfy होता है Directional होता है Non-Ionizable होता है और प्यारे बच्चों helpful होता है Geometry के लिए तो यह Burner ने theory दी थी प्यारे बच्चों Primary Valency और Secondary Valency के बारे में तो यह आपको बताया था जो कि आपको आना चाहिए और I think इस सारे बच्चों को यह clear हो गया होगा Burner theory Primary Valency Secondary Valency के बारे में जो बता के गया था ठीक है उसके बाद में प्यारे बच्चों आपकी Balance Bond theory आती है यहाँ पर प्यारे बच्चों अपन Hybridization निकाल सकते हैं अगर Coordination Number आपका 6 है और अगर Coordination Number प्यारे बच्चों आपका 4 है 6 है तो आपका प्यारे बच्चों Hybridization SP3 D2 भी हो सकता है D2 SP3 भी हो सकता है यह generally आपका कब होगा जब pairing हो जाएगी Strong field against आजाएगा SP3 D2 प्यारे बच्चों आपका Big field against के case में होगा दोनों है तो आपकी save geometry जो होती है वो Octahydral ही केलाएगी वो आपकी Octahydral केलाएगी Coordination No.4 में दो case बनते हैं एक है SP3 एक है DSP2 SP3 मतलब होता है Tetra Hydral DSP2 मतलब होता है प्यारे बच्चों Square planar क्या होता है Square planar ठीक है ना Square planar यह कब बनेगा जब electron की pairing हो जाएगी मतलब strong field against आएगा ठीक है ना और strong field against कौन से होते हैं आप सभी को पता है strong field against आपके कौन से होते हैं आप सभी को पता है ठीक है ना जैसे आपका CN- हो गया ठीक है ना Indy no, no, Sena, Coat के चक्कर लगा रही है ठीक है ना तो यह आपके सारे बच्चे आपको पता है यह सारे के सारे आपके क्या है स्ट्रॉंग फिल्ड लिगेंट्स होते है ठीक है भई बिल्कुल बिल्कुल यार यह डेविल जी कौन है सर इसको ब्लोक किया जाए इतने कमेंट्स करने की जरूद कहां आ गई आपको हिंदी में एक भी कुछने ऐसा है अजय को हिंदी में टाइब करके ने लेक आया हमें एक भी कुछन दद्रहिस को इंगली सिंदी में दोनों है मज़ा आता है लेकिन के सक्वाश को इ игр करने में बस बात यह है कि एक बार में समझ में नहीं यादा किसी बात को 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 बोलते है एक होता है प्यारे बच्चों पैरा मेंगनेटिक एंड डाया मेंगनेटिक नेचर के बारे में पैरा और डाया आपको पता है ठीक है न अगर आपके प्यारे बच्चों तो नंबर ओफ अनपेड इलेक्टों अगर है तो आपका पैरा मेंगनेटिक होगा ठीक है न जैसे आपका एक दो electron है ठीक है ना तो आपका वो क्या हो जाएगा पैर माग्नेटिक हो जाएगा और कोई unfed electron नहीं है तो आपका diamatic हो जाएगा ठीक है ना तो यह सारे बच्चे याद रखना इस चीज यह आपको पता होना चाहिए पैर अरे स्थिर आर्लय की बेल्यूँ की त्येक है ना होता है आपका tetrahidal अगर octahidal का case है तो याद रखना सारे बच्चे इसको split कर देंगे ठीक है ना तो सबसे पहले आपका आ जाएगा t2g फिर आपका आ जाएगा eg 2 orbital यह आपकी central line है यह 3 upon 5 करेंगे तो यह value 0.6 होती है यह value above the below the line आ रही है तो माइनस में 0.4 होती है डेल्टा ओ डेल्टा ओ तो जो आपका यहाँ पर crystal filled splitting energy की जो value है वो आपकी आ जाएगी यहाँ पर minus में 0.4 गुणा number of electron in t2g plus 0.6 गुणा number of electron in eg और आपका multiply हो जाएगा डेल्टा ओ से तो याद रखना यह आगर आपका यहाँ पर क्या है crystal filled splitting energy octahedral के लिए है डायरेक्टरी का आपको याद रखनी है नीचे t2g आएगा उपर eg आएगा यह 0.6 के ऐसे आया याद रख सकते हो यह उपर है तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं इसको 3.5 डेल्टा ओ यहाँ टू आ रहा है तो octahedral की यहाँ पर value निकल किया जाएगी सब कमेंट सेक्शन ठीक है तो यह आपका octahedral का case हो गया अब बात करते हैं अपन टेट्राइडल के बारे में split करेंगे नीचे आपका e g आएगा उपर आपका t2g आएगा यह central line हो जाएगी तो अब उपर आपका आपका क्या आजाएगा plus में आजाएगा 0.4 delta t नीचे आजाएगा माइनस में 0.6 delta t और simple सा cfac के आपका जो formula है वो अब उल्ट हो जाएगा ठीक है क्या हो जाएगा माइनस में 0.6 गुणा delta t प्लस ठीक है ना माइनस में 0.6 गुणा number of electron in e g प्लस 0.4 गुणा number of electron in t2g ठीक है ना और प्यारे बच्चों आपका आजाएगा delta t तो यह simple सा formula है crystal field splitting energy का cfac का questions करवाओंगा तो और अच्छे से clear हो जाएगा questions करवाओंगा प्रते एक चीज पर अभी तो मैं आपको सिर्फ यह concept बता रहा हूं याद रखना प्रते एक चीज पर question में आपके लिए लेके आया हूं questions करवाओंगा सांदर questions करवाओंगा तो याद रखना ठीक है ना बिल्कुल आपको questions करवाओंगा तो यह आपका tetra idol है एक relation याद रखना delta T बरावर 4 by 9 times of delta O यह वाला relation याद रखना delta T जो splitting energy tetra idol की है वो 4 by 9 times होती है octa idol के लिए splitting energy में फिर अपन बात करेंगे isomerism के बारे में ऐसे compound जिनका प्यारे बच्चों molecular formula same होता है लेकिन आपका यहाँ पर structure different होता है वो isomerism कहलाते हैं दो type के isomerism होते हैं structure और stereo structure में ionization hydrated coordination linkage structure में geometrical और optical structure में ionization isomerism ionization का मतलब है ions different होना जैसे यहाँ पर sulfate है यहाँ पर sulfate प्यारे बच्चों यहाँ पर है आपका bromine आ गया तो यह देखो इधर sulfate वार है जबकि इधर bromine है तो different ion है आपके coordination spare के बाहर तो अगर different ion है तो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा ionization isomerism हो जाएगा तो जब ions different है तो ionization हो जाएगा hydrated मतलब water molecule यहाँ पर प्यारे बच्चों six water molecules बाहर है तो अगर अपन लिखे सी आर एस्ट्वो का हॉल five एक किलोरीन अंदर ले लेते हैं और प्यारे बच्चों दो किलोरीन बाहर रह गए तो यहाँ देखो प्यारे बच्चों एक water molecule बाहर चला जाएगा तो यहाँ कोई water molecule बाहर नहीं है यहाँ water molecule बाहर आ गया है तो जब एस्ट्वो का different आ जाता है आ जाता है तो वह आपका hydrated isomericim कहलता है जब एस्ट्वो का difference आ जाता है तो वह आपका क्या कहलाता है hydrated isomericim कहलाता है सारे वच्चे याद अखना कभी भी आप से hydrated isomericim के बारे में पूछा जाए तो आप बता सकते हो एक होता है linkage isomericim यहाँ पर आपका क्या होगा यूज होंगे जैसे cn-scn-no2 तो आपका linkage isomericim यह कहल आएगा ठीक है न अगर आप यूज गरोगे तो आपका क्या कहल आएगा linkage isomericim कहल आएगा एक होता है stereo isomericim याद रखना they have same molecular formula लेकिन प्यारे बच्चो special arrangement यहाँ पर different होगा ठीके ना दो टाइप का होता है एक geometrical और एक optical geometrical और क्या है optical क्या है geometrical मतलब C-signal trans जैसे मालो c double bond c double bond यह ए है यह b है यह a है यह b है तो अगर opposite side में प्यारे बच्चो अगर प्यारे बच्चो same group आ गए है opposite side में प्यारे बच्चों same आ गए हैं तो यह आपका trans कहलाता है c double bond c c double bond c इधर a आ गया इधर b आ गया इधर a आ गया इधर b आ गया अगर opposite side में different group आ गए हैं तो यह आपका कहलाता है cis opposite side में अगर different group है तो cis कहलाएगा opposite side में same group है तो आपका ट्रांस खिलाएगा तो जोमेटरीकल दो टाइप के आपन देखेंगे सिस और ट्रांस याद रखना प्यारे बच्चों जोमेटरीकल वाला केस में अगर कोडिनेशन नंबर अगर आपका चार है तो दो केस पोसिबल होते हैं एक tetra hydral, एक प्यारे बच्चों होता है square planar, तो याद रखना tetra hydral में all position आपकी same होती है, सारी position same होती है, तो यहाँ पर कोई geometrical isomerism नहीं होगा, no geometrical isomerism, जबकि यहाँ पर geometrical isomerism square planar अगर है, तो geometrical isomerism हो सकता है, जबकि अगर coordination number 6 है, coordination number अगर आपका 6 है, तो प्यारे बच्चों आपका geometrical isomerism हो सकता है, geometrical isomerism हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ठीक है, coordination number 6 है, तो बिल्कुल आपका octahedral वाला case होता है, और यहां पर आपका क्या, आपका प्यारे बच्चो, Geometrical Isomerism हो सकता है, ठीक है वही, तो ये आपको याद रखना है, ये आपके मैं Total number of Geometrical Isomerism की टेवल लेके आ गया हूँ,まe6 है, तो कोई Geometrical Isomerism नहीं होगा, अगर MA5B है, A5 मतनब दो लिगेंड से, A अलगे, B अलगे, MA5B है तो नहीं होगा, MA4B2 है तो हो जाएगा, MA4BC है तो हो जाएगा, MA3B3 है तो भी हो जाएगा, कितने होंगे, नमबर लिख रहे हैं, टेबल आप याद रख लेना, सबसे इंपोर्टेंट है MA3B3, ये आपके द ट्याप 2-टाइप जो मेरनी, इसमेर चींथने सताथा है, ये आपको प्यारे बच्चों पता होना चाहिए सबसे इंपोर्टेंट उसके बाद में अपन प्यारे बच्चों बात करेंगे, optical isomerism के बारे में, ठीक है, तो यादी रखना, optical isomerism प्यारे बच्चों, कोडिनेशन नमबर चार वाला केस अगर है तो प्यारे बच्चों आपका चाहे यहाँ पर टेटरा हाइडरल है और चाहे प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका स्क्वाइर प्लेनर है यहाँ पर दोनों ही केस में कोई ओप्टिकल आईसोमेरिसिम नहीं होता है जबकि अगर प तो आपका optical isomerism हो सकता है, ठीक है, optical isomerism आपका हो सकता है, ठीक है तो ये प्यारे बच्चों यहां पर isomerism बाला जो part है वो आपका समाफ्थ हो जाता है, आई सो मेरी सिंबाला पार्ट कम्प्लीट हो चुका है आप कुश्चन्स प्रैक्टिस करेंगे जितने वे अपने ट्रिक सीखी है फॉर्मले सीखें है जो भी सारी चीज़े अपने रिवाइज करी है तो यहाँ पर अब इनके उपर कुश्चन्स करेंगे क्योंकि चार बज ग करने हैं ठीक है ना तो उसके लिए मैं माफी चाहूंगा बाकी का देखो मैंने ट्राइ किया है बहुत सारी चीज़े आपको समझ में भी आई होगी और बहुत सारी चीज़े मैंने आपको एक्स्प्लेन करी है पीडिएफ आपको मिल जाएगी आराम से पढ़ लेना ठीक है कोई इतना आसान काम नहीं है मैं भी लगातार बोल रहा हूं बिल्कुल थक चुका हूं बोल भी नहीं पा रहा हूं ऐसी हलत है आपको विश्वास नहीं होगा लेकिन मैं बोल भी नहीं पा रहा हूं बिल्कुल हलत खराब है क्योंकि आपको पता इतना आसान नहीं होता आपन पूरा करेंगे ठीक है ना तो बिल्कुल सारे बच्चों को जहां तक है समझ में आया हुगा अभी questions practice करेंगे तो और अच्छे से clear होगा ठीक है ना बागी का आप समझदार हो ठीक है ना आठ घंटे से में लगातार बोल रहा हूं बस आप अच्छे से पढ़ा ही करोगी तो प्यारे बच्चों कोई समझ्या नहीं है पहले coordination compound समाप्त कर लेते हैं उसके बाद मैं पांच मिनट का आपको rest दूँगा लेगिन पहले इसकी practice कर लेते हैं coordination compound की ठीक है ना coordination compound की practice कर लेते हैं तो यह coordination compound है और इसकी practice करेंगे अपन ठीक है तो सारे बच्चे पहला question आ गया है जल्दी से इसका answer बताओ ठीक है भई जल्दी से इसका answer बताओ फिर में आपको थोड़ा सा rest दूँगा ठीक है ना 5 मिनट का लेकिन पहले यह करते हैं और inorganic chemistry आपकी complete होने बाली है physical complete हो तो यह मेरतन है उसका करेंगे समापन है ठीक है तो बताओ भाई सारे बच्चे जल्दी जल्दी अर्पना जी कर लेंगे कर लेंगे रेस्ट्यार क्योंकि एक बार यह चैप्टर समाप तो जाए ना उसके बाद थोड़ी energy आ जाएगी ठीक है ना तो बताओ यह सारे बच्चे जल्दी से कोडिनेशन नंबर और आक्षिडेशन नंबर आपको बताना है तो जल्दी से सारे बच्चे बताईए फटा-फट बताईए वह सारे बच्चे बताइए वह सारे बच्छे जल्दीं क doubles कर लेंगे थे कर लेंगे ठीक है ना पहले ये चेप्टर कम्रीट नेटें फिर पक्का पांच बिनिट के लिए रेस्ट कर लेंगे क्या कि लेकिन पहले ये चाप्टर कम्रीट कर लेते आर nar Чब तब तक देंगे आँ कहा है न कि टेक्निकल टीम जैसर को बलाया जाए हुँ कि बताईए भई सारे बच्चे बताईए ठीक है ना सारे बच्चे बताईए कितने बच्चे हैं देखते हैं ठीक है बच्चे तो आ जाएंगे भई अब बच्चे भी ठक जाते हैं ठीक है ना इधर उदर गए होंगे आ जाएंगे ठीक है ना बिल्कुल जैसर को कॉल करता हूं मैं ठीक है भई जैसर को मैं कॉल करता हूं इस कुश्यान का अंसर बताईये तब तक आप आयेगा सर थोड़ा हां मतलब आजाओ आराम से कोई दिक्कत नहीं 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 चल रही है ओके ठीके बताओ अंसर बताओ जल्दी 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 आंसर बताओ थो आपको पता है LOUDन का होल करेंगे तो फोर टाइम सोझ कोई नमबर आपका 4 है ऑको पताओ अपको पता है तो आपका 2 हो जाएगाश नमबर 4 ट्य नमब और आपका क्या है बाइडेंटेट लिएंड है और बाइडेंटेट लिएंड है और बाइडेंटेट लिएंड एक की दो एक दो बॉंड बनाएगा ठीक है ना एक दो बॉंड बनाएगा तो एन आपका खुद आपका बाइडेंटे लिएंड है तो दो आपके चार बॉंड ब यहां पर correct answer हो जाएगा ठीक है वही तो आपका बिल्कुल आपका यहां पर correct answer हो जाएगा fourth अब आपको यहां पर यह वाला question का answer बताना है सारे बच्चों को the oxidation and coordination number of platinum oxidation number और coordination number आपको बतानी है coordination number तो आपको पता है 3 bond यह बनाएगा 4 bond यह बनाएगा तो coordination number 4 हो जाएगा तो अब एक ही option match कर रहा है second है oxidation number आपको पता है platinum है तो solve करेंगे तो platinum का simple सा एक्स माइनस का 3 बराबर माइनस का बन ठीक है ना तो आपको पता है x बराबर आजाएगा प्लस का 2 oxidation number प्लस का 2 है coordination number 4 है तो आपका second option बिल्कुल correct answer हो जाएगा ठीक है बई सेगंड आप्सन आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा ठीक है ना बिल्कुल आपका second option correct answer हो जाएगा select the by dented ligands by dented ligands आपको बताना है जल्दी से सारे बच्चे बताएंगे by dented ligands आपको बताना है जल्दी से सारे बच्चे बताएंगे कि इनमें से कौन सा by dented ligands है by dented ligands इनमें से आपको बताना है कौन सा आपका by dented ligands है कि बताईए भी सारे बच्चे एक में आता हूं जब तक आप आंसर बताईएगा जल्दी से और पांच मिनट का अपन ब्रेक लेते हैं और पांच मिनट बाद फिरसे आते हैं थीकैं ना पांच मिनट बाद फिर से आते हैं सारे बच्चे कोई खई नहीं जाएगा सारे बच्चे यहीं रहेंगे और पांच मिनट बाद फिर से मिलते हैं अपन और यहीं से कुषिंस से आगे बढ़ाएंगे फिर केमिकल बॉंडिंग का समापन करेंगे यहां से आगे बढ़ाएंग के फिर केमिकल बॉंडिंग का समापन करेंगे ठीक है ना तो सारे बच्चे पांच मिनट बाद मिलते हैं आप से एक बार फिर से पांच मिनट बाद अजया आप करेंगे दर्णा कर फिर से एक पांच मिलते पहतल। कि खिर दो मिलते हैं ऌर फिर फिर से मिलते हैं जैसा बार फिर सिहां दयाद करेंगे एक श California झाल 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 एक बार फिर से हम लोग मिल चुके हैं और क्या हाल चाल है आप लोग के वाइस प्रोब्लम है सर नहीं अब नहीं है मुझे लगता अब है वाइस प्रोब्लम प्रोब्लम यास कैसे हैं आप लोग फिर से हम लोग आ चुके हैं तो क्या चाहते हैं आप लोग कुछ क्वेशन करें वाइस प्रोब्लम सर अभी तक वाइस प्रोब्लम है क्या कि हलो क्या मेरी आवाज आ रही है आप लोगों तक कि अभी भी प्रोब्लम आ रही है बढ़िया है सर जी तो जैसे मैंने आपको कुछ क्वेशन करवाय थे पिछली दफा यानि कि पिछले वाले ब्रेक में तो वो आप लोगों को समझ में आये कुछ मज़ा आया था ओके तो कुछ और नए तरह के कुशन करते हैं सर फुले इनर्जेटिक आरे हम तो इनर्जेटिंग ही रहते हैं पर सर बहुत टाइम से क्लासे ले रहे न तो उनको प्रोब्लम होई थी क्लियर है क्लियर है ओके जो पीछे चलने है वो प्लीज थोड़ा अपने वीडियो को लाइव पर क्लिक कीजिए ताकि वो आप लोग लाइव पर आ सको तो आप लोगों के लिए कुछ मेरे पास क्वेशन थे तो मैं सोच रहा था कि आप लोग के साथ डिसकस करूंगा पर आप लोग अपने बातों में मगन हैं तो क्या एक क्वेशन दूँ आप लोगों को द एकिए आप लोग है nursing जो हैं क्या कहते हैं BAC nursing करना चाहते हैं और आप लोग उस platform पर जाना चाहते हैं तो कुछ चीज़े हम लोग करते हैं जैसे हम लोग बात करते हैं अब हाल में एक सबसे बहुत बुरा दोर था COVID-19 का यार धना सबको गोगिड-19 तो मुझे कोई बनाएगे COVID-19 के टाइम में कौन सी वैक्षिन आई थी COVID-19 के बारे में हम लोग थोड़ा बात कर लेते हैं क्योंकि यह थोड़ा नया टाइप का टॉपिक है और इस तरह के कोश्चन्स बन सकते हैं सर क्लास का पीडिया कहां मिलेगा टेलिग्राम पर मिलेगा और टेलिग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वहां पर आप आराम से जाकर अचा कर सकते हो राइट तो मेरा क्वेशन यह है जब COVID-19 आया था ठीक है किसी को पता है कब आया था COVID-19 या ऐसे तुक्के मार रहे हो गाइज गाइज जल्दी से COVID-19 भी था और COVID-19 भी थी वाट इस दा टीटी वह दमीन ऑफ टीटी रोकें से सर टेक टीम का क्या कीजिए ओके उन्निस में आया था दो हजार उन्निस बहुत बढ़िया दो हजार उन्निस का जो दोर था वो एक्चुली कि 2020 में मानते हैं हम लोग क्योंकि 2019 में तो धिरदे पता चला था और लोकडाउन एक्चुली 2021 में पता चला था और 2020 में लोकडाउन स्टार्ट हुआ था राइट क्या मैं सही हूँ क्योंकि आप लोग मुझ्से भी ज़्यादा हो राइट अरे टेक टीम को बुलाना है क्या आप लोगों के लिए तो उसके लिए को वैक्षिन और को विशिल्ड दो तरह की की यहाँ पर वैक्षिन उपलब्ध हुई थी और को वैक्षिन सबसे ज़्यादा दी गई थी उस वक्त राइट जब मैं टेहंद में थी और प्रमोट हो गए अरे यह अच्छा हुआ था ना उस वक्त काफी लोग प्रमोट हुए थे आप लोग किस ग्लास में थे उस वक्त काफी लोगों के मज़े हो गएते हैं ना उस टाइम मतलब ना कोई एक्जाम ना कोई दिक्कत बस अराम से पार हो जाना राइट क्या मैं सही कह रहा हूँ है चलो तो कुछ चीजें उसके बारें पढ़ लेते हैं ठीक है देखिए डबलु एचो वर्ल्ड हेल्थ और्गनेजेशन ने क्या किया था जो कोविड था ना कोविड ठीक है एक वाइरस जिसकी वज़े से पूरी दुनिया देल गई थी ठीक है यह आया कब था तो ध्यां रखना आया था 2019 के टाइम है पर यह देखो आया था 2019 के टाइम है राइट बट उसे ना महामारी के तोर पर किसने अधिकारिक तोर पर इसको बिमारी गोशित किया था तो डबलु एचो ने उसको गोशित किया था कि यह क्या है एक बिमारी है ठीक है वो डेट किया थी किसी को पता है देख स्विजलेड में इसका मक्याला है बहुत सही कहा है आप लोगों ने ठीक है अब इसका नाम हमने देखो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर कोविड की बात कर रहे हैं आया कब था तो हम लोग या दखिए कोविड 19 बोलते हैं क्यों यह आई कब थी 2019 के टाइम आती तो इसल 11 फेव 2020 के टाइम में इसको क्या गोशित किया इट इस अ डिजीज यह क्या है एक डिजीज है ध्यान रखना एक दिमारी है राइट उस ताइम सब के गर में पाट ही चल रही थी राइट सर मैंने अपने दोस्त का नाम कोविड रख लिया अच्छा जब भी कोई प्रोलम हो उस कोविड को लेके जले जाओ घर पर और तुम लोग क्या हो जाओ गया लोगडाउन राइट जल्दी से पताए कैसा लगा ये क्वेश्चन मज़ा है न अरे ये तो मेरा मोबाल बंद हो जाता है बार बार राइट चलो तो थोड़ा कोविड के बारे में और जान लेते हैं कि कोविड आया कहां से था सब को पता है चीन बट चीन की कोई सी जगे थी जहां से ये कोविड आया था कोई पता सकता है मुझे 11 फेब 2020 बहुत बढ़िया सब मुझे भी कोविड हुआ था मुझे लगता है काफी लोगों को हुआ था लेकिन जो डर गया वो मर गया वही वाली बात थी उस वक्त जो डर गया था वो चला गया था राइट तो सबसे पहले यहां पर जवाब आच चुका है परतिभा उनका है वुहान वुहान बहुत बढ़िया और ये बीजिंग वाला कौन है ओके वुहान की एक लिबरोर्टी थी वुहान अभी तक पता नहीं चला किस कारण से वहां से ये जो है कोरोना ठीक है ये कोविड निकला था बट वहां से ये कुछ गलती हुई थी जिसकी वज़े से ये सामने आया था जिसका नाम है वुहान ठीक है वहान वही से निकला था राइट चलिए ठीक है अब देखिए कुछ पॉइंट्स हैं जैसे मैंने लिखे हैं अभी हाली में देखो ये कहना दो तरह के इसमें इस बिमारी को ना दो तरह के रखा गया था राइट जब भी आपन हैं ठीक है तो एक होता था मेर्स म एर एक ता सास एस सोरी अरे यह दू तरह के कि थे ना अश ए एस ए और एस ए आउर एस था ठीक है यह दो तरीके के इसको क्या कहते हैं कि भाई यह इस तरह के वायरेस हैं जो इस category में आते हैं तो ये दो categories में बाटी गए थी इसके बारे में आपने हमेशा पढ़ा होगा लेकिन M.E.R.S इसके बारे में आपने नहीं पढ़ा है ध्यान रखना है न देखें दोनों की जो full form है मुझे इतना नहीं पता था क्योंकि आप लोग जो है science background से मैं भी science background से नहीं हूँ sorry मैं science background से नहीं हूँ अगर आप लोगो बाते करने है तो चलो ठीक है फिर मैं भी बाते करने लग जाता हूँ लेकिन कुछ पढ़ना है कुछ समझना है तो बता दो मैं थोड़ा पढ़ा देता हूँ कुछ समझा जाता हूँ है ना जब कोरोन था तो एक प्रोब्लम होई थी ठीक है जैसे खांसी हो ना बुखार ओना गले में दर्द फिर सीने में दर्द हो जाता और बुखार वो उतरता नहीं था राइट ऐसी कुछ प्रोब्लम थी ना उसमें जी मस्टर जी आरे वह बंठ में चाइना को पाउठ नहीं करूंगा अर पाउठ थोड़ी कर रहे हैं हम पाउठ थोड़ी कर रहे हैं और थोड़ी syndrome, ठीक है, Middle East responsatory syndrome, ये इसका नाम था, ठीक है, दूसरे आता है, SARS, यानि की severe acute respiratory syndrome, ये दो तरीके के ये syndrome थे, ठीक है, ध्यान रखना, जो COVID के टाइम में सबसे ज़्यादा सामने आया थे, जिसमें normal सी सर्दी जुकाम होना वगेरा, ये सारे चीज़ें आती है, सर, आँ, बिल्कुल, मुझे अभी भी खहां सी है, लेकिन कोरोना नहीं है, ठीक है, चलिए, इसमें क्या होता था, COVID में, गला खरास होना, जो अभी मेरे पास हो रखा है, है ना सर, आपका भी हो रखा है, चलिए, ठीक है, तो हमें क्या करना था, उस वक्त, दो गज की दूरी रखनी थी, और हम लोगों को उसको थोड़ा सा, अलग से रखना था, अपने आपको थोड़ा सा अलग, Middle East, बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, समझदार हो रहे हो तो कॉरोना के बारे में हमने कुछ चीज़े जानी, ठीक है, चलिए, मुझे कोई बढ़ा सकता है कि कॉरोना के जो लोगड़ाउन हो खतम कब हुआ था, दो फेस हुएते हैं न, कॉरोना के, तो भाई खतम, रहाइट, लेकिन दूसरे वाले में मस्ती करते कोई किदर गूम रहा था, कोई क्रिकेट खेल रहा था, कोई पतांगे उड़ा रहा था, सर मुझे आवाज नहीं आ रही कुछ भी, मुझे लगता कॉरोना हो गया आपको, जे सर के बच्चे हैं सर, अच्छा, समझ गया, रहाइट, तो कोई न, कोई न, कोई न, की बात कर रहे थे, कुछ पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं, समझ में आया आप लोग को, मैं 12 में था, जब, क्या था, अचाओ, तब फिर से स्टार्ट होए था, लोग डाउन, और तुम लोग पक्ता सोचे थे, किस बार एक्जाम नहीं होए, तो फिर से हम लोग जम कर जाएंगे, एक बार क्लास, राइट, चलो, तो फिर अब एक क्वेशन मैं देता हूँ, याद रखना अपनी बुक में, नॉट बुक में, स्वरी, नॉट बुक में लिख ले न, कि कोविड नाइंटीन का जो लोग डाउन है, पहला फेज कब से, कब तक स्टार्ट हुआ था, दूसरा फेज कब से, और कब तक र रहा था, यह दोनों मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए, यहाँ पर नहीं, ठीक है, कमेंट करोगे, तो आज जो सर की क्लास है, वो हिट रहेगी, मेरा क्या है, हम तो आते जाते रहते हैं, ठीक है, तो सर की क्लास हिट रहेगी, और कमेंट सेक्शन पर जब आप कमेंट करते हो ना तो थोड़ा सा वीडियो को रीच पहुंचती है तो क्या पता सर को मतलब एक अच्छे इंस्ट्टूट बुला ले ठीक है वैसे सर जाएंगे नहीं ठीक है बट अच्छा पेकेज मिल जाए 5-6 क्रोड रुपे एक महिने के तो क्या चाहिए है जाए इन ना कि मुझे पुलीस ने पकड़ लिया था कोचिंग जा रहा था तब अच्छा अच्छा भी होता है क्या इसा सर एनर्जी आने चाहिए एनर्जी एनर्जी एसा इसा मैं क्या पूरे दिन अगर मुझे भी ऐसी लंबी class लेनी हो तो फिर मैंसर तो ऐसा नहीं रह सकता ठीक है एक pipeline होनी चाहिए ऐसे पानी की वगेरा की ठीक है ठीक है थोड़ थोड़ देर में बैठके है खाना कहेगा क्या खाना क्या है बच्चों के लिए कुछ खाना वाना नहीं ऐसा है वरत रखत हैं हम लोग तो है ना तो यह दोस्त है दोस्त तो गाइस अब क्या आप लोग चाहते की केमिस्ट्री की वापस क्लास आए चाहते हो तो क्यों किया नहीं सब तो खुछ चाहते कि अगर मना गर दो वैसे तो हाँ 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 अरे वे यह चलती क्लास में मजाग हो जाएगा सची में और यह चलो ठीक है यह तो कुछ नहीं हुआ अगर लोकेंदर सर अगर अंदर रह गए और यहां पर कुछ हो गया तो लेने के देने पड़ जाएंगा इस ताम राइट तो एक मॉटिवेशनल लाइन हो जाए मेरी तरफ से सर मुझे डूंड नहीं पड़े है कि मॉटिवेशनल लाइन दीक है ऐसे इतने घंबीर शायर तो नहीं है हम लोग ओके अरे यह चलो एक मस्त लाइन आई है मुझे अच्छी लगी लाइन के जिंदगी तेरी सपने तेरे मंजिल तेरी हार जीत और महनत सब कुछ तेरी तेगा जिंदगी तेरी सपने तेरे मंजिल तेरी हार जीत और महनत सब कुछ तेरा फिर ये फालतु लोगों की बात सुनकर हार कौन मान जाता है है ना तो ये चीज़े छोड़ो अच्छी चीज़े साथ में रखो हमेशा अच्छे कुछ चीज़े समझ में रखिएगा देखें लोग है ना सपने देखते हैं कि ये होना चीज़े है अच्छी अगर आपको मोटिवेशन चाहिए ना तो जैसे आपके जो जैसर हैं वो कहते रहते हैं कि आप घर में देखिए मोटिवेशन को आपके पीता जी आज भी पता नहीं कि किस चीज़ के लिए वो बाग रहे होंगे आज भी उनको पानी मिला है कि नहीं मिला वो पानी पिया है कि नहीं मिला है उनको खाना उस वक्त मिला था या नहीं मिला था आज भी नहीं पाता लेकिन वो बंदा चाहता है कि मेरा बच्चा कुछ करके दिखाए क्योंकि मैं नहीं कर पाया, शायद उनके पास वो टेलेंट था नहीं, या फिर उनके पास कुछ मजबूरिया थी, या कुछ था नहीं उनके पास, जिसकी वज़े से वो रह गए, आकसर हम सोचते हैं कि यार ये क्यों नहीं पढ़ लेते, अपने माता पिता क्यों नहीं जाता, लेकिन उस वक्त के हालात कुछ और थे, शायद, इस वज़े से वो उस मुकाम को नहीं पास सके है, लेकिन काफी लोग जो है, टीचर आज के टाइम में टीचर बने वहे हैं, लेकिन उनके हालात सही नहीं थे, बट आज आप लोग अपने हालात और अपने माबाब क आलाद चेंज का सकते हो, वो कुछ नहीं चाहते हैं आप लोगों से, बस इतना चाहते हैं कि थोड़ा सा आप लगन के साथ पढ़ लो ना, तो आप सेटल हो जाओ, बाकी की उन्होंने तो जिन्द की जी लिए, थोड़ा सा टाइम रहा है, वो अच्छी कुछी से जी लेंगे बस, और क्या करना है, मैंने तो करी लिए, थोड़े कुछ दो-चार पैसे कमाई लिए, और क्या चाहिए, राइट, तो ध्यान रखना, हमेशा याज रखना, लड़के हो चाहिए, लड़की हो, फरक नहीं पड़ता, लेकिन अगर आपने अपनी हिम्मत और मेहनत से, अगर होता है, समाज होता है, उसमें आपकी लोगों की पैचान बनती है, कि उसका लड़का आज ये बन गया, और आफ्टर देट, लोग कहेंगे कि ये उसके पिताजी है, है ना, टाइम बदलता जरूर है, बदलने वाला चाहिए, राइट, तो इसी के साथ मुझे उम्मीद है क कि 15-20 कंटे की क्लास और भी तुम लोग पढ़ सकते हो, इस मोटिवेशन के साथ, तो लोकेंदर सर बिलकुल हिम्मत के साथ वापस आ गए है, आज ये कुछ नहीं करेंगे, आज आप लोग रात की 12 वज़े तक क्लास लेंगे, तो मिलते हैं, फिर नेक्स्ट टाइम में, करेंगे क्लास को कंटिन्यू एक वार फिर से सारे बच्चे आ जाईएगा, और बोई ताकत, बोई जुनून, बोई एनरजी, और बोई कॉन्फिडेंस के साथ में, एक वार फिर से मैदान में उतरेंगे, और प्यारे बच्चों यहां पर अपन सवाल करेंगे, तो ये सवा अपना चल रहा था select the bidented ligands आप से मैंने पूछा था c o st n minus c s3 c o minus c 2 o 4 minus का 2 तो मैंने आपको oxalate iron के बारे में बताया था c 2 o 4 minus का 2 होता है ठीके न ये मैंने आपको चर्चा कर चुका हूँ c c double bond o double bond o o minus o minus लिगेंड्स जुडएगा आप आइडेंट लिगेंड्स बनाएगा तो आपका d option आपका correct answer है फोर्थ option is the right answer ठीके टेलिग्राम पर मिलेगी पीडिएफ आपको ठीके न टेलिग्राम गुरूप पर आपको पीडिएफ मिल जाएगी ठीके तो सारे बच्चे यहां पर आप simple question है और answer बताएंगे सारे बच्चे इस question का which of the following is least conductivity in echo solution echo solution में किसकी conductivity सबसे आपको प्यारे बच्चों least होती है जल्दी जल्दी कमेंट करो गई बोईस चेंज हो गई अब आप भी जानता हो आट गंटे हो गए हैं किलास को तो बोईस तो चेंज होईगी ठीक है चलिए बताईए बहुत प्यारा question है एक बार फिर से आपके सामने जल्दी से सारे बच्चे अंसर बताईए और उसके बाद में last chapter of chemical bonding inorganic quantity करेंगे और फिर अपन औररकैंज में पहुंच जाएंगे ठीक है न तो sara wach जल्दी जल्दी आंसर बताओ कि जल्दी से सारे बच्चे जल्दी से बताईए आंसर अंसर बताइए सारे बच्चे प्यारे बच्चो आपको पता है यहां आपपर जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा CONS3 का HAL-THRI CL3 ठीके ना क्योंकि आपको list conductivity of ions पूछा है तो आपके किलोरिन अंदर चले जाएँगे तो आपका कोई किलोरिन नहीं बचेगा तो आपका यहाँ पर सबसे लिस्ट हो जाएगा कोई की कोई भी आयन नहीं होगा जैसे यहाँ पर मैं बात करूँ तीन किलोरीन बहार है यहाँ एक किलोरीन अंदर जाएगा तो दो किलोरीन बहार बचेगा या दो अंदर वेज़ोगो तो दो किलोरीन बचेगा जबकि प्यारे बच्चों यहाँ पर NO कोई भी किलोरीन नहीं है 0 किलोरीन तो प्यारे बच्चों आपका बिल्गुल second option आपका least बाला हो जाएगा बिल्गुल correct है effective atomic number आपको बताना है इसका CRS2O का ठीक है न क्रोमियम का effective atomic number बताना है तो आपको पता है आपको मैंने formula बताया था EAN निकालने का Z- का oxidation number प्लस दो गुणा coordination number यह simple सी trick मैंने आपको बताई थी effective atomic number Z- का oxidation number प्लस दो गुणा coordination number क्रोमियम 24 minus oxidation number आपको पता है 3 किलोरीन है तो प्लस का 3 आजाएगा ठीक है ना क्या बोलते हो उसके बाद में प्लस दो गुणा coordination number coordination number आपकी 6 है solve करेंगे 21 प्लस आपका 12 तो यह आपका आजाएगा 33 तो आपका third option correct हो जाएगा 33 is the right answer ठीक है ना बिल्कुल भाई new student like करो share करो दोस्तों के साथ में ठीक है ना काफी सारी चीज़े अपन को अभी करनी है अभी 1000 like का target पूरा नहीं हुआ है तो जितने भी बच्चे नए है like करो share करो और 1000 का target पूरा करो ठीक है तो यह अच्छा question था effective atomic number निकालने का ऐसे questions भी आपके agns3 का hold twice सारे बच्चे बताईए जल्दी से सारे बच्चे बताईए agns3 का hold twice की आपको safe बतानी है और जल्दी से सारे बच्चे correct answer बताएंगे agns3 का hold twice की जो safe है वो क्या होगी सारे बच्चे बताईए 10 अपरिल को book launch हो जाएगी भाई आपकी 10 अपरिल को book launch हो जाएगी जल्दी से सारे बच्चे answer बताईए बहुत प्यारा question है सारे बच्चे correct answer बताएंगे करिस्मा जी A option, सेजल जी A option, निकिता जी A option काफी बच्चे अलग-अलग answer बता रहे हैं यार मेरे को अलगे चीछा से trustee नहीं वात है वात है कर दो बताएंगे झाल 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 तो बोईस अब आ जाएगी भई सेल डाउन हो गएते क्योंकि नो गंटे से लगातार नो निस्टॉप क्लास चल रही है तो यहाँ पर सेल डाउन हो गएते इसलिए बोईस गई थी अब बोईस किलियर हो गई होगी और इसकूशन का सारे बच्चे आंसर बताएंगे भई इसकूशन का सारे बच्चे आंसर बताएंगे रोंग स्टेटमेंट आपको बताना है बोईस आ गई होगी ठीक है ना बोई साब आ गई होगी बोई साब बिल्कुल बई सेल डाउन होगे थे क्योंकि 9 गंटे से लगाता किलास चल रही है तो आपको भी पता है सेल भी डाउन होगे थे नहीं बई कम्पलेट इन और्गेनिक कम्पलेट करेंगे बई इसके बाद मैं chemical bonding भी समाप्त करेंगे बिल्कुल नहीं रुकेंगे बिल्कुल नहीं रुकेंगे तो क्योंकि last chapter है chemical bonding उसके बाद मैं organic start करेंगे तो आपको पता है प्यारे पहँत चीओ रों और्ग इस्टेट्मेंट आपसे पूछा है third option correct हो जाएगा क्योंकि inner orbital पूछा है तो आपको पता है तो आपको पता है जो फिलोरीन है यह बीक फिल्ड लिगेंड है और बीक फिल्ड लिगेंड है तो inner orbital नहीं होता तो यह बोल रहा इनर होगा तो third option आपका correct answer हो जाएगा wrong statement आपसे पूछा है तो third option is the right answer जिन बच्चों के भी third option आए है एकदम correct answer है अब यह वाला question का answer बताईए आप in an octahidal complex t2g orbital r octahidal complex के बारे में बात करिए सारे बच्चे इस question का answer बताईए जल्दी जल्दी सारे बच्चे इस question का answer बताईए class को like करते रहिए share करते दोस्तों के साथ में जल्दी जल्दी सारे बच्चे कोई बात नहीं भाई wrong ध्यान देना चाहिए क्योंकि exam में आपको पता है छोटी छोटी गलतियां आपको नुकसान पहुंचा सकती है ठीक है ना तो आपको यह सारी चीजों का ध्यान देना चाहिए जे सर भी आने वाले हैं भई फाइब मिनिट में जे सर आने वाले हैं तो बिल्कुल प्यारे बच्चों आपका second option correct हो जाएगा क्योंकि आपको बता रखा है में T2G के लिए आपको minus में 0.4 होता है तो decrease करेगा आपका तो second option आपका correct हो जाएगा ठीक है ना second option आपका correct हो जाएगा सारे बच्चे बताईए select the most stable complex सबसे ज्यादा stable complex कौन सा होगा सबसे ज्यादा stable complex कौन सा होगा यह आपको बताना है बहुत प्यारा question है और सारे बच्चे इस question का answer बताईएंगे सबसे प्यारा question है फटा फटा आंसर बताओ बी नहीं होगा भई यहाँ पर इन है तीन तो आपकी प्यारे बच्चों तो three ring form होगी और याद रखना जितनी ज्यादा ring होती है उतना ही ज्यादा आपका stable होता है compound तो कभी भी अगर number of ring ज्यादा है तो ज्यादा stable हो जाएगा three ring बनेगी तो सबसे ज्यादा stable आपका simple सा यह हो जाएगा ठीक है भई तो सारे बच्चे याद रखना बहुत प्यारा question था सारे बच्चे बताईए square planar complex आपको given है तो आपका यह क्या बनाएगा geometrical, optical, linkage या none of these अभी मैंने isomerism आपको पढ़ाया है तो जल्दी से सारे बच्चे इस question का answer देंगे isomerism अभी मैंने आपको पढ़ाया है उसी से related questions है तो सारे बच्चे जल्दी से answer देंगे फटा-फट a आपका नहीं होगा भई, a आपका possible नहीं होगा क्योंकि s2 का all 6 है तो कोई भी ring यहाँ पर form नहीं कर रही है ठीकना और s2 अपने आप में एक big field agents है तो वो तो possible ही नहीं है जल्दी सारे बच्चे बताईए इस question का answer को जल्दी सारे बच्चे यहां पर इस question का answer देंगे बहुत प्यारा question है एकडम माशूम सा question है एकडम लप्पू सा कुश्चन है सारे बच्चे जल्दी जल्दी answer देंगे एकडम लप्पू सा कुश्यन है सारे बच्चे जल्दी जल्दी आंसर देंगे प्यारे बच्चों आपको पता है MA2, B2 टाइब का यह structure है MA2, B2 टाइब का structure है मैंने बताया था square planar है तो optical तो हो इनी सकता तो geometrical isomerism होगा linkage है नहीं है क्योंकि कोई embedded ligands नहीं है तो यह भी नहीं हो सकता तो geometrical isomerism is the correct answer तो geometrical isomerism आपको given है तो आपका simple सा geometrical isomerism यहाँ पर हो जाएगा चलिए बताईए cis platinum प्यारे बच्चों आपको दे रखा है trans platinum भी आपको दे रखा है PD तो आपको बताना है कौन सा isomerism होगा सारे बच्चे बताईए जल्दी जल्दी बताईए cis है और trans है ठीक है वैसे थी कुश्चन एकदम डंग से form नहीं हुआ है ठीक है न बाकी का आपको दिख रहा है ionization isomerism आपको given है तो प्यारे बच्चों cis और trans आपस में आपको पता है क्या होते हैं geometrical isomerism hydrated नहीं होगा ठीक है न सिस और trans आपको पता है geometrical isomerism होते हैं ठीक है न तो बहुत प्यारा कुश्चन था एकदम मासूम सा कुश्चन था और सारे बच्चों ने एकदम correct answer बताया है ठीक है न सारे बच्चों ने एकदम correct answer बताया है इस कुश्चन का अंसर बताये बिच आप दा following octa idle complex है maximum stereo isomerism तो याद रखना m a का hall to ice b2 है आपका तो सबसे जदा stereo isomerism याद रखना इसके हो जाएंगे m a a का hall to ice और b2 कभी भी आपका आ जाए तो सबसे जदा stereo isomerism हो जाएंगे third option आपका correct answer हो जाएगा याद रखना इस तरीके का कुश्चन से आप से कभी भी पूछा जाए तो आप बता सकते हो और नया chapter start करेंगे आप last chapter आपका होगा complete inorganic chemistry आपका होने बाला है last chapter बच रहा है s2o भी exchange हो रहा है क्या चलो देख लेते हैं एक बार वैसे यह question पूरा form है नहीं देखो आपका s2o यहाँ पर भी दो भार है यहाँ पर भी दो भार है ठीक है ना तो इसका अगर correct में बात करूं तो कोई सा भी option exact match नहीं कर रहा है तो इसका वैसे answer none of these जाना चाहिए ठीक है तो छोड़ो अब chemical bonding start करेंगे उससे पहले एक joke चलो बताओ wrong को हिंदी में क्या कहते हैं जो गलत बताएगा वो party देगा last chapter है ठीक है ना last chapter है inorganic chemistry का ठीक है ना तो उसको अपन continue करेंगे उससे पहले आपका joke आ गया है चलो बताओ wrong को हिंदी में क्या कहते हैं जो गलत बताएगा वो पार्टी देगा बताएगा बताएगा रॉंग को हिंदी में क्या कहते हैं बताएगा रॉंग को हिंदी में क्या कहते हैं बताएगा जो गलत बताएगा वो पार्टी देगा और like करते रहो भई अभी 1000 like का target पूरा करना है आपको है न like करते रहो ठीक है जो गलत बताएगा वो party देगा जो गलत बताएगा वो party देगा wrong को इंदी में क्या कहते हैं ये आप से मैंने पूछा है ठीक है भई तो last chapter inorganic chemistry का chemical bonding की शुरुआत की जाएगी ये आपका chemical bonding आ गया है करेंगे शुरुआत chemical bonding की ठीक है भई chemical bonding की शुरुआत करेंगे और आप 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 ने ही गलत बताया है सर आप ही पार्टी दीजिएगा ओके वाई साथ आप आप आजाईएगा आपको पार्टी मिल जाएगी ठीक है ना अब online में पार्टी कैसे दूँ भई आपको है ना बिल्कुल बिल्कुल तो online में पार्टी कैसे दूँ आपको है ना तो चलिए अब बिल्कुल non-stop अपन chemical bonding को समाप्त करते हैं जल्दी जल्दी सारे बच्चे इधर देखो थोड़ा इस पीड़ी से चलेंगे सबसे पहले अपन बात करेंगे यहां पर bond order के वारे में सबसे पहले अपन बात करेंगे chemical bonding में सबसे पहले जो अपन बात करेंगे bond order के वारे में बात करेंगे bond order सिंपल सी ट्री क्या आपको पता है बन बाई टू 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 शिक्स यह आपसे पूछा जा सकता है ठीके ना यह क्या है electron को बरने का तरीका है जैसे nitrogen आ गया nitrogen में आपको पता है 14 electron होते हैं तो इस sequence में भरेंगे बन बाई टू पहले दो फिर दो फिर दो फिर दो आठ होगे 14 electron बरने हैं तो यहाँ 6 आएगा कुछ नी बचा तो 0 आएगा last line का difference को 1 by 2 से multiply कर देना है तो 6 minus का 0 solve करेंगे तो bond order आजाएगा 3 तो इस तरीके से कभी भी bond order आपसे पूछा जाए तो यहाँ पर आप answer बता सकते हो ठीक है तो 1 by 2, 2, 2, 2, 2, 2, 6, 6, N2 में 14 electron है sequence फिल करो last line का difference को 1 by 2 से multiply करो तो यह bond order आजाएगा इस तरीके से अपन bond order निकाल सकते हैं उसके बाद में एक चीज आपसे पूछ जाती है यहाँ पर paramagnetic and diamagnetic nature paramagnetic and diamagnetic nature आपसे पूछा जाता है तो paramagnetic and diamagnetic nature को आप यहाँ पर कैसे solve करेंगे पैरा यह है डाया पैरा मतलब even number है तो even का उल्टा odd number of electron अगर odd number of electron है तो प्यारे बच्चों आपका पैरा होगा डाया मतलब odd है odd का उल्टा even करेंगे तो याद रखना प्यारे बच्चों अगर even number of electron है even number of electron है तो आपका क्या हो जाएगा diamagnetic nature हो जाएगा और एक exception होता है यहाँ पर एक exception यहाँ पर होता है 10 and 16 अगर number of electron 10 है यह 16 है तो आपका हमेशा paramagnetic होगा आपका हमेशा क्या होगा paramagnetic होगा यह exception है जो कि आपको याद रखना है ठीक है तो कभी भी आपसे पूछा जाए ता आप बता सकते हो याद रखना paramagnetic, diamagnetic odd number of electron जैसे अगर मैं example भी पूछू आपसे example मैं आपसे पूछू कि आपको प्यारे बच्चो मैं क्या पूछ रहा हूँ O2 का बताना है तो O2 में प्यारे बच्चो 8 into 2 16 electron है मैंने आपको बताया 16 electron है मतलब आपका हमेशा पैरा होता है 10 और 16 में तो पैरा हो जाएगा मैंने पूछा आपसे N2 plus के बारे में बताओ तो 14 माइनस का बन 13 electron आ गया तेरा odd number है और गाउल्टा करेंगे तो आपका पैरा मैंने अजाएगा क्योंकि odd का उल्टा करेंगे तो आपका पैरा मैंने बताया आजाएगा तो इस तरीके के और inversely proportional होता है आपका bond length के ये भी आपको प्यारे बच्चों याद रखना है जितना जादा आपका bond order होगा जितना जादा आपका bond order होगा उतनी जादा आपकी stability होगी और उतनी ही कम आपकी bond length होगी ये भी आपको प्यारे बच्चों याद रखना है उसके बाद में प्यार जा सकता है bond angle के बारे में प्यारे बच्चों आप से पूछा जा सकता है तो simple सा तरीक याद रखना है यहाँ पर अगर आपका hybridization different है तो याद रखना प्यारे बच्चों अगर hybridization different है तो जो bond angle है वो directly professional होता है percentage of s character percentage of s character पर depend करता है ठीक है जैसे अगर मैं बात करू, SP, SP2, SP3, तो percentage of S character SP का 50% होता है, आपको पता है, इसका 33.33 होता है, एक मिनट बोर्ड लेक कर गया है, ठीक है, SP, SP2, SP3, ये 33.33 और ये 25%, सब ज़्यदा percent of S character SP का होता है, ये मैंने पहले भी बता रखा है, तो सबसे ज़्यदा bond angle SP, फिर SP2, और फिर SP3 का होगा, तो याद रखना कभी भी आपसे bond angle पूछा जाएगा, तो SP का सबसे ज़्यदा, SP2 का उससे कम, SP3 का सबसे कम, कब जब hybridization आपका क्या होगा, different होगा, तब आपको ये वाला फंडा लगाना है, कोई बात नहीं भाई, ये last chapter है, इन और्गेनिक केमिस्टी का, तो किरिप्या करके, सारे बच्चे यहाँ पर थोड़ा सा फोकस कर लो, फिर और और्गेनिक करेंगे, last chapter है इन और्गेनिक का, फूरी फिजिकल, फूरी इन और्गेनिक समापते है, ठीक है न, तो याद रखो, बस थोड़ा सा फोकस ओर कर लो, bond angle कभी पूछा जाएगा, hybridization different होगा, percentage of s character पर depend करेगा, तो यह आपका order हो जाएगा, अब प्यारे बच्चो, याद रखना, अगर आपका hybridization मालो, आपका same आ गया, तो याद रखना, प्यारे बच्चो, अगर आपके यहाँ पर, surrounding atom आपका, प्यारे बच्चो, यहाँ पर different है, surrounding atom अगर आपका different है, surrounding atom, अगर आपके different है, प्यारे बच्चो, याद रखना, प्यारे बच्चो, bond angle is directly proportional to size of surrounding atom, size of surrounding atom, ऐसे मतलब surrounding atom, और याद रखना, bond angle आपका जो होता है, inversely proportional to size of central atom, size of central atom, central atom की size के bond angle आपका inversely, जबकि surrounding atom की, जो आपकी size उसके bond angle directly होता है, surrounding atom पर, और एक चीज़ आपको याद रखनी है, bond angle inversely proportional to प्यारे बच्चो, लॉन पेर, लॉन पेर, रिपल्सन, अगर लॉन पेर, लॉन पेर, रिपल्सन हो रहा है, तो आपका bond angle क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, यह तीनों point याद रखने है, अब ही questions करते हैं, जैसे मैं आप से बोलू प्यारे बच्चो, एनेस 3, CH4, सारे बच्चे ज्यान से देखो, CH4, एनेस 3, S2O, तो इसका hybridization 4, सिगमा 0, लॉन पेर, S3 है, इसका भी प्यारे बच्चो, S3 है, और इसका भी प्यारे बच्चो, S3 है, यहाँ पर एक लॉन पेर है, यहाँ पर दो लॉन पेर है, तो hybridization प्यारे बच्चो, यहाँ पर क्या है, same है, hybridization यहाँ पर same है, तो प्यारे बच्च तो लॉन पेर ज्यादा है तो लॉन पेर लॉन पेर रिपल्शन होगा तो सबसे कम लॉन पेर यहां है तो सबसे ज्यादा बॉन्ड एंगल यह और उसके बाद में यह तो यह आपका बॉन्ड एंगल का करेक्ट ओडर हो जाएगा यह आपका बॉन्ड एंगल का क्या हो तो यह correct order हो जाएगा, अब मैं पूछू आपसे प्यारे बच्चो, NCL3, PCL3, ASCL3, तो यहाँ पर प्यारे बच्चो, आप देखो, Central Atom की Size पर Depend करेगा, क्योंकि Surrounding Atom आपका सेम है, तो Nani, Papa, Asu, Down the Group जाएंगे, तो Size आपकी बड़ेगी, और आपको पता है, Bond Angle जो होता है, वो Inversely Professional to होता है, Size of Central Atom के, तो सबसे कम अगर Central Atom की Size है, तो Bond Angle जादा, तो सबसे कम Size किसकी है, Nitrogen, फिर Phosphorus, फिर Arsenic, तो यह आपका Correct Bond Order का Order हो जाएगा, यह आपका Bond Angle का Correct Order हो जाएगा, क्योंकि Surrounding Atom की तो Directly, और प्यारे बच्चो, Central Atom के, आप यहसे कमेंट कर रहे हो तो प्यारे बच्चो थोड़ा सा, प्लीज मेरे बारे में सोचो, मैं तो पढ़ा रहा हूँ न, यह Last Chapter चल रहा है, क्योंकि देखो, Target पूरा करना है, फिजिकल हो चुकी है, इन औरगेनिक अलाश्ट है, उसके बाद में बस औरगेनिक, Bond Angle था, Surrounding Atom पे Directly, और Central Atom के, प्यारे बच्चो डारेक्ली है, इन वर्सली है, तो सबसे कम छोटी साइज, तो सबसेदा Bond Angle, यह आपका Correct Order हो जाएगा, उसके बाद में एक चीज और देख लेते हैं, जैसे प्यारे बच्चो यहाँ पर, आप से प्यारे बच्चो मैंने पूछा है, ठीक है न, NCL3, नानी पापा, आसू सब बिमार वाला questions ठीक है न, अच्छा questions था, ठीक है न, सारे बच्चो ने किया भी है, अब Central Atom अगर आप सेम कर देते हैं, जैसे मैंने आपको मालो, NF3, NCL3, NBR3 कर दिया, अब यहाँ पर देखो प्यारे बच्चो, अब Central Atom यहाँ पर सेम है, तो Surrounding Atom पर Depend करेगा, तो आपको पता है, Bond Ang इंगल डारेक्ट ने प्रोपोर्शनल टू, Size Of Surrounding Atom, यह आपको पता है, तो सबसे ज़्यादा Bond Angle Surrounding Atom की Size आपको पता है, फिलोरीन, किलोरीन, और आपको पता है, ब्रोमीन, डाउन दग गूरूप आएंगे, Size Increase करेगी, तो यह आपका Bond Angle का Correct Order हो जाएगा, यह आपक प्रोपोर्शनल टू, Size Of Surrounding Atom, यह आपका Correct Order हो जाएगा, तो याद रखना, Surrounding Atom के Directly, Central Atom के Inversely, और उसके बाद में आपका Lawn Pair, Lawn Pair Repulsion हो रहा है, तो Bond Angle सबसे कम हो जाएगा, तो यह Bond Angle का Funda समापत होता है, और एक होता है, Dipole Moment, जो कि आपको मैं पहले भी बहुत पढ़ा चुका हूँ, ठीक है ना, Dipole Moment, Dipole Moment, जिसको अपन Muse से denote करते हैं, जो कि आपका Charge Into Distance होता है, कुछ नहीं करना, जैसे अगर मैं CCL4 के बारे में बात करूँ, तो यह कारवन है, प्यारे बच्चों, आपका किलोरीन, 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 और किलोरीन, तो प्यारे बच बात करूँ, NH3, तो इसका structure, यह Lone Pair है, Hydrogen है, Hydrogen है, Hydrogen है, Electron, Nitrogen की तरफ जाएगा, Lone Pair की तरफ जाएगा, सारे Electron एक तरफ जाएगे, तो Dipole Moment आपका 0 नहीं होगा, Dipole Moment आपका 0 नहीं होगा, तो इस तरीकी से अपन Dipole Moment चेक कर सकते हैं, अगर सारे Electron एक direction में जा रहे है तो Dipole Moment 0 नहीं होगा, और अगर Electron इदर जा रहे हैं, इदर जा रहे हैं, Electron आपस में Cancel हो रहे हैं, तो Dipole Moment आपका 0 हो जाएगा, यह Dipole Moment का फंडा है, अब last chapter, last concept है, Chemical Bonding में, Hybridization, Shape and Geometry, यह last adding है, Chemical Bonding की, इसके बाद में Organic Chemistry स्टार्ट करेंगे, last आपका topic वच्चा है, Chemical Bonding का तो याद रखना प्यारे बच्चों, Hybridization आपका जो होता है, वो आपका Steric Number पर Depend करता है, जो कि आपका Number of Sigma Bond, Plus Number of Lawn Pair होता है, अगर Steric Number आपका प्यारे बच्चों 2 है, तो Hybridization SP, Steric Number आपका 3 है, तो Hybridization SP 2, अगर Steric Number आपका यहाँ पर 4 है, तो आपका Hybridization SP 3, और प्यारे बच्चो अगर आपका steric number आपका 5 है तो hybridization SP3D और steric number प्यारे बच्चो अगर आपका 6 है तो hybridization आपका SP3D2 और अगर steric number 7 है तो आगे भी अपन बात कर सकते हैं तो याद अखना steric number पर depend करता है जो कि sigma bond long pair होता है steering number 2 है तो SP3 है तो SP2 और आपका प्यारे बच्चो 4 है तो SP3 5 है तो SP3D6 है तो SP3D2 आपका hybridization होगा ठीक है hybridization कैसे निकालना है जैसे मैं बात करूँ SO3 के बारे में तो सबसे पहला कामे total number of balance electron निकालना total number of balance electron निकालना total number of balance electron निकालना लेंगे सारे बच्चे ठीक है तो यहाँ पर sulfur का balance electron आपको पता है 6 oxygen का 6 तो 3 oxygen का 18 total number of balance electron आगे 24 तो 24 में आपको 8 का divide करना है जो question आपका आएगा तो 8 या 24 कोई long pair नहीं है तो आपका 3 sigma bond plus 0 long pair हो जाएगा तो overall संक्या आपका 3 है तो आपका hybridization sp2 हो जाएगा hybridization आपका क्या हो जाएगा ठीक है ना sp2 हो जाएगा थोड़ा सा पढ़ाने पर focus है भई है ना जैसे अगर मैं बात करूँ आप से xef2 तो आपको पता है जिनों का balance electron 8 एक फ्लोरिन का साथ दो का आपका 14 चवदर छे 20 और 22 एलेक्टोन है आपके balance में आठ का divide करेंगे बाइस में तो आठ तिया आपको पता है आठ दुनी 16 छे बचेंगे जो remainder आएगा उसमें डो का divide बारेंगे तो 3 आपके lawn pair हो जाएगे दो आपके bond pair हो जाएगे तो आपको पता है दो बौंड पेर है प्लस 3 आपके lawn pair है टोटल संक्या हो गई 5 तो hybridization आपका हो जाएगा SP 3D तो इस तरीके से अपन यहाँ पर hybridization निकाल सकते हैं इस तरीके से अपन hybridization निकाल सकते हैं तो I think सारे बच्चों को यहां पर इस तरीके से आपको समझ में आ गया होगा ठीक है ना इस तरीके से अपन SP3D hybridization निकाल सकते हैं अब प्यारे बच्चों अपन बात करते हैं यहां पर geometry के बारे में याद रखना सारे बच्चे अगर 2 है तो hybridization आपका SP और geometry जो आपकी होगी वो होगी आपकी linear 3 आपका इस्टेरिक नंबर है प्यारे बच्चों ठीक है ना तो SP2 hybridization trigonal planet geometry trigonal planet geometry अगर 4 है तो SP3 tetrahydral अगर 5 है तो SP3D trigonal bipramidal अगर 6 है तो SP3D2 और आपका प्यारे बच्चों हो जाएगा octahydral तो अगर steering number यह है तो hybridization आपका यह होगा और यह आपकी geometry होगी ठीक है इस तरीके से अपन यहां पर geometry बता सकते हैं आसानी से सारे बच्चे तो यह table सारे बच्चे याद रखना solve कैसे करना है यह मैंने आपको बता दिया है ठीक है ना आप कुछ example भी कर लेते हैं जैसे मैंने आपसे पूछा NS3 क्या है तो आपको पता है NS3 simple सा प्यारे बच्चों एक nitrogen है तीन bond hydrogen के बनाएगा पांच balance electron होता है एक lone pair है तो आपके 3 sigma प्लस 1 lone pair आपका आगया तो याद रखना 3 sigma 1 lone pair चार steric number आपका है तो आपका यहां पर क्या हो जाएगा SP3 hybridization हो जाएगा और प्यारे बच्चों आपका tetrahydral geometry हो जाएगा tetrahydral geometry SP3 hybridization geometry लेकिन प्यारे बच्चों एक चीज होती है सेप एक चीज़ सेप होती है सेप का मतलब है lone pair को छुपा और फिर सेप देखो lone pair चुप गया सेप देखोगे तो आपका pyramidal टाइप का दिखेगा तो इसकी जो सेप है वो हो जाएगी आपकी pyramidal तो क्या हो जाएगी प्रामिडल आपकी सेप हो जाएगी pyramidal सेप और geometry आपकी tet सेप्राइडल है SP3 हाइवडाइशन है 3 सिगमा बन lone pair है तो इस तरीके से कुश्चन को एप्रोच कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ XCF4 के बारे में XCF4 सिंपल सा टोटल लंबर हो balance electron आठ एक फिलोरिन का साथ 4 का 28 sol करेंगे तो आपका आजाएगा 34, 28, 36 आजाएगा डिवाइड करेंगे 8 का balance electron में 8 चोकु 32 प्यारे बच्चों यहाँ पर 8 चोकु 32 आजाएगा ठीक है sol करेंगे तो 4 remainder आजाएगा 2 का divide करेंगे तो 2 lone pair और 3 आपके bond pair 3 bond pair 2 lone pair इस्टेरिक नंबर आपका प्यारे बच्चों कितना हो गया 3 प्लस 2 बराबर 5 तो hybridization हो जाएगा sp3d तो आपकी अगर मैं बात करूं geometry के बारे में तो geometry आपकी trigonal ठीक है ना आपको पता है trigonal bipyramidal हो जाएगी trigonal bipyramidal है एक बार चेक कर लेते हैं आठ चोकु 32 यह 4 आएगा भाई यहां ना आठ चोकु 32 ठीक है ना 4 sigma और 2 lone pair तो 4 sigma प्लस 2 lone pair बराबर टोटल नंबर 6 है तो आपका sp3d2 आपका hybridization होगा और geometry आपकी sp3d2 hybridization है तो octahydral होगी geometry आपकी octahydral होगी और आपसे अगर मैंने safe पूछी है तो आपको पता है यह जिनोन है चार आपके फिलोरीन है चार फिलोरीन है और आपके 2 lone pair है एक lone pair यह रहा एक lone pair यह रहा तो lone pair को छुपा लो safe देखोगे तो आपका safe कैसा हो जाएगा square planner तो safe आपका आजाएगा square planner से आपका कैसा आजाएगा square planner आजाएगा और ताली बजादो सारे बच्चे जोड़दार सारे बच्चे जोड़दार ताली बजादो YouTube के इतियास में पहली बार नर्सिंग के लिए एक किलास में non-stop complete physical और complete inorganic chemistry यहाँ पर हो गया है ठीक है complete physical और complete inorganic chemistry यहाँ पर आपका हो गया है एक किलास में non-stop complete physics physical और complete आपका inorganic करा दिया है complete सांदर ट्रिक सांदर कुशन सांदर प्यारे बच्चों concept सब कुछ यहाँ पर मैंने आपको करा दिया है complete inorganic complete physical और अब बादी है organic chemistry की तो जल्दी से सारे बच्चे तालियों की गूंज मेरे कानों तक आजानी चाहिए क्योंकि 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 इतना आसान होता नहीं है इतना आसान होता नहीं है लेकिन आपको करा दिया है बादी साब हालत खराब है गला खत्म है लेकिन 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 लड़ेंगे अभी लड़ेंगे अभी बिल्कुल लड़ेंगे अभी कि देखते हैं कितने बच्चे लाइव है कि आट सो ब्यानिस लाइक एट्टी बच्चे एट्टी सिक्स बच्चे लाइव आई थिंग लाइक की संग्या बढ़नी चीए भई ठीक है एस्ट्रेक एड के सर क्या बात है सर भाई बिल्कुल चक्कर आ रहे हैं हालत खराब है कि यू आर बैस टीचर यू आर ग्रेट धन्यवाद भई धन्यवाद आप सब के सपोर्ट की वज़े से यह हो पाया है दिल से आप सभी का धन्यवाद जितनी तारीब करूँ आपकी उतनी कम है आप समय ने वह सपोर्ट दिया वह प्यार दिया कि मैं अपने आपको नहीं रोक पाया जब तक यह पूरा कप्लीट नहीं हुआ है और यह योटु собствен की ऑतियास में पहली बार है कि किसी महामेरथन में कंप्लीट फिजीकल और कम्प्लीट इनॉर्गेनिक एक ही किलास में हुआ है सारे कॉंसेप्ट सारे कुश्चन सो सारे ट्रिक बताएं है यूटूब के इतियास में आप पहली किलास से आप सर्च कर सकते हो केमिस्ट्री की जिसमें एक किलास में कम्प्लीट इनॉर्गेनिक और फिजीकल हुआ है वो भी कुश्चन और कॉंसेप्ट दोनों साथ में कुश्चन तो हर को गड़ा देता है लेकिन मैंने आपको देख रहा होगा आपको कुश्चन कॉंसेप्ट ट्रिक्स सब कुछ आपको बताया है तो यह पहली क्लास है यूट्यूब के इतियास में ठीक है न तो थोड़ा सा आपसे मैं पांच मिनिट नॉर्मल बात कर लेता हूं ठीक है न उसके बाद मैं आगे बढ़ेंगे तो बताएए बाइसाब कैसे हो आप क्या रेष्ट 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 कर लेंगे रेष्ट पूरी रात पड़िये सोने को कल थोड़ा सा लेट आ जाएंगे इससे ज्यादा और क्या होगा आप बेस्ट हो मास्टर जी बाइसाब क्या बात है मुझे तो पता ही नहीं है कि मै बेस्ट कि मैं बेस्ट हूं कि यू आर क्रियेटिंग है हिस्ट्री धन्यवाद भाई आप सब की वज़े से यह पॉसिबल हो पाया है तो चुरेंग क एक बर्किया स्रुवात कर देते हैं ना उससे क्या होगा और गेनीक की स्रुवास से थोड़ी जी पॉज बॉजिटिव बायभ आएगी है ना और गेनीक की शुरुवात करें देते हैं ठीक है भई झाल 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 ठीक है ना? saturated compound आपको बताना है which is saturated compound बहुत प्यारा कुश्चन है saturated compound कभी भी आ जाए तो याद रखना जहां पर कोई भी आपका double bond है, triple bond है नहीं होता है वो आपका saturated compound होता है तो C option हो जाएगा यहाँ double bond है, यहाँ triple bond है यहाँ double bond है, तो यह सारे के सारे आपके क्या कहलाएंगे unsaturated compound कहलाएंगे क्या कहलाएंगे? unsaturated compound कहलाएंगे और आप से पूछा है saturated compound कौन सा होगा तो saturated compound आपका C option यहाँ पर आपका correct answer हो जाएगा क्या हो जाएगा C option आपका current answer हो जाएगा कौन सा यह वाला क्योंकि यहाँ पर कोई भी double bond या कोई भी double bond नहीं है तो यह organic chemistry का सबसे पहला chapter अपने start किया है ठीक है ना जिसका नाम आप सभी को पता है IUPAC nomenclature ठीक है IUPAC nomenclature जो आपका basic chapter है GOC उसका part है तो यह first question था ठीक है और यह यहाँ पर यह वाला question का आपको जवाब देना है ठीक है ना यह वाला question का आपको जवाब देना है number of loan pair in mail of mine यह mail mind है और इसमें कितने loan pair है यह आपको बताना के number of loan pair in mail of mine आपको बताना है जल्दी से बताओे जल्दी से बताओ स़ारे बच्चे ठीक है mirac iron मेह आपको loan pair बताना है आराम-ाराम से बात करेंगे और आराम- nucleus राम से klas को यहां भी होगा अब तो सारे जहां में होगा केमिस्ट्री का जलवा क्या बात है दन्यवाद जी धन्यवाद जी कि सर हमें पास आपके मम्मी का नंबर है कॉल करें कि आपको डाटने के लिए बंदना जी में को हंसी आगाई है और मुझे एक दम ऐसी फिलिंग आ जैसे कोई घर का मेंबर बोल रहा है यह चीज क्योंकि यह सब कुछ हमारे घर पर ऐसे ही होता है जब मैं कोई भी बात नहीं मानता तो ऐसी धंकिया मुझे मिलती है मेरा चोटा भाई है वो भी ऐसे धंकिया देता है कि मांजा वरना मम्मी को कॉल करता हूं और यह सेम धंकिया है तो आपके कितने लॉन पेयर है 6 लॉन पेयर है तो बिल्कुल आपका यहां पर 6 इस दा करेक्ट आंसर जिन बच्चों का भी 6 ओप्शन आया है एकदम करेक्ट आंसर है कि चलिए यह वाला कुशन बताईए दा कंपाउंड जिसमें आपको हिट्रोसाइकलिक बताना है हिट्रोसाइकलिक कंपाउंड कौन से में है हिट्रोसाइकलिक बताओ भाई साथ कवी बात नहीं कवी बात नहीं चलने दो गाड़ी जब तक चल रही है जब तक चलने दो ठेक ह बताईए इस कुश्यान का आंसर सारे बच्चे जल्दी जल्दी बहुत डाट बढ़ती है, मार भी बढ़ती है वई क्योंकि मम्मी तो आपको भी पता है न अपन कितने भी बड़े हो जाए लेकिन पैरेंट्स के लिए तो अपन बच्चे ही रहते हैं तो अभी घर गया था ओली पे तब भी मार खाके आया हूं ठीक है न मम्मी से ठीक है न पापा जरूर नहीं डाटते मम्मी तो डाटती है वई ठीक है मम्मी तो डाटती है आपको पता है मम्मी के हाथ में तो जो भी आ जाए ठीक है ना चीमटा जिससे रूटी वगेरा सेखते हैं बेलन जिससे रूटी बेलते हैं जो अतियार उनके पास आ जाए हाथ में ठीक है ना उसी से आपका स्वाहा हो जाता है उसी से आपका क्या हो जाता है स्वाहा हो जाता है चलिए option दि ठीक है तो अभी मार खाके आयों भाई में और आप बाप्रेबाप खुसबुची भाई साब सब बच्चे धंकी दे रहे हैं बंद करो सर अब बहुत मारती है भाई साब लेकिन कभी गवार मारती है ठीक है न जब मैं पहले छोटा बच्चा था तो मैं नाइन्थ किलास में मैंने सोच लिया था कि मुझे टीचिंग लाइन में जाना है और वो भी प्राइवेट सेक्टर में तो जब मैं बोलता था कि मैं टीचर वनूंगा तो पैरेंट्स बोलते थे कि तू टीचर वनेगा पैरेंट्स बोलते हैं कि मेरा बेटा teacher है तू teacher है समाझे लिए ना पहले बोलते थे तू teacher बनेगा अब बोलते हैं तू टीचर है तो difference मैंने create किया है अपनी मैनस से हैं तो हो सकता है अभी आपके parents भी तू डॉक्टर बनेगी तू यहां पर जो भी nursing नर्सिंग ऑफिसर होते हैं वो वनेंगे लेकिन आप भी यहां पर उनसे बुलवा सकते हो क्या बुलवा सकते हो कि हाँ अब मेरी बेटी डॉक्तर है हाँ मेरा बेटा डॉक्तर है हाँ मेरी बेटी नर्सिंग ऑफिसर है यह आप बुलवा सकते हो लेकिन अब आपको मेहनत करन सकता है जैसे गला तो खराब हो गया है लेकिन अभी जैसर गया आ नहीं रहे जैसर होती ना तो मेरी हिम्मत बढ़ जाती लेकिन जैसर है नहीं है इसलिए धोड़ी से प्रोब्लम है अगर जैसर आ जाए ना तो मेरी हिम्मत बढ़ जाएगी क्योंकि उनका सपोर्ट जरूर मि प्यारे बच्चों पता है एनिलीन आपको पता है एनेस टू आएगा तो यहां पर रिंग में कोई दूसरा कारवन नहीं है तो यह तो होई नहीं सकता है फिनोल आ गया है तो रिंग में इसमें भी कोई दूसरा कारवन कोई भी दूसरा एटम नहीं है तो यह भी नहीं हो सकता यहाँ भी फिनोल आ गया है तो यहाँ भी ring आ गया है कोई भी cut atom नहीं है यहाँ भी नहीं हो सकता आपको पता है simple सा oxygen और प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको पता है simple सा आपका sulfur तो furan and thaiophen आपके simple सा है तो B option correct है क्योंकि यह आपका अलग atom आ गया है और जब अलग atom आ जाता है तो इसको बोलते हैं heterocyclic ठीक है ना इसको क्या बोलते हैं heterocyclic ठीक है चलिए यह बहला question का answer बताईए general formula of CnH2NO2 general formula आपको बताना है di ketone carbox लिकेशी diol or di aldehyde बताईए सारे बच्चे जल्दी जल्दी सारे बच्चे इस question का answer बताईए ठीक है ना जल्दी जल्दी इस question का answer आपस्टी जल्दी कोरुदी का जल्दी कि आपको एक सबसे इंपोर्टेंट बात बता देता हूं कि ये क्लास को अब तक लगभग कि 7000 से भी जादा लोग देख चुके हैं समझ रहे हो मतलब 8000 एप्रॉक्सिम मेट लोग देख चुके हैं इस क्लास को कि तो 8000 बच्चे क्लास को देख चुके हैं मतलब सपोर्ट ये प्यार मुझे एनरजी देता है पढ़ाने के लिए 8000 समझ रहे हो ना आठवाने लाइब चली रही है उससे पहले आठवाने इस क्लास को देखा है तो आई थिंग नर्सिंग के इत्वास में बहुत अच्छा लग रहा है मैं तो आज कि 8000 बच्चों ने इस क्लास को अभी तक देखा है और पता नहीं अभी किते बच्चे और देखेंगे रिकॉर्डेट ठीक है ना तो 8000 बच्चे इस क्लास को देख चुके हैं बहुत अच्छी बात है मेरे लिए क्योंकि एक पल्टिकुलर सब्जेक्ट की महरा थन इतना इस अब बच्चे बताना है आपको जल्दी से सारे बच्चे बताओ बिल्कुल वाईसाब 8000 बच्चे अभी देख चुके हैं इस क्लास के चाय पीलो वाईसाब चाय पीलेंगे रे चाय पीलेंगे क्यों टेंशन लेते हो आप बताइए भाई जल्दी जल्दी बताओ वाई सारे बच्चे इस क्विश्चन का अंसर कि अब अब मेरा अरे मनी जी आती है अब मेरा आरे मनी जी आती है जल्दी बताएं मनीज को मैं याद कर रा था तो कैसे हो मनीज जी कियसे हो आप पारे तुछ कैसे हो आप अरे मनीजजी कैसे हो आप भई आपको याद कर रहा था मैं आभी सपने में आए थे आप मेरे आभी पता है तुमको मेरे सपने में आए थे आप बिल्कुल भाई बिल्कुल सिंपल कुश्चन था ये और आपका ये करेक्ट आंसर है ठीक है क्योंकि CS3, CS2, CHO क्योंकि आप से पूछा था LD हाइट के बारे में और आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है क्या बात है मनीजी मनीजी का जन्म दिने मनीजी को डेर सारी सुबकामना है मेरी तरफ से बहुत अच्छा लड़का है मनीज भई और मुझे इस पर पूरा वरोसा है कि बहुत जल्द मनीज एक बड़ा डॉक्टर बनके दिखाएगा बहुत प्यारा बच्छा है भई और बहुत अच्छा लगता है मनीज ठीक है न और बिल्कुल मनीज बहुत जल्दी एक अच्छा मेडिकल कोलेज में जाएगा और प्यारे बच्छो बहुत अच्छा करेगा भई प्यु क efecto आई चलो बताओ आयू-पी-ए-C नेम कुछ बच्चे आयू-पी-ए-C की डिमांड कर रहे थे तो आई-पी-ए stepping आपको बताना है फिरसे आपका मौर्निंग से खड़ाओं और लगबग लगबग मैं बात करूँ तो साड़े नौ गंटे हो गए हैं ठीक है और चलने दो भई 10 घंट्रे तो थम्नल में लिखा हुआ था तो 10 तो करना ही है और उसके बाद में देखते हैं ठीक है ना बिलकुल बिलकुल भई बस जे सर ओर आ जाते तो थोड़ा सा support मिल जाता मिल टो और लंबी चल जाती किलास ठीक है कोई ना जेसर कुछ कामम में बिजी है ठीक है ना तो चलने तो भरे किलास दो अभी ठीक है नत े बिलकुल पता्ता हो भई चुपल कुश्यना आफाई UPC की डिमांड नढ़ी थी ठीक है नँगी और ये इतिहास youtube के इतिहास में यह पहली class में आपको बदा देता हूँ जिसमें अपन पूरी फिजीकल समाप्त कर सुखे हैं और पूरी इन और्गेनिक है concept बताएं है trick आपको बताइए ठीक है ना अगली बार 20 घंटे की महरतन लेना क्या बात है अभिशेख जी आप मेरे पास आजाना ठीक है ना और आपको मैं यहां लेके आऊंगा फिर आप देखेंगे अपन्दों कितने घंटे की महरतन लेते हैं ठीक है ना लेकिन फिर भी इतनी मुझे उम्मीद थी नहीं कि मैं इतना ले पाऊंगा लंबा सेशन फिर भी मैंने लिया ठीक है ना क्योंकि सपोर्ट था आप सभी का यू आर्ड़ वैस टीचर ऐसा भी नहीं है अभी मैं भी स्टुडेंट हो आपकी तरह आप सभी से सीख रहा हूं है ना पस इतना ह है कि आपको जितना बता दिया जाएगा इतना अगर आपने कर लिया तो आपके लिए सपीशेंट है यह मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूं जो पड़ा दिया वह आप करके चले गए तो इससे बाहर कुछ नहीं आएगा ठीक है ना इससे बाहरा आपके एक्जाम में कुछ भी तो आपका 3-P-Methyl 2-P-ON तो 3-P-Methyl आपका 2-P-ON तो 3-Methyl 2-Buttonin 4-Carbon की चैन है बी-Option आपका राइट आंसर है बी-Option आपका एकदम राइट आंसर है तो बिल्कुल चला नहीं है यह सी चलिए भाई साव हमारी टेक्निकल टीम को गर्मी लग रही है तो यह लीजिए टे चलिए यह बाला कुश्यन का अंसर बताईए बई एकदम प्यारा सिंपल आप सबका दुलारा आप सबका प्यारा कुश्यन आचुका है जल्दी से बताईए जल्दी से सारे बच्चे बताईए बताईए बई सारे बच्चे जल्दी जल्दी पार्टी देंगे सर कोलेज मिलने के बाद में क्या बात है मनिज जी भई बहुत अच्छी बात है तो मैं भी आशा करता हूं कि मुझे भी पार्टी मिले ठीक है न तो मुझे भी पार्टी करे बहुत दिन हो गए है तो मैं आपकी पार्टी के इंतिजार करूंगा ठीक है भई क्या बात है बात है बताईए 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 आपको बताने की जरूत है नहीं है 3, 4, 5, 6, 3 पे आपका ब्रोम है, 2 पे आपका किबन पे आपका किलोरो है, साइकलो है, जीन है B option correct है ठीक है ना चलिए ये बताईए आप आपको फंक्शनल ग्रूप का डिक्रीजिंग बाला करम बताना है आपके सामने सारे आपके ग्रूप यहां पर पड़े हैं तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे आंसर बता दो कार्वाक्सलिक एसिड, सलफोनिक, अमाइड, अलडी हाइड सारे ग्रूप आपके सामने हैं तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे आंसर बता दो गई सुमन यादब जी, जी सर, अंकीता जी क्या बात है भई साब, क्या बात है बताईए भई बहुत प्यारा कुश्यन है, ठीक है न, और अब ज्यादा आपको परेशान नहीं करूँगा, ठीक है न, दस घंटे तो पहले होने तो यार, उसके बाद सोचेंगे कि आगे बारा घंटे तक ले जाना है या नहीं ले जाना अभी बहुत पूरा नहीं हुआ यार, टार्गेट पूरा नहीं हुआ है, अरे, हाँ यार, मैं तो भूल गया यार, लाइक का टार्गेट पूरा करो, एkm हजार लाइक तो करो, क्योंकि भिना 1000 लाइक तो प्यारे बच्चों मज़ा नहीं आएगा, यार अब तो बहुत दूर अपन तार्गेट से यार ऐसे कैसे काम चलेगा सारे बच्चे जल्दी जल्दी लाइक करो भई लाइक करो टार्गेट को कमप्लीट करो भई कैसे काम चलेगा ऐसे तो बिल्कुल प्यारे बच्चों आपको पता ही है सिंपल सा आपसे पूछा है यहां पर और्गनिक केमिस्टी में सल्फोनिक एसिड तो आपको पता ही है डिक्रीजिंग ओर्डन मतलब पहले जादा फिर कम फिर कम तो D option आपका करेक्ट है सब जदा कार्वाक्स लीग फिर सल्फोनिक फिर अमाइड फिर एल्डी हाइड तो आपका D option बिल्कुल करेक्ट आंसर है भई आयूपेसी नेम बताना है नियो पेंटेन का आपको भी पता है नियो पेंटेन आपका क्या होता है नियो पेंटेन कि जल्दी से नाम बताईए क्या होगा बहुत प्यारा कुश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् तो बिल्कुल आपका 2,2-dimethyl वाला option हो जाएगा B option correct answer है तो 2,2-dimethyl B नहीं होगा propane होगा तीन कारवन है तो D option आपका correct answer होगा क्या correct answer होगा तो बिल्कुल D option आपका correct answer होगा ठीक है तो बिल्कुल D option आपका correct answer है चलो last question है IUPAC का IUPAC का last question है आपको बताना है IUPAC name of ethylidine chloride ethylidine chloride का IUPAC name क्या होगा ethylidine chloride का मतलब है CS3, C और प्यारे बच्चों आपके एक ही कारवन पर दो आपके किलोरीन है एक ही कारवन पर दो आपके किलोरीन है तो जल्दी से बताईए आपका ये IUPAC name क्या होगा इसका ethylidine chloride है मैंने आपको बताया था ethylidine मतलब एक कारवन पर दो किलोरीन आपके है ethylidine मतलब एक कारवन पर दो किलोरीन है आपके जल्दी से बताईए बताईए भई सारे बच्चे जल्दी जल्दी नमीगा जी आपका कमेंट दिख रहा है भई लेकिन आप में में खुद में होस में ही नहीं हूँ सही बात आपको मैं बताऊं तो ठीक है ना किसी भी बच्चा मेरे से गुष्ण नहीं होगा क्योंकि reality यह है कि आप बिल्कुल हालत एकदम गंबीर हो चुकी है ठीक है ना तो हो सकता है किमें पड़ पा रहा हूं हूं ठीक ना क्योकि आभी मैं कुष्ण करवाने में फोकस कर रहा हूं थीक ना मैं आपसे माफी चाओंगा मैं आप से माफी चाऊंगा भई sorry आप समझो मेरी भावनाओ को मेरी भावनाओ को आप समझो भई 1-1 डाई किलोरो इथेन इस दा करेक्ट अंसर क्योंकि आपको पता है 1-1 पे 2 किलोरी répondre है तो 1-1 डाई किलोरो इस दा करेक्ट अंसर चलो जोक आ चुका है आपके सामने आपके सामने एक बढ़िया जोक आ चुका है फस्स क्लास अच्छे अच्छे करम करो फल का क्या है बजार से ले लेना ठीक है भई तो करम अच्छे करो फल के बारे में मस तो चो फल तो बजार में भी मिल जाते हैं ठीक है ना बस करम है तो बहुत अच्छी लाइन है要 आपके सामने करम अच्छे करो प्रसस्ट आपके सामने क्या बात है भई क्या बात है क्या लात है ऐ खिके ना बिलकुल बिलकुल बिल्कुल आप भी समझते हो यार 10 गंटे से मैं non-stop पड़ा रहा हूँ पूरा गला खराब है ठीके ना तो आप भी समझते हो ठीके ना कि मैं अब capable नहीं हूँ आपके सवालों के जवाब देने के लिए ठीके ना तो अब सिर्फ अपन बस पड़ाई कर सकते हैं जो भी doubt है आ आई सो मेरिस्म का first question अपन करेंगे सारे बच्चे यह first question आपके सामने आ चुका है एक question में हमें आपको सब कुछ clear कर दूंगा metamers क्या है position क्या है functional क्या है totomers क्या है यह आपके table है यह आपको match करना है जल्दी से बताईए कौन सा option correct होगा जल्दी से बताईए कौन सा option correct होगा खुसबू जी अब जल्दी से आप बताओ और अज ही हो जाएगी समाप्त और अगे निक को आज ही समाप्त कर देंगे क्यों tension ले रहे हो धन्यबाद बंधना जी thank you so much बंधना जी thank you so much भई ठीक है न क्योंकि आप भी जानते हो यार अब बिलकुल भी मेरे अंदर छमता नहीं है क्योंकि आज जैसर होते न मैंने बताए न आपको अभी जैसर होते न तो मैं एक support मिल जाती है न हमें अकेला हूं और आपको भी पत कि बताईए वही बताईए और मनीज जी वही क्या अलचाल है आपके मनीज जी क्या अलचाल है आपके भई कहां से हो आप मनीज जी पहले यह बताओ आप चलो बताओ सारे बच्चे पमेंट सेक्षन करके बताओ कोन-कोन कहा कहा से है जैपुर से कौन-कोन है जल्ड जल्ड सारे बच्चे बताओ UP, भिहार जहां- siis सारे बच्चे कमेंट करके बताओ 10 गंट होता ही मैं आप बोल रहे हो तो स्टॉप कर दूँगा लेकिन पहले 10 घंटे पूरा होने दो और जल्दी से कमेंट करके बताओ कौन-कौन बच्चा कहां-कहां से है जल्दी से सारे बच्चे बताओ भई कौन-कौन बच्चा कहां-कहां से है जल्दी से बताओ मनिश जी बिहार से हैं जोवनपूर क्या बात है भाई बिकानेर उत्राखंड और अराम अराम से करो भाई कुल्दीब जी जैपूर से हैं यूपी से हर्याना से माराश्ट जी मनिश सर्मा यूपी से जैपूर अंजली जी क्या बात है बिहार से यूपी, बिहार, अजमगड, माराष्ट, यूपी, क्या बात है भई, काफी अभी दूर से बच्चे हैं यार यूपी, माराष्ट, बिहार, जैनपूर, क्या बात है भई बिहार, जैपूर, काफी दूर दूर से बच्चे हैं यार आयोधिया से भी है पाकिस्तान से भी है क्या भाई तो बहुत बड़ा टीचर बन जाऊंगा फिर तो अगर पाकिस्तान वाले पल ने लग जाने तो इस पाकिस्तान से तो नहीं हों गयार ऐसे मत करो भाई पाकिस्तान से भी है ओ भाई साब असम भीकाने राजस्तान मैं तो भाई राजस्तान से हूँ भाई राजस्तान से हूँ भाई मैं राजस्तान से हूँ भाई राजस्तान से ठीक है महराष्ट यूपी पाकिस्तान क्या बात है बड़े बड़े दूर दूर से लोग है भई तो प्यारे बच्चों आपको पता है metamers position functional group आपसे बोला है propenamine एक बोला है एन-methelamine दोनों आलगलग functional group है तो ए आपका हो जाएगा third तो ए में आजाएगा third accent two on elections position change मतलब position ISO मेरी से हो जाएगा ठीक है ना तो आपका B में आपका first आ जाएगा ठीक है नहींана यह एकज़न टू ओन और त्रीओं तो प्यारे बच्चो ऑक्सिजन का आपका क्या है डिफ्रेंस से मैंने आपको बताया था इत्यान अमाइड and hydroxide प्यारे बच्चों यह है आपका totomers आपको पता है onitrophenol and paranitrophenol orthonitrophenol and paranitrophenol यह आपका OH यह आपका ortho पे है और यह आपका क्या है para पे है तो यह position हो जाएगा वही D वाला तो D में आपका position हो जाएगा क्योंकि ortho para different position है D में आपका second तो A option आपका correct answer हो जाएगा A option आपका correct answer हो जाएगा which of the following does not show geometrical isomerism geometrical isomerism कौन सा show नहीं करेगा सर राजिस्तान एक्जाम देने आएगे तो अपने घर पर रहने दीचिएगा अरे मिलकुल मनीज जी यार आप मेरे पास ही आजाना भई आप से इस बहाने में मूला कात भी घर लूँगा ठीक है ना बिलकुल बिलकुल आपका स्वागत है राजिस्तान में भई आपका स्वागत है बताईए वह सारे बच्चे 15 मिनट और चलेंगे अब अगर जेसर आगे तो आगे तक लेके जाएंगे बरना क्योंकि अब मैं तो एक अक्षर भी नहीं बोल पा रहा हूं बात यह है तो जेसर आगे तो अच्छी बात है बरना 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 स्वाहा इस क्लास का बैसे भी सब सब कुछ तो पड़ी लिया है है ना सब कुछ तो बैसे भी पड़ी लिया है अपने स्रीयक गुपता जी ऐसी बात नहीं मैं मैं से सबके बढ़ता हूं लेकिन कुछ-कुछ student होते हैं जो teachers के प्यारे student हो जाते हैं उनकी बाते बहुत प्यारी लग जाती है ठीक है ना बाकी के ना तो मैं मनीज को जानता हूं ना मनीज मुझे जानते हैं ठीक है ना ऐसा बिल्कुल भी नहीं है सबके एक समान है सबको मैं यहां पर इक्वल देखता हूं ठीक है ना लेकिन कुछ-कुछ student की बाते थोड़ी छी अच्छी लग जाती है बरना ऐसा कुछ भी नहीं है बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कृप्य करके बिल्कुल भी ऐसा नहीं नहीं सोचे ठीक है ना बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचे सब एक समाने मेरे लिए पीडियम टेलिग्राम पे मिलेगी आपको है ना पीडियम आपको टेलिग्राम पे मिलेगी फिर्श्य मेरे बोलरे हो कि आप एक बात बोलू घर जाके सोने भालों मैं घर जाऊंगे नहीं मैं आज is टूटियो में सो जाऊंगा आज मैं सो जाऊंगा क्योंकि में में विलकुल भी चलने की हिम्मत नहीं है बन-बन-डाई-किलोरो मतलब एक ही कारवन पर दो सेम आटम आ जाएंगे तो आपको पता है जोमेटरीकल आईसोमेरिस्म नहीं हो सकता तो C-Option आपका राइट आंसर है C-Option आपका राइट आंसर है चलिए ये बताईए ठीक है ना ये बाला कुश्यन का आंसर बताईए ये बाला कुश्यन का अंसर बताईए 11th किलास की Organic Chemistry का पार्ट भी समाप तोने बाला है 11th किलास की Organic भी समाप तोने बाली है बाई साथ 2 से 3, 4 कुश्यन और करेंगे और 11th की Organic Chemistry भी समाप तो चुकी है अब शिर्फ 12th किलास की Organic बच रहिए इसी बात पर सारे बच्चे ताली बजा दो, फटा फट सारे बच्चे जल्दी से ताली बजा दो, क्योंकि J.O.C. का भी आपने पार्ट लगवक पूरा कर लिया है तो इसी बात पर ताली बजा दो और फिर 12 का सिर्फ और गेनिका पार्ट बच रहा है ठीक है वही कि क्या बात है कि क्या बात है कि कोई बात नहीं रतने जी कोई बात नहीं रादे रादे वही रादे रादे पताएं आपको फर्सट और सेकंड आपके काइरल कंपांट हो जाएंगे क्योंकि यहां पर ये काइरल कंपांट है तो दोनो आपस में काइरल है ठीक है बई चलिए प्यारे बच्चो तो यह देखिए प्यारे बच्चो जोक आ चुका है हमारे बच्चपन में 3G, 4G नहीं होते थे सिर्फ गुरु जी और पिता जी होते थे एक इस थपड में network आ जाता था आपके सामने फिर से एक नया जोक आ चुका है सारे बच्चे देखो जोग क्या है हमारे बच्पन में 3G 4G नहीं होते थे सिर्फ गुरु जी और पिता जी होते थे एक ही थपड में नेटबर्क आजाता था जो आप बोलता हूं नेटबर्क नहीं आ रहा तो एक थपड में पूरा नेटबर्क आजाता था कोई 3G, 4G नहीं होते थे, सिर्फ गुरू जी और पिता जी होते थे, तो ये पुराने जमाने वाले बच्चों की बात है, मैं तो आपके जमाने का हूँ, ठीक है न, मैं तो आपके जमाने का हूँ, ठीक है, तो एकदम प्यारी लाइन है, बहुत गहरी लाइन है, आपके सामन बात है भई ठीक है ना तो एक थपड में आपका नेट बरक आ जाता था भई लाइक करते रहो भई लाइक करते रहो यह जी ओसी आपका चैप्टर यहां पर थोड़ा सा चालू हुआ है तो सारे बच्चे बताएंगे इंडक्टिव अफेक्ट के बारे में बताएंगे कि इंडक्टिव अफेक्ट क्या है इंडक्टिव अफेक्ट के बारे में बताएंग ठीक है बई इंडक्टिव अफेक्ट क्या है जल्दी से सारे बच्चे बताएंगे इंडक्टिव अफेक्ट के बारे में जल्दी से सारे बच्चे बताएंगे इंडक्टिव अफेक्ट के बारे में क्या है इंडक्टिव अफेक्ट बताईए वही सारे बच्चे जल्दी से एसा नहीं है ए ओप्सन करेक्ट होगा भई डिक्रीज बिद इंक्रीज डिस्टेंस आपको पता है इंडक्टिव अफेक्ट जो होता है वो डिस्टेंस पर डिपेंड करता है तो अगर decrease करेगा तो increase आपका जितनी ज्यादा distance बढ़ेगी तो उतना inductive effect कम होगा तो याद रखना inductive effect जो होता है वो inversely proportional होता है distance के तो आपका A option correct answer है A option आपका correct answer है which of the following not correct गलत आपको बताना है गलत order कौन सा है inductive order का आपको गलत order बताना है जल्दी से सारे बच्चे बताओ कि wrong order कौन सा है गलत order कौन सा है कौन सा order आपका गलत है जल्दी से सारे बच्चे बताईए वही अरे मनीजी कहां जा रहे हो यार दस मिनट और रुख जाओ फिर चले जाना मनीजी अभी रुख जाओ अभी मत जाओ दस मिनट और रुख जाओ फिर चले जाना बताओ भई सारे बच्चे बताओ इस कुश्यन का अंसर बिल्कुल आपका सी करेक्ट आंसर है क्योंकि यह गलत ओडर है ठीक है न एनार थिरी प्लस को पीछे दी रखा है यहां रेजोनेंस अफेक्ट के बारे में बताना है क्या आपका रेजोनेंस अफेक्ट होता है जल्दी से बताईये भई kuon सा ओPSन आपका करेक्ट है झाल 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 बिल्कुल भाई all are correct d option right answer है क्योंकि delocalization pi हो सकता है long pair हो सकता है negative हो सकता है negative long pair pi electron सबका delocalization होता है किसमें resonance में तो आपका correct answer है d option ठीक है यह बताओ आप which of the following substance will decrease with the acidic strength of phenol कौन सा substance आपका decrease करेगा acidic strength of phenol के लिए बताना है आपको NO2, CN, CS3, CHO फटा फट बताओ कि acidic strength को कौन सा substance आपका decrease करेगा बताओ भई सारे बच्चे जल्दी जल्दी कौन सा option आपका correct होगा ज़्यादा नहीं लेंगे भई अब time है न क्योंकि 11th की organic समाप्त हो जाएगी ठीक है न ज़्यादा time नहीं लेंगे 12th की organic की अलग से class ले लूँगा ठीक है न और अगर आप तयार हो confidence आपके अंदर है हिम्मत है तो आज ही 12th की organic दो घंटे में समाप्त कर देता हूँ ठीक है न ताकि एक इतिहास फिर से रचेंगे ठीक है ठीक है भई सारे बच्चे बताओ भई तैयार हो तो दो गंटे और ले लेंगे class और आप बोलोगे तो 10 गंटे होते ही ठीक है न अपन class का समापन कर देंगे ठीक है भई तो इस question का answer बताओ आप ठीक है भई इस question का answer बताओ भई ठीक है न जल्दी जल्दी तो पूरी physical हो गई पूरी inorganic हो गई और पूरी inorganic भी हो गई है आपकी complete ठीक है भई जल्दी से बताइए भई जल्दी से बताइए गा ठीक है भई तो मैं बोल रहा था कि जैसर आ जाएं आ जाएं आ जाएं और finally time आ चुका है कि जैसर आ गए हैं जैसर आ गए हैं तो इतनी देर से भई में लड़ रहा था आपके साथ में खड़ा था आपके साथ में ठीक है ना और अपने बिल्कुल हिमत नहीं आ रही और finally अपना जो टारेट था वह अपने पूरा किया है आपको पता है physical complete हो गई है inorganic complete हो गई है और organic भी अपने यहा जाते नहीं ठीक है ना इसलिए चले गए थे तो 2-3 कुशन और कर लेते हैं उसके बाद में फिर शर्र वैसे आई गये हैं तो आप मिली लिजी एक बाद ठीक है थीण है भी हिर्म है तो बिल्कूल-बिल्कूल बिलकूल भई ह τ tooth ठीक है वह आजये जैसर अ है बिल्कुल भाई मैं बोल नहीं पा रहा हूं भाई बिल्कुल भी गला एकदम बन है बोल नहीं पा रहा हूं लेकिन बोलना पड़ रहा है न कैसे बुद्माशो कि दो बंडे से वेज गया रहे थे आपका विटा में क्या दो जोड़ां का सुच हस गया था कि पेंड़ी कि मनीश कि अगया हुआ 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 है अभी ठीक है वाइस क्लियर लो वाइस है ओके वाइस तेज करो सर अपनी ओके अभी वाइस ठीक है मेरी आवाज आ रही है बदमाशों डबल वाइस अभी नहीं आ रही होगे ना सर आप नहीं थे न तो कुछ लोग बहुत फालतों की बात कर रहे थे कौन कर रहा था बताव मेरे को लोग फालतों की बाते कर रहे थे उन पर कोई action तो में लूंगा नहीं क्यों क्योंकि action लेने का मतलब है कि उनको weight test देना उनको footage देना हम क्यों हमारे पास इतना वक्त है जो खुद अपने लिए sincere नहीं है काफी जल्दी हो गया कप ले आईगा एक अरे जो खुद अपने लिए नहीं sincere है उससे हम क्या ही समझाएं आपके पास भी उत्रे ही दिन है मेरे पास भी उत्रे ही दिन है और मेरे या आपके कहने से कई गुना जादा उस बच्चे को ये दिखना चाहिए कि मैं कर क्या रहा हूं मेरे माबाप मुझसे क्या expect करते हैं जिसे इतनी समझ नहीं है उससे आप और हम मिलके क्या समझा सकते हैं मैं सरफ उस इंसान को या उस बच्चे को समझा सकता हूं जो थोड़ा सा भटक जाए लेकिन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आकर भी अगर कोई बच्चा लगातार यही सब चीजे कर रहा है तो कब तक समझाया जा सकता है मैं उसी को समझा सकता हूं ना बिटा जो खुद यह माइंडसेट लगा किया है तर मैं भटक गया था लेकिन यह सोच रहा है कि नहीं सर भटका नहीं था वो तो मैं जान भूचित गर रहा है तो उससे समझाया थोड़ी जा सकता है उससे समझाया नहीं जा सकता है इसे नहीं होता जिसने भी कि मैंने कुछ को तो देखा I think Neha एक चीज मैं लड़का हूं मुझे पता है लड़के होते हैं ठिक हैं बट यार मैं लड़कियों से expect नहीं करता वो तो यार उपर उनकी घर के response मैं खुद मानता हूं कि लड़कों से कई गुना-कदा समझदार होती है और अगर लड़किया ही ऐसे चीजे करने लग जाएगी मेरा भरुसा तूट जाएगा प्लीज सर को बोलो अभी रेस्ट करें एक लास कर ले लेकियो क्योंकि दबियात देखो हाँ आई नो बिटा इसलिए मैं भागते वाया हूँ आपके लिए मार्केट से कुछ नहीं लिका आया बिटा मैं हुई रॉष रॉष नी जो अपने आपको इस जगे पे नहीं संभाल रहा है न बिटा उसे हम लोग नहीं संभाल सकते ध्यान रखना यहां अभी वो टाइम है ही नहीं जहां पे हम बहस करें यहां पे हम यह बोले बार-बार की एक दुसरे को पॉइंट आउट करें यह टाइम है बिटा हम लोगों को यूटिलाइज करने का क्योंकि आप सोचो जस्ट कि अभी आप में से भी ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं जिनको कोई मतलब नहीं है वह उल्टा इस चीज को ज्यादा सही पॉजिटिव में ले रहे हैं कि दो लोग लट रहे हैं हमेरा competition खतम हो रहा है दो लोगों का मुझे मेरा मकसद क्या है पढ़ाई करना मैं आपको एक चीज बोलूगा बिटया अगर कोई इंसान मुझे छेड रहा है एक बार उसने चेड़ा दो बार चेड़ा तीन बार चेड़ा चार बार चेड़ा पांच बार चेड़ा किसका time waste हो रहा है कि मेरा नहीं ना मैं अपना काम कर रहा हूँ उस ही का हो रहा है दूक्सान किसका हो रहा है उसी का हिसको का आज इस easy नहीं होगी लेकिन अगर उसके एक बार छिड़ने पर मैं उसको dopp गरंट कर रहा है मैं वाब फिर response कर रहा हूं इसमें loss किसका हो रहा है दौनों का तो पिटा शुरुआत किसने की उसने की उसको करना था अपना time waste जो second time वाला है जो बाद में reaction दे रहा है उसको सोचना है कि क्या वो जो करने जा रहा है क्या वो सही है ethical है क्या वो 224 के उसके ambition उसके सपने से ज़्यादा जरूरी है तब तो वो करे नहीं तो फिर बेटा सबसे best reply होता है इगनूर करो एक इंसान अगर ठीट भी है ना वो दस बार छेड़ेगा कि तू क्या कर रहा है इस platform पे क्या कर रहा है उस platform पे क्या कर रहा है करने तो उससे जब उसे चारों तरफ से कोई reply नहीं मिलेगा ना उसकी दाल या नहीं गलेगी हर इंसान पढ़ने के लिए नहीं बनावता बिटा मैं जरूर कहता हूँ कि हाँ आपको पढ़ना चाहिए समझे मेरा बैक मेरा बैक लाइएगा नहीं बेटा मैं अभी आप लोग लिए कुछ भी नहीं लिक्या आप आया मैंक सुछी तोड़ा सा बहार गया था आप बिटा चांद बिटा आप क्लास ओवर होने के बाद मुझसे बात कर सकते हैं लोके निस सकाएं चीक है आप क्लास ओवर होने के बाद मुझसे बात कर सकते हैं बिचा झाल झाल हाँ बिटाओ definitely इसके बात करेंगे फ्रेशशच बात करेंगे जसके बात करेंगे तरह बात कर दाद raging आसके बात करेंगे लिजय gebracht शु Give some doc क्या हुआ वा जायृ एしょう का यूटुब के स्कैडिूल रहता है सर क्जौुम चौहान जायृ कि जो जी स्कैडिूल स्कैर्वें अधी है और वे इसको दो असको, इसको ले दो ढफिपना य onions by बो एप हा था, रुक्स बीटा मैं आपको सारी चीजे समझा देता हूं चलो क्या पूचा वैसान ने कौशन निम लेकित में से कौन सा प्रतिस्थापन फिनॉल की लिए अमने शक्ति को कम करेगा एसेटिक स्टेंड को कम कर रहा है कौन कर रहा है भाई एसेटिक स्टेंड को कम कम कर रहा है तो सबसे कम –I वाला कौन होगा या –R वाला होगा या –H वाला होगा या –M वाला होगा अब सबके पिताजी तो यह हैं तो देख लो भाई कहां है अब यह पिताजी तब आता है जब रेजुनेंस लग रहा होता है रेजोनेंस को यहां कहीं दिखने रहा वैसे फिनॉल में रेजोनेंस लगेगा क्योंकि साइक्लिक है और बीच में ट्रिपल बॉर्ण है कॉंजूगिशन चलेगा तो NO2 पे एक lone pair आ गया यह तो basic stand का निकल गया triple bond है high EN है यहां तो कुछ ही नहीं और यहां पे इसका notice करने वाले चीज़ है यह double bond high EN group जुड़ावा इस से तो देखो इसमें कम किसके पास है सर कितना प्यारा लगता है चाल लाया मैं समझ जाए नहीं बेटा क्या कह रहे हो आप बदाओ जल्दी से अस्टिक स्टेंग को कौन कम करेगा फिनॉल के अंदर यह रहा हमरा फिनॉल जल्दी से माइनस आई देखना है भाई जल्दी देख लो फटाफट से ना रितिक ना ह अधिराल नाूमपुरी, फादर गलेक्टर, बेटा इंस्पैक्टर यादा रहा है कुछ-कुछ आपने भी कोई यही ट्रिक बताई इनको कुछ और की है वो तो है नहीं बता यहीं ट्रिक नहीं रीतेक्स एधर एंगे तो आंसर हमारे पास में सी आ गया सबसे पहली बात जै अकैडमी पे 14 अप्रेल को 14 अप्रेल को होने वाली है बात करूं मैं डेली स्केडियूल टाइम पजे से बच्चे पूछ रहे हैं तो आपकी यूट्यूब पे क्लास होती है साड़े नौ बजे साड़े नौ से साड़े दस chemistry ठीक है और आपकी साड़े बारा बजे से देड़ बजे तक होती है physics की क्लास यह होगी आपकी alternate मतलब Monday होगी और Tuesday नहीं फिर Wednesday होगी फिर Thursday नहीं फिर Friday होगी ठीक है इस तरीके से और इसी दौरान साड़े बारा से डेड़ बजे तक nursing aptitude की क्लास होगी बिटा वो कब होगी Tuesday हो रही है फिर आपकी Thursday हो रही है फिर आपकी Saturday हो रही है ठीक है उसके बाद में आपकी धाई बजे से साड़े तीन बजे यह होती है आपकी English की क्लास कब Monday to Saturday क्लियर है उसके बाद में YouTube पे दूसरी क्लास है आपकी शाम में साथ बजे बिटा जो आपकी 8 वे तक चलेगी वो है biology की क्लास यह पूरा schedule मैंने आपके सामने रख दिया बिटा क्या रख दिया पूरा schedule मैंने आपके सामने रख दिया ठीक है सब वनार की महराथन किस बात कि वो होगी उस दिन पता चल जाएगा ठीक है वो होगी उस दिन पता चल जाएगा वनार की महराथन be ready रहना बस ओके तो यह आपका classes का schedule हो गया बिटा आप इसको अराम सा देख सकते हूं clear sir sorry मेरे पापा वीडियो कॉल कर रहे हैं अभी वीडियो कॉल कर रहे हैं बिटा तो बाहर है फोन मुझे रिंग आ रही है पापा को बोलो वीडियो कॉल पर से ज़्याद अच्छे दिखेंगे मतलब ऐसे YouTube पे ना फोन का कैमरा कहां और कहां कैमरा है ना चला, sir side please, okay, यह लो sir आपने YT और app का timing mix up कर दिया नहीं बिटा YT और app का timing mix up नहीं किया यह only for YT का time है this only for a YT time यह classes सरफ YouTube पे होगी बिटा यह YouTube time बताया है मैंने mix up नहीं किया है यह YouTube पे आपकी classes शुरू हो जाती है 8 बजे खिसक जाएं यह लोग, खिसक जाएं sir हम इतनी classes करेंगे तो revision और DPP कौन करेगा आप ही करो के मैं थोड़ी करूँगा, exam कौन देगा है बदमाशो अरे बदमाशो यार बेर को एक चीज बताओ यह किसके syllabus में है यह किसके syllabus में है नहीं न, तो gap हो गया ना बिटा हमारे पास में और बाकि MCQ प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी ना बिटा सब कुछ करना पड़ेगा यह साथ दिन हमको लड़ना पड़ेगा जी जान लगानी पड़ेगी थोड़ा और सर अब अभी गरम पानी पीजेगा सर अज टेस्ट भी देना है हाँ सर अब सरदर्द कर रहा है अब नहीं पढ़ाएंगा आपको बस अब रिलाक्स सर ने अपने मैराथन को कंप्लीट किया विजर सर ने अभी बेटा बोला ना आप चुटे मोटे प्यारे बच्चे ही तो हो महराश्ट के बच्चे बहुत संगर्शील होता है इसलिए उनकी बैच का नाम संगर्श है ठीक है बदमाशो तो अपने प्यार को बनाए रखो क्लास कहतम करते हैं कि दूप्लीट करते हैं तो करो बाई दो कोश्चन दे रहे हैं दो कोई कहीं नी जाए नो टाटा नो जीओ कुछ नहीं आओ जल्दी से दो कोश्चन रहे हैं छोड़ेंगे नहीं सब तक तोड़ेंगे नहीं पूरा कंप्लिट करते हैं क्योंकि जो अभी तक नहीं ठके हैं तो क्यूं अब आगे ठके हैं तो आपन टार्गेट था पूरी फुजीकल और जाड़ानी तो आपन करवाई है तो दो बच रहे हैं उनको और आपन देख लेते हैं ठीक है और बागी का एनर्जी तो मेरे पास में बहुत ज्यादा आ चुकी है ठीक है ना तो मैं चाहूं तो अब भी और आगे जा सकता हूं लेकिन अब जो आपका जो content था जो आपका यहां पर टार्गेट था physical inorganic और इंगेनिक का वो पूरा हो चुका है ठीक है ना दो में से अभी आंसर आ जाएगा तो जैसर बता है उससे पहले आप बता दो एक कुष्ण तो जैसर ने स्वाल गरवा दिया और इसका भी आंसर उनका चुका है ठीक है और आंसर भी बता दिया कि पहले ही आंसर है और पहला ही आंसर है क्योंकि आपको भी पता है basic strength पूछी है positive effect जितना यहां फिर यहां ठीक है तो बिल्कुल simple एकदम हलुआ था A option ही था correct answer ठीक है ना भी नहीं होगा भाई A option होगा बिल्कुल बिल्कुल तो प्यारे बच्चों यहां पर motivation line ले लेते हैं मंजिल उनहीं को मिलती है मंजिल उनहीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है और पंकों से कुछ नहीं होता होसलों से उडान होती है तो याद रखना प्यारे बच्चों ठीक है ना बस आपके अं और दूसरे आपको क्या बूल रहे हैं आपको कोई फर्क नहीं स्धुल ना कुछ मानना अगर आपने खुद के उपर विश्वास रखा तो आपको कोई नहीं अरा सकता जैसे मुझे खुद के उपर विश्वास था मुझे आज मेरा तन में complete करूँगा आज मेरा तन में complete करके ही यहां पर रुकूँगा तो मैंने वह target लिया था और आपके सामने आपने देखा भी है ठीक है ना जितना अपना content था वह अपने पूरा किया सारे chapter सारे concept सब कुछ अपने अच्छे से किया है ठीक है ना तो मैं चीज होत चाहिए खुद के उपर अगर आपके आपके अन्दर खुद के उपर विश्वास रहेगा तो विश्वास मानना दुनिया की कोई भी ताकत आपको नहीं हरा सकती तो जाते जाते प्यारे बच्चों और ब्लंद कर दो ऑफ्ले ब्लंद कर रास्तों ऊपर चल दे तुझे त औसले बुलंद कर राष्टे पर चल दे तुझे तिरा मुकाम मिल जाएगा महा मेरतन कंपलेट हो चुकी है तो आपको पता है आपका मुकाम मिल जाएगा बढ़कर अकेला तू पहले सुन रहे हो ना बढ़कर अकेला तू पहल कर देखकर तुझको काफिला खुद बनकर आएगा तो प्यारे बच्चो याद रखना अकेले आपको चलना है महा मेरा तन कंप्लिट हो चुकी है और जो आप काफिला आपके पीछे सोच रहे हो वो आटोमेटिक काफिला आपके पीछे आने वाला है वो कब आने वाला है जिस दिन आपका रिजेल्ट आएगा जिस दिन आपका लिए काफिला बनके खड़े हो जाएंगे वो ही प्यारे बच्चों यहां पर आपके आगे पीछे घुमेंगे आपकी तारीफ करेंगे आपके जबरदस्ती आपसे रिष्टा जोड़ेंगे कि यह हमारी यह लगती है यह हमारी यह लगती है तो काफिला आटोमेटिक बन जरूर मिलेगी वो दिन अब दूर नहीं है जिस दिन आपका रिजल्ट आएगा बहुत अच्छी रंग के साथ आप सेलेक्ट होंगे और जो भी आपने सपना देखा है जो भी आपने प्यारे बच्चों सपना देखा एक अच्छे मेडिकल कोलेज का वह आपको 100% मिलेगा जो काफिला जो अभी बात कर रहे है में ठीक है ना एक संदर लाइन के साथ में तो आपको यह complete वैसे आपको ठीक है ना समझे में आगी होगी क्या लाइन है इस मतलब का ठीक है भई बिल्कुल बिल्कुल तो वही जाते जाते ठीक है ना क्या बात है ऐसा क्या बात है बात ह बहुत ही प्यारी लाइन कि पढ़ने में मन नहीं लगता मा फिर भी में मन लगा लूँगा और बापू आप टेंशन मत करिए कुछ दिन की और बात है फिर में समाल लूँगा तो बस कुछ दिन की और बात है फिर प्यारे बच्चों आप सब समाल लेंगे मेनत करनी है प्यार लम्हा लम्हा ये बक्त गुजर जाएगा और थोड़े दिन बाद तेरा एक्जाम आ जाएगा ठीक है ना लम्हा लम्हा ये बक्त गुजर जाएगा थोड़े दिन बाद तेरा एक्जाम आ जाएगा पढ़ ले बेटा तु लंचोर दास नहीं है कि all is well बोलके पास हो जाएग ठीक है ना तो all is well आपने को नहीं बोलना है मेनत करनी है questions के approach लगाने हैं और questions को आपनों अच्छे से पढ़ के solve करने ठीक है आपके पढ़ाने का तरीका बहुत मस्त है इसलिए एक दिन में सब कुछ complete हो गया क्या बात है धन्यवाद भाई thank you so much बहुत मस्ते class 12 की पूरी महरतन कर लो please ओके भई अगर आपका support रहा तो class 12 की भी महरतन ले लेंगे बैसे आज सारे chapter करा दी है ठीक है ना फिर भी आप बोल रहे हो तो और महरतन लेके आएंगे बस आपका support आपका प्यार होना चाहिए ठीक है ना तो बिलकुल और महरतन लेके आएंगे ठीक है ना बिलकुल लेके आएंगे तो जल्दी से comment section में बता दीजिए सारे बच्चे class कैसी लगी सारी चीज़े समझ में आई यह नहीं आई ठीक है ना और class complete होने के बाद सारे बच्चे comment में बता के जाएंगे class कैसी लगी और आगे आप किस तरीके की class चाते हो ठीक है ना आगे आप किस तरीकी class चाते हो आगे आप क्या चाते हो सारे बच्चे class होने के बाद में comment section में जरूर comment करेंगे आज की class कैसी लगी आगे आप क्या चाते हो ठीक है ना तो आशकरता हूं जो अपना target था, वो मैंने पूरा किया है, आपका जो target मैंने आपको दिया था, आपने भी पूरा किया है, बिल्कुल आपका full support था, तो बिल्कुल प्यारे बच्चों, सर सच में दिल जीद लिया, ऐसा teacher मैंने आज तक नहीं देखा, thank you so much भई, ठीके न, ऐसा कुछ भी नहीं बस आप सब का support था, ठीके न, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, thank you so much, thank you so much, thank you so much, sir जी आपको छोड़ देके जाने का मन नहीं है, फिर कम मिलेंगे, मनीश जी बिल्कुल मिलेंगे, कल सुबह फिर से मिलेंगे, ठीके न, बिल्कुल, बिल्कुल, कल फिर से मिलेंगे है न, वह-夠 अच्छा वाध थैंग्यू सो मज भई थैंग्यू सो अमज कोई वार नहीं कर फिर से महलेंगे क्यों टैंसल ले रहो ठीक है ना 3.7 तो बजी चुके हैं कल 9 ब जे फिर से मिलना है ठीक है रही ना बहुत शैसन ठीक्यू सो सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर दो और यह क्लास को जितना ज्यादा हो सके प्यारे बच्चों इस क्लास को आपको शेयर करनी है दोस्तों के साथ में ठीक है ना बहुत अच्छे हो सब्सक्राइब करना तो बस यह सपोर्ट यहीं प्यार बना रहना चीए कल मिलेंगे अपन फिर से कुछ नया concept और नई स्रीज के साथ में ठीक है ना स्रीज तो वही है लेकिन कुछ नए आपन concept के साथ में मिलेंगे ठीक है ना तो बिल्कुल बहुत अची class थी बिल्कुल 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 तो जितने भी नए बच्चे है चैनल सब्सक्राइब कर लो टेलिग्राम जरूर जोइन कर लेना ठीक है ना जितने भी बच्चे है क्योंकि ये class जो ही है इसकी pdf आपको टेलेग्राम गुरूप पर मिल जाएगी ठीक है ना बहुत अची class थी में को सब समझे माया थेंक्यू सो मच भई थेंक्यू सो मच थीक है ना लल्लन टॉप class क्या बात है प्र जल और ज्यादा से ज्यादा वीडियो लाइक करो सेयर करो नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लो टेलीग्राम गुरूप जरूर जोइन कर लो क्योंकि टेलीग्राम गुरूप पर ही आपको सारी कुछ चीजे मिलने वाली है ठीक है बाई बिल्कुल बिल्कुल बिल् बोलो जल्दी जल्दी अभी चलो फिरसे क्या बोलते हो ऑफ आपर यह बломोवाल लुस्त आप कई बैटरी भी कल दिया कर दो लिकों पर सबस्कुaj को क्या है श्रक्त चुर। अगों से लांतन पर दाज Hack сказать ओ फिकांसेय। कुमस मेरे साथ ढने रहे सैंकने चैथ mm जिन्हों ने बिल्कुल रेश नहीं किया लगातार क्लास में बने रहे हैं तो यह जो आप मेनद कर रहे हैं आपकी कभी वेकार नहीं जाएगी याद रखना बहुत जल्द आप बहुत अच्छी चैंग के साथ में सलेक्ट होगे ठीक है ना तो सभी बच्चों को भाए कि अगयो कि आप ने इतना सपोर्ड बनाया इतना प्यार दिया और वहाउंश तक आपने क्लास में बने रहे ठीक है ना तो आपको लगातार मेनत करनी है ऐसे ही प्यारे बच्चों तो मिलते हैं आप से कलकी क्लास में थेंक्यू सौमच बा बाय निभाई थाटा थीक्य बैक बैक बिलकुल